अगर आपने लॉन्गिट्यूडनल Wave पढ़ ली तो आपने ट्रांसवर्स Wave भी पढ़ ली। Wave Motion, मैथमेटिकल एनालिसिस दोनों का बिल्कुल सेम होने वाला है, बस प्लेन of ऑसिलेशन अलग होने वाला है। ठीक है, ये वाई डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहा है, ये एक्स डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहा है। सात से आठ क्वेश्चन इससे बनते हैं। ठीक है, चाहे वो कंस्ट्रक्टिव डेस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो, चाहे वो Standing Wave का हो, चाहे वो बीट्स का हो। क्या ये Wave लेफ्ट या राइट में कहीं ट्रेवल करती हुई दिख रही है? अरे सर ये कहां ट्रेवल कर रही है, तो स्टैंडिंग ही है ना, ये तो वहीं की वहीं घूम रही है, इसी को हम बोलते हैं Standing Wave. पूरे बीट से जो आपको इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है वो है बीट की फ्रीक्वेंसी। दो बीट्स जब आपकी मिलती हैं तो दोनों की जो फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस है, that is your beat frequency. Hello बच्चों, कैसे हैं आप सभी लोग? मेरा नाम हिमांशु गुप्ता है और physics wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। भाई आज के इस OneShot लेक्चर में हम Class 11th के आखिरी CHAPTER के बारे में पढ़ने वाले हैं। आज की क्लास में हम वेव्स के बारे में समझने वाले हैं। कई सारे सिमुलेशन की हेल्प से, कई सारे डेमोन्स्ट्रेशंस की हेल्प से मैं आज आपको वेव्स की वो फील दिला दूंगा जिससे आपको ये समझ में आ जाएगा यार वेव्स आखिर होती क्या हैं और किस तरीके से बिहेव करती हैं। सो that जब हम न्यूमेरिकल्स बनाएंगे ना तो ये नहीं लगेगा यार कि हम मैथ सॉल्व कर रहे हैं, हमें पता चलेगा हम आखिर क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं। ठीक है, तो बहुत ही मजेदार होने वाला है आज का सेशन और आज के सेशन में हम बिल्कुल बेसिक लेवल से स्टार्ट करेंगे और JEE एडवांस लेवल तक के न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करने की टेक्निक सीखेंगे, कई सारे न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करेंगे। ठीक है यार, तो बिना देरी के शुरुआत करते हैं आज के CHAPTER के बारे में। OneShot वीडियो में आ, क्या क्या पढ़ने वाले हैं फटाफट से इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो वेव्स में हम सबसे पहले टाइप्स of वेव्स के बारे में बात करेंगे, इक्वेशन Wave की समझेंगे कि एक ट्रैवलिंग Wave की इक्वेशन कैसी होती है, फिर इसके बाद Wave की स्पीड क्या होती है, कई सारे न्यूमेरिकल साथ साथ में सॉल्व करेंगे। फिर इसके बाद हम बात करेंगे वेव इंटरफेरेंस के बारे में। ठीक है, जहां पर हम वेव इंटरफेरेंस के बारे में बात करेंगे और साथ ही साथ में, ठीक है, तो waves travelling in same direction, जो Wave सेम डायरेक्शन में मूव कर रही हैं, ट्रैवलिंग इन सेम डायरेक्शन, उनका इंटरफेरेंस देखेंगे। फिर waves travelling in opposite direction, वो कैसे इंटरफेयर करती हैं, इसके बारे में बात करेंगे। ठीक है, ये दोनों ही पार्ट अगर मैं बात करूं JEE मेंस के और JEE एडवांस के पर्सपेक्टिव से तो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब क्या, अगर मैं बात करूं यार दस सवाल आते हैं तो दस सवालों में से आठ सवाल इस टॉपिक से बनने की प्रोबेबिलिटी रहती है, कम से कम आठ सवाल, मतलब ये भाई इतना ज्यादा इंपॉर्टेंस है। ठीक है, और फिर इसके बाद हम बात करेंगे बीट्स के बारे में और डॉपलर्स इफेक्ट के बारे में। ठीक है, चलो यार, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट CHAPTER होने वाला है। JEE मेंस के पर्सपेक्टिव से बात करूं तो जो जो कॉन्सेप्ट्स आप यहां पर पढ़ेंगे इनमें से एक सवाल तो जरूर बनेगा ही बनेगा।
दूसरी चीज, हर वो कॉन्सेप्ट जो आप यहां पर पढ़ रहे हैं, ये कॉन्सेप्ट्स दोबारा से आपके क्लास ट्वेल्थ में भी आएंगे। कहां पर आएंगे? जब आप वेव ऑप्टिक्स पढ़ेंगे वहां पर भी ये टॉपिक्स आएंगे, जब आप ऑल्टरनेटिंग करंट पढ़ेंगे वहां पर भी ये टॉपिक्स आएंगे। तो यार ये जो टॉपिक्स हैं, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में भी ये टॉपिक्स आएंगे। कहने का मतलब ये है जहां जहां वेव नाम आ जाएगा वहां वहां पर जो कॉन्सेप्ट्स आप आज की क्लास में पढ़ेंगे यही कॉन्सेप्ट्स दोबारा से आने वाले हैं, ठीक है। चल भाई, तो इंपॉर्टेंस के बारे में मैंने तुझे बता दिया है। अब वेव आखिर होती क्या है? सबसे पहली बात शुरुआत करते हैं, वेव क्या होती है। तो वेव बेसिकली एक ऐसा डिस्टरबेंस का ट्रेवल है। बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, कोई भी हम जैसे फॉर एग्जांपल पानी में आप पत्थर मारते हो तो क्या होता है, वो जो लहरें हैं वो क्या करती हैं, वो लहरें एक पूरे पानी में ट्रेवल करती हैं। वो लहर क्या है, वो बेसिकली लहर जो है वो डिस्टर्बेंस है, ठीक है। तो it is the travelling of, it is the disturbance which travel around space. तो वेव बेसिकली अगर मैं बात करूं तो इट इज अ डिस्टर्बेंस। अच्छा, अब कई बार हम डिस्टर्बेंस भी बोलते हैं, कई बार हम इसको एनर्जी भी नाम देते हैं, क्योंकि भैया जहां जहां डिस्टर्बेंस होगा वहां वहां एनर्जी भी होगी। कई बार इसको हम इंफॉर्मेशन भी नाम दे देते हैं। जैसे जब हम टेलीकम्युनिकेशन वगैरह में बात करेंगे तो जब हम भाई बोलते हैं वो क्या है, बोलना बेसिकली इंफॉर्मेशन है। तो जैसे मैं अगर यहां पर बोल रहा हूं तो मैं एक इंफॉर्मेशन दे रहा हूं, तो उसी वे वही है, वो एनर्जी जो उसी को हम इंफॉर्मेशन भी बोल देते हैं। तो नाम बदलने से कहानियां नहीं बदलती हैं। मतलब वेव क्या है, wave is a form of disturbance, ठीक है, विच ट्रेवल्स अराउंड स्पेस, ठीक है। अब इसके लिए कई सारी रिक्वायरमेंट्स हो सकती है, मतलब इसके वेव के कई सारे टाइप्स हो सकते हैं, ठीक है। जैसे कुछ वेव्स को मीडियम की जरूरत होती है, कुछ वेव को मीडियम की जरूरत नहीं होती है। तो अब हम सबसे पहले वेव्स के टाइप्स के बारे में बात करते हैं, ठीक है। On the basis of medium, ऐसे वेव जिनका मीडियम के बेसिस पर हम किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो मीडियम के बेसिस पर हम बेसिकली तीन तरीके से वेव्स को डिफाइन करते हैं। अगर मैं मीडियम के बेसिस पर बात करूं, सबसे पहला हम कैटेगरी लेते हैं मैकेनिकल वेव्स। मैकेनिकल, तो मैकेनिकल वेव क्या होती है यार? मैकेनिकल वेव हम उन वेव्स को बोलते हैं जिनको ट्रेवल करने के लिए मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है। बेसिकली यहां पर जो मीडियम है उसके पार्टिकल्स ऑसिलेट करते हैं और वो एक एनर्जी को दूसरे एनर्जी में दूसरे जगह ट्रांसफर करते हैं। वो एक एनर्जी लेते हैं एक जगह से और दूसरे में ट्रांसफर करते हैं, ठीक है। तो ऐसी wave, these waves require medium, ठीक है, वेव्स require medium to travel. एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए इनको मीडियम की जरूरत होती है। एग्जाम्पल के लिए आपका साउंड Wave हो गया जिसके लिए एयर चाहिए या कोई भी सॉलिड चाहिए, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए आपका स्ट्रिंग Wave हो गई है। तो ऐसी Wave जिनमें क्या है, आपके पार्टिकल्स जो है वो मीडियम के पार्टिकल्स ऑसिलेट करते हैं और उनको हम कहते हैं, अ, मैकेनिकल वेव्स। अब दूसरे टाइप की वेव्स की बात करते हैं यार, तो दूसरा टाइप वेव्स का है non mechanical waves. Non mechanical waves, तो ये वो वेव्स हैं, these waves do not require any medium, do not require any medium travel, ठीक है। एग्जाम्पल आपकी लाइट हो गई है, ठीक है। जितने भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं, all electromagnetic waves are non mechanical waves. यहां पर कोई मीडियम जो नहीं है जो ऑसिलेट करता है, यहां पर इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड्स ऑसिलेट करते हैं और जिनके सहारे से Wave आपकी ट्रेवल करती है, तो इनको मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं है। तीसरे टाइप की Wave होती है, अगर मैं बात करूं, this is matter wave. Sir ये कौन सी Wave है? It is the wave, the wave associated with wave nature of particles. Example आपका इलेक्ट्रॉन Wave हो गया है, ठीक है। अगर आपने केमिस्ट्री पढ़ी है तो आपको पता होगा कि कोई भी मटेरियल, जैसे एटॉमिक स्ट्रक्चर में बताया जाता है कि मटेरियल जैसे जो Wave है, ठीक है, वो पार्टिकल्स की तरह बिहेव कर सकती है। लाइट के बारे में आपने सुना होगा, लाइट एक डुअल नेचर शो करता है, लाइट पार्टिकल की तरह भी बिहेव करता है और Wave की तरह भी बिहेव करता है। ठीक इसी तरीके से वेल नोन पार्टिकल्स जैसे कि आपका इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन है, जितने भी दुनिया में पार्टिकल्स हैं, मतलब इवन इंक्लूडिंग अस, ठीक है, पार्टिकल्स भी Wave नेचर शो करते हैं। जिस तरीके से Wave पार्टिकल नेचर शो करती है, पार्टिकल्स भी Wave नेचर शो करते हैं, ठीक है। और उसी Wave नेचर को हम कहते हैं मैटर Wave, जो Wave मैटर के साथ यानी कि पार्टिकल्स के साथ एसोसिएटेड है। सर फिर हम भी Wave हैं, मतलब हाँ बिल्कुल Wave है, लेकिन होता क्या है, ये वेवलेंथ जो है ना बहुत छोटी होती है, इसीलिए बड़े मासेस के लिए ये वेव नेचर हमें दिखाई नहीं देता है। ये वेव नेचर छोटे मासेस के लिए बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट होता है, जैसे इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स के लिए आप इजीली इस वेवलेंथ को कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, इसके बारे में हम क्लास ट्वेल्थ में चर्चा करेंगे, जब हम डुअल नेचर ऑफ मैटर के बारे में बात करेंगे तो वहां पर हम इसके बारे में स्पेसिफिकली चर्चा करेंगे। ठीक है, चलिए यार, तो वहां पर हम मैटर वेव के बारे में अलग से बातें करेंगे। अब आज की इस क्लास में हमारा जो फोकस होने वाला है वो होने वाला है मैकेनिकल वेव्स के बारे में। इसके बारे में, नॉन मैकेनिकल वेव्स के बारे में हम क्लास ट्वेल्थ में बात करेंगे। किस CHAPTER में बात करेंगे? क्लास ट्वेल्थ में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स करके एक CHAPTER आएगा, जहां पर हम इसके बारे में सेपरेटली डिस्कस करेंगे। ठीक है, इसके बारे में हम क्लास ट्वेल्थ में फिर से बातें करेंगे। किस CHAPTER में बात करेंगे? डुअल नेचर में हम बात करेंगे, डुअल नेचर ऑफ मैटर। ठीक है, और इसके बारे में हम इस CHAPTER में फोकस करने वाले हैं। तो हम इस CHAPTER में बातें करने वाले हैं मैकेनिकल वेव्स के बारे में, लेकिन, लेकिन जो जो लॉजिक्स, जो जो थ्योरीज हम यहां पर पढ़ेंगे वो सभी के सभी लॉजिक्स और थ्योरीज इन सभी के साथ भी वैलिड होते हैं। ठीक है, ये बात साफ हो रही। चलिए अब on the basis of oscillation of particles, particles के ऑसिलेशन के बेसिस पर, देखो यार अभी तो मैंने क्या किया था, मीडियम के बेसिस पे, भैया मीडियम की जरूरत है तो मैकेनिकल वेव, मीडियम की जरूरत नहीं है तो नॉन मैकेनिकल वेव, ठीक है, और मैटर के साथ एसोसिएटेड है तो वो मैटर वेव हो गई है। ठीक है, अब, अब हम क्या कर रहे हैं, पार्टिकल्स के ऑसिलेशन के बेसिस पर डिफाइन कर रहे हैं। तो दो तरीके से हम यहां पर कैटेगराइज करते हैं पार्टिकल्स के ऑसिलेशन के बेसिस पर। पहला है आपका ट्रांसवर्स वेव, ट्रांसवर्स वेव, और दूसरा है आपका लॉन्गिट्यूडनल वेव। ठीक है, जरा देखिएगा, ट्रांसवर्स वेव हम उन वेव को बोलते हैं जिनमें पार्टिकल्स जो हैं वेव के डायरेक्शन के परपेंडिकुलर मूव करते हैं। मतलब क्या, अगर मैंने कहा कि एक वेव है, ठीक है, जो कि इस तरफ जा रही है, अगर वेव आपकी इस तरफ जा रही है, this is the direction of propagation of wave, direction of wave propagation. Propagation का मतलब होता है वेव का ट्रेवल करने का डायरेक्शन, बस फैंसी नाम है, ठीक है, डायरेक्शन ऑफ वेव प्रोपेगेशन। तो ये जो पार्टिकल्स है ना, ये पार्टिकल्स इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, मतलब पार्टिकल्स जो हैं वो कुछ इस तरीके से मूव कर रहे हैं।
तो अगर मैं इनके पार्टिकल्स का मोशन बताऊं तो ये पार्टिकल्स इसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कर रहे हैं, ठीक है। तो इस वाले केस में आपके पार्टिकल्स वेव के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ऐसे ऐसे ऑसिलेट कर रहे हैं, जबकि लॉन्गिट्यूडनल वेव में अगर आपकी वेव इस तरीके से जा रही है तो पार्टिकल्स जो हैं वेव के प्रोपगेशन के डायरेक्शन में ही ऑसिलेट कर रहे हैं। तो यहां पर जो पार्टिकल्स हैं ये पार्टिकल्स आगे पीछे आगे पीछे इस तरीके से ऑसिलेट कर रहे हैं, ठीक है। तो लिख देता हूं मैं, motion of particles particles is perpendicular to the direction of wave propagation, ठीक है। एग्जाम्पल आपका हो गया है लेट अस से लाइट वेव, जैसे जितनी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं वो भी सारी ट्रांसवर्स वेव हैं, ठीक है। स्ट्रिंग में, रस्सी में जो वेव है वो भी आपकी ट्रांसवर्स वेव है, ठीक है। ये सारे एग्जाम्पल हैं। दूसरा एग्जाम्पल, ठीक है, यहां पर motion of particles, motion of particles is along the direction of wave propagation. Example आपका साउंड वेव हो गया है, ठीक है। मैं इसका अभी पहले एक सिमुलेशन समझाता हूं और फिर आपको समझ में आएगा कि मैं क्या बात कर रहा हूं, ठीक है। जरा देखिएगा, हमारे पास यहां पर एक ये रहा, ये रहा, ये रहा, ठीक है। तो सबसे पहले यहां पर एक वेव देखते हैं। क्या? चलिए चलो यार, तो यहां देखिएगा ये आपकी ट्रांसवर्स वेव है और ये है आपकी लॉन्गिट्यूडनल वेव। देखो यहां पर जब वेव मूव कर रही है तो वेव का मोशन जो है, अगर मैं थोड़ा स्लो मोशन में दिखाऊंगा आपको, ठीक है, फ्रीक्वेंसी बढ़ा कम कर देता हूं, एम्पलीट्यूड बढ़ा देता हूं। नोटिस कीजिएगा ये जो वेव ट्रेवल कर रही है इसमें पार्टिकल्स कहाँ मूव कर रहे हैं। अगर आप एक एक पार्टिकल का मोशन देखेंगे, मैं थोड़ा स्लो मोशन में देखेगा, ये पार्टिकल्स कैसे मूव कर रहे हैं, ये पार्टिकल्स अपनी डायरेक्शन के परपेंडिकुलर मूव कर रहे हैं। जबकि यहां पर अगर आप ऑब्जर्व करो, कोई एक पार्टिकल को फोकस करो तो ये पार्टिकल क्या कर रहा है, ये पार्टिकल आगे पीछे आगे पीछे मूव कर रहे हैं, ठीक है। So this is your longitudinal wave and this is your transverse wave, ठीक है। अगर मैं इसको एक एक्सपेरिमेंट के थ्रू आपको समझाऊं, ठीक है, तो देखिएगा मेरे पास समझिएगा ये स्प्रिंग है, ठीक है। अगर मैं इस स्प्रिंग को ऐसे मोशन देता हूं, इस तरीके से जर्क देता हूं, तो ये कैसा मोशन हो गया है, this is your longitudinal wave, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसी स्प्रिंग को ऐसे मोशन देता हूं तो यहां पर देखिएगा ये पार्टिकल कैसे मूव कर रहे हैं, ये पार्टिकल ऊपर नीचे ऊपर नीचे डांस कर रहे हैं, ठीक है। तो ये कौन सी हो गई है, ट्रांसवर्स Wave. मैं ये कह रहा हूं जैसा लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स Wave दोनों की अगर वेव नेचर की स्टडी की जाए तो बिल्कुल सेम होगा। मतलब क्या, बस अंतर क्या होगा, अगर इसकी स्टडी करूंगा मैं तो लिखूंगा, ठीक है, अरे कहां गया पेन, चल ये रहा, ठीक है। अगर मैं किसी इस वाले पार्टिकल की स्टडी करता हूं, इसको पहले पॉज कर देता हूं, ठीक है। लेट से मैं इस वाले पार्टिकल की स्टडी कर रहा हूं, तो इस पार्टिकल की स्टडी करूंगा तो मैं लिखूंगा phi is equals to A sine omega t type का, जबकि अगर इस वाले पार्टिकल की स्टडी करूंगा तो मैं लिखूंगा delta x is equals to A sine omega t. Y की जगह आप चाहो तो डेल्टा वाई भी लिख सकते हो, एक ही बात है। मतलब क्या, वाई कोऑर्डिनेट अगर ओरिजिन से ले रहा हूं तो वाई कोऑर्डिनेट, अगर आप किसी और जगह से ले रहे हो तो डेल्टा वाई। मतलब क्या, अपने मीन पोजीशन से कितना ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, कैसा है, ए साइन ओमेगा टी। बस ये वाई डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ये एक्स डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो कहने का मतलब ये खाली वाई और एक्स में फर्क पड़ेगा, लेकिन बिहेवियर बिल्कुल दोनों का सेम रहने वाला है। मतलब क्या, अगर आपने ट्रांसवर्स Wave पढ़ ली तो आपने लॉन्गिट्यूडनल Wave भी पढ़ ली, अगर आपने लॉन्गिट्यूडनल Wave पढ़ ली तो आपने ट्रांसवर्स Wave भी पढ़ ली। Wave Motion, मैथमेटिकल एनालिसिस दोनों का बिल्कुल सेम होने वाला है, बस प्लेन of ऑसिलेशन अलग होने वाला है, ठीक है। ये वाई डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहा है, ये एक्स डायरेक्शन में ऑसिलेट कर रहा है। तो भैया ये चीज, ये कथनी बदल जाएगी कि डेल्टा वाई की जगह डेल्टा एक्स कर दूंगा। क्या ये बात समझ में आई? चलिए भाई, ठीक है। तो ये है difference basically transverse and longitudinal waves के अंदर। अब बात करते हैं equation of a travelling wave. एक Wave की इक्वेशन आखिर कैसे बनाई जाए, एक ट्रैवलिंग Wave की इक्वेशन आखिर कैसे बनाई जाए, ठीक है। तो Wave बनाते कैसे, सबसे पहले Wave क्या है, ठीक है, Wave जनरेट करने का तरीका होता है, ठीक है। मतलब क्या, आप किसी जगह एक डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हो, आप किसी जगह एनर्जी दे रहे हो, ठीक है। जैसे मान के चलो, मान के चलो आपके पास लगातार यहां पर कई सारे बच्चे हैं, यहां पर ढेर सारे छोटे-छोटे नन्हे मुन्ने से बच्चे खड़े हुए हैं। चल भाई, ठीक है, बहुत सारे बच्चे बना दिए। आपके पास ढेर सारे बच्चे यहां पर खड़े हुए थे और आपने क्या किया, मैं इसको आपको नाम दे देता हूं, ठीक है, one one two three four five six seven eight. आपको अब देखो Wave का मतलब समझ में आ जाएगा, ठीक है। और यहां पर आपका जीरो पर, ठीक है, यहां पर आपका जीरो पर एक मैं खड़ा हुआ हूं, ठीक है, मान के चलो सोर्स है, ठीक है, this is your source, your अब सोर्स क्या कर रहा है, ठीक है, अरे तुमने क्लास में देखा होगा ना यार, क्या करते हैं जब टीचर या कोई भी इंसान किसी एक इंसान के कान में जाकर के बोल देता है तो क्या होता है, वो वो बात वहीं पर खत्म हो जाती है क्या? नहीं, वो बात आग की तरह पूरी क्लास में फैल जाती है। मतलब क्या, अगर मैं अगर मैं किसी भी व्यक्ति के बारे में किसी भी जगह कोई एक अफवाह उड़ा दूं, ठीक है, कोई भी एक अफवाह उड़ा दूं कि अरे वो तो पूरा पता है तो वो पूरा सोता ही नहीं, उसको नींद ही नहीं आती है, ठीक है, ये बच्चा जो है ना इसको नींद ही नहीं आती है, रात में इसको बीमारी है, कोई सोता नहीं है, ठीक है, और थोड़ी ही देर में तुम देखना ये बात पूरी क्लास में फैल जाएगी, ठीक है, कि अरे उसको नींद नहीं आती, उसको बीमारी है, ठीक है। हाँ, ऑब्वियस सी बात है, ये बात जो है थोड़ा सा डिस्टर्ब होकर थोड़ा डिस्टॉर्ट होते हुए जाती है, ठीक है, लेकिन हम फिलहाल आइडियल केस के बारे में बात कर रहे हैं। आइडियल केस क्या, मैंने वन पर्सन के कान में कुछ बात कही, मैंने इसके कान में कुछ बात कही, ठीक है, मैंने कहा अपने तक रखना, किसी को बोलना नहीं, पर तुमको तो पता है क्या तुम्हारे पेट में बात पचती है? नहीं पचती, कहीं ना कहीं जाकर के तो वो बात तुम्हें उगलनी है। तो क्या होगा, वन ने टू के कान में वही बात कही, टू ने थ्री के कान में कही, थ्री ने फोर के कान में कही। तो कहने का मतलब यह है, धीमे धीमे आप ये देख रहे होगे ये पूरा का पूरा जो जो बातें मैंने बोली थी वो सभी बच्चों तक ट्रांसफर हो रही हैं, और this is known as wave propagation. जो इंफॉर्मेशन मैंने पास ऑन करी वो इंफॉर्मेशन पूरे मीडियम में ट्रेवल कर रही है, वो इंफॉर्मेशन पूरे मीडियम में ट्रेवल कर रही है। हाँ, कोई दिक्कत तो नहीं? नहीं सर, इसमें क्या दिक्कत है, कुछ नहीं, तो बड़ी सिंपल सी बात है। अच्छा, अब एक बात बताओ, ठीक है, मैं ये एज्यूम कर रहा हूं, मैं ये मान रहा हूं, ठीक है, हालांकि ये रियल लाइफ में सच्चाई नहीं है, मैं ये मान रहा हूं कि तुमने कोई नमक मिर्च मसाला लगा करके बातें नहीं बोली हैं। मतलब क्या, मैंने इस इंसान के कान में जो बात कही वही इंफॉर्मेशन यहां तक पहुंची है, ठीक है, आइडियल केस, आइडियल केस मान के चल मेरी बात, ठीक है, हाँ सर मान दिया, ठीक है। लेकिन अब एक बात बताना, ठीक है, तो इसके कान में जो बात पहुंची वो कौन डिसाइड कर रहा है? सर वो तो हम मैं, मैं सोर्स डिसाइड कर रहा है। मतलब क्या, क्या इंफॉर्मेशन जाएगी वो मैं डिसाइड करूंगा, ठीक है, क्या इंफॉर्मेशन जाएगी वो मैं डिसाइड करूंगा, लेकिन कितनी देर बाद इस पर पहुंचेगी ये कौन डिसाइड करेगा? सर वो तो डिसाइड करेगा इनके पेट में बात कितनी देर तक पची रहती है, ठीक है। मतलब क्या, हो सकता है वो आज पहुंच जाए, हो सकता है दस सेकंड में पहुंच जाए, हो सकता है एक घंटे में पहुंच जाए, हो सकता है दो दिन बाद यहां तक पहुंचे, ठीक है। मतलब क्या, वेव पहुंचेगी जरूर, ये बात तय है, क्योंकि एनर्जी लॉस कहीं नहीं है, ठीक है। मतलब क्या, कोई आइडियल केस मान रहा हूं, कोई एनर्जी लॉस नहीं है, किसी के पेट में बात पची नहीं रह रही परमानेंटली, ठीक है। मतलब क्या, उगलना सबको है, ठीक है, थोड़ी देर तक पहुंचेगी, कितनी देर में पहुंचेगी मीडियम डिसाइड कर रहा है। इसका मतलब वेव की प्रोपगेशन की स्पीड कौन डिसाइड कर रहा है, मीडियम डिसाइड कर रहा है। तो यहां से मुझे कुछ बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन पता चल रही है, ठीक है। क्या है, speed of wave propagation, speed of wave propagation मतलब वेव के ट्रेवल की स्पीड।
is decided by medium, medium के द्वारा स्पीड डिसाइड की जाती है, ठीक है। However shape of wave, shape and frequency of wave is decided by source, ठीक है। तो कोई कौन सी चीज सोर्स पर डिपेंड करती है, कौन सी चीज मीडियम पर डिपेंड करती है, ये आपको समझना होगा। शेप एंड फ्रीक्वेंसी सोर्स पर डिपेंड करती हैं और स्पीड जो है वो मीडियम पर डिपेंड करती है। ये थोड़ी सी बातें हैं जो कि अभी मैं आपको यहां पर क्लैरिफाई भी करूंगा। फ्रीक्वेंसी के बारे में क्या होता है, इसको फ्रीक्वेंसी के बारे में भी अभी थोड़ी देर में और डिटेल में बताऊंगा, बट अभी बस मैं लिखवा रहा हूं और आप खुद भी समझ जाओगे कि फ्रीक्वेंसी भी सोर्स ही डिसाइड करेगा, ठीक है। यहां पर क्योंकि सिंस मैं इंफॉर्मेशन की बात कर रहा हूं तो इंफॉर्मेशन के केस में फ्रीक्वेंसी का कोई पर्पज नहीं बदलता है, ठीक है। लेकिन अब मुझे समझ में आ गया कि वेव कितनी स्पीड से आगे जाएगी, ये वेव कितनी स्पीड से आगे जाएगी, ठीक है। तो wave speed is decided by medium, क्या इंफॉर्मेशन पास हो रही है ये डिसाइड करेगा, ठीक है, सोर्स। अब मैंने कहा सर अगर मुझे देख, मुझे ये तो पता ही ना मैं क्या बोल रहा हूं, ठीक है, मतलब क्या, मैंने कहा सर सोर्स जो इंफॉर्मेशन दे रहा है it is a function of time. जो इंफॉर्मेशन है लेटर से मैंने कहा y is equals to f of t है, ठीक है, कोई भी इंफॉर्मेशन हो सकती है, कोई भी इंफॉर्मेशन इज इक्वल्स टू या energy is equals to function of time. ये क्या है, सिंस सोर्स है आपको तो पता ही है ना, दिस इज नोन। आप ये जानते हो कि आपने किस सेकंड पर क्या बात कही। अरे यार ये तो तुम ही जानोगे ना, ठीक है, क्योंकि तुम सोर्स हो, तुम ही सोर्स हो, तो तुमको ये पता है कि किस सेकंड पर तुमने क्या बात कही, ये तो बात तो तुम भले भांति परिचित हो, ठीक है। अब आप जानना चाहते हो कि यार सर इस पर्सन पर, ठीक है, मैं अब मेरा फोकस क्या है सर, ये पांचवा जो पर्सन है ना, ये मेरा फोकस है, ठीक है। मैंने कहा सर टी सेकंड पर, ठीक है, इस पर्सन पर क्या बात इसको सुनाई दी होगी। मैंने कहा सर टी सेकंड पर इस पर्सन को क्या सुनाई दिया होगा, तो y at x comma t, मुझे पता है y at zero, इसको कई बार ऐसे भी लिखते हैं बेटा, ठीक है, इसी चीज को लिखने का तरीका भी देख ले, ठीक है, y at zero comma t, t time पर मुझे यहां पर पता है, ठीक है, मैंने कहा y at x comma t निकालना है आपको कि सर इस पर t टाइम पर क्या बात सुनाई दी होगी, मतलब क्या, पांचवें इंसान को, पांचवें इंसान को t टाइम पर क्या बात सुनाई दी होगी। मैंने कहा अच्छा एक ध्यान से सुन मेरी बात, लॉजिकली सोचना, ठीक है। सर पांचवें इंसान की डिस्टेंस क्या है यहां से, मैंने कहा सर पांचवा इंसान यहां से पांच मीटर दूर है या एक्स मीटर दूर है।
हाँ सर एक्स मीटर दूर मान लेता हूं, ठीक है। ये पांचवा इंसान कितनी दूर है सर? एक्स मीटर दूर है, ठीक है। अब मैंने कहा यार वेव कितनी स्पीड से जा रही है? वी से जा रही है, वो तो मुझे पता है कि वेव की, क्योंकि वो मीडियम पर डिपेंडेंट है, ठीक है। तो मुझे पता है वेव की स्पीड, जैसे फॉर एग्जांपल इंफॉर्मेशन जो है वो एक, आप जैसे गॉसिप जो है ना, एक सेकंड अपने पेट में दबा के रखी, आपने हर एक सेकंड बाद गॉसिप पास कर दी, तो पांचवें इंसान तक पांच सेकंड में पहुंच गई होगी गॉसिप, ठीक है। मैंने कहा यार अगर आपको पता करना है कि पांचवें इंसान पर पंद्रह सेकंड में क्या इंफॉर्मेशन पहुंची, तो आप कहां चेक करोगे? पांचवें इंसान से तो पूछ नहीं सकते भाई तेरे पास क्या इंफॉर्मेशन है अभी बता दे, ठीक है। आप क्या करोगे, आप सीधा सोर्स पर जाओगे, ठीक है। आपने कहा अच्छा सोर्स ये रहा मेरा, ठीक है। आपने क्या जानना था सर? आपने जानना था सर पंद्रह सेकंड में इसके पास क्या इंफॉर्मेशन है, पंद्रह सेकंड का इसके पास क्या इंफॉर्मेशन है। मैंने कहा ठीक है, तो यहां से यहां तक पहुंचने में कितना टाइम लगा है सर? पांच सेकंड लगे हैं। तो मैंने कहा अगर यहां से यहां तक पहुंचने में पांच सेकंड लगे हैं तो सर मैं यहां पर सोर्स पर, ये ये मेरा परम मित्र है, ठीक है, जो सोर्स है ना ये मेरा परम मित्र है। क्यों? इसको तो मैं ही मोटिवेट कर रहा हूं ना कि भाई तू ये बोल, तू ये बोल, ठीक है। तो मैंने बोला कि यार एक बात बता, तूने दस सेकंड पर क्या बोला था, ठीक है। मैंने कहा सर दस सेकंड पर जो मैंने बोला था, तो मैंने यहां पर इससे चेक कर लिया y एट टेन सेकंड पर, t इक्वल्स टू टेन पर मैंने देखा कि यहां पर जो y है वो कितना है, और जो यहां पर दस सेकंड पर बोला होगा वही तो यहां पर पंद्रह सेकंड पर दिखाई दिया होगा, ठीक है। मतलब क्या, सिंस मुझे यहां पर हर टाइम पर वैल्यू पता है, मुझे पता करना है टी टाइम पर यहां क्या पहुंचा, तो एक्स डिस्टेंस पहुंचने में, मतलब एक्स डिस्टेंस ट्रेवल करने में, ठीक है, इंफॉर्मेशन को इंफॉर्मेशन को एक्स दूरी ट्रेवल करने में कितना टाइम लगेगा, ठीक है। तो अब जरा देखिएगा, मैंने कहा सर ये दूरी कितनी है, एक्स दूरी है, तो जो टाइम लगेगा यहां से यहां तक, travelling time is equals to x upon, तो टी सेकंड पर यहां पर जो पता करना है, मैं यहां पर पता करूंगा कि t minus x upon v, क्योंकि x अपॉन वी टाइम लगा, ठीक है। तो y at x comma t will be equals to y at origin at time t minus x upon v। क्या ये बात समझ में आई? ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है जो कि मैं आपके सामने लिख रहा हूं। बस ये लॉजिक अगर आपको क्रैक कर गया ना तो बस काम हो गया, ठीक है। मतलब क्या, आपको पता करना था पांच या पंद्रह सेकंड बाद, पंद्रह सेकंड बाद यहां पर क्या इंफॉर्मेशन है। तो आपने कहा सोर्स, आपको ये नहीं पता यहां पर क्या इंफॉर्मेशन है, लेकिन आपको सोर्स के बारे में सारी चीजें पता है, this is your, this is the known चीज, ठीक है। तो आपने कहा सर पंद्रह यहां पर पहुंचने में पांच सेकंड लगता है, ठीक है, तो जो चीज यहां पंद्रह सेकंड पर दिखाई दे रही होगी वही चीज यहां पर दस सेकंड पर हो गई होगी, ठीक है। तो आपने यहां पर चेक कर लिया कि दस सेकंड में क्या था, तो दस सेकंड पर जो होगा वही यहां पर पंद्रह सेकंड पर होगा। अब किसी ने पूछा यहां पर टी टाइम में कितना होगा, मैंने कहा पहुंचने में कितना टाइम लग रहा है, एक्स अपॉन वी. तो जो चीज यहां पर टी में से एक्स अपॉन वी पहले हुई होगी वही चीज यहां पर टी पर हुई होगी। तो y at x comma t is equal to y at origin at time t minus x upon v. और t minus x upon v पर क्या था यहां पर, ठीक है सर, ये तो f में t की जगह t minus x upon v छाप दूंगा, तो this is equal to f of t minus x upon, this is y at x comma t। X comma t पर t सेकंड पर x दूरी पर जो फंक्शन है वो ओरिजिन पर x t में से x अपॉन v पर रहा होगा। ठीक है, क्या ये बात समझ में आ गई? क्या ये बात समझ में आ गई? ठीक है, मैं इसका एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूं, मैं इसका एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूं। ठीक है, तो जरा देखिएगा, आपके पास यहां पर एक Wave थी, एक पार्टिकल था, एक पार्टिकल। अच्छा, Wave जनरेट कैसे करते हैं मैं उसको आपको ये भी समझाता हूं। ठीक है, आपको शायद बहुत सारी चीजें यहां पर समझ में आने लगेंगी। तो मैंने कहा मेरे पास यहां पर एक पार्टिकल था इस तरीके का, और इस पार्टिकल को मैंने बांध करके स्प्रिंग से का एसएचएम करा रहा हूं। ठीक है, इस पार्टिकल को स्प्रिंग से बांध करके इसका एसएचएम करा रहा हूं। सर ये कैसा एसएचएम हो रहा है? मैंने कहा सर ये जो पार्टिकल है ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे जाएगा, और इस पार्टिकल से मैंने एक रस्सी बांध दी है बेटा। ठीक है, जब मैंने इस पार्टिकल से एक रस्सी बांधी है तो जब ये पार्टिकल ऊपर नीचे जाएगा तो ये रस्सी भी ऊपर नीचे जाएगी। धीमे धीमे आपको रस्सी में Wave ट्रेवल होती हुई दिखाई दे रही होगी। तो थोड़ी देर के बाद आपको ये Wave जो है वो कुछ ऐसी दिखाई देना शुरू हो जाएगी। Let us से ऐसी Wave दिख रही है। ठीक है, अब मैंने कहा यार Wave की स्पीड क्या है, तो Wave की स्पीड तो मीडियम ही डिसाइड करेगा, इस पे मेरा कोई भी रोल नहीं है। मतलब v की वैल्यू मैं मुझे नहीं पता क्या है, v, v की वैल्यू तो मीडियम डिसाइड करेगा। क्यों? गॉसिप किस रेट से पास ऑन कर रहे हैं ये डिसाइड करेंगे। ठीक है, मतलब इतना पता है कि ये वाला पार्टिकल क्या करेगा सर, ये वाला पार्टिकल ऊपर और नीचे जाएगा, मतलब पहले ये ऊपर जाएगा, फिर ये पार्टिकल नीचे आएगा, फिर ये और नीचे जाएगा, फिर ये ऊपर जाएगा, मतलब इस तरीके से ये एसएचएम कर रहा है। तो ये वाला पार्टिकल भी एसएचएम करेगा, ये वाला पार्टिकल भी एसएचएम करेगा, ये भी एसएचएम करेगा। मतलब Wave में लाई करने वाले ये सभी के सभी पार्टिकल्स क्या कर रहे होंगे, इस मीडियम के सभी पार्टिकल्स भी एसएचएम करेंगे। क्यों? सभी के सभी पार्टिकल्स इसको कॉपी कर रहे हैं। ठीक है, ये इनका रोल मॉडल है। इसने एसएचएम किया तो इस वाले पार्टिकल पे फोर्स लगाया, फिर इसने इस पर फोर्स लगाया, इसने इस पर, सभी के सभी कॉपी कर रहे हैं। लेकिन एक चीज है, साथ में कॉपी नहीं कर पाएंगे भैया। जैसे ट्रेंड जो आता है, ऐसा तो नहीं होता ना कि पूरा हिंदुस्तान सेम ट्रेंड में एक साथ आ जाए, नहीं, पहले कुछ नए ट्रेंड सेटर्स होते हैं जो कि भाई ट्रेंड फॉलो करने लग जाते हैं कि यार ये हम ट्रेंड सेट कर दिया। अब ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल सुपरस्टार्स हैं जो, ठीक है, उन्होंने ट्रेंड सेट किया, ठीक है। अब क्या होता है, जो लड़के हैं लड़कियां हैं वो देखते हैं कि अरे भाई हमारा हीरो ऐसे कर रहा है, ऐसे पहनता है, ऐसे गॉगल लगाता है, ऐसे कपड़े पहनता है, तो वो क्या कर रहे हैं, वो उसको कॉपी करते हैं। ऐसा तो नहीं होता ना कि हीरो आज पहन रहा है तो उसके साथ उसी के साथ सब पहनने लग जाते हैं, नहीं ना, ठीक है। बाजार जाएंगे खरीदेंगे तो कुछ ट्रेंड सेट करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। बेसिकली क्या कर रहे हैं ये सब इसको कॉपी कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन कुछ टाइम लग रहा है। सर कितना टाइम लगेगा ये डिपेंड करता है इन तक इंफॉर्मेशन कितनी देर बाद पहुंचती है। जो बगल वाला होगा उसको जल्दी पहुंच जाएगी, जो दूर है वो उस तक देर से पहुंचेगी। तो बेसिकली दूरी वाला फर्क है, ठीक है। तो मैंने कहा अगर, अगर किसी कोई हमारा जो व्यक्ति है जो एक्स दूरी पर है, ठीक है, तो यहां तक पहुंचते पहुंचते इस इंफॉर्मेशन को कितना टाइम बीत चुका होगा सर, एक्स अपॉन वी, ठीक है, एक्स दूरी वी स्पीड से जा रही है तो एक्स अपॉन वी लगा होगा। अब मैंने कहा सर इसकी इक्वेशन मुझे पता है, मैंने कहा इसकी इक्वेशन क्या है सर, इसकी इक्वेशन है y is equals to A sine omega t। Sir ये तो एस एच एम कर रहा है, एस एच एम की इक्वेशन तो मुझे पता होती है, y is equals to A sine omega t, लेकिन ये कौन सा वाला पार्टिकल है, ये जीरो वाला पार्टिकल है, y at zero comma t। किसी भी टी टाइम पर, किसी भी टी टाइम पर इसकी पोजीशन मुझे पता है। मैंने कहा अब इसकी पोजीशन पता करनी है, इसकी पोजीशन पता करनी है किस पर, टाइम पर, y at x comma t। तो क्या होगा, मैं क्या मैं इसी पर, इस पर टी टाइम भी चेक करूंगा क्या? नहीं सर, टी टाइम पे क्यों चेक करोगे? क्या टी से एक्स अपॉन वी बाद में चेक करूंगा क्या? अरे सर जो बाद में होगा वो तो यहां तक पहुंचते पहुंचते और टाइम लग जाएगा, मुझे तो टी टाइम पर बताना है। तो जो यहां पर टी टाइम पर होगा वो कुछ पहले यहां पर रहा होगा। तो मैंने कहा भैया कितना टाइम पहले रहा होगा, टी से एक्स अपॉन वी पहले रहा होगा, तो y at zero t minus x upon v, t से एक्स अपॉन वी पहले जहां पर जो ये y होगा वही चीज यहां पर ट्रेंड पहुंचा होगा, ठीक है। और इसका क्या है सर, a साइन ओमेगा टी की जगह बस क्या छाप दूं, t minus x upon v। मैंने कहा t minus x upon v पर क्या था, तो भैया इसने बोल दिया, तो ये आपकी इक्वेशन आ गई, ठीक है। और ये क्या आ गई है, this equation is y is equals to a sine omega t minus omega x upon v। और इसी ओमेगा अपॉन v को हम एक नया नाम दे देते हैं a, ठीक है। तो ये हो जाएगा y is equals to a sine omega t minus x। This is the equation of a traveling wave. The equation of a Travelling sine wave, ठीक है, एक ट्रेवलिंग साइन वेव की इक्वेशन हो गई। अब क्या है, आप अलग अलग एक्स छापते जाओगे, अलग अलग टाइम पर आपको वैल्यू अलग अलग मिलती जाएगी। क्या ये बात समझ में आ गई? तो इस तरीके से हम इक्वेशन बनाते हैं। लेकिन लॉजिक क्या है? लॉजिक ये है कि अगर एक वेव राइट में जा रही है तो ओरिजिन पर जो चीज है वो यहां पे कुछ टाइम बाद दिखाई देगी। तो मुझे पता करना है टी टाइम पर क्या है, ठीक है। देखिए यार, ये मत सोचना कि सर जो यहां पर टी है यहां पे t plus x upon v पे रहेगी। मैंने कहा मानता हूं t plus x upon v पर पहुंचेगी, लेकिन तुम्हें t plus x upon v time पर नहीं पूछ रहा है, तुमसे पूछ रहा है टी सेकंड पर ही क्या है। बच्चे पता है इसमें कंफ्यूज आते हैं, sir plus x upon v क्यों नहीं कर रहे हो आप, माइनस ही क्यों कर रहे हो सर, यहां तो कुछ बाद में पहुंचेगा ना, यहां तो कुछ बाद में पहुंचेगा ना, तो sir omega t plus x upon v होना चाहिए था। मैंने कहा माना t plus x upon v यहां बाद में पहुंचेगा, लेकिन तुमसे ये नहीं पूछ रहा है। जैसे आपने बोला दस सेकंड पर क्या है तो a sine omega into ten second, ठीक है, तो आपसे ये नहीं पूछ रहा कि यहां पंद्रह सेकंड पर क्या है, पूछ रहा है दस सेकंड पर ही यहां पर बता मुझे। तो भैया पुराने में इतिहास में चेक करना पड़ेगा ना यहाँ पे कि अरे भैया तू पांच सेकंड पर कहां था, तो तू वो बताएगा पांच सेकंड पर कहां है, वो यहां पर दस सेकंड पर मिलेगा, ठीक है। तो यहां पर तुम्हें टी टाइम पर पता करना है, तो यहां टी से कुछ पहले, जो यहां पर टी है वो यहां से कुछ बाद में मिलेगा, ठीक है। जैसे यहां पर t plus x upon v पर पता करना होता तो वहां पर फिर टी पर चेक करता, लेकिन यहां पे टी पर ही पूछा है उसने। डिफरेंस समझ में आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब यह है अगर वेव आपकी राइट साइड जा रही है तो इतिहास में चेक करना है तो माइनस में जाना है। अब ऐसा कोई गारंटी है क्या मैंने ये बोला कि नहीं sir A sine omega t type की वेव होती है? नहीं यार, वेव तो कैसी भी हो सकती है, आपकी ट्रेवलिंग वेव किसी भी शेप में किसी भी साइज में कुछ भी हो सकती है। क्यों? वेव का शेप और साइज कौन डिसाइड करता है? वो तो सोर्स डिसाइड करता है। मैंने इसको साइनोसोडल फंक्शन दिया तो सभी साइनोसोडल, ट्रेंड जो सेट करता है वो तो हीरो डिसाइड करता है ना, ठीक है। तो ट्रेंड क्या सेट करेगा वो तो हीरो के ऊपर डिपेंड करता है, हीरो क्या ट्रेंड सेट कर रहा है। क्या ये बात क्लियर है? ठीक है। अब जरा देखिएगा, मेरे पास यहां पर एक इस तरीके की वेव है, ठीक है। ये बेसिकली सभी के सभी पार्टिकल्स क्या कर रहे हैं, नोटिस करना, ये सभी के सभी पार्टिकल्स क्या कर रहे हैं सर, ये सभी के सभी पार्टिकल्स बस इसको कॉपी कर रहे हैं, ठीक है। मैं इसको थोड़ा स्लो मोशन में दिखाता हूं, ठीक है, इसको थोड़ा सा स्लो मोशन में। ये सभी के सभी पार्टिकल्स देखो इसको कॉपी करते जा रहे हैं, कॉपी करते जा रहे हैं, लेकिन सेम टाइम पर कॉपी नहीं कर रहे हैं ना, क्या है, कुछ देर बाद में कॉपी कर रहे हैं। सर ऐसा क्यों हो रहा है? भाई देख, मैंने इसको जब ऊपर मोशन दिया और फिर मैंने इसको नीचे मोशन दिया तो क्या हो रहा है जरा देखो, इस वाले पार्टिकल ने, इस वाले पार्टिकल ने इस वाले पार्टिकल को पहले ऊपर धक्का दिया होगा, ऊपर लेके जाएगा, फिर ये इसको फिर नीचे धक्का देगा। तो जब मैंने ऊपर ले जाने के लिए क्या किया, मैंने इसको पहले ऊपर फोर्स लगाया, फिर ऊपर चला गया, फिर मैंने इस पे नीचे फोर्स लगाया। तो ये सभी के सभी फोर्सेस एक दूसरे पर ट्रांसफर करते जा रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली जब मैंने ऊपर और नीचे फोर्स लगाया तो ये वाला पार्टिकल ऐसे मूव किया, तो ये भी ऐसे मूव करेगा, ये भी ऐसे मूव करेगा, ये भी ऐसे मूव करेगा। मैं यहां पर डैम्पिंग जीरो मान रहा हूं, मतलब there is no energy loss.
रियल लाइफ में कुछ एनर्जी लॉसेस भी होते हैं, तो रियल लाइफ में ये एम्पलीट्यूड धीमे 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 कम होकर के डाई आउट हो जाता है, ठीक है। फिलहाल ये चीज डाई आउट नहीं हो रही है, ठीक है। तो जरा देखिएगा अब ये मोशन कैसा हो रहा है, ये ऊपर जा रहा है, ये नीचे जा रहा है। अब मैंने कहा सर टी टाइम पर यहां क्या पहुंचेगा, मैंने कहा वही चेक करूंगा जो यहां पर कुछ एक्स अपॉन वी पहले रहा होगा। तो अब जरा देखिएगा, अगर मैं यहां पर इसको ऑसिलेट कराना शुरू कर देता हूं, ठीक है, और मोशन कराना, देखो क्या हो रहा है, कौन सेट कर रहा है मोशन, कौन सेट कर रहा है सर? मोशन तो हमारा सोर्स सेट कर रहा है, ठीक है। वेव कौन सेट कर रहा है? दिस इज माय सोर्स, ये है मेरा सोर्स, ये है मेरा सोर्स, और ये सोर्स कैसा मोशन कर रहा है सर? ये तो सर एक सर्कुलर मोशन का वर्टिकल वाला टुकड़ा याद है तुम्हें, अगर ये ओमेगा से पहुंचता है तो वर्टिकल वाई क्या होता है सर? ये तो y is equals to A sine omega t वाला फंक्शन फॉलो कर रहा है। तो मैंने कहा बाकी सभी भी क्या कर रहे हैं, ए साइन ओमेगा टी, लेकिन क्या एक साथ कर रहे हैं क्या? अरे यहां से यहां पहुंचने में कुछ टाइम भी तो लगा बेटा, तो A sine omega t minus x upon, ठीक है। अब इससे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, क्या है। अच्छा अब जरा एक चीज नोटिस करना, ठीक है। मैंने कहा सर एम्पलीट्यूड कौन डिसाइड करेगा, मैंने एम्पलीट्यूड बढ़ा दिया, तो देख एम्पलीट्यूड बढ़ाने से इसका भी इसका एम्पलीट्यूड बढ़ गया, सोर्स डिसाइड कर रहा है। मैंने कहा फ्रीक्वेंसी सर तेजी से घुमाने लगा, एक सेकंड में मैंने दस बार घुमा दिया, सर एक सेकंड में दस बार, तो देख जल्दी जल्दी जाने लगा, ठीक है। फ्रीक्वेंसी कौन डिसाइड कर रहा है? सोर्स डिसाइड कर रहा है। सर मैंने फ्रीक्वेंसी कम कर दी, घुमाना बंद कर दिया, देख, ठीक है, फ्रीक्वेंसी थोड़ी सी बढ़ा देता हूं, देख फ्रीक्वेंसी बढ़ा दी, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से क्या हो रहा है, फ्रीक्वेंसी बढ़ाने से सर फ्रीक्वेंसी आपने धीमे धीमे बढ़ाते जा रहे हो, देख फ्रीक्वेंसी कम रखी पॉइंट फोर सिक्स, मतलब क्या पॉइंट फाइव कर देता हूँ या एक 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 हर्ट्ज कर देता हूँ, ठीक है। एक हर्ट्ज का मतलब क्या होता है, वन ऑसिलेशन पर सेकंड, एक सेकंड में एक ऑसिलेशन कर रहा हूं, हम्म, ठीक है, एक सेकंड में एक ऑसिलेशन कर रहा हूं। स्लो मोशन में दिखा रहा हूं इसीलिए, नॉर्मल मोशन में देखता हूं तो ये एक सेकंड में एक oscillation, this is normal motion, और ये स्लो मोशन में दिखा रहा हूं। एक सेकंड में अगर मैं एक ऑसिलेशन कर रहा हूं, इसका मतलब है कि सर यहां पर भी हर एक पार्टिकल एक सेकंड में एक ऑसिलेशन ही करेगा, हर पार्टिकल। क्यों? अरे जो इंफॉर्मेशन पास ऑन कर रहा हूं वो तो ऐसे ही रहेगा ना, क्लियर है? चल भाई, तो फ्रीक्वेंसी कौन डिसाइड कर रहा है? फ्रीक्वेंसी डिसाइड कर रहा है सोर्स, ठीक है। एम्पलीट्यूड डिसाइड कर रहा है सोर्स। वेव का शेप कैसा हो, देख इसकी जगह मैं ऐसा वेव बना देता, देख ट्रायंगुलर शेप, तो यहां पे भी सब ट्रायंगुलर शेप जा रही है, देख, ठीक है। वेव कौन डिसाइड कर रहा है सर? वेव डिसाइड कर रहा है सोर्स, कैसा वेव जा रहा है, देख अब ये वेव कैसी गई, ये सोर्स डिसाइड कर रहा है ना यार, ठीक है। तो वेव का शेप और वेव की फ्रीक्वेंसी सोर्स डिसाइड करता है, लेकिन कितनी तेजी से जाएंगे या कितनी धीमे ये गॉसिप पास ऑन करेगी वो तो मीडियम डिसाइड करेगा ना, ठीक है। मीडियम के अंदर जो प्रॉपर्टीज है वो डिसाइड करेंगी। क्या प्रॉपर्टीज सर डिसाइड करती हैं उसके बारे में हम धीमे धीमे आगे चर्चा करेंगे, ठीक है। तो मैंने कहा अब मेरे पास एक वेव की स्टैंडर्ड वेव की इक्वेशन समझ में आ गई है, ठीक है। स्टैंडर्ड वेव की Equation of Travelling Wave क्या होती है? अगर मैं आपको बोल दूं Equation of Travelling Wave.
सर और भी टाइप की वेव होती है क्या जो नॉन ट्रेवलिंग होती हैं? मैंने कहा हाँ होती हैं, हम जिनके बारे में आज की ही क्लास में आगे बातें करेंगे। Standing Wave भी होती हैं, ठीक है। मैं एक्सपेरिमेंट करके, इसी से मैं एक्सपेरिमेंट करके भी दिखाऊंगा Standing Wave कैसे बनाते हैं, ठीक है। चलिए यार, ट्रैवलिंग Wave क्या है बेसिकली, तो जरा देखिएगा। ट्रैवलिंग Wave की बात करूं तो मैंने कहा sir y is equals to y at x comma t equals to y at comma t minus x upon, this is the equation of travelling wave, ठीक है। T minus x upon v, अब जो भी हो, अब देखो इसको मैं लिख सकता हूं f of t minus x upon, जो भी f of t function होगा उसको मैंने t की जगह t minus x upon v कर दिया। This is the standard equation of a travelling. एक दूसरा तरीका भी होता है इसी को डिफाइन करने का, अभी थोड़ी देर में उसके बारे में भी बात करेंगे, ठीक है। लेकिन अगर ये राइट साइड में जा रही है तो t minus x upon v, x distance पर देखना है तो x अपॉन v, और अगर यही चीज लेफ्ट साइड में जा रही होती तो प्लस x अपॉन v, ठीक है। चल तो अभी पहले मैं यहां पर लिख देता हूं equation of travelling wave towards positive x axis. अगर एक वेव आपकी पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ जा रही है और यही इक्वेशन है equation of travelling wave towards negative x axis, ठीक है। तो मैंने कहा y at x comma t, x comma t पर हमें चेक करना है, this is y at origin, और कुछ टाइम पहले, क्योंकि भैया वेव अगर राइट साइड में जा रही है, अगर आपकी वेव, अगर आपकी वेव जो है, मैं इस तरीके से एक्सप्लेन करता हूं, अगर आपकी वेव यहां पर जा रही है तो ये कॉमा कहां पर है, this is at x comma t, तो ये यहां पर कहां पर होगा, t से x अपॉन v पहले होगा, where is, where x is this distance, x आपका ये दूरी है, और वेव कितनी स्पीड से आगे जा रही है, वेव आपकी v स्पीड से आगे ट्रेवल कर रही है। तो यहां तक पहुंचने में कितना टाइम लगेगा, x अपॉन v, तो जो t पर निकालना है वो t से x अपॉन v पहले चेक करना पड़ेगा। और अगर ये f of t है हो जाएगा f of t minus one, ठीक है, ये कुछ आपकी इक्वेशन हो जाएगी। अब सेम वही चीज, सब कुछ सेम, लेकिन बस उल्टा कर देता हूं।
वही चीज बस उल्टा कर देता हूं। और ध्यान दीजिएगा ये आपका नोन है, आपको यहां पर पता है हर टाइम पर वेव कौन से कहां पर है, this is your known thing, ठीक है। आपको पता है ओरिजिन पर किस टाइम पर पार्टिकल कहां पर है, ठीक है। मैंने कहा अब अगले केस में क्या है, wave is travelling towards negative x axis. तो अगले केस में आपकी वेव जो है नेगेटिव ऐसे कुछ जा रही है। तो मैंने कहा जो आपको टी टाइम पर यहां मिल रहा है वो ओरिजिन पर कहां कब कितने टाइम पर मिलेगा, टी से एक्स अपॉन वी बाद में मिलेगा, ठीक है। तो मैंने कहा सर जो t plus x upon v पर चेक कर लूंगा वही यहां पर होगा। तो y at x comma t is equals to y at origin और t plus x upon v, यानी कि f of plus x upon. अब एक चीज नोटिस कीजिएगा, जब भी किसी फंक्शन में t plus x upon v type का दिखेगा तो वो नेगेटिव उल्टा चल रहा है, जब प्लस में आएगा तो नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ, जब माइनस में है तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ, ठीक है। मैं साथ ही साथ में, क्योंकि हम इस पूरे CHAPTER में मेजरली साइनोसोडल वेव्स के साथ डील करेंगे, मेजरली साइनोसोडल वेव्स के साथ वेव ट्रेवल करेंगे। साइन वेव कैसी दिखाई, तो हमारी साइन वेव दिखाई देगी y is equals to a sine omega t था ओरिजिन पर, तो omega times of t minus x upon v ऐसा बन जाएगा। ये क्या है, y at x comma t, ये बन जाएगा a sine omega t minus x omega x upon v, यानी कि इसको के एक्स टाइप का लिख देता हूं, minus where k is equals to omega upon, ठीक है। सब कुछ सेम रहता है, बस माइनस की जगह प्लस लग जाएगा अगर, तो ये वेव आपकी कैसी ट्रेवल करने लगेगी, पॉजिटिव है, ठीक है। ये अब आपकी पॉजिटिव एक्स एक्सिस, मतलब सॉरी नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ, तो प्लस है तो नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ, माइनस है तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ। ये बात आप सभी को उम्मीद करता हूं यहां तक की बात बड़ी ही क्लियर होगी। और क्यों, क्योंकि एफ of टी आपको नोन है, ओरिजिन का फंक्शन आपको नोन है, ठीक है। मैं इसका एक थोड़ा सा वीडियो भी दिखाता हूं तो शायद आपको ज्यादा बेटर समझ में आएगा, ठीक है। जरा ये वीडियो देखिएगा, आपको शायद बहुत बेटर समझ में आएगा। देखो ये ओरिजिन है, ये आपने यहां पर रेट डाली तो देखो सेंड नीचे जा रही है, ये आपको पता है, you know this कि ए साइन ओमेगा टी कर रहा है, तो देखो ये सारी वेव क्या हो रही है, सेम वही वेव वापस आती जा रही है। तो किसी ने बोला कि टी टाइम पर यहां पर वेव कौन सी होगी, तो मैंने कहा चेक कर यहां पर टी से कुछ टाइम पहले क्या था, जो टी से यहाँ पे पहले था वो यहाँ पे कुछ टी टाइम बाद पहुंचेगा, ठीक है। तो किसी ने टी टाइम पर पहुंचा तो मैंने ये मुझे पता है ना, दिस इज नोन फंक्शन, ठीक है। तो ये नोन फंक्शन था, इसका तो पता है ना, A sine omega T follow कर रहा है, तो ये नोन था, ये अननोन था, ये मैं निकाल रहा हूं, ठीक है। उम्मीद करता हूं अब आपको ये चीज बड़ी क्लियरली समझ में आ रही होगी। हाँ भाई, अब तो दिक्कत नहीं है, ठीक है। चले यार, अब एक सवाल देखना है यार, ठीक है। आपको यहां पर दिया हुआ है कुछ इस तरीके से, ठीक है, ए वाई इज इक्वल्स टू, अच्छा चलो इसके साथ मैं दूसरा फॉर्म भी बता देता हूं। देख पहला फॉर्म क्या था, मुझे ये सोर्स की इंफॉर्मेशन पता दी, ठीक है, मुझे ये सोर्स की इंफॉर्मेशन पता दी, मतलब क्या था, अब देखो अंतर समझना, ठीक है। सोर्स की इंफॉर्मेशन पता होने का मतलब क्या है, मैंने यहां पर जो मैं जब मैं इक्वेशन कर रहा था, जब मैंने आपको एक सिमुलेशन दिखाया था, जब मैंने आपको यहां पर सिमुलेशन दिखाया था, तो मैंने आपको ये बता रखा था कि यार ये किस तरीके से ऑसिलेट कर रहा है, मैं इस इसका वीडियोग्राफी कर रहा था, ठीक है। मतलब क्या, मैंने यहां पर मैं यहां पर बाकी चीजों को नहीं देख रहा था, मैं इसको नोटिस कर रहा था। मुझे सोर्स की इक्वेशन हर टाइम पर दिखाई दे रही थी, सोर्स कैसे मूव कर रहा है। देखो इसका मैं वीडियोग्राफी, मैं इसका वीडियो बना रहा था, ठीक है, मैं इसको वीडियो बना रहा था, समझना आप। देखो अब लेटेस्ट आज के जमाने में कैसे हम समझेंगे, ठीक है। मैंने क्या किया, मैं सोर्स का वीडियो कैप्चर कर रहा था, सोर्स कैसा दिख रहा है, ठीक है। अब मैंने कहा जो चीज सोर्स कॉपी कर रहा होगा वही चीज कुछ टाइम बाद यहाँ पे बाकी सब चीजों को दिख रहा होगा, ठीक है। तो किसी ने बोला नहीं नहीं नहीं, थोड़े इसको कैसा दिखेगा, ये वाले ग्रीन वाले पार्टिकल को। तो मैंने कहा ग्रीन वाले पार्टिकल तक वेव पहुंचने में कितना टाइम लगा, लेट अस से दो सेकंड। तो मैंने कहा अगर आपने पूछा है दस सेकंड बाद, दस सेकंड पर ग्रीन वाला पार्टिकल कहां होगा, तो मैं अपनी वीडियो में आठ सेकंड के टाइम स्टैम्प पे सर्च करूंगा। आठ सेकंड पर कहां था मेरा वीडियो, यहां था। तो मैंने कहा आठ सेकंड पर ये यहां था, तो दस सेकंड पर ये यहां होगा, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई। अब लेकिन एक और दिक्कत है, ठीक है, कई बार ऐसा होता है, कई बार आपके सामने ऐसा भी होगा कि वेव की आपको सोर्स की इंफॉर्मेशन नहीं देगा, ठीक है। कई बार आपको क्या करेगा, जैसे आपकी कोई वेव बना देता हूं, अब वेव को डिफाइन करने का दूसरा तरीका देख लेना यार, साइन वेव बन जाए, ठीक है, ऐसी कुछ ये वेव थी। अब दूसरा तरीका सुनना और मैं इसका इसका भी सिमिलर एग्जांपल समझाता हूं, ठीक है। अब मैंने कहा यार कि मेरे पास एक वेव है ये, ठीक है, लेकिन इस बार ये क्या है, मैंने यहां पर एक फोटो खींची है, this is snapshot of a wave, ठीक है। मैंने कहा this is photo of a wave, photo of wave, कब, at t is equals to zero, तो बताओ क्या मैंने यहां पर वीडियो बनाई थी एक पार्टिकल की? नहीं, इस बार मैंने क्या किया, पूरी Wave थी ना, जैसे ये पूरी Wave थी, ये ट्रेवल कर रही है, ठीक है, मैंने इस ट्रेवल करती Wave के साथ मैंने इसका फोटो खींच लिया, ठीक है, देख मैंने इस Wave का फोटो खींच लिया, मैंने कहा सर ये Wave का हमारा फोटो है, कब है ये, इक्वल्स टू जीरो सेकंड पर Wave का फोटो, ठीक है। अब मैंने कहा सर Wave का फोटो मैंने खींच लिया, अब जरा बताना, ये मैंने Wave का फोटो यहां पर खींच लिया, चल अब देख तुझे Wave का फोटो दिख रहा है, कब कब टाइम, कौन से टाइम पर है? सर ये तो t equals to zero time पर है, ठीक है। अब मैंने पूछा कि टी टाइम बाद ये Wave कैसी होगी, ठीक है, मैंने पूछा टी टाइम बाद ये पार्टिकल एक्स कैसा होगा, तो आपने क्या किया सर, हमारे पास जो Wave थी आपने एक फोटो खींच लिया था, ठीक है, मैंने कहा हाँ सर फोटो खींच लिया था। अब मैंने कहा सर मुझे यहां पर हर टाइम पर मुझे हर पार्टिकल की पोजीशन पता है, सर ये एक्स वाला पार्टिकल कहाँ है, इसके पहले वाला पार्टिकल कहाँ है, इसके पहले वाला कहाँ है, ये कहाँ है, मुझे सर सारे पार्टिकल्स की पोजीशन यहां पर दिख रही है, हर पार्टिकल की मुझे पोजीशन पता है, इस कौन सा t इक्वल्स टू जीरो पर, ध्यान से सुनना मेरी बात, हर टाइम पर नहीं पता है मुझे, सिर्फ t इक्वल्स टू जीरो पर पता है, ठीक है। और मुझे ये भी पता है ये Wave कैसी जा रही है सर, we speed से आगे जा रही है, स्पीड से। तो अगर मैं इसका इक्वेशन लिखूंगा तो इक्वेशन क्या लिखूंगा sir, y at any x comma zero second पर क्या हो जाएगा, f of x type का हो जाएगा। मैं अलग अलग x रखता जाऊंगा तो t इक्वल्स टू जीरो पर मुझे ये पता है, इज नोन। सेम चीज है, लेकिन इस बार क्या था, इस बार आपको ओरिजिन वाले पार्टिकल की वीडियो नहीं पता है, ओरिजिन पार्टिकल वाले पार्टिकल की हर टाइम पर पोजीशन नहीं पता है, आपको बस पूरी Wave की शक्ल पता है, फोटो पता है। अब मैंने कहा सर थोड़ी देर बाद, थोड़ी देर बाद ये Wave क्या होगी, सर थोड़ी देर बाद ये Wave आगे ट्रेवल कर जाएगी। अब बिल्कुल सही बात है। और जब आपकी ये Wave आगे ट्रेवल कर जाएगी, जब आपकी ये Wave पूरी आगे ट्रेवल कर जाएगी, लेट अस से मैंने कहा कुछ ऐसे ट्रेवल कर गई, ठीक है। अब आपको पता करना था ये वाला पार्टिकल कहाँ पहुंच गया होगा, तो मैंने कहा सर ये वाला पार्टिकल यहाँ आ गया होगा, ये वाला पार्टिकल यहाँ आ गया होगा, ये पार्टिकल कुछ यहाँ पहुंच गया, ये पार्टिकल यहाँ पहुंच गया, पार्टिकल की पोजीशन अलग अलग जगह चेंज हो गई है। अब आपसे पूछा है कि एक्स वाला पार्टिकल कहां पर है। सवाल समझ में आया? ठीक है। अब हमारा फोकस क्या है सर, हमारा फोकस है इस वाले पार्टिकल। आपसे पूछा है कि सर ये जो एक्स वाला पार्टिकल पहले जो ओरिजिन पर था, मैक्सिमम पर था, ये पार्टिकल कहां पहुंच गया है। मैं कहा सर ये कैसे चेक करूंगा, ठीक है, कब पता करना है, मुझे पता करना है टी टाइम पर। तो y at x comma t, ये मुझे पास x वाला पार्टिकल था, कब था ये, जीरो सेकंड पर था, ठीक है। और अब मुझे कब पता करना है सर, x कॉमा टी पर पता करना है। चल यार क्या लॉजिक लगाएगा, बोल भाई। सर मुझे पता है कि वेव आगे कितने से जा रही है, सर वी स्पीड से जा रही है। मैंने कहा टी सेकंड में वेव कितनी जा चुकी होगी सर, वी टी जा चुकी होगी, है ना, वेलोसिटी इनटू टाइम डिस्प्लेसमेंट होता है। हाँ सर वी टी जा चुकी होगी। तो सर टी सेकंड पर यहां पर वही पार्टिकल वही होगा, ठीक है, जो यहां से वी टी पहले, जो यहां से वी टी पहले कोई पार्टिकल पर रहा होगा। तो मैंने कहा सर यहां से वी टी पहले, ठीक है सर ये वाला पार्टिकल था, तो v into t, velocity into time पहले जितना दूरी, ठीक है, वही यहां पर होगी। तो y at t is equals to zero will be equals to y at x minus v t at t zero. Zero second पर, जीरो सेकंड पर x माइनस वी टी पहले जो चीज थी वही x पर आ जाएगी। V स्पीड से जा रहा है तो वी टी ट्रेवल कर लेगा, ठीक है। तो यहां पर x पर क्या मिलेगा, जो x से वी टी पहले था वो यहां पर x पर आ चुका होगा, ठीक है, तो x माइनस वी टी। तो ये दूसरा तरीका है इक्वेशन लिखने का, ठीक है, वही लिख वही रहा हूं, ठीक है। तो अगर मैं तुम्हें अभी पिछला वाला लिखा था, ये क्या था, travelling wave towards positive x axis. अब इसी को मैं ऐसा भी लिख सकता हूं, y at x comma t is equals to y at x minus v at zero. इसी को मैं लिख सकता हूं y at x f of x minus v t equals to zero पर x minus v t prime पर जो था, ठीक है, वही हो जाएगा। और यहां पर क्या है, ये जो है x इक्वल्स टू जीरो पर t minus x upon v पर, ठीक है, अंतर देख लो, यहां पर डिस्टेंस है, वहां पर वो टाइम है, ये अंतर है। तो अब सेम वही चीज यहां पर कॉपी कर दो और अंतर कुछ नहीं आया, बस सिर्फ क्या हो गया, प्लस माइनस की जगह प्लस कर देना। तो अब मुझे ये समझ में आ गया कि जब प्लस होगा तो ऐसा जाएगा, माइनस होगा तो ऐसा, ठीक है। प्लस होगा तो हमेशा वेव नेगेटिव एक्स एक्सिस में जाएगी, माइनस होगा तो ये इधर ऐसा जाएगी पॉजिटिव। सर ये कुछ ज्यादा अच्छे से समझ में नहीं आया, ठीक है सर, इसको भी समझा करके दिखाओ, जैसे आपने अभी थोड़ी देर पहले वो गॉसिप वाले जो समझाया था हमें उससे बहुत समझ में आया था। मैंने कहा चल ठीक है, इसको भी हम थोड़े इसी तरीके से समझने की कोशिश करते हैं किस तरीके से वेव ट्रेवल कर रही है, ठीक है। आपके पास छोटे छोटे मुन्ने मुन्ने नन्हे मुन्ने से बच्चे हैं, पहला बच्चा, दूसरा बच्चा, चार बच्चे हो गए, और लेटेस्ट से ऐसे सात आठ बच्चे, ठीक है। अब मैंने कहा कि मेरे पास, मैं हर बच्चे के पास एक तकिया दे रहा हूं। तुमने वो गेम देखा होगा, पासिंग दी पासिंग, हर बच्चे को मैंने तकिया दे दिया। सर ये तो सब सेम तकिए हैं। मैंने कहा अभी रुक जाओ, ठीक है, बनाने से पहले थोड़ा सा सब्र करो। तो अब मैंने कहा सर इस वाले के पास ग्रीन तकिया है, इस वाले के पास येलो तकिया है, ऑरेंज तकिया है, इसके पास सर ब्लू तकिया है, क्या है पास रेड हो गया है, जो भी तकिए मुझे कलर दिख रहे हैं मैं वो डालता जा रहा हूँ। और इसके पास और बचा, चलो ये तकिया, ठीक है, अलग अलग तकिया, या मान के चलो रिपीट हो रहा है, उससे कोई फर्क पड़ता नहीं है, ठीक है। अब ये आपने एक फोटो खींच लिया, आपने कहा सब बच्चों के पास फोटो है, ठीक है। मैंने at t is equals to zero, this photo at t equals to zero, ठीक है। बच्चे का नंबर देता हूं one two three four five six seven eight and so on, ठीक है। हर बच्चा क्या कर रहा है सर, हर बच्चा तकिए को आगे वाले बच्चे पर पास ऑन कर रहा है, ठीक है। मतलब हर बच्चा तकिया उठाता है, दूसरे बच्चे को दे देता है, ठीक है। इसने तकिया उठाया, इसको दे दिया, इसका तकिया इसको दे दिया, इसका तकिया इसको दे दिया, ठीक है। तो इस तरीके से जो बच्चे हैं सभी बच्चे एक दूसरे को तकिया पास करते जा रहे हैं, ठीक है। अब मैंने कहा तकिया पास होने की रेट क्या है, ठीक है, वन पिलो पर सेकंड, ठीक है, this is the speed of wave. एक सेकंड में एक पिलो पास करते जा रहे हैं, ठीक है। अब मैंने कहा, मैंने कहा सर चार सेकंड के बाद, ठीक है, t is equals to four second पर क्या हालात होंगे, ठीक है। तो मैंने कहा sir t equals to four second के बाद जो इसका तकिया है वो चौथे बच्चे पर पहुंच चुका होगा, ठीक है। मतलब ये सारे के सारे तकिए, और लेटर से इसके बाद Wave रिपीट होना शुरू हो गई है, मैं ऑर्डर भी सेम रखता हूं, ये कुछ आगे चले गए होंगे सर, इसका तकिया इधर आ चुका होगा, इसका तकिया इधर आ चुका होगा, इसका तकिया इधर आ चुका होगा, इसका तकिया इधर आ चुका होगा। और लेटेस्ट से मैंने कहा ऑर्डर अगर सेम, इसके बाद रिपीट होना शुरू हो जाते हैं, ये कुछ ऐसा था। अब आपने कहा sir t is equals to चार सेकंड पर इस वाले पर्सन के पास, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने कहा सर इस वाले पर्सन के पास कौन सा तकिया रहा होगा, आपने क्या देखा सर चार सेकंड पर इसका कौन सा तकिया होगा इसके पास, ठीक है। ये, ये सेम वही काम वही कर रहे थे। मैंने कहा सर चार सेकंड बाद एक्स पर क्या क्या पोजीशन होगी, तो आपने क्या कहा था सर जीरो पर देख लो कि कितने टाइम पहले उसने पोजीशन देखी थी। इस बार क्या था, आप जीरो पर नहीं देख सकते क्योंकि जीरो का आपको पता ही नहीं है, ठीक है। लेकिन इस बार आपने कहा सर चार सेकंड पर पूछा है, मैंने कहा ठीक है, जीरो सेकंड मतलब देखो इस बार मैं जीरो ओरिजिन पर नहीं देख रहा हूं, ठीक है। मैंने कहा सर यहां से चार सेकंड Wave कितने से जा रही है, चार, एक पिलो पर सेकंड से। तो मैंने कहा चार सेकंड में कितने पिलो पास हो गए होंगे सर, चार सेकंड। मैंने कहा वो फोटो तो लेकर आना जीरो सेकंड वाली, ठीक है। छह नंबर से चार सेकंड पहले, मैंने कहा चार मतलब दो, इस पर कौन सा तकिया था सर, ग्रीन कलर का, वही तकिया इस पर आ गया, ठीक है। तो मैंने कहा कैसे चेक किया आपने सर, मैंने कहा एक पिलो एक सेकंड में पास हो रहा है तो चार सेकंड में चार पिलो पास हो गए होंगे, ठीक है। मतलब क्या, अगर एक सेकंड में Wave v से जा रही है तो टी टाइम में Wave वीटी जा चुकी होगी, ठीक है, आपको कहां चेक करना था सर? मुझे x पर चेक करना था। ठीक है, तो मैंने कहा जीरो सेकंड पर क्या होगा, x माइनस वी टी पर चेक कर लो। तो x माइनस वी टी पर आपने जीरो सेकंड पर चेक कर लिया। ठीक है, तो जो आपने x माइनस वी टी पर चेक किया वही तो x पर यहां पहुंचा होगा। अब पल्ले पड़ा। ठीक है, मतलब क्या, x पर जो आपको चाहिए तो f at x comma t is equals to f at x minus v t comma zero. ठीक है, पिछली बार क्या कर रहे थे सर? पिछली बार हमें x कॉमा टी पर निकालना था, तो मैंने कहा सर x पर ही, जो ओरिजिन पर है जीरो पर t से कुछ पहले निकाल लिया था। ठीक है, इस बार ओरिजिन नहीं पता, लेकिन मुझे पता है ये कुछ Wave ऐसी है, तो मैंने x माइनस, क्लियर है, एक ही बात है, दोनों अंदर अंतर नहीं है। तो एक ही चीज को एक्सप्लेन करने के दो तरीके हैं। ठीक है, दो तरीके हैं। ठीक है, अब अब जरा ध्यान दीजिएगा, अब इसी के बेस पर सर साइनोसोडल Wave कैसी दिखाई देगी? ठीक है, तो मैंने कहा सर इसी के बेसिस पर अगर हमें साइनोसोडल Wave बनानी है, लेट अस से सर ये मेरी साइनोसोडल Wave है, sir t is equals to zero पर आपने बनाया at t equals to zero y is equals to a sine k x, मैंने पर अलग अलग x की पोजीशन आपको पता है। ठीक है, तो अब आपको t पर निकालना है एट t सेकंड्स पर, मैंने कहा t सेकंड पर y at x comma t is equals to y at x minus v t comma zero. तो जीरो सेकंड पर x माइनस वी टी पर क्या है, a साइन के एक्स में k की जगह क्या रख दूंगा, x माइनस वी, तो a sine k x minus omega t. This is also an equation of travelling wave. ठीक है सर, लेकिन अभी तो हमने a sine k x minus omega t minus k x देखा था, अब सर आप बोल रहे हो सर ये भी Wave राइट साइड में जा रही है। ठीक है, मैंने कहा हाँ दोनों Wave राइट साइड में जा रही हैं, लेकिन दोनों Wave सेम नहीं है। ठीक है, अंतर समझिएगा, कई बार बच्चों को ये लगता है sir a sine omega t minus k x और a sine k x minus omega t same wave है, नहीं। ठीक है, अगर मैं बनाऊं कि ये मेरी एक नॉर्मल Wave है a sine k x minus omega t, ठीक है, if this wave is a sine k x minus omega t, ठीक है, इस ये वाली Wave क्या है, y is equals to a sine k x minus omega t. मैं ये दावे के साथ बोल रहा हूं ये Wave कहां जा रही है, ये Wave राइट साइड में जा रही है। ठीक है, तो सर फिर a sine omega t minus k x जो आपने अभी थोड़ी देर पहले दिखाया था, मैंने कहा वो Wave इसकी जस्ट उल्टी हो जाएगी।
ये वाली Wave हो जाएगी y is equals to A sine omega t minus, जो मैंने सबसे पहले दिखाई थी Wave की equation A sine omega t minus k x, आ गया ये रहा, ठीक है। A sine omega t minus k x ये भी राइट में जा रही है, A sine k x minus omega t जो अभी दिखाई थी इससे थोड़ी देर पहले, A sine k x minus omega t ये भी राइट में जा रही है। लेकिन अंतर क्या है, एक तरफ ये Wave ऊपर है और ये Wave कैसी है, ये Wave जस्ट इसकी उल्टी है। जा दोनों ही राइट साइड रही है लेकिन ये दोनों Wave सेम नहीं है। और सोचो A sine minus theta minus A sine theta होता है तो जस्ट इसकी उल्टी Wave है, ठीक है, जस्ट इसकी उल्टी Wave है। तो बेसिकली स्नैपशॉट का डिफरेंस है, ठीक है, बेसिकली स्नैपशॉट का डिफरेंस। अगर आपने यहाँ पे पार्टिकल को ऐसे उछाला है तो भैया क्या हो जाएगा, ये वाला पॉइंट यहाँ पहुंच चुका होगा, ये वाला पॉइंट ऐसे, कुछ ऐसी Wave दिखाई देगी। देख यार मैं इसको दोबारा रीसेट करके दिखाता हूँ, ठीक है, सॉरी इसको पहले पॉज करता हूँ, ठीक है। यहां पर देखना मैं एक एक स्टेप बता रहा हूं। अब देख इस पार्टिकल का मोशन क्या है, ए साइन ओमेगा टी एक साइन ओमेगा टी, एक एक स्टेप देख, ए साइन ओमेगा टी, ठीक है, ये पार्टिकल ऊपर जा रहा है। जब ये पूरा एक ऑसिलेशन कर लेगा, जब ये पूरा एक ऑसिलेशन कर लेगा तो देख Wave कैसी दिखाई दे रही है, ये है Wave, ठीक है। अगर A sine omega t source पता है तो A sine omega t minus k x, ये ऐसी Wave दिखाई देगी, ठीक है। This is this is y is equals to A sine omega t minus k, ठीक है। सोचो टी जीरो रख दो, टी जीरो रखने पर A sine minus k x दिखेगा, A sine minus k x ऐसे ही, ठीक है। ये कब था, जब आपका सोर्स क्या है, y is equals to A sine omega t, ठीक है, ये ऐसी Wave. सर फिर A sine k x minus omega t, मैंने कहा अब इनिशियल आप कंडीशन चेंज कर दो, आपने कहा सर नहीं सर इनिशियल कंडीशन आपकी ये है, ठीक है। ये वाली Wave है आपकी ए साइन के एक्स, ये वाली Wave है ए साइन के एक्स, और अब थोड़ी देर में क्या हो जाएगा, टी टाइम पर A sine k x minus omega t. अब ये अंतर है, तो देखो ये जस्ट उसकी उल्टी Wave है, तो ये मेजर डिफरेंस है जिसके बारे में बच्चे इमेजिन नहीं कर पाते हैं। अब उम्मीद करता हूं Wave के बारे में, Wave की इक्वेशन के बारे में आपको दोनों ही बातें क्लियर होंगी। अब सर इसको अगर मैं पलट दूं तो मतलब क्या सर, अगर मैं ये Wave राइट साइड की जगह सर ये Wave लेफ्ट साइड जा रही होती तो, अगर ये Wave लेफ्ट साइड जा रही होती आपको कुछ नहीं करना था, sine omega t minus k x और sine omega t sorry plus k x कर दो, के एक्स प्लस ओमेगा टी, ठीक है। अच्छा अब जरा देखिएगा A sine k x plus omega t और ए यहाँ पर भी ये बिल्कुल सेम ही हो जाएंगे, ठीक है। बस अंतर क्या है, ये minus A sine minus A sine k x plus omega, ये डिफरेंस, ठीक है। तो Wave अभी भी दोनों ही Wave लेफ्ट साइड में जा रही हैं, लेकिन ये उल्टी Wave, ठीक है।
चल, तो उम्मीद करता हूं अब दोनों के बीच में अंतर क्लियर है। तो k x plus omega t मतलब लेफ्ट साइड में, k x minus omega t मतलब राइट साइड में, ठीक है। अब यहां पर सवाल देखिएगा, न्यूमेरिकल्स किस तरीके से हम सॉल्व करते हैं, और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता साइनोसोडल हो, नॉन साइनोसोडल हो, कुछ भी हो, ठीक है। आपको क्या बोला है, y is equals to six x minus thirty t का होल स्क्वायर, ठीक है। आपको बताना है वेव की स्पीड। तो मैंने कहा हमने क्या देखा था, f of f of k x minus omega t, ठीक है। तो मुझे यहां पर k दिख गया क्या है, सिक्स है, ओमेगा दिख गया क्या है, थर्टी है। अब जरा बताना k किसको माना था, ठीक है। तो सर हमने ऐसा कुछ माना था, y is equals y is equals to f of t, ठीक है। सर आपने लिख दिया था f of t minus x upon v, तब f जैसे for example a sine omega t था, सर आपने बोला था ए साइन ओमेगा टी को आपने रख दिया था t minus x upon v, sir ये हो जाएगा omega t minus omega x upon v, ऐसा कुछ इक्वेशन बनता था, ठीक है। आपने सर ओमेगा अपॉन वी को आपने क्या लिख दिया था सर, के लिख दिया था, ठीक है, इसको आपने के लिख दिया था। तो के क्या था आपका, ओमेगा अपॉन, तो वी क्या हो जाएगा आपका, ओमेगा बाई के, एक्स का कोएफिशिएंट, ठीक है, ये आ जाएगा। अब जरा देखो, तो मैंने कहा सर स्पीड निकालनी है, ये आपका क्या हो चुका है omega, omega by k, thirty by six, speed आ गई है फाइव मीटर पर सेकेंड, स्पीड आ गई है फाइव मीटर पर सेकेंड। आप चाहो तो उसको ऐसा भी लिख सकते थे, x minus thirty by six, thirty by five ऐसा, और बाहर वो फाइव कॉमन ले लेते, ठीक है, ऐसा कुछ कर लेते। मैंने कहा जो भी है उसका होल स्क्वायर वगैरह जो उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मैंने कहा x माइनस वी टी होता है सर, यही तो वी बन गया, ठीक है, ये क्या बन गया आपका, वी बन गया, ठीक है। तो x माइनस वी टी के टर्म में रख दिया मैंने कि x माइनस ओमेगा टी या x माइनस वी। देखो यही तो लिखा था x माइनस वी टी, गड़बड़ तो नहीं लिखा मैंने भाई, x माइनस वी टी, ठीक है। तो मैंने इसको x माइनस वी टी के टर्म में एक्सप्रेस कर दिया। अब जरा देखो, ठीक है, क्या बोल रहा है, find the velocity of wave along with direction, ठीक है। आपको बोला है y is equals to y is equals to one upon three four x plus three t का होल स्क्वायर प्लस वन। ये कोई भी वेव है, मुझे नहीं पता कैसी वेव है, हो सकता है कोई भी शक्ल हो इस वेव की, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। हालांकि अगर शक्ल देखना चाहो वन अपॉन एक्स स्क्वायर वाली वेव है, ठीक है, कुछ ऐसी वेव बनेगी इस तरीके की, ठीक है, टी जीरो एक्स जीरो पर, और ये कहाँ जा रही है, सिंस एक्स प्लस में है तो ये वेव लेफ्ट साइड में जा रही होगी, ठीक है, इस टाइप की वेव है और ये लेफ्ट साइड में जा रही है। फिलहाल मेरा जो फोकस होने वाला है वो किस पर है, ये वाली वेव है, ठीक है। मैंने कहा सर मुझे क्या चाहिए, x माइनस वी टी टाइप का चाहिए, तो मैं इसको चाहिए, मैं वन अपॉन फोर को कॉमन ले लेता हूं, तो ये क्या बन जाएगा, x plus three by four t इसका होल स्क्वायर प्लस वन। ठीक है, अब जरा देखना x प्लस v t type का दिख रहा है, दिस इज योर वेलोसिटी। ठीक है, आ गया v is equals to by four metre per second towards negative x axis. ठीक है, इतनी आसानी से हम किसी भी वेव की वेलोसिटी को कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अब Equation of Travelling Sinusoidal Wave तो मैंने आपको बता दिया है। अगर एक वेव आपकी पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ जा रही है, ठीक है, Equation of Travelling Sinusoidal Wave towards positive x axis, और साथ ही साथ में मैं दोबारा यहां पर नेगेटिव एक्स एक्सिस भी लिख देता हूं। तो पहली इक्वेशन क्या है? पहली इक्वेशन लिख रहा हूं y is equals to a sine k x minus omega t, या फिर y is equals to a sine omega t minus, दोनों ही की दोनों बातें बिल्कुल सेम है। यहां पर k की वैल्यू क्या है? K is equals to को माना था ओमेगा t माइनस के एक्स, तो omega t minus x upon v, ठीक है, ओमेगा अपॉन v को k is equals to omega by v, ठीक है, इसको मैंने यहां पर ये माना था। अब यहां पर क्या लिखूंगा, y is equals to a sine k x plus omega t या y is equals to minus a sine k x plus omega. ये दोनों की दोनों वेव नेगेटिव एक्स एक्सिस में जा रही हैं। अच्छा, कभी कभी ऐसा भी हो सकता है प्लस फाई एक और टर्म ऐड कर दे, तो फाई से कुछ घबराना मत, वो फेज कांस्टेंट है। मतलब क्या, जो आपने इनिशियल बोला था ये एस एच एम कर रहा है टी इक्वल्स टू जीरो पर ये जीरो हो सकता है, जरूरी नहीं है कहीं और से शुरुआत करे तो भैया वो फाई सब जगह चलता जाएगा, ऐड होता जाएगा, ठीक है। तो फाई सिर्फ और सिर्फ तुम्हें गुमराह करने की हरकत है और कुछ भी नहीं है, लेकिन ये दोनों इक्वेशन है, ठीक है। तो अब हमें, अब मैं जो इक्वेशंस के बारे में बात करूंगा वो इन इक्वेशंस के बारे में बात करूंगा, या तो ये वाली होगी या ये वाली होगी। ये दोनों इक्वेशन कतई सेम नहीं है, तो ये मत मान लेना दोनों इक्वेशन सेम है, बस सेम डायरेक्शन में जा रही है ये बात तय है, ठीक है, सेम डायरेक्शन में जा रही हैं ये बात तय है, लेकिन ये दोनों इक्वेशन सेम नहीं है, ठीक है, बोथ इक्वेशंस आर डिफरेंट, ठीक है। क्या ये बात क्लियर है? These are equation of different waves.
अलग अलग वेव्स की इक्वेशन है, both travelling along positive X axis, ठीक है। दोनों की दोनों वेव कैसी हैं, पॉजिटिव एक्स एक्सिस में जा रही है। नहीं तो पता चला तुम बोल दो sir A sine k x minus omega t और A sine omega t minus k x same होता है, नहीं होता, ठीक है। ऐसी हरकत मत कर देना तुम, पता चला काम खराब कर दो मेरा, ठीक है। अब वेव के अंदर हमने जितने भी पैरामीटर्स देखे थे, हमने जो जो चीजें लिखी हैं उन के बारे में एक एक करके चर्चा करते हैं, बहुत डिटेल में अब चर्चा करने वाला हूं, ठीक है। मैंने जो जो बातें बोली ना उसका मतलब क्या है, ठीक है। तो इक्वेशन हमने स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या लिखी थी, y is equals to a sine k x minus omega t plus phi भी ले लेता हूं, अपने मन से क्या फर्क पड़ता है, ठीक है। यहां पर y क्या है, y is the displacement of particle at x from mean position। मतलब क्या, अगर मैं इस तरीके से कोई एक वेव दिखा रहा हूं तो ये है आपका y, y is the displacement from mean position। कई बार ऐसा भी हो जाता है, कई बार ऐसा भी हो जाता है कि ये वाला x कोऑर्डिनेट पर पार्टिकल है, इसका मीन पोजीशन। कई बार ऐसा भी हो जाता है ये मीन पोजीशन जीरो नहीं होती, तो क्या लिख दूंगा, y की जगह डेल्टा y लिख सकता हूं, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। चलिए यार, अब यहां पर क्या है, a, a is the amplitude of wave, ठीक है। एम्पलीट्यूड क्या है, basically it is the maximum displacement from mean position. Mean position से मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट कितना जा सकता है, दिस ए से माइनस, ठीक है, ये है आपका मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। चलो अब के क्या, के को क्या बोलते हैं सर, के है बेसिकली एंगुलर वेव नंबर, ठीक है। के क्या है, के का नाम है एंगुलर वेव नंबर, ठीक है। सर इसको बोलते क्या है, तो इसको हम जैसे रिलेशन देखा था तो omega by v, omega by v equals to k के बराबर होता है, पहला relation. Angular wave number omega by v किसके बराबर होता है, के के बराबर होता है। अभी थोड़ी देर में मैं दूसरा रिलेशन भी यहां पर फुलफिल करवाने वाला हूं, तो आप देखेंगे एंगुलर वेव नंबर क्यों बोला है, ठीक है। ओमेगा क्या है, ओमेगा का नाम है एंगुलर वेव फ्रिक्वेंसी, और ओमेगा को आप लिखना चाहो तो आप ऐसा भी v इंटू के भी लिख सकते हो, बेसिकली रिलेशन तो एक ही है। चलो तीसरा पाई आपका फेज कांस्टेंट है, कोई इनिशियल फेज, इनिशियल फेज, ठीक है, और ये पूरा टर्म जो होता है उसको हम फेज ही बोलते हैं, ठीक है। वो K x minus omega t plus sine के अंदर जो भी चीज आती है उसको हम फेज बोलते हैं, ठीक है। तो बेसिकली आपको ये बात समझ में आ रही होगी, उम्मीद करता हूं यहां तक की सारी की सारी बातें हमने एक एक करके डिटेल में एनालिसिस किया है सब, हर पार्टिकल का, हर बात का। तो उम्मीद करता हूं अब यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहां तक की बात बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर, आपको एक एक चीज समझ में आ रही है। एक क्वेश्चन में हमने क्या चीज बोल रहे हैं, ठीक है, K x minus omega t plus phi, ये भी लिख ही देता हूं, तो K x minus omega t plus phi, it is phase of wave at any time, ठीक है, किसी भी टाइम टी पर, ठीक है, phase of wave at x at any time t, तो एक्स और टी रखोगे आपको पूरा का पूरा फेज मिल जाएगा, ठीक है। यहां तक की बात क्लियर। अब जरा देखिएगा इसी इक्वेशन में, ठीक है, मैं फाइव हटा देता हूं, फाइव कुछ काम नहीं कर रहा है, ठीक है, फाइव बस खाली कंफ्यूज करने के काम में आएगा और कुछ भी नहीं करेगा, मतलब इनिशियल फेज है, ठीक है। मैंने कहा अब जरा देखिएगा, मैं इसी को और थोड़ा सा डिटेल में A sine K x minus omega t, ठीक है, हमारी ये क्या है, y at x comma t, t time पर किसी भी एक्स पर ये इक्वेशन है, ठीक है। अब मैंने कहा at t is equals to zero पर क्या दिखाई देगा, मैंने कहा sir t equals to zero पर, सर छाप देते हैं यहां पर, तो y at x comma zero is equals to, कई बार इसी को मैं खाली y भी लिख देता हूं, a साइन के एक्स हो जाएगा। हाँ सर, a साइन के एक्स हो जाएगा। तो अगर आप इसकी वेव बनाने चलेंगे, बेसिकली स्नैपशॉट मिलेगा ना, ठीक है, किसी भी टाइम पर आपको क्या है, आपको स्नैपशॉट मिल गया, सर ये मेरा स्नैपशॉट मिल रहा है, photo of wave, basically photo of wave at t equals to. अच्छा अब एक बात बताना, ये एक्स एक्सिस पर क्या है, अलग अलग पोजीशन है, different position at x axis, ये आपका एक्स है और यहां पर क्या है आपका अलग अलग वाई कोऑर्डिनेट है, ठीक है। मैक्सिमम वैल्यू आपको दिख रही है ए है प्लस ए, मिनिमम वैल्यू आपको दिख रही है माइनस ए, तो आपको एम्पलीट्यूड दिखाई दे रहा है। अब जरा ये दिखाई दे रहा है, जैसे मैंने यहां पर एक Wave बनाई, मैंने टी इक्वल्स टू जीरो मैंने कहा ये टी इक्वल्स टू जीरो है, ठीक है। ये Wave, और थोड़ा सा इसको फ्रिक्वेंसी बढ़ा देता हूं, ठीक है, मैं पहले इसको नॉर्मली प्ले होने देता हूं, चलने देता हूं थोड़ी देर, ठीक है, और फिर आपको समझाता हूं कि टी इक्वल्स टू जीरो मैं किसको मान रहा हूं, ठीक है। लेटेस्ट से मैंने यहाँ पर अब इसको थोड़ा और चल, लेटेस्ट से इसको मैंने पॉज कर दिया, ठीक है, ये गई नहीं क्या, लेटेस्ट से ये मैंने टी इक्वल्स टू जीरो माना है। क्या आपको ये दिखाई दे रहा है कि ये पूरी की पूरी Wave थोड़ी दूर जाने के बाद, यहां जाने के बाद ये Wave रिपीट होना शुरू हो गई है। मतलब क्या, इसके बाद ये रिपीटेशन होना शुरू हो गया है। जितनी दूरी जाने के बाद ये रिपीटेशन हो रहा है इसको हम कहते हैं वेवलेंथ, ठीक है। चाहे तो मैं इसका बोल दूं, चाहे distance between two consecutive crest बोल दूं, चाहे difference distance between two consecutive troughs बोल दूं, ये सभी की सभी वेवलेंथ्स हैं, ठीक है। तो वेवलेंथ कितने बाद, जब के एक्स की वैल्यू टू पाई के बराबर हो जाएगी उसके बाद ये Wave रिपीट होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो जब साइन के अंदर ये टू पाई हो जाएगा, मतलब क्या, जब के एक्स, जब के एक्स, एक्स की जगह लैम्डा, जब ये टू पाई के बराबर हो जाएगा तो ये रिपीट होना शुरू हो जाएगा। तो वेवलेंथ कितना आ जाएगा, वेवलेंथ आ जाएगा टू पाई बाई के, ठीक है। तो लैम्डा क्या है आपका, लैम्डा आपका वेवलेंथ है, ठीक है, which is equal to distance between two consecutive crest और ट्रफ्स। क्रेस्ट और ट्रफ क्या होते हैं, इसको हम बोलते हैं क्रेस्ट जो टॉप पर है, पीक, और जो गड्ढा है इसको हम बोलते हैं ट्रफ। तो दो कॉन्जिक्यूटिव क्रेस्ट और दो कॉन्जिक्यूटिव ट्रफ्स के बीच में जो डिस्टेंस होता है इसको हम कहते हैं वेवलेंथ, यानी कि लैम्डा, ठीक है। इस लैम्डा के बाद ये Wave क्या होना है, रिपीट होना शुरू हो जाता है। तो ये वेवलेंथ है और ये क्या है, एंगुलर Wave नंबर, के क्या है, एंगुलर Wave नंबर। तो कई बार आपको के की वैल्यू आप क्या लिख सकते हो, टू पाई बाई लैम्डा भी लिख सकते हो। जब लैम्डा टू पाई बाई के था तो के क्या हो जाएगा, टू पाई बाई। ये है आपके दो फॉर्मूलेज, अगेन इंपॉर्टेंट हैं इसीलिए इनको हाईलाइट कर रहा हूं, ठीक है। ये टू पाई बाई लैम्डा, कई बार ऐसा होता है आपको वेवलेंथ पूछ लेता है तो टू पाई बाई के कर दोगे तो वेवलेंथ आ जाएगा, या Wave नंबर पूछेगा टू पाई बाई लैम्डा कर दोगे तो Wave, Wave नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो this is your angular wave number. Basically ये क्या बता रहा है, कितनी दूरी जाने के बाद, कितनी दूरी जाने के बाद आपकी Wave दोबारा से रिपीट होना शुरू हो गई है, ठीक है। कितनी दूरी जाने के बाद आपकी Wave रिपीट होना शुरू हो गई है, ठीक है। अब दूसरा टर्म क्या है, मैंने कहा at x equals to zero पर, ठीक है, x इक्वल्स टू जीरो पर बात करता हूं तो sir x equals to zero वाले पार्टिकल का क्या बनेगा, ये तो वीडियो बनेगा, ठीक है, तो y at zero comma t किसी भी टाइम पर क्या बनेगा, a sine minus omega t, ये क्या हो जाएगा, minus a sine omega t. मैंने कहा माइनस से कोई फर्क नहीं पड़ता, वो इनिशियल फेज है, आप इसको ऐसा भी लिख सकते थे ए साइन, ठीक है, omega t plus phi, A sine omega t plus plus pi, pi नहीं plus pi, pi plus omega t क्या होता है, minus A sine omega t, तो कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। हाँ सर ये तो इनिशियल फेज ही तो है। बेसिकली मैंने क्या किया, पहले मैं वेव का मोशन ऐसे ऐसे कर रहा था, अब सर ऐसे यहाँ पे शुरू स्टार्टिंग कहाँ से हुई होगी, नीचे से गया होगा, फिर ऊपर गया होगा, फिर ऐसे आया होगा, तो पाई फेज का एंगल है, बस इतना सा अंतर है, ठीक है। हाँ सर ये समझ में आ गया, तो पाई का अंतर है। अब मैंने कहा यार इस बार ग्रा, ग्राफ कैसा बनेगा, सर इस बार ग्राफ बनेगा y और यहां पर t के साथ ग्राफ बनेगा, ठीक है, और जो ग्राफ बनेगा, क्या ये ग्राफ, चलो एम्पलीट्यूड प्लस ए ही होना है, लेकिन इस बार ये क्या है, this is video of graph, this of particle at x equals to at any time, ठीक है, पलट देता हूं क्योंकि माइनस ओमेगा टी था, क्योंकि minus A sine omega t है ना, ये माइनस लगा हुआ है यहाँ पर, तो minus A sine omega t मतलब वीडियो है। लेकिन मैंने कहा माइनस माइनस से फर्क नहीं पड़ता, मैं क्या जानना चाह रहा हूं कितने टाइम के बाद ये वेव रिपीट होना शुरू हो रही है, मैं इसका टाइम पीरियड जानना चाह रहा हूं। माइनस में, माइनस तो इनिशियल फेज है, माइनस में मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं, मैं किस चीज में इंटरेस्टेड हूं, जैसे यहां पर मैं लैम्डा में इंटरेस्टेड था, कितनी दूरी जाने के बाद रिपीट हो रहा है, ठीक है। यहां पर मैं कितने टाइम पीरियड पे, मैं इस टी में इंटरेस्टेड हूं, कितने टाइम पीरियड के बाद रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो टाइम पीरियड क्या हो जाएगा सर, जब ओमेगा टी की वैल्यू, अच्छा देखो फाइव फेज कांस्टेंट तो कोई असर डालता नहीं है, चाहो तो यहां से देख लो, जब ओमेगा टी की वैल्यू, जब ओमेगा टी की वैल्यू टू पाई के बराबर हो जाएगी तभी रिपीट होगा। तो टाइम पीरियड क्या आ गया, टू पाई बाई ओमेगा। ये सेम वही टाइम पीरियड आया जो एक एसएचएम में टाइम पीरियड आता है, और आना भी था। अगर एक पार्टिकल एसएचएम कर रहा है तो सभी पार्टिकल एसएचएम ही तो कर रहे हैं। देख यार ये पार्टिकल क्या कर रहा था, ये पार्टिकल सर यहां पर एसएचएम कर रहा था, अगर ये एसएचएम कर रहा है तो सभी कॉपी तो कर रहे हैं। हर पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन के अबाउट क्या कर रहा है, एसएचएम कर रहा है, ठीक है। हर पार्टिकल अपनी मीन पोजीशन के अबाउट एसएचएम कर रहा है। जरा नोटिस कीजिएगा, मैं यहां पर आपको वेवलेंथ दिखा रहा हूं, देखो ये वेवलेंथ है, ठीक है, लैम्डा बाई टू और ये पूरी लैम्डा हो गई, ठीक है। एम्पलीट्यूड भी आपने देख लिया है, ठीक है, और आपको मैं सम वगैरह नहीं दिखाना है मुझे भी, ठीक है।
जरा देखो, हर पार्टिकल क्या कर रहा है, चाहे कोई भी पार्टिकल बना दो, हर पार्टिकल क्या कर रहा है, अपनी मीन पोजीशन के अबाउट एसएचएम कर रहा है, ठीक है। और एसएचएम यूनिट सर्कल देखो, याद है एक सर्कल का एक कंपोनेंट एसएचएम करता था, तो हर पार्टिकल क्या कर रहा है, एक एसएचएम कर रहा है। उम्मीद करता हूं यहां तक की बात समझ में आ रही होगी, देख लो यार, ठीक है। एम्पलीट्यूड अगर मैं बढ़ा दूंगा, क्या मैं एम्पलीट्यूड बढ़ा सकता हूं? ये बढ़ा, बढ़ रहा है ना एम्पलीट्यूड, ठीक है। चलो ये वाली Wave तो खत्म ही कर देता हूँ, सेकंड Wave नहीं चाहिए मुझे, एक ही Wave की स्टडी करनी है। देख यार ये क्या कर रहा है, ये एम्पलीट्यूड कर रहा है, एसएचएम कर रहा है। यहाँ वाला पार्टिकल देख ले, यहाँ वाला पार्टिकल देख ले, आप कहीं का भी पार्टिकल देख लोगे, हर पार्टिकल क्या कर रहा है, एसएचएम कर रहा है। स्लो मोशन में थोड़ा सा देख लो, स्लो मोशन में देख ये क्या कर रहा है, ये इस पार्टिकल का एसएचएम है, ठीक है। हर पार्टिकल एसएचएम कर रहा है, तो वही तो मैं बता रहा हूं। तो two pi by omega time period आ गया, ठीक है। तो कई बार यहां पर ओमेगा निकालना होता है तो मैं टाइम पीरियड लिखता हूं, ओमेगा होता है two pi by time period, और टाइम पीरियड क्या होता है, वन अपॉन फ्रीक्वेंसी, या फिर इसको मैं लिख देता हूं omega is equals to pi into frequency. तो ये आपका ओमेगा टाइम पीरियड आ गया। टाइम पीरियड क्या है, Time period minimum duration after which wave will start to repeat itself. ये वो मिनिमम ड्यूरेशन है जिसके बाद क्या करेगी आपकी Wave जो है खुद को ही रिपीट करना शुरू कर देगी। तो this is the minimum duration, ठीक है। इसको हम कहते हैं टाइम पीरियड। उम्मीद करता हूं यहां तक की बात भी आपको क्लियर है। अब टाइम पीरियड अगर समझ में आ गया तो फ्रीक्वेंसी भी समझ में आ गई होगी, ठीक है। फ्रीक्वेंसी क्या होती है, फ्रीक्वेंसी होती है वन अपॉन टाइम पीरियड, ठीक है। तो it is total number of repetitions या वेव्स इन वन सेकेंड, ठीक है। एक सेकंड में कितने रिपीटेशंस आ रहे हैं, तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी आपकी, omega by two pi. Time period two pi by omega था, तो फ्रीक्वेंसी आपकी हो जाएगी ओमेगा बाई टू पाई, ठीक है।
तो भाई अब मैंने वेव के बारे में, वेव के फंडामेंटल्स के बारे में बहुत बहुत डिटेल में एक एक चीज को एक्सप्लेन किया है। हर चीज का मतलब क्या होता है, हर चीज को किस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं, हर चीज को किस तरीके से आप विजुलाइज कर सकते हो। एक सेकंड में मैं कितनी वेव्स, कितनी एक बार ऊपर नीचे ऊपर नीचे वाइब्रेट कर रहा हूं, ठीक है, वो बेसिकली फ्रिक्वेंसी है। क्लियर है? Frequency is a function of source, source पर डिपेंड करती है। वेलोसिटी या वेव की velocity is a function of medium, ठीक है, वो गॉसिप ट्रेवल करने वाली कहानी। चल भाई अब सवाल सॉल्व करते हैं, ठीक है। ये है आपका मैराथन क्वेश्चन, छह पार्ट्स, पांच पार्ट इसमें है, ठीक है, और ग्यारह पार्ट है टोटल, ठीक है। आपको हर पार्ट में कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिलेगा। कई पार्ट ऐसे होंगे आप वर्बली बता पाएंगे, कई पार्ट्स ऐसे होंगे जिसमें आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, लेकिन हर पार्ट में आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। आपके फंडामेंटल्स इस सवाल से बहुत ज्यादा क्लियर हो जाने वाले हैं, ठीक है। तो इस मैराथन क्वेश्चन को याद रखिएगा, यहां से आपके बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। थॉट नहीं, मैराथन, ठीक है। चल यार, तो सबसे पहला पार्ट क्या बोल रहा है, फाइंड एम्पलीट्यूड। मैंने कहा एम्पलीट्यूड क्या होता है, distance, maximum distance from mean position. तो एम्पलीट्यूड तो सीधा सीधा दिख रहा है फोर मीटर, ठीक है। सारी चीजें ऐसा यूनिट में ही मानना। चल भाई, वेवलेंथ, मैंने कहा सर वेवलेंथ निकालना है। वेवलेंथ होता है हमारा लैम्डा, क्या होता है, टू पाई बाई के के बराबर। कितनी दूरी के बाद जाकर के वेव आपकी रिपीट होगी। तो मैंने कहा सर के ये रहा एक्स का कोएफिशिएंट, तो टू पाई बाई पाई, यानी कि सर वेवलेंथ आ गया दो मीटर। दो मीटर आगे चलने के बाद ये वेव दोबारा रिपीट होना शुरू हो जाएगी किसी भी टाइम पर, ठीक है। फ्रीक्वेंसी, सर फ्रीक्वेंसी होता है वन अपॉन टाइम पीरियड, और टाइम पीरियड होता है two pi by omega, frequency हो जाएगा ओमेगा बाई टू पाई, ठीक है। अब ये तो याद होगा ना यार, एसएचएम में हमने पढ़ा था time period two pi by omega होता है, सर्कुलर मोशन में पढ़ा था time period two pi by omega होता है। सर्कुलर मोशन का ही एक प्रोजेक्शन तो एसएचएम है, जितने टाइम में एक सर्कुलर मोशन एक बॉडी करती है उतने टाइम पे उसका प्रोजेक्शन पूरा पीरियड करता है। तो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में two pi by omega time period होता है, omega by two pi, omega कितना दिया है, ये है आपका ओमेगा, तो pi by two divided by two pi, answer आ गया वन अपॉन फोर हर्ट्ज, ठीक है। वेव की स्पीड, अब जरा देखो, वेव की स्पीड निकालने के आपके पास दो कई सारे तरीके हैं। फोर्थ पार्ट में सॉल्व कर रहा हूं। तो Wave Speed निकालने का मैंने कहा पहला तरीका क्या है, ओमेगा बाई के या फिर लैम्डा बाई टाइम पीरियड, एक ही बात है। चाहो तो देख लो सर, लैम्डा कितना है, ये रहा, टाइम पीरियड कितना है सर, टू पाई, देखो लैम्डा, लैम्डा कितना है sir, two pi by omega divided by time period कितना होता है, टाइम पीरियड होता है सर, सॉरी लैम्डा होता है two pi by K, time period होता है sir two pi by omega, क्या आया ओमेगा बाई के ही आया, तो एक ही तरीका है, ठीक है। तो मैंने कहा ओमेगा बाई के, ओमेगा भी दिख रहा है पाई बाई टू, divided by ये क्या है पाई, ये आंसर आ गया one by two metre per second. ठीक है सर, आपको कैसे याद रहता है ये फॉर्मूला, हमें तो बार बार भूल जाते हैं सर। मैंने कहा मुझे यूनिट से याद रहता है। सर कैसे यूनिट से? मैंने कहा देख वेव की स्पीड v का यूनिट क्या होता है सर, मीटर पर सेकंड। मैंने कहा lambda metre T second, metre per second हो गया। ठीक है, अब जरा देखना साइन थीटा के अंदर डायमेंशनलेस चीजें आ जाती हैं, sine k x minus omega t. तो मैंने कहा सर यहां पर के एक्स भी डायमेंशनलेस होगा, ओमेगा टी भी डायमेंशनलेस होगा, M zero L zero T zero. ठीक है, तो सर के की डायमेंशन क्या हो जाएगी, के की डायमेंशन हो जाएगी एल माइनस वन, और ओमेगा की डायमेंशन क्या हो जाएगी सर, टी माइनस वन। अब बताना ये पर सेकंड है ये पर मीटर है, तो भैया ये नीचे जाएगा, कि जब के नीचे जाएगा ऊपर ओमेगा ऊपर जाएगा तभी तो मीटर पर सेकंड बनेगा। तो मुझे यूनिट से याद रहता है। ये क्या है सेकंड इनवर्स, ये मीटर इनवर्स, तो भैया डिनोमिनेटर में मीटर इनवर्स होगा तो मीटर बन जाएगा, सेकंड इनवर्स न्यूमरेटर में तो नीचे आ जाएगा। ठीक है, तो मैं ऐसे याद रखता हूँ। ठीक है, तो यूनिट या डायमेंशनल एनालिसिस, ये फॉर्मूला मुझे ऐसे ही याद होता है भाई, मैं फॉर्मूला याद नहीं कर पाता हूँ, मैं तुम्हें अपनी कमजोरी बता दूं। ठीक है, कई ऐसे फॉर्मूले हैं जो मैं आज तक भूलता हूँ, ठीक है, और बहुत टाइम हो गया पढ़ाते हुए, ठीक है, हर बार भूल जाता हूँ, पर कोई बात नहीं, मेरे पास जुगाड़ है ना। ठीक है, भूलने का रीजन है मुझे ये याद रहता है कि निकाला कैसे जाएगा। ठीक है, तो मैंने कहा sine k x omega t dimensionless omega t, ये भी डायमेंशनलेस, ये भी डायमेंशनलेस, तो मैंने कहा इसकी डायमेंशन मीटर इनवर्स, इसकी dimension second inverse, omega by k हो गया स्पीड। ठीक है, Wave Speed निकाल दी, क्या है one by two metre per second. Speed of particle at t is equals to x one and t equals to three. अब ध्यान से सुनना, इस बार वेव की स्पीड नहीं पूछी है, ये नहीं पूछा वेव कितनी स्पीड से जा रही है, पार्टिकल की स्पीड पूछी है, बार पार्टिकल की स्पीड। तो अब यहां से सोचने वाली शुरू होती है। पहले चार पार्ट तो बड़े आसान थे। Speed of particle at x equals to one, at t is equals to three. ठीक है, मैंने कहा direct x equals to one इसमें रखने पर, एक्स और टी रखने पर फायदा नहीं मिलेगा। मैंने कहा सबसे पहले फिफ्थ पार्ट को सॉल्व करता हूं। एट x equals to one, अगर मैंने x की वैल्यू यहां पर वन छाप दी तो मुझे x इक्वल्स टू वन वाले पार्टिकल की हर टाइम पर पोजीशन पता चल जाएगी। क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा x is equals to four sine pi into one minus pi by two t, यानी कि x is equals to four sine pi minus pi by two t. Sine pi minus theta क्या होता है, साइन थीटा ही होता है, four sine pi by two.
ठीक है, ये मेरा x आ गया। अब जरा देखिएगा, मुझे अलग अलग टाइम पर पार्टिकल की position, x equals to position, देखिए उसने पोजीशन नहीं पूछी, उसने क्या पूछा, स्पीड पूछी है। मैंने कहा अबे डिफरेंशिएट कर दे, अब तो बड़ा आसान हो गया ना। वेलोसिटी क्या होती है sir, d x by d t. क्या होता है, साइन का डिफरेंशिएशन कॉस, तो four cos pi by two t into pi by two का differentiation pi by two t का डिफरेंशिएशन पाई बाई टू। अरे ओमेगा टी का डिफरेंशिएशन ओमेगा टी, और याद करना ये क्या है, ए साइन ओमेगा टी, तो स्पीड क्या होती है, A omega cos omega T, S H M, ये एस एच एम की इक्वेशन है, ए साइन ओमेगा टी, ठीक है। तो ये क्या आ गया फोर पाई बाई टू, यानी कि two pi cos pi by two. अब आपसे कब पूछा है, तीन सेकंड पर पूछा है, तो थ्री पाई बाई टू रख देना, ठीक है। तो डायरेक्ट रखना, ऐसा मत कर देना सर इसी इक्वेशन में पाई पाई की वैल्यू, टी की वैल्यू, एक्स की वैल्यू वन रख दी, टी की वैल्यू थ्री बाई टू, अब फिर डिफरेंशिएट करने लगे। अबे जब तुझे एक पर्टिकुलर टाइम रख दिया फिर तो तुझे पर्टिकुलर पोजीशन मिलेगी, कांस्टेंट मिलेगा, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन तो जीरो होता है ना, ठीक है। टाइम बदल रहा है तो इसीलिए टाइम की वैल्यू यहाँ पर मत रख देना, कई बच्चे ये गड़बड़ कर देते हैं, यहाँ टी की वैल्यू थ्री रख देते हैं और निकाल देते हैं सर एक्स आ गया इतना, फिर डिफरेंशिएट करेंगे। अभी वहां के टी की वैल्यू क्यों रख रहा है, सोच जरा, पोजीशन कैसे बदलेगा, टाइम बदलेगा, तूने तो टाइम पहले से ही कांस्टेंट कर दिया, तब ऐसा नहीं करते, ठीक है। अब क्या हो गया मेरे at t equals to three seconds, ठीक है। तो मैंने कहा v कितना हो जाएगा, two pi cos three pi by two, cos ninety degree होता है plus one, sorry cos one होता है, कॉस जीरो, कॉस नाइन्टी, ठीक है, वन एट्टी, कॉस टू सेवेंटी हो गया ये तो, ठीक है। और पाई पर होता है माइनस वन, सेवेंटी पर तो वापस से नाइन्टी डिग्री पर जीरो होता है, फिर उसके बाद ये तो जीरो ही हो गया यार, जीरो मीटर पर सेकेंड। मुझे ऐसे याद आ रहा है कॉस थीटा कि ऐसा कुछ होता है, नाइन्टी डिग्री, वन एट्टी, टू सेवेंटी, टू सेवेंटी पर जीरो होता है, हाँ ठीक है, टू सेवेंटी पर जीरो यानी कि जीरो आंसर आ गया, ठीक है। This is answer zero metre per second. चल भाई अगला सवाल, ठीक है, अगला सवाल क्या है, Position of particle at t is equals to one at x equals to two, ठीक है, x इक्वल्स टू टू और t इक्वल्स टू वन पर पोजीशन, अब पोजीशन ही पूछ रहा है तो मैंने कहा बस छाप दे इसमें, ठीक है। तो सिक्स्थ वाला पार्ट तो बड़ा आसान है, तो y is equals to four sine, खाली पोजीशन ही पूछ रहा है, तो pi into one at x equals to two, sorry pi into two minus pi by two into one, t equals to one, x की वैल्यू टू छाप दी, four sine two pi minus pi by two, तो पाई बाई टू हो जाएगा, चार माइनस एक three pi by two. Sine two seventy degree क्या होता है, sine ninety degree one, seventy minus one होता है, माइनस फोर मीटर आ जाएगा।
चल भाई अगला, snapshot of wave at point five, snapshot photo, ठीक है, टी की वैल्यू पॉइंट फाइव छाप दे, सेवंथ मिल जाएगा। तो मैंने कहा y is equals to four sine pi x minus pi by two into zero point five, ठीक है, तो ये क्या हो गया four sine pi x minus pi by four, ये हो गया वेव का स्नैपशॉट। कब? T is equals to point five second पर, ठीक है। हम जनरली अभी तक कहां पढ़ रहे थे, t equals to zero second पर बात कर रहे थे, अब पॉइंट फाइव पे बात कर लिया, देख दिख रहा है फेज कांस्टेंट टाइप का दिख गया। कोई ग्राफ बनाने को बोल दे तो ठीक है, मैंने कहा सर ग्राफ बनाने को बोल देगा तो सीधा सीधा फोर साइन पाई एक्स का ग्राफ बना दो सर, ठीक है। मैंने कहा सर पाई एक्स का ग्राफ सबसे पहले बनाओ, चलो स्नैपशॉट ड्रॉ भी कर देता हूं मैं, ठीक है, फोटो भी ड्रॉ कर देता हूं सर, ये ऐसा ग्राफ बनेगा। अब मैंने क्या कहा, जब फेज ये पाई माइनस में है तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, ग्राफ नेगेटिव शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है, तो 45 डिग्री नेगेटिव शिफ्ट हो जाएगा और ये जीरो पर यहां पर दिखाई देगा, ऐसा कुछ ग्राफ बनेगा। ये y है और ये आपका x है, बाकी सारी वेवलेंथ वगैरह सब चीज़ें सेम रहने वाली हैं और कुछ अंतर नहीं आएगा, ठीक है। तो जीरो पर क्या होगा, जीरो पर हो जाएगा, एक मिनट माइनस करता हूं तो पीछे क्यों जाएगा, आगे जाएगा ना, ऐसे जाएगा, ये ऐसे जाएगा। इक्वल्स टू जीरो पर कहाँ जाएगा, माइनस वन, तो फोर बाई रूट टू, तो minus four by root two यानी कि minus two root two equals to zero, sorry x equals to zero पर। क्यों? क्योंकि सर जब नेगेटिव होता है तो चीज़ें आगे जाती हैं ना, ठीक है। चले यार अगला क्या है, position of particle at x equals to point five at any time है। मुझे लगता है आप लोग कर लोगे, एक्स की वैल्यू पॉइंट फाइव छाप देना और किसी भी टाइम पर निकालना है। तो मैं सीधा सीधा आंसर लिख रहा हूं, फोर साइन पॉइंट फाइव रखूंगा तो पाई बाई टू जाएगा, minus pi by two t, तो ये शायद four cos pi by two t बनेगा, सीधा सीधा आंसर ही लिख, ठीक है, four cos pi by two t. Slope of tangent at x equals to one, हाँ अब ये सवाल और अच्छे हैं, ठीक है। चले यार तो इन तीनों सवालों को और देखते हैं कैसे करें, थोड़ा दिमाग लगा।
चल यार, तो क्या निकालना है? स्लोप of टेंजेंट, ठीक है। अब यहां पर ध्यान दे लेना, टेंजेंट का स्लोप निकालने की जुगाड़, Wave Velocity, Particle Velocity और स्लोप दोनों में अंतर है, ठीक है। तीनों के बारे में बात कर लेता हूं, फिर अब सवाल पर आते हैं। तो मैंने कहा अगर मेरे पास Wave Velocity है, Wave Velocity का मतलब क्या होता है? ये आपकी वेव है, ठीक है, ये वेव कितनी स्पीड से आगे की तरफ जा रही है, ठीक है, ये जो डिस्टरबेंस है ये कितनी स्पीड से जा रहा है, इसको हम कहते हैं Wave Velocity, Wave Velocity, ठीक है। Particle Velocity क्या होती है? ये जो पार्टिकल है ये किस स्पीड से ऊपर की तरफ जा रहा है, this is particle velocity, V dash बोल देता हूं, Particle Velocity. और स्लोप क्या होता है? स्लोप of टेंजेंट। तो बेसिकली आप किसी भी जगह पर यहां पर टेंजेंट डाल दें, जैसे आपने यहां पर टेंजेंट डाला, दिस इज, ये जो एंगल है this tan theta, this is slope of tangent drawn on wave, ठीक है। तो तीनों के बीच में अंतर समझ में आया। Wave Velocity मतलब वेव किस स्पीड से आगे जा रही है, Particle Velocity मतलब पार्टिकल कितनी स्पीड से ऊपर नीचे मूव कर रहा है। तो देखो जब पार्टिकल टॉप मोस्ट पॉइंट पर होगा उसकी स्पीड जीरो, मैक्सिमम बीच में होगा सबसे स्पीड, क्योंकि सारे पार्टिकल्स एसएचएम कर रहे हैं, ठीक है। तो ये डिफरेंस है। अच्छा, अब सर Wave Velocity कैसे निकालते हैं? तो velocity of wave is given by omega by K, या तो ओमेगा बाई के कर दूं या फिर lambda by T time period, या फिर लैम्डा इंटू फ्रीक्वेंसी, ठीक है। इस तरीके से हम किसी भी वेव की वेलोसिटी निकालते हैं, ठीक है, किसी भी वेव की वेलोसिटी निकालते हैं। अब पार्टिकल की वेलोसिटी कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो पार्टिकल की वेलोसिटी कैलकुलेट करने का तरीका, अब मैं क्या निकाल रहा हूं, वेलोसिटी of पार्टिकल, ठीक है। तो वेलोसिटी of पार्टिकल निकालने का तरीका, मैंने कहा y क्या था सर? Y है हमारा a sine omega t minus k x. अच्छा, इससे फर्क नहीं पड़ता आप k x minus omega t लिख रहे हो या omega t minus k x लिख रहे हो, इससे कोई मैटर नहीं करता है। ये क्या है? ये पार्टिकल की पोजीशन है सर, ये पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट है, ये this is the position of particle. अगर मैं यहाँ पे एक ऐसा दिखा दूं मीन पोजीशन से, ये है हमारा y। तो ये y क्या है? Dy by D T, जिस रेट से y चेंज होगा उसी रेट से पार्टिकल ऊपर मूव करेगा, तो सीधा सीधा dy by dt क्या हो जाएगा सर? ये हो जाएगा a साइन ओमेगा टी का क्या हो जाएगा cos omega t minus k x into omega t का डिफरेंशिएशन ओमेगा, के एक्स तो कांस्टेंट होगा क्योंकि यहां पे इस जगह तो एक्स बदल नहीं रहा, ये पर्टिकुलर एक्स कैसा है, कांस्टेंट है। तो मैंने कहा ए ओमेगा cos omega t minus k x, ये आपका वेलोसिटी आ जाएगा। अब बस इसका लिखने का अंदाज बदल देते हैं। इसको हम कैसे लिखते हैं? इसको हम लिखते हैं del y by del t, this is velocity of particle. तो पार्टिकल की वेलोसिटी है, इस तरीके से हम लिखते हैं, ठीक है, del y by del t. Sir ये डेल क्या है? हमने ये डेल के बारे में पहले बात करी थी जब हम वर्क पावर एनर्जी डिफाइन कर रहे थे, याद है? हमने बोला था कि फोर्स क्या होता है, तो day minus del u by del x i cap plus del u by del y j cap plus del u by del z k cap, ठीक है। ये क्या है? पार्शियल डिफरेंशिएशन है। ये पार्शियल डिफरेंशिएशन क्या बताता है? कुछ नहीं बोलता। ये बोलता है कि जब t के साथ डिफरेंशिएट करो तो x को कांस्टेंट मान लो। मैंने कहा वो तो हमने पहले ही माना था, मैं क्या था, ठीक है। तो this is treat x as constant while differentiating with respect to t, ठीक है। तो ये है बेसिकली पार्टिकल की वेलोसिटी, ठीक है। अब जरा आप देखेंगे तो पार्टिकल की वेलोसिटी लगातार बदल रही होगी। यहां पर नोटिस करना, a omega cos omega t minus k x है, ठीक है। अगर आपने x फिक्स कर दिया, अगर आपने x फिक्स कर दिया जैसे x इक्वल्स टू वन पर, तो मैंने कहा sir a omega cos omega t type का बन जाएगा। हमने यही चीज करी थी जब मुझे किसी ने पूछा था पार्टिकल की वेलोसिटी, शायद speed of particle, speed of particle at x equals to one, ठीक है। तो जरा देखिएगा at x equals to one, x क्या लिखा है मैंने, ये था, तो पार्टिकल क्या हो जाएगा, ए साइन ओमेगा टी। देख x की वैल्यू छाप दी, ठीक है। अब क्या किया, dx बाई dt कर दिया मैंने सीधा सीधा, ठीक है। या तो x लिख दिया या y लिख दिया, अच्छा ये y लिख दिया है, ठीक है, चलो तो ये dy by dt, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्या लिख रहे हो, ठीक है। अब पार्टिकल की स्पीड क्या हो जाती है sir, d F d x by d t या dy by d t, ठीक है। अब जरा देखना, बस dy by D T की जगह क्या हो गया, del y by del t लिख देते हैं, इसमें क्या कोई फर्क पड़ा क्या? करम वही रहे हैं, बस सिंबल फैंसी कर दिया है, ठीक है। अब तीसरा क्या है, स्लोप of टेंजेंट। अब बताना है slope of tangent tan theta किसके बराबर होता है? सर टेन थीटा तो आ, किस पेन से लिखूं, लिख देता हूं सर, टेन थीटा तो dy by D x के बराबर होता है। अगर ये dy है, ये dx है, तो सर अगर मैं dy, यहां पर मैंने किसके साथ डिफरेंशिएशन किया है, टाइम के साथ, तो क्या मिला, वेलोसिटी मिला। अब मैंने कहा सर स्लोप, तो मैंने कहा स्लोप यानी कि टेन थीटा, कहां लिखता हूं, यहां लिख देता हूं, चल ठीक है। तो tan theta is equals to d y by d x, और लिखते कैसे हैं, dy by d x की जगह del y by del x लिख देते हैं बस, ठीक है। अब बोले यार a sine omega t minus k x था, डिफरेंशिएशन करूंगा तो क्या होगा, ए इंटू के साइन का डिफरेंशिएशन हो जाएगा cos omega t minus k x, cos omega t minus और माइनस के आ जाएगा तो माइनस ए के।
अच्छा, A sine k x minus omega t होता तो plus A k cos omega t minus k x. तो इससे घबराना मत कि क्या लिख रहे हो, ठीक है। ये है पार्टिकल की स्लोप, ठीक है, अलग अलग एक्स पर स्लोप भी अलग अलग मिल जाएगी। This is slope of particle. यहां पर टी को कांस्टेंट मानना, ठीक है, क्योंकि स्लोप निकाल रहे हो तो किसी पर्टिकुलर टाइम पे ही तो निकालोगे। चल यार, अब हमारा सवाल जो था वो क्या था, ठीक है, slope of tangent on wave at x equals to one at t equals to one, ठीक है। मैंने कहा सबसे पहले Wave कौन सी थी, ये रही, ठीक है। तो अब मैं कौन सा सॉल्व कर रहा हूँ, स्लोप of टेंजेंट नाइन सॉल्व कर रहा हूँ, ठीक है। यहां पर कर देता हूं, जगह कम है वहां। चल भाई, तो y क्या दिया हुआ है, y दिया है four sine pi x minus pi by two t, four sine pi x minus pi by two. मैंने कहा सबसे पहले तो यहां पर t रखता हूं, at t is equals to कितना, t equals to one second. तो जब आप t की वैल्यू वन छापोगे तो क्या मिल जाएगा आपको, t equals to one पर y मिल जाएगा four sine pi x minus pi by two, minus pi by two plus theta, fourth quadrant में है, तो ये बन जाएगा minus four sine pi x, ठीक है। अब आपको स्लोप निकालना है, तो स्लोप यानी कि टेन थीटा, टेन थीटा क्या हो जाएगा, d y by d x. Sir अगर ऐसा नहीं करते तो, मैंने कहा अगर टी वैसा कि वैसा रहते, del y by del x कर देते, लास्ट में टी की वैल्यू रख देते, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो ये क्या हो जाएगा, माइनस फोर साइन, इसका क्या हो जाएगा, cos pi x into pi x का डिफरेंशिएशन पाई, तो minus four pi cos pi x, ठीक है। At x equals to one पर निकालना है ना, ठीक है, at x equals to one है, t equals to one, x equals to one पर टेन थीटा क्या हो जाएगा, बस छाप दो, minus four pi cos pi, cos pi की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन, तो minus four pi into minus one, तो आ जाएगा फोर पाई। ये आपका आ गया स्लोप, ठीक है। चल भाई, अब अगला क्या है, मैक्सिमम Particle Velocity। अब एक बात बता, maximum Particle Velocity A omega नहीं होगी, क्योंकि पार्टिकल एस एच एम कर रहा है, तो ए ओमेगा वी मैक्स के बराबर।
ठीक है, क्यों? जब हमने देखा सर हर पार्टिकल एसएचएम कर रहा है तो पार्टिकल की मैक्सिमम वेलोसिटी क्या होगी? This is the, the maximum velocity क्या आ जाएगी? ए इंटू ओमेगा। अच्छा अब जरा देखना सवाल में ए कितना दिया है? चार है। ओमेगा कितना दिया है सर? पाई बाई टू है, तो आंसर आ गया टू पाई मीटर पर सेकंड। ठीक है, phase difference between two particles at point five second, separated by point five, ठीक है, पॉइंट फाइव मीटर सेपरेटेड है तो भाई वैल्यू रख देना और फाइव निकाल देना, ठीक है। हालांकि इसमें टाइम भी देना चाहिए था शायद, आ, अगर मैं पॉइंट फाइव रख दूंगा, पॉइंट फाइव सेपरेटेड डेल्टा एक्स हो जाएगा, ठीक है, इसका टाइम, हाँ ठीक है, बेसिकली लैम्डा से निकालेंगे। चलो अभी इसके लिए हम इसको बाद में करेंगे, ठीक है, बताता हूँ। पाथ डिफरेंस और फेज डिफरेंस जब अंतर आएगा तो उन दोनों के बीच में अंतर बताऊँ, ठीक है। चल यार, तो यहां तक की बात उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गई होगी। Particle velocity, wave velocity, सारी की सारी चीजें अब मैंने आपके सामने खोल के रख दी हैं भाई, एक एक चीज को बहुत डिटेल में एनालिसिस करवा दिया है। अब हर चीज आपके पल्ले पड़ जानी चाहिए, हर चीज को आपको समझ में आना चाहिए, हर चीज का मतलब क्या होता है, सवाल जब आएगा तो कैसे सॉल्व करेंगे। ध्यान दीजिएगा, मैराथन क्वेश्चन ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। किसी भी वेव को क्वांटिटेटिवली किस तरीके से आप एनालाइज कर सकते हो, ठीक है, हर चीज हम उससे निकाल सकते हैं अगर वेव की इक्वेशन हमको पता है तो, ठीक है। चले यार, अब यहां पर देखिएगा wave travelling in positive x direction having displacement along y axis, ठीक है, वाई डायरेक्शन इज वन मीटर, ठीक है, वेवलेंथ, uh, टू पाई मीटर है, wave travelling along positive direction, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट क्या है, uh, uh, वन मीटर है, वेवलेंथ दे रखी है, फ्रीक्वेंसी दे रखी है, इज रिप्रेजेंटेड बाय, देखिए यार वेव इक्वेशन पूछ रहा है, मुझे क्या दे रखा है, लैम्डा दिया है, ये, ये क्या दे दिया है, फ्रीक्वेंसी दी है, ये क्या दे दिया है, एम्पलीट्यूड दे दिया है। मैंने कहा यार अगर लैम्डा पता है तो के पता चल जाएगा, two pi by lambda, two pi by two pi, के आ गया वन, ठीक है। फ्रीक्वेंसी क्या होता है sir, omega by two pi, अरे two pi by omega time period, omega by two pi frequency, तो ओमेगा कितना हो जाएगा, two pi into frequency, two pi into frequency one by pi है, फ्रीक्वेंसी आ गई टू, ओमेगा आ गया टू, ठीक है। तो मैंने कहा y is equals to A sine k x minus omega t, ठीक है, इस टाइप का होता है, travelling in positive x direction, ठीक है। चलिए यार, तो ए क्या है आपका वन, साइन के कितना है आपका वन, माइनस ओमेगा कितना है टू टी, तो या तो x माइनस टू टी हो सकता है या टू टी माइनस एक्स भी हो सकता है, प्लस माइनस कुछ भी चलेगा, क्यों, दोनों ही पॉजिटिव में जा रही हैं। इनिशियल फेज तो दिया नहीं फाई की वैल्यू, तो मैं कुछ भी मान सकता हूं। तो A sine x minus two t पहला ही ऑप्शन मैच कर गया, टू टी माइनस एक्स तो नहीं है कहीं, ठीक है, सीधा सीधा आ गया। क्लियर है, बड़ा ही आसान।
चल भाई अगला Wave इस तरीके से डिस्क्राइब करी हुई है, आपको क्या क्या निकालना है एक्स वाई टी सी सेकंड में, ठीक है, कौन सी डायरेक्शन में जा रहा है और फ्रीक्वेंसी वेवलेंथ के बारे में बात करी है, ठीक है, डायरेक्शन, फ्रीक्वेंसी एंड वेवलेंथ, तीन चीजों के बारे में हमसे यहां पर बात कर रखी है, ठीक है। तो मैंने कहा डायरेक्शन कहां है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस, तो भैया नेगेटिव वाले तो उड़ाई दो, गोली मार दो नेगेटिव वालों को, तो, तो नेगेटिव नेगेटिव, क्योंकि यहां पर A sine K X minus omega T दिख रहा है, तो मैंने कहा पॉजिटिव में जा रहा है, ठीक है। अब क्या बोला है, फ्रीक्वेंसी, मैंने कहा फ्रीक्वेंसी क्या होता है sir, omega by pi, omega कितना है, टू पाई दे रखा है, बाई ओमेगा, और two pi by two pi frequency आ गई वन, तो वन हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी है, ठीक है, फ्रिक्वेंसी है वन हर्ट्ज की, तो ये भी गड़बड़ हो गया। तो यार अब एक ही ऑप्शन बचा है। अब चाहो मन कर रहा है तुम्हारा बहुत तो वेवलेंथ चेक कर लेना, नहीं तो जरूरत नहीं है, ठीक है। तो मतलब वेवलेंथ क्या होता है सर, वेवलेंथ होता है two pi by two pi by K, तो two pi by ten pi one by five यानी कि जीरो पॉइंट, ये आपका दिख रहा है के। तो चाहो तो चेक कर लेना, नहीं तो जरूरत नहीं है, वैसे भी लैम्डा दोनों में सेम ही है, ठीक है। चल भाई अगला सवाल देखना यार, क्या बोल रहा है, एक ट्रांसवर्स Wave है, it is represented by y is equals to A sine omega t minus k x, for what value of wavelength wave velocity is equals to maximum particle velocity, ठीक है। वेवलेंथ uh, क्या होनी चाहिए so that particle velocity maximum particle velocity के बराबर हो जाए। मैंने कहा मैक्सिमम Particle Velocity क्या होती है sir, it is equals to A into omega, ठीक है। और Wave Velocity क्या होती है सर, Wave Velocity होती है omega by K, omega T minus K clear है, ठीक है। सो दैट uh, ये दोनों आपस में बराबर हो जाएं, velocity of wave is equals to maximum velocity of particle omega by K is equals to A omega. तो के की वैल्यू कितनी आ गई, वन अपॉन ए के बराबर। तो क्या पूछ रहा है, वेवलेंथ पूछ रहा है, लैम्डा क्या होता है, टू पाई बाई के, यानी कि two pi upon one upon A, two pi into A के बराबर आंसर आना चाहिए, two pi into A option, ठीक है। फटाफट फटाफट सॉल्व हो रहे हैं, कोई दिक्कत तो नहीं। क्यों? क्योंकि अब हमें हर एक चीज का लॉजिक पता है, हर चीज के बारे में पता है कि यार ये कैसे सॉल्व हो रहा है, इसका मतलब क्या है, ओमेगा का मतलब क्या होता है, के का मतलब क्या होता है। अब हमें सारी चीजों के बारे में नॉलेज है, ठीक है। अब हम आराम से सॉल्व कर सकते हैं। Particle velocity sir A omega होती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि सर हर पार्टिकल एसएचएम करता है यहां पर तो Wave में, ठीक है।
अगला सवाल देखिएगा भाई क्या बोल रहा है। तो अगले सवाल में बोला हुआ है कि a transverse wave is propagating along x axis is represented by this, ठीक है, एक्स मीटर में स्पीड of Wave पूछ रहा है, Wave की स्पीड देख कितना आसान है, ये तुम्हें दे दिया है के, ये तुझे दे दिया है ओमेगा, Wave की स्पीड होती है ओमेगा बाई के, तो 4 pi divided by 0.5 pi, answer आ गया 8 मीटर पर सेकेंड। खटखट सवाल सॉल्व होते जाएंगे। अगला सवाल क्या बोल रहा है यहां पर, बोल रहा है कि Wave is having amplitude दिया है, wave travels in positive x axis with speed दे रखी है, it is noted five wave complete fits in, ठीक है, बेसिकली लैम्डा दिया है, equation of wave describing is, ठीक है। सबसे पहली चीज Wave कहां जा रही है, एम्पलीट्यूड दिया है 2 सेंटीमीटर, तो 2 सेंटीमीटर तो सब में ही सही है। Wave travels in positive direction, ठीक है, प्लस एक्स एक्सिस में जा रही है, तो मैंने कहा यार ये दोनों आंसर तो नहीं हो सकते, ये नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा। सर क्यों? A sine k x plus omega t तो नेगेटिव एक्स में जाता था, ये कहां जा रहा है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस में। अब तो हमें फटाक से पता चल जाता है ना, जब k x minus omega t positive x axis में, k x plus omega t it is moving towards negative x axis, ठीक है। क्या ये बात क्लियर है? तभी तो हमने इतना टाइम खराब किया, इतना टाइम इन्वेस्ट किया उसमें कि हम देख रहे थे Wave कैसे जाएगी, Wave की इक्वेशन क्या आएगी, उसको हम लॉजिकली बनाने की कोशिश कर रहे थे, ठीक है। चलो सर ये समझ में आ गया। अब क्या है, विद स्पीड 128 मीटर पर सेकंड, ठीक है, Wave की स्पीड दे दी है मुझे, ठीक है, स्पीड दिया है 128 मीटर पर सेकंड, ठीक है। It is noted that 5 waves completely fit in 4 metre of string, तो ऐसा 4 मीटर में, स्ट्रिंग की 4 मीटर की लेंथ में ऐसे 5 Wave बन रही हैं, तो मतलब 5 लैम्डा, तो 5 लैम्डा is equals to 4, तो लैम्डा किसके बराबर आ गया, 4 बाई 5। तो अगर लैम्डा 4 बाई 5 आ गया तो के कितना आ जाएगा, 2 pi by lambda, 2 pi into divided by 4 by 5, answer आ गया 5 पाई बाई 2, ठीक है। 5 पाई बाई 2 मतलब 2.5 एक्स होना चाहिए। अच्छा इसमें वैल्यू बोल दिया 2.5 पाई, चलो यार तो कितना हो जाएगा 2.5 पाई, तो पाई की वैल्यू होती है 3.14, ठीक है, 6 और 7, साढ़े सात, साढ़े सात से ऊपर आना चाहिए, ठीक है, 7.85 कुछ आना चाहिए। 7.85 किस में दिख रहा है, ऑप्शन इसमें दिख रहा है। कैलकुलेट मत करने बैठ जाना, कैलकुलेट करने लग गए। अरे पाई का 2.5 गुना, ठीक है, पाई का 2 गुना होता है 6.28, ठीक है, और डेढ़ ऐड कर दो 7.28 और 7.7 कुछ हो गया, ठीक है, और थोड़ा सा और बढ़ा दो 7.8 के आसपास, 7.85 आ गया।
ठीक है। अगला सवाल क्या है, वेव कंप्लीटिंग एम्पलीट्यूड दे रखा है, वेवलेंथ दे रखी है, एक्सप्रेशन। अब तुम ही लोग सॉल्व करोगे ये सवाल, मैं नहीं, हलवा सवाल है, बना बना करके मैं थक गया। अब तुम लोग सॉल्व कर लोगे, आसान न्यूमेरिकल है, कोई मुश्किल नहीं है, ठीक है, मुश्किल न्यूमेरिकल नहीं है। Equation of Wave दे रखी है, एक्स और वाई मीटर में है, velocity of wave is given by, आपसे वेलोसिटी ट्राई करना। अगला सवाल, ट्रैवलिंग हार्मोनिक Wave, हार्मोनिक कुछ नहीं, फैंसी नाम है, कुछ नहीं है, ठीक है, रिप्रेजेंटेड बाय टेन की power minus three sine fifty t plus two x, ये JEE मेंस 2019 का सवाल है, ठीक है। Which of the following is a correct statement about wave, correct statement ढूंढना है, सही स्टेटमेंट, ठीक है। Wave is propagating along positive x axis तो नहीं है, ठीक है, तो भाई देख नेगेटिव एक्स एक्सिस, हाँ बिल्कुल सही बात है, ठीक है। स्पीड निकाल, सबसे पहले तो मैं स्पीड निकाल दूं, मैंने कहा वेव की स्पीड क्या हो जाएगी, ओमेगा बाई के, ओमेगा कितना है, ये है ओमेगा फिफ्टी, ये कितना है टू, ट्वेंटी फाइव मीटर पर सेकेंड, बारी सारी चीजें ऐसा ही में ना, हाँ ठीक है, तो 25 metre per second. Wave is propagating along negative x axis, पहला ही स्टेटमेंट सही दिख गया, हमें करेक्ट ही ढूंढना है, ठीक है, पहला सही है। अलोंग पॉजिटिव एक्स एक्सिस नहीं है, अलोंग पॉजिटिव एक्स एक्सिस नहीं है, अलोंग नेगेटिव एक्स एक्सिस नहीं है, ठीक है, तो सीधा सीधा आंसर आ गया, क्लियर है। चल भाई अब बात कर लेते हैं Wave Speed के बारे में, ठीक है। वेव की स्पीड हमने देखा था कि सर वेव के फॉर्म में तो हमने देख लिया कि जब इक्वेशन बनाएगा तो इक्वेशन के फॉर्म में कैसे लिखूंगा मैं, ठीक है। मुझे पता चल चुका है कि वेव की speed y is equals to होती है a sine a x minus omega t. अगर इक्वेशन दी है तो मैंने कहा वेव की स्पीड मैं तुरंत लिख सकता हूं it is equals to omega by k या फिर लैम्डा बाई टी, इसके बराबर होती है, ठीक है। वेव की स्पीड इतनी इसके बराबर होती है, कोई दिक्कत नहीं, हाँ यहां तक की बात तो मुझे पता है। लेकिन अब बात आ जाती है कि सर हमने थोड़ी देर पहले देखा था कि सर वेव की स्पीड तो मीडियम पर डिपेंड करती है, तो मीडियम पर किस तरीके से डिपेंड करती है, ठीक है, मीडियम पर किस तरीके से डिपेंड करती है, ठीक है। तो वेव की स्पीड का अब मैं सीधा रिलेशन बता रहा हूं, ठीक है। वेव की स्पीड डिपेंड करती है इलास्टिसिटी के ऊपर, मतलब ये जो वैल्यू है ना, जैसे फॉर एग्जांपल स्ट्रिंग के बारे में बात करते हैं तो स्पीड of Wave इन स्ट्रिंग, धागे के अंदर किस पर डिपेंड करेगी। मैंने कहा सबसे पहली वेलोसिटी या वेव की speed is directly proportional to elasticity.
जितना ज्यादा इलास्टिसिटी होगी, मतलब इलास्टिसिटी का मतलब क्या, मैंने कहा सर धागा जितना ज्यादा वैसा होगा, देखो जितना इलास्टिक मतलब रिस्टोरिंग फोर्स जितना ज्यादा, क्यों ये वापस किस वजह से आ रहा है सर, ये वापस तो इसकी इनकी जो टेंशन है, जितना ज्यादा टेंशन होगा उतना ज्यादा इलास्टिसिटी होगी, उतना ज्यादा वापस आएगा, ठीक है। और जितना ज्यादा इसका मास होगा उतना धीरे आएगा, तो इनर्शिया के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा। हाँ ऑब्वियसली बात है पावर डिपेंड करेगा, लेकिन मैं इनर्शिया और इलास्टिसिटी की रिलेशन निकाल सकता हूँ, ठीक है। तो फॉर स्ट्रिंग, स्ट्रिंग के लिए स्पीड of Wave निकल करके आती है v is equal to under root of T upon mu. तो ये जो एक्सप्रेशन लिख रहा हूं ना मैं, कि कितनी स्पीड है ओमेगा बाई के इक्वेशन की हेल्प से, ये ओमेगा बाई के एक्चुअली में ओमेगा और के पर डिपेंड नहीं कर रहा, ठीक है, ये डिपेंड कर रहा है उसके टी अपॉन म्यू पे। बेसिकली ओमेगा और के इस पर डिपेंड कर जाएंगे। वी हमें पता है, अगर जैसे कोई बोले सर फ्रिक्वेंसी डबल कर दूंगा तो मैंने कहा तो के भी डबल हो जाएगा, ओमेगा डबल कर दोगे तो के डबल हो जाएगा। क्यों? स्पीड Wave की मीडियम पर डिपेंडेंट है, ठीक है। तो एक्चुअली हमें ऐसा लग रहा था स्पीड सर ओमेगा और के यानी कि वेवलेंथ और टी पर डिपेंड करती है, जबकि है क्या उल्टा, हमें पता है Wave की स्पीड मीडियम पर डिपेंड करती है, ठीक है। तो ये आ जाएगा आपका टी बाई। डायमेंशनली आप चाहो तो चेक कर सकते हैं। सर यहाँ पे टी क्या है और म्यू म्यू क्या है, हमको ये भी तो बता दीजिए। बताता हूं बेटा। तो T is the tension in string और म्यू है आपकी लीनियर मास डेंसिटी। सर इसका डेरिवेशन कहां से आया? मैंने कहा डेरिवेशन की आपको कभी जरूरत नहीं पड़ने वाली है, इसीलिए इसका डेरिवेशन आपको नहीं बता रहा हूं, ठीक है। कभी भी जरूरत नहीं पड़ने वाली, कभी जरूरत नहीं पड़ने वाली, सीधा सीधा इसी से तेरा काम हो जाएगा, ठीक है। तो फालतू में परेशान होने की जरूरत नहीं है, जितना बता रहा हूं उतनी बात समझ ले। क्लियर है? चल भाई नोट कर ले इसको। चलिए, तो हमने अभी ये किसके बारे में बात करी? हमने बात करी थी velocity of wave in a string. एक धागे में, स्ट्रिंग में Wave की वेलोसिटी क्या होती है। अब इसी तरीके से अगर हमें बात करने की जरूरत पड़ती है साउंड की वेलोसिटी के बारे में, किसके अंदर साउंड की वेलोसिटी हो सकता है किसी सॉलिड के अंदर हो, हो सकता है एयर में हो, तो वहां पर हम किस तरीके से बात करेंगे। तो यार मैं कह रहा हूं सिर्फ सारी वेलोसिटी सेम तरीके से बिहेव करती हैं, कि एक के बारे में स्टडी कर ली, हमारा फॉर्मूला तो सेम ही रहेगा, वेलोसिटी of साउंड। तो अब जरा ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले किसी भी मीडियम में velocity of sound is given by, in any medium, सबसे पहले इन मीडियम, तो it is given by v is equals to under root of elasticity Elasticity divided by inertia, ठीक है। सेम वही चीज जो यहां पर भी है, अगर आप चाहो तो उसको प्रॉपरली अगर लिखना है तो रूट of इलास्टिसिटी पर डिपेंड करती है, रूट of इनर्शिया पर डिपेंड करती है, ठीक है। मतलब ये पता है इलास्टिसिटी के साथ बढ़ती है, इनर्शिया के साथ बढ़ती है, डायमेंशनली अगर आप चेक करो तो सेम आएगा, ठीक है। डेरिवेशन इसका हमारे सिलेबस में नहीं है, इसका डेरिवेशन आप फिर भी निकाल सकते हो लेकिन ये जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, अगर मुझे साउंड की वेलोसिटी निकालनी है तो क्या करूंगा, तो मैंने कहा किसी भी मीडियम में root of elasticity upon inertia. Elasticity को हम किससे लिखते हैं, अगर फॉर एग्जाम्पल आपका कोई रॉड है, ठीक है, तो रॉड के अंदर यंग्स मॉडुलस से लिखूंगा, और यहां पर इनर्शिया को क्या लिखूंगा, मास डेंसिटी से। तो मैंने कहा इन रॉड, तो रॉड के अंदर वेलोसिटी हो जाएगी Young's modulus divided by density, density Y by rho लिख देता हूं, ठीक है। वाई आपका हो चुका है यंग्स मॉडुलस और रो है volumetric density, mass per unit volume. आप चाहो तो डायमेंशनली देख सकते हो, यंग्स मॉडुलस की ये क्या होती है, M L minus one T minus two, four pressure force upon area, ठीक है। और इसकी क्या होती है, एम एल माइनस थ्री, इसका अंडर रूट, एम से एम कट गया, L square T minus two का under root, L T minus one, ठीक है। This is the velocity of sound in in a rod, ठीक है। और बाकी किसी मीडियम में अगर हमको निकालनी है, बाकी किसी भी मीडियम में निकालनी है, ठीक है, रॉड के अलावा, इन एनी मीडियम, तो ये हो जाएगा velocity of sound is equals to under root of bulk modulus by rho, ठीक है। बाकी किसी भी मीडियम में निकालनी है तो जैसे फॉर एग्जांपल किसी लिक्विड में निकालनी है, किसी एयर में निकालनी है, ठीक है, तो वहां पर क्या लिखेंगे हम, बल्क मॉडुलस। या किसी पूरे सॉलिड में निकालनी, कोई रॉड वगैरह नहीं है, तो वहां पर क्या लिखेंगे, under root of B by rho, ठीक है। बी क्या है आपका, B is the bulk modulus, ठीक है। अब बात करते हैं एक अगले इंपॉर्टेंट पार्ट की, speed of sound in air. हवा में स्पीड of साउंड क्या होगी, ठीक है। किसी भी एयर वगैरह में या किसी भी फ्लूइड में स्पीड of साउंड कैसे निकालेंगे, तो जरा ध्यान दीजिएगा। अगर आपको किसी फ्लूइड में स्पीड of साउंड निकालनी है तो मैंने कहा यार स्पीड of साउंड फॉर्मूला तो सेम वही है, under root of B by rho, लेकिन एयर के लिए बल्क मॉडुलस कितना होता है, लिक्विड वगैरह के लिए बल्क मॉडुलस फिक्स होता है, एयर के लिए बल्क मॉडुलस क्या होता है। तो हमने कहा यार एयर में बेसिकली कैसे मूव करेगी साउंड, ठीक है। तो एयर के अंदर साउंड जो है वो गैसेस के कंप्रेशन और एक्सटेंशन में मूव करेगी। मतलब क्या, यहां पर कहीं गैसेस के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से कंप्रेस्ड होंगे, ठीक है, फिर पास में जाने पे यहां पर कुछ रेयरफैक्शन होगा, और यहां पर जाने पर फिर से मॉलिक्यूल्स क्या हो जाएंगे, एक दूसरे के बड़े ही नजदीक आ चुके होंगे। और फिर से यहां पर क्या होगा, एक दूसरे से दूर जा चुके हैं। तो एस इस तरीके से बेसिकली ये कंप्रेशन वाले रीजन है, कंप्रेशन, एंड ये वाले जो रीजन है these are known as rarefaction. मतलब यहां पर आपकी जो है एयर एक दूसरे से दूर है, एयर के मॉलिक्यूल्स एक दूसरे से दूर हो रहे हैं, और यहां पर क्या हो रहा है, मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के पास पास में हैं। अब अगर इस तरीके से साउंड मूव करती है तो इसका मतलब कंप्रेशन और रेयरफैक्शन हो रहे हैं। अब आपको क्या निकालना है, बल्क मॉडुलस निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले स्पीड साउंड जो बताया था ये बताया था न्यूटन्स ने, ठीक है। तो न्यूटन ने ये बताया था कि साउंड की स्पीड किस तरीके से, तो भैया ये क्या है, गैसेस के मॉलिक्यूल, जो गैस है आपकी बेसिकली क्या हो रही है, कंप्रेस और एक्सपेंड हो रही है, वॉल्यूम चेंज हो रहा है, ठीक है। सिंस वॉल्यूम चेंज हो रहा है, अगर मैं नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर ये आपकी गैस, आपकी एयर जो है वो साउंड जो है वो ट्रेवल कर रही है, ठीक है। तो ये जो गैस कंप्रेस होगी और एक्सटेंड होगी, ये कौन सी कंडीशन में होगी, याद करना, जब भी गैसेस कंप्रेस होती हैं, एक्सटेंड होती है, तो कोई ना कोई प्रोसेस में कंप्रेस होंगी, ठीक है। हो सकता है वो आइसोथर्मल प्रोसेस हो, हो सकता है वो आइसोबारिक प्रोसेस हो, ठीक है, हो सकता है वो आइसोकोरिक प्रोसेस हो। तो न्यूटन ने बोला यार कि सिंस एटमॉस्फेयर का टेम्परेचर तो बदलता नहीं है, ठीक है, तो न्यूटन प्रपोज बेसिकली, ये अब मैं बात कर रहा हूं टॉपिक की, speed of sound in air. तो अब हम निकालने निकालने की कोशिश कर रहे हैं। This is Newton's formula. Newton ने बोला, न्यूटन ने बोला कि ये प्रोसेस कैसी है, आइसोथर्मल प्रोसेस है, ठीक है। तो according to Newton gases compress and expand isothermally, और अगर कोई गैस आइसोथर्मली कंप्रेस और एक्सपेंड हो रही है तो उसका बल्क मॉडुलस कैसे निकालते हैं? मुझे बेसिकली बल्क मॉडुलस निकालना है आइसोथर्मल प्रोसेस में, ठीक है। तो हमने पता था यार बल्क मॉडुलस क्या होता है सर, बल्क मॉडुलस होता है delta P is equals to minus of B delta V by V, ठीक है। आइसोथर्मल प्रोसेस में क्या होता है यार बताओ, तो मैंने कहा सर आइसोथर्मल प्रोसेस में PV is equals to कांस्टेंट हो जाता है, प्रेशर इनटू वॉल्यूम कांस्टेंट होता है, क्योंकि PV equals to nRT, temperature बदल नहीं रहा, तो क्या हो जाएगा PV is equals to constant. Sir इसको डिफरेंशिएट कर दूं तो delta P into V plus P into delta V zero हो जाएगा। ठीक है, P, P का डिफरेंशिएशन dP लिख दूं या डेल्टा P लिख दूं कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा, V का डिफरेंशिएशन dV लिख दूं या डेल्टा V लिख दूं कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन जीरो हो गया है। ये डेरिवेशन मैंने जब केटीजी एंड थर्मोडायनेमिक्स हम पढ़ रहे थे तो थर्मोडायनेमिक्स में मैंने ये चीज डिराइव करी थी कि एक गैस का बल्क मॉडुलस कैसे निकालते हैं। मैं वही चीज यहां पर दोबारा डिराइव कर रहा हूं, आप चाहें तो वहां जाकर के पूरा डिटेल में डेरिवेशन भी देख सकते हैं कि किसी भी गैस का बल्क मॉडुलस हम किस तरीके से निकालते हैं अंडर डिफरेंट प्रोसेसेस। ठीक है, तो हमने कहा यार यहां पर क्या निकालना है मुझे, मैं इसको लिख सकता हूं delta P into V minus P into delta V, delta P is equals to minus P delta V upon V। अब नोटिस कीजिएगा ये डेल्टा वी अपॉन वी तो वॉल्यूम में चेंज हो गया है, तो सेम इसी तरीके से फॉर्मूला दिख रहा है। तो आइसोथर्मल प्रोसेस में बल्क मॉडुलस किसके बराबर आ गया है, प्रेशर के बराबर आ गया है। ठीक है, तो for isothermal process, for isothermal process bulk modulus of gas is equals to pressure of gas. जितना ज्यादा प्रेशर होगा गैस का बल्क मॉडुलस उतना ही ज्यादा होगा। अच्छा, अगर ये समझ में आए तो भैया स्पीड of साउंड क्या हो जाएगी, तो स्पीड of साउंड हो जाएगी V is given by under root B by rho थी तो अंडर रूट पी बाई रो हो जाएगी। This is the Newton's formula. अब एक्सपेरिमेंटली जब इसको मेजर किया गया, मतलब क्या एक्सपेरिमेंटली साउंड की स्पीड को अलग-अलग प्रेशर पर मेजर किया गया, तो पता चला इस फॉर्मूले में कुछ डिस्क्रिपेंसीज आ रही हैं, मतलब ये फॉर्मूला 100% आंसर नहीं दे रहा है। एक्सपेरिमेंटली साउंड की स्पीड क्या आ रही थी, 330 आ रही थी, ये कितना दे रहा था सर, ये दे रहा था 300 दे रहा था, मतलब कुछ 5-10% की कुछ एरर हमेशा रह रही थी। अब ये सोचा कि यार आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, मतलब न्यूटन भाई साहब ने इतना सही आंसर दिया, उन्होंने बोला कि यार गैस जो है कंप्रेस एक्सपेंड हो रही है तो कोई ना कोई प्रोसेस में तो कंप्रेस एक्सपेंड होगी, तो भैया गैस का बल्क मॉडुलस निकाल लो। अब कौन से प्रोसेस में होगी, आइसोथर्मल प्रोसेस में होगी, और आइसोथर्मल प्रोसेस में अगर कंप्रेस एक्सपेंड हो रही है तो गैस का बल्क मॉडुलस गैस के प्रेशर के ही बराबर होता है। अगर बल्क मॉडुलस प्रेशर के बराबर है तो भैया under root B by rho में under root P by rho छाप दो, ठीक है, तो हम, आपकी स्पीड निकल आएगी। एक अब दूसरे साइंटिस्ट थे जिनका नाम है लाप्लास, तो इसको हम बोलते हैं Newton's formula and Laplace correction.
ठीक है, इन्होंने ये बोला कि नहीं, न्यूटन ने सब कुछ सही सोचा, बस एक चीज गड़बड़ सोची। वो क्या थी? न्यूटन ने सोचा कि आइसोथर्मल कंप्रेशन हो रहे हैं। ठीक है, न्यूटन ने क्या बोला? According to Newton gas compress and expand isothermally. ठीक है, Laplace propose that the compression and expansion are not isothermal but adiabatic. Sir क्यों एडियाबैटिक कंप्रेशन होंगे? मैंने कहा साउंड इतनी जल्दी ट्रेवल करती है कि हीट एक्सचेंज का तो मौका ही नहीं मिलेगा। तो मतलब ये कंप्रेशन एक्सपेंशन ऐसा नहीं कि बहुत आराम आराम से हो रहे हैं, आइसोथर्मल प्रोसेस बहुत स्लो होती है, लेकिन ये तो एकदम से भाई कंप्रेस हुआ फिर एक्सटेंड हुआ, कंप्रेस हुआ फिर एक्सटेंड हुआ, हीट एक्सचेंज करने का मौका ही नहीं मिलेगा। ठीक है, तो Laplace proposed that the compression and extension expansion of gas are an adiabatic process, not isothermal. ठीक है, आइसोथर्मल नहीं है, एडियाबैटिक है, because of its quick nature heat does not get exchanged. ठीक है, सिंस इतनी जल्दी एक प्रोसेस हो जाती है, गैस कंप्रेस और एक्सपेंड इतनी जल्दी होती है कि हीट को एक्सचेंज करने का मौका ही नहीं मिलेगा। तो sir isothermal process, adiabatic process की इक्वेशन क्या होती है? मैंने कहा पीवी की पावर गामा कांस्टेंट होता है। फिर से इसको डिफरेंशिएशन करता हूं, डेल्टा पी इंटू वी की power gamma plus P into gamma V की power gamma minus one delta V, ये जीरो के बराबर हो जाएगा। अब इसको इधर लिख देता हूं, डेल्टा पी इंटू वी की power gamma minus gamma P V की power gamma minus one into delta V, उधर भेज देता हूं, तो delta P is equals to minus gamma P V की power gamma minus one upon V की पावर गामा वी। तो ये आ जाएगा del minus gamma P डेल्टा वी अपॉन वी, ये डेल्टा पी के बराबर हो गया। अब नोटिस कीजिएगा ये आपका आ चुका है क्या है, this is your bulk modulus. तो एक तरफ जहां पर आइसोथर्मल प्रोसेस में बल्क मॉडुलस पी के बराबर था, एडियाबैटिक प्रोसेस में बल्क मॉडुलस गामा पी के बराबर हो चुका है। ठीक है, तो अब यहां पर स्पीड of साउंड क्या हो जाएगी, तो speed of sound is given by under root of gamma P by rho, and this is our final formula. ठीक है, ये हमारा फाइनल फॉर्मूला। सर गामा क्या होता है, जब इसमें हमने निकाला तो फॉर एयर या बोल दूं डायएटमिक गैस। ठीक है, एयर क्या होती है, एयर में ऑक्सीजन और नाइट्रोजन होती है मोस्टली, 99% तो ऑक्सीजन नाइट्रोजन मिलकर के बना देते हैं। तो कैसी है, ऑक्सीजन भी डायएटमिक है, नाइट्रोजन भी डायएटमिक है। गामा की वैल्यू क्या होती है, gamma is equals to one plus two by F, CP upon CV, इसी को हम गामा कहते हैं बेटा। ठीक है, तो ये क्या है आपका one plus two by F. अब जरा देखिएगा one plus two by F, die इसके लिए डायग्राम क्या होता है, डिग्री of फ्रीडम पांच होता है, ये होता है one plus two by five, one point four के बराबर। तो हमारी एयर का जो आपका जो आ, क्या कहते हैं गामा है वो कितना आता है, लगभग लगभग 1.4 के बराबर आता है। और जब यहां पर 1.4 की वैल्यू पुट करी गई तो आंसर ऑलमोस्ट करेक्ट आ रहे थे, मतलब काफी हद तक ऑब्वियसली बात है थोड़े बहुत वेरिएशन रहते हैं, लेकिन काफी हद तक आंसर बिल्कुल सही आ रहे थे। ठीक है, चलो यार, तो भाई ये हमारा फॉर्मूला आ गया है, this is the speed of sound in gas. तो हमने क्या देख लिया, हमने देखा यार कि सबसे पहले क्या, सबसे पहले अब तक हमने जो क्या क्या बातें करी मैं आपके लिए फटाफट से समराइज कर रहा हूं। हमने सबसे पहली बात करी कि स्पीड of सॉरी सबसे पहले हमने Equation of Wave के बारे में करी, बात करी कि किसी भी ट्रेवलिंग Wave की इक्वेशन कैसे लिखते हैं, A sine K X minus omega T का मतलब क्या होता है, यहां पर हर एक टर्म के बारे में बात करी। फिर हमने कहा स्पीड किस पर डिपेंड करती है, सर स्पीड तो मीडियम पर डिपेंड करती है, कोई मीडियम कितनी ज्यादा है कितनी तेजी से किसी उसको लेकर के जाएगा उस बात पर डिपेंड करती है। तो अगर सर स्पीड मीडियम पर डिपेंड करती है तो मीडियम पर कैसे करती है, तो मीडियम पर डिपेंड करती है, जितनी ज्यादा इलास्टिसिटी होगी स्पीड उतनी ज्यादा होगी, जितना ज्यादा इनर्शिया होगा स्पीड उतनी कम होगी। तो स्ट्रिंग के लिए क्या आया था, under root T by mu. Gases के लिए, साउंड के लिए क्या आया, साउंड के लिए आया था under root of gamma P by rho. ठीक है, और अगर कोई सॉलिड है तो bulk modulus by rho. Clear है? चलो यार, तो यहां तक की बात हमने करी है स्पीड के बारे में, यहां तक की बात उम्मीद करता हूं आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, चलो यार, अब यहां देखिएगा आपको सवाल कुछ दिया हुआ है, क्या बोल रहा है, बोला हुआ है find velocity of wave in string. आपको इस धागे में वेलोसिटी निकालनी है, ये मास डेंसिटी दे रखी है वन किलोग्राम पर मीटर है। ठीक है, और if a source of hundred frequency is what will be wavelength of travelling wave. ठीक है, आपको वेवलेंथ भी निकालनी है। चलो, तो मैंने कहा यार सबसे पहले क्या निकालना है, Velocity of wave in string, एक धागे में, तो मैंने कहा वेलोसिटी क्या होती है इस धागे में, तो वेलोसिटी होती है under root of T divided by mu. तो टेंशन कितना है सर, 400 न्यूटन है, म्यू कितना है, 1 केजी पर मीटर है, वेलोसिटी आ गई है 20 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, वेलोसिटी आ गई है 20 मीटर पर सेकेंड। अच्छा, अब क्या पूछ रहा है, फ्रीक्वेंसी दे रखी है और वेवलेंथ पूछी है। मैंने कहा अगर v आपको पता है तो हमने कहा यार फ्रीक्वेंसी दे रखी है, वेवलेंथ पूछी है, तो वेव वेवलेंथ क्या होती है, तो v by F होती है, वेलोसिटी अपॉन फ्रीक्वेंसी। ठीक है, आप चाहो तो इस तरीके से, अच्छा मैं कई बार ये भूल जाता हूँ वेलोसिटी इसके बीच में रिलेशन क्या होता है, तो भाई मुझे इस तरीके से याद रहता है लैम्डा v और बी के टी के बीच में। मैंने कहा सर लैम्डा होता है वेलोसिटी इनटू टाइम, सीधा सीधा सर डायमेंशन से देख लो ना, अरे यार एक सेकंड में v जाता है तो t second में v into T जाएगा, तो लैम्डा क्या हो गया v into T, तो इसी को मैं लिख देता हूं v by F। ठीक है, तो v आपको पता है 20 है, f पता है कितना है 100 है, तो वेवलेंथ आ जाएगा 0.2 मीटर। क्लियर है? तो इस तरीके से हम इजीली वेवलेंथ कैलकुलेट कर सकते हैं। चल भाई अगला, find ratio of speed of sound. ठीक है, आपको स्पीड of साउंड का रेशियो निकालना है in oxygen and hydrogen at same temperature. Same temperature पर साउंड की स्पीड क्या होगी। तो हमने अभी अभी देखा है स्पीड of साउंड का फॉर्मूला, मैं अब उस फॉर्मूले को थोड़ा सा और एक्स्ट्रापोलेट कर रहा हूं, मतलब थोड़ा सा और एक्सपेंड कर रहा हूं, और अब मैं आपको यहां पर फाइनल फॉर्मूला लिख रहा हूं। ठीक है, स्पीड of साउंड, मैंने कहा v की वैल्यू हमें पता चल चुकी है under root of gamma P by rho, लेकिन यहां पर तो टेम्परेचर की बात कर रहा है, यहां पर तो टेम्परेचर की बात कर रहा है, तो हमें पता है sir PV is equals to क्या होता है, sir PV is equals to nRT होता है। मैंने कहा बिल्कुल सही बात है, तो प्रेशर क्या लिख सकता हूं, nRT divided by V। ठीक है, अगर मैं यहां पर आ, ये n number of moles है, नंबर of मोल्स और मैं मोलर मास का मल्टीप्लाई कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, number of moles into molar mass into R into T divided by V into molar mass. ठीक है, अच्छा अब जरा देखिएगा ये क्या, ये तो number of moles into molar, एक मोल का मास इंटू टोटल, ये तो टोटल मास हो गया into R into T by volume into molar mass. और मास अपॉन वॉल्यूम क्या होता है, डेंसिटी, तो rho R T by M. ठीक है, तो प्रेशर को लिख देता हूं P is equals to rho R T by M. ठीक है, तो gamma into rho R T by M divided by rho. Rho से रो खत्म हो गया, क्या बन गया? Gamma R T by M, this is the molar mass. ठीक है, अब कई बार ऐसा भी होता है मोलर मास की जगह मॉलिक्यूलर मास देता है। याद करना, मैंने काइनेटिक थ्योरी of गैसेस में सारी की सारी चीजें बताई थी। जैसे मोस्ट प्रोबेबल स्पीड या आरएमएस स्पीड क्या होती थी, under root three R T by M. ठीक है, थ्री आर टी बाई एम की जगह मैं three K T by M molar mass भी, मॉलिक्यूलर मास भी लिख देता था। तो यहाँ पर gamma K T by molecular mass इस तरीके से भी लिख सकते हैं। के क्या है आपका? बोल्ट्जमैन कांस्टेंट। ठीक है, तो gamma K T by M भी लिख सकते हैं। यहां पर T is absolute temperature, capital M is molar mass, capital R universal gas constant जो आप केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, Kb R upon Avogadro's number, Boltzmann constant, small m जो है वो मॉलिक्यूल का मास है, मॉलिक्यूलर मास। तो जब एक मॉलिक्यूल की बात करता हूं तो ये वाला फॉर्मूला चूज करता हूं। जब मोल्स की बात करता हूं, बड़े नंबर की बात करता हूं कि एक मोल, जैसे ऑक्सीजन है, ठीक है, एक मोल ऑक्सीजन, एक मोल हाइड्रोजन, तो एक मोल ऑक्सीजन का मास क्या हो जाएगा 32 ग्राम्स, एक मोल हाइड्रोजन का मास क्या हो जाएगा 2 ग्राम्स। ठीक है, तब हम ये वाला फॉर्मूला यूज करते हैं। तो ज्यादा जो कांस्टेंट जरूरत पड़ने वाली है वो है आपकी सेकंड वाले फॉर्मूले की। ये वाला फॉर्मूला आपका ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका एप्लीकेशन वाइड स्प्रेड है। अब जरा नोटिस कीजिएगा, अगर एक गैस में टेम्परेचर कांस्टेंट रहे, एट कांस्टेंट टेम्परेचर क्या रहेगा, गैस में स्पीड हमेशा कांस्टेंट रहती है। टेम्परेचर बढ़ाने के साथ स्पीड of साउंड क्या हो जाएगी आपकी, बढ़ जाएगी। ठीक है, तो gamma R T by M हमें क्या निकालना है, ratio of speed of sound. तो speed of sound in oxygen क्या हो जाएगा, गामा आर टी। ऑक्सीजन का मोलर मास क्या होता है 32, it is gamma R T divided by 32। ठीक है, गामा की वैल्यू मैं लिख सकता हूं लेकिन जरूरत नहीं पड़ेगी, क्यों? क्योंकि दोनों ही डायटमिक हैं। सिंस ऑक्सीजन और हाइड्रोजन दोनों ही डायटमिक है तो भैया गामा से गामा कट जाएगा। गामा की वैल्यू क्या होती है सर, गामा की वैल्यू होती है one plus two by degree of freedom. Since दोनों ही डायटमिक है तो दोनों का दोनों का गामा सेम होगा। तो यहां पर क्या हो जाएगा, under root gamma R T by hydrogen का मास 2। अब जब मैं दोनों का रेशियो लूंगा तो गामा आर टी से गामा आर टी खत्म हो गया, ये बन गया 16, one upon under root sixteen आंसर आ गया वन अपॉन फोर के बराबर, ठीक है। तो this is the ratio of speed of sound. मतलब क्या, हल्की गैस में जितना मास कम होगा स्पीड of साउंड उतनी ज्यादा, जितना टेम्परेचर ज्यादा होगा स्पीड of साउंड उतनी ज्यादा, ठीक है। अच्छा सर इससे क्या फायदा होता है? मैंने कहा अब जरा देखना, ठीक है। जब effect of humidity, effect of humidity on speed of sound, normal cases में, नॉर्मल केसेस में हमारा जो एटमॉस्फेयर है वो किससे बना हुआ है? Atmosphere is constituted of oxygen and nitrogen. Oxygen का मास क्या है? 32 ग्राम। नाइट्रोजन का मास क्या है? 28 ग्राम्स, ठीक है। तो यहां पर जो स्पीड of साउंड आएगी वो यहां पर इक्विवेलेंट मोलर मास जो भी हम लेंगे N one M one M plus N two M two करके, ठीक है, वो आ जाएगा, ठीक है। अच्छा अब जब यहां पर एटमॉस्फेयर विथ ह्यूमिडिटी आएगा जिसके अंदर मॉइस्चर बहुत ज्यादा है, मतलब पानी बहुत ज्यादा है, तो ऑक्सीजन होगा, नाइट्रोजन होगा और पानी का फ्रैक्शन ज्यादा होगा, ठीक है। अब बताना इसका मास क्या है? 32 ग्राम, इसका मास क्या है? 28 ग्राम और इसका मास क्या है? 18 ग्राम। मुझे पता है स्पीड क्या होती है, gamma R T by M. जब आपका किसी जगह किसी एटमॉस्फेयर में मॉइस्चर आने लगेगा तो मॉइस्चर किसी ऑक्सीजन या नाइट्रोजन की जगह लेकर के आएगा। मतलब क्या, अगर कंटेनर में अगर किसी में आपका मॉइस्चर आ चुका है तो भैया कोई गैस हटेगी। सर ऐसा क्यों? मैंने कहा अगर खाली एडिशनल मॉइस्चर आता तो, तो प्रेशर बढ़ जाता ना यार, ठीक है, प्रेशर तो बढ़ाना नहीं है, आपको क्या करना है, सेम, अ, वो चीजें रखनी है। तो मैंने कहा सर इसका मतलब ऑक्सीजन नाइट्रोजन में से कोई रिप्लेस करो, उसकी जगह ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल डाल दो। तो ओवरऑल मोलर मास क्या हो रहा होगा इस केस में? सर मोलर मास तो कम हो जाएगा क्योंकि हल्की चीज आ रही है, हल्की चीज आ रही है तो स्पीड क्या हो जाएगी आपकी, बढ़ जाएगी। तो ह्यूमिड, अ, जैसे जैसे आपका एटमॉस्फेयर होता जाएगा speed will increase, speed of sound in humid environment is more, ठीक है। आपका अगर सराउंडिंग की ह्यूमिडिटी ज्यादा है तो स्पीड of साउंड कैसी होगी, ज्यादा निकल करके आएगी। तो ह्यूमिड एनवायरनमेंट में स्पीड of साउंड कैसी होती है, ज्यादा होती है। क्लियर है यार ये चीज? चल भाई, तो अब हमें ये भी पता चल गया मॉइस्चर के साथ ह्यूमिडिटी क्यों बढ़ती है, ठीक है। तो अब जो आपको बात याद रखनी है वो ये फॉर्मूला है, स्पीड of साउंड आप किसी भी मीडियम में इजीली निकाल पाएंगे।
ठीक है, तो गामा पी बाई रो या फिर गामा आर टी बाई एम। उम्मीद करता हूं यहां तक की बात आपको क्लियर होगी। ये वाला फॉर्मूला याद ना भी करो तो चल जाएगा, ये वाली चीज जरूर याद कर लेना, ठीक है। चल, तो हमें ये पता चल गया स्पीड of साउंड क्या होती है, किस तरीके से निकल करके आती है। तो अलग-अलग मीडियम पर डिपेंड कर रही है, ये भी बात समझ में आ गई है, और किस तरीके से निकालते हैं हमको ये भी बात समझ में आ चुकी है। अब बात करते हैं साउंड के लिए। मतलब देखो यार, मैंने अभी तक जितनी भी आपको स्टडीज कराई थी वो सारी की सारी स्टडीज किसमें कराई थी, वो सारी की सारी ट्रांसवर्स वेव के लिए कराई थी। लेकिन ट्रांसवर्स वेव और लॉन्गिट्यूडनल वेव में सिर्फ और सिर्फ एक अंतर है। ट्रांसवर्स वेव में मॉलिक्यूल्स जो है वो वाई डायरेक्शन में मूव करते थे, जबकि लॉन्गिट्यूडनल वेव में मॉलिक्यूल जो है डिस्प्लेसमेंट के अलोंग ही मूव करते थे। इसके अलावा किसी ना तो इक्वेशन में कोई अंतर है ना किसी और चीज में कोई अंतर है। मतलब क्या, अगर मैं ट्रांसवर्स वेव लिखता हूं, ट्रांसवर्स वेव को कैसे लिखता हूं sir, y is equals to A sine x minus omega t, ठीक है। Y की जगह चाहो तो डेल्टा y लिख दो, क्योंकि y में चेंज मीन पोजीशन से कितना ऊपर आया। तो ऐसे ही लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या लिखते थे सर, x की जगह डेल्टा x, x में जो चेंज आया a sine k x minus omega t, ठीक है, a sine k x minus omega t, बस ये है आपका लॉन्गिट्यूडनल वेव। तो अब मैं अगर साथ साथ में साउंड वेव के बारे में भी बात कर लूं तो भाई मेरा काम आसान हो जाएगा। मैं अलग से साउंड वेव की स्टडी नहीं करना चाहता, मैं कहा जरूरत भी नहीं है, जब बिहेवियर सब कुछ सेम है तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है। तो अब जरा देखिएगा, साउंड के केस में हम जनरली जो बात करते हैं वो डिस्प्लेसमेंट की बात नहीं करते, मॉलिक्यूल्स के डिस्प्लेसमेंट की बात नहीं करते, बल्कि हम प्रेशर की बात करते हैं, ठीक है। क्यों? मैंने कहा अगर जब वेव है, एक वेव राइट साइड में जा रही है, एक वेव लेफ्ट साइड में जा रही है, डिस्प्लेसमेंट तो खत्म हो जाएगा, लेकिन प्रेशर उसका एडअप हो जाता है। तो साउंड के केस में हम प्रेशर की स्टडी ज्यादा करते हैं। For sound we prefer to study pressure, ठीक है, क्योंकि इससे रिजल्ट जो है वो ज्यादा एक्यूरेट आते हैं, ठीक है। अब बात आती है सर आखिर ऐसे क्या रिजल्ट्स हैं, मतलब हम प्रेशर कैसे निकालेंगे। तो मैंने कहा सबसे पहले तो मैं इसकी प्रेशर और डिस्प्लेसमेंट के बीच में रिलेशन भी निकाल लेना चाहिए। मैं एक काम करता हूं, ये डेल्टा एक्स की जगह कुछ एस लिख देता हूं कंफ्यूजन हटाने के लिए। लेट अस से मैंने कहा एक वेव है डिस्प्लेसमेंट वाली, S is equals to A sine K x minus omega t, ठीक है, या ऐसी वाली Wave दे देता हूं, A sine omega t minus K x, ठीक है। लेट अस से हमारे पास एक कोई, सर इसमें और इसमें क्या अंतर है? मैंने कहा कोई खास अंतर नहीं है, दोनों ही राइट साइड में जा रही हैं, बस ये एक ऐसी वाली Wave है और ये वाली Wave ऐसी है, Wave उल्टी है और कोई अंतर नहीं है। हाँ सर कोई दिक्कत नहीं। तो एस मतलब जहां पे मैं डेल्टा एक्स लिख रहा था, डेल्टा एक्स क्या है? मीन पोजीशन से आपका पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट, तो ये है आपका डेल्टा एक्स। इसी डेल्टा एक्स को मैंने लिख दिया है एस, तो displacement is equal to A sine omega t minus K x. अब जरा देखिएगा, एक कंटेनर है या एक कोई इस तरीके की इसका एरिया है, मैंने लेटेस्ट से कह दिया है, एरिया क्या बोल दूं, कुछ बोल देना चाहिए एरिया को, अगर मैंने एस डिस्प्लेसमेंट यूज कर लिया, ठीक है, अभी बोलता हूँ चलो। एक पोजीशन पार्टिकल एक्स पर है, ये यहाँ पर डेल्टा एक्स पर है, इस कंटेनर के अंदर क्या है, आपकी गैस भरी हुई है, ठीक है, और ये गैस क्या कर रही है, जैसे ही आपकी साउंड आएगी तो यहाँ पर ये डिस्प्लेसमेंट करेगी, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन वगैरह बनाएगी, ठीक है। तो मैंने कहा अगर ये वाला पार्टिकल, ये वाला एक्स वाला पोजीशन यहाँ पर कितना जा रहा है, कुछ एस जा रहा है, तो ये कितना जाएगा, ये कुछ एस प्लस डेल्टा एस जाएगा, ठीक है। मतलब क्या, ये कुछ एस वन जाएगा, ये एस टू जाएगा, तो ओवरऑल इस रीजन में क्या होगा, वॉल्यूम में चेंज आएगा। मैंने कहा कितने का वॉल्यूम में चेंज आएगा, तो जो डेल्टा वी होगा, change in volume, it is given by area. Area को मैं कुछ लिख देना चाहिए, लेट अस से एरिया को मैं क्या लिख दूं और कौन से सिंबल से हम एरिया से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, बीटा से लिख दूं एरिया, कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा। बीटा क्या है, एरिया of क्रॉस सेक्शन। मैं सारे सिंबल यूज कर चुका हूं ऑलरेडी, एस भी यूज कर चुका हूं, ए भी यूज कर चुका हूं, तो कहीं ऐसा ना हो कि कोई कंफ्यूजन हो, इसलिए मैंने बीटा से लिख दिया, एक नया ही सिंबल बना दिया, ठीक है। मैंने कहा एरिया क्या है आपका, बीटा, तो इसका वॉल्यूम क्या हो जाएगा, बीटा इंटू, पहले इनिशियल वॉल्यूम क्या था, बीटा इंटू, चलो इनिशियल वॉल्यूम था beta into delta S, sorry delta X, ठीक है। तो ये इसका इनिशियल वॉल्यूम था। अब बताना यार, अगर ये वाला पार्टिकल यहां से कुछ यहां पर आ गया, ठीक है, एस आ गया, और ये वाला पार्टिकल कुछ यहां से एस प्लस डेल्टा एस आ गया, एस तो ये भी चला, डेल्टा एस और चला, तो चेंज इन वॉल्यूम कितना होगा, बीटा इंटू डेल्टा एस का, यही होगा। और मैंने कहा डेल्टा एस क्या है सर, डेल्टा एस अगर मैं इसका डिफरेंशिएशन कर लूं, क्योंकि ये बहुत बड़े बड़े एक्सटेंशन तो है नहीं, बहुत छोटा सा एक्सटेंशन है, तो डेल्टा एस क्या हो जाएगा सर, अगर हमारे पास एस ये दिया हुआ है, ठीक है, तो एस में छोटा सा चेंज।
डेल्टा एस कितना हो जाएगा, ए साइन ओमेगा टी का differentiation cos omega t minus k x into minus k delta x. ठीक है भैया, साइन थीटा का डिफरेंशिएशन कॉस थीटा, फिर ओमेगा टी का डिफरेंशिएशन तो जीरो, माइनस के एक्स का differentiation minus k into delta x. यहां सिर्फ डिफरेंशियल लिखा है delta S by delta x, तो यहां पे आ जाएगा। ठीक है, चल भाई, तो ये आ गया। अब वैल्यू छाप देता हूं, तो beta into minus k A delta x cos omega t minus k x. ठीक है, ये आपका आ गया है डेल्टा वी। अच्छा, अब जरा बताइएगा, अगर आपको वॉल्यूम में चेंज पता चल चुका है तो प्रेशर में चेंज कितना आएगा? मैंने कहा सर हमें पता है बल्क मॉडुलस तो पता ही है, ठीक है, तो बल्क मॉडुलस के बेसिस पर निकालते हैं। तो हमने कहा कि अगर एक गैस का बल्क मॉडुलस है P, तो डेल, डेल्टा P किसके बराबर होता है, minus B delta V by change in pressure is equals to minus B delta V कितना है, अभी अभी हमने निकाला है, ठीक है, क्या है, beta times K A delta X, beta times minus K A delta X, ठीक है, beta times minus K A delta X cos omega t minus K X, cos omega t divided by volume. इसका वॉल्यूम क्या है, वॉल्यूम है बीटा डेल्टा एक्स, बीटा से बीटा कट गया, डेल्टा एक्स से डेल्टा एक्स कट गया, आंसर आ गया P A K cos omega t minus K X. This is the change in pressure. ध्यान दीजिएगा, आपको एब्सोल्यूट प्रेशर जानना भी नहीं है। क्यों? चेंज इन प्रेशर का मतलब क्या है सर, हर जगह प्रेशर तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर तो पहले ही था, ठीक है, यहां पर भी पी नॉट था, यहां पर भी पी नॉट था। पी, जब कोई गैस ट्रेवल करती है तो पी नॉट से कुछ प्रेशर बढ़ जाता है। कितना बढ़ता है? वो डेल्टा पी हो जाता है, P naught plus delta P हो जाएगा। वो चेंज इन प्रेशर ही तो है जो साउंड को कैरी कर रहा है, ठीक है। एब्सोल्यूट प्रेशर तो पी है, वो चेंज इन प्रेशर ही है वो जो साउंड को कैरी कर रहा है। तो ये है आपकी फाइनल इक्वेशन। और ये आप देखेंगे, इसको आप प्रेशर एम्पलीट्यूड लिख सकते हो P naught, P naught cos omega t minus k x, this is the change in pressure, where P naught is equals to buck, B naught is equals to B A K, बक के बराबर होता है, बकवास, ठीक है। नोटिस कीजिएगा, प्रेशर और डिस्प्लेसमेंट, एक साइन थीटा था तो दूसरा कॉस थीटा आया, मतलब दोनों के बीच में पाई बाई टू का फेज डिफरेंस है। Phase difference between pressure and displacement wave is pi by two, ठीक है। अगर एक साइन को साइन थीटा था तो दूसरा क्या आएगा, कॉस थीटा आता है। मतलब क्या, जहां पर sine theta maximum cos theta zero, जहां पर cos theta maximum sine theta zero होगा, ठीक है। तो ये है, this is the major difference between pressure wave and displacement wave. दोनों के बीच में साइन और कॉस का 36 का आंकड़ा चल रहा है, ठीक है। एक साइन है तो दूसरा कॉस है, दूसरा साइन हो जाएगा तो पहला कॉस हो जाएगा, ठीक है। ये डिफरेंस है, कोई दिक्कत तो नहीं। अगर आप यहाँ पे के एक्स माइनस ओमेगा टी लेकर के चलते तो यहाँ पे बस माइनस बी ए के आ जाता, लेकिन डिफरेंस तो फिर भी वही चीज रहता, माइनस पाई बाई टू का हो जाता, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। चल भाई, तो मुझे अब ये चीज समझ में आ गई है कि फेज डिफरेंस कितना है, पाई बाई टू का है, और प्रेशर का एम्पलीट्यूड क्या है, बी ए के, बक, ठीक है। याद रखने का तरीका बकवास से बक। कई बार ऐसा होता है कि आपको कुछ कुछ सवालों में जनरली इसकी जरूरत नहीं पड़ती है, लेकिन कुछ सवाल में आपको बल्क मॉडुलस वगैरह सारी चीजें दे देगा और आपसे प्रेशर पूछ, प्रेशर का एम्पलीट्यूड पी नॉट ही पूछ लेगा, ठीक है, या इक्वेशन लिखने को पूछ ले तो आप डायरेक्टली इक्वेशन लिख पाएंगे। क्लियर? चल भाई, अब बात कर लेते हैं Energy Transfer के बारे में कि कोई भी वेव की वजह से किस रेट पर Energy Transfer हो रही है। तो अगर मैं केवल, आ, केवल स्ट्रिंग वेव की बात करूं तो एनर्जी का ट्रांसफर मैं कैलकुलस से भी निकाल सकता हूं, लेकिन अगर मैं किसी भी वेव के बारे में बात करूं, हम्म, चलो मैं एक स्ट्रिंग के लिए ही निकाल देता हूं, ठीक है। तो जरा देखिएगा, अगर आपकी ये स्ट्रिंग कुछ इस तरीके की है, ठीक है, और आपने कहा सर मुझे किसी एक्स पर्टिकुलर पर यहां पर वेव कुछ, ठीक है, शेप इसका इस तरीके से दिख रही है, तो यहां पर क्या होगा, ये वाला पोर्शन जो है लेफ्ट वाला पोर्शन राइट वाले पोर्शन पर क्या करेगा, कुछ इस डायरेक्शन में फोर्स लगाएगा। लेट अस से वो फोर्स कुछ इधर की तरफ है and it is tension force, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये कुछ फोर्स लगाएगा, ये फोर्स लगाएगा तो कुछ Energy Transfer करेगा। कितनी Energy Transfer करेगा, तो भाई ये मैंने कहा सर पावर सीधी सीधी, मैंने कहा सबसे पहले पावर निकाल लेता हूं। पावर क्या होता है, फोर्स इनटू वेलोसिटी। मैंने कहा अगर ये एंगल थीटा है, ठीक है, अगर ये एंगल थीटा है तो ये वाला एंगल भी थीटा ही हो जाएगा, ठीक है। तो इसका वर्टिकल कंपोनेंट, और ये पार्टिकल कहाँ जा रहा है सर, ये पार्टिकल कुछ नीचे या ऊपर जा रहा होगा, ठीक है। लेट अस से ये पार्टिकल ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है। अच्छा, ये थोड़ी देर बाद वेव तो आपकी आगे जा रही है, मैं पहले देख लेता हूँ कैसे जाएगा। वेव आगे जा रही है we speed से, अगर वेव आगे जा रही है तो ये पार्टिकल कहाँ जा रहा होगा, थोड़ी देर बाद ये वाली पोजीशन लेगा, तो पार्टिकल नीचे ही जा रहा होगा, है ना, पार्टिकल नीचे ही जा रहा होगा। तो मैंने कहा यार पावर कितनी ट्रांसफर करेगा, तो power will be equals to, power will be equals to tension T into velocity of particle. Wave की वेलोसिटी से कोई मतलब नहीं है, इस पार्टिकल की वेलोसिटी क्या होगी वो आपसे मतलब है, ठीक है। और मैंने कहा यार पार्टिकल की वेलोसिटी क्या होती है सर, पार्टिकल की वेलोसिटी तो dy by D T हो जाएगी, या del y by del t लिख दो, ठीक है। तो t into del y by del t. अब इसके अंदर टेंशन कितना होगा, ठीक है। तो मैंने कहा यार अगर धागे में मुझे टेंशन निकालना है, टी का वर्टिकल कंपोनेंट लेना पड़ेगा, डॉट प्रोडक्ट होता है ना, ठीक है। तो टी का साइन थीटा हो जाएगा, तो टी साइन थीटा, ठीक है, दिस इज द पावर, तो T sine theta into del y by del t. अच्छा साइन थीटा क्या है, इसका स्लोप है। मैंने कहा अगर छोटे एंगल के लिए sine theta is almost equal to tan theta, और अभी थोड़ी देर पहले देख करके चुका हूं किसी का भी स्लोप निकालना है तो del y by del x करना पड़ता है, ठीक है। तो it is almost equivalent to T into tan theta into del y by del t. तो ये हो जाएगा टी इंटू टेन थीटा क्या हो जाएगा, del y by del x into del y by del t, ठीक है। अब आपका y पता है, y क्या है, a sine k x minus omega t. Differentiate करो उसको, del y by del x, a k cos k x minus omega t. ऐसे ही del y by del t minus a omega cos k x minus omega t. तो जब दोनों को आप मल्टीप्लाई करोगे it is equals to T into a k cos k x minus omega t into minus a omega cos k x minus omega t. तो ये आ जाएगा minus T A square omega k cos square k x minus omega t, ठीक है। This is the instantaneous power, this is the instantaneous power, ठीक है। अब अगर आपको इंस्टेंटेनियस पावर पता चल गई तो आपको क्या निकालना है, पूरे साइकिल में कितनी पावर ट्रांसफर कर रहा है, ठीक है। तो मैंने कहा पूरे साइकिल में जो पावर ट्रांसफर करेगा तो इसका बेसिकली एवरेज पावर, एवरेज निकाल दूं तो एवरेज पावर क्या हो जाएगा, तो average power will be equals to, अच्छा माइनस साइन से कोई मतलब नहीं पड़ता, क्यों, क्योंकि सिर्फ आपको मैग्नीट्यूड चाहिए होगा, तो मैं माइनस साइन को भी उड़ाई देता हूँ, ठीक है। और वैसे भी यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पे पॉजिटिव ही पावर ट्रांसफर कर रहा है, ठीक है, फोर्स इनटू वेलोसिटी। चल भाई, तो अगर मैं यहाँ पर लिखूं टी ए स्क्वायर ओमेगा, ठीक है, के, ये आपका टेंशन, एवरेज पावर क्या हो जाएगा, T tension A square omega K, और इसका एवरेज हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है। ए की वैल्यू टेंशन, ठीक है, ओके, ठीक है, this is the average power transfer, ठीक है। चल भाई नोट कर ले इसको। ये एवरेज बेसिकली पूरे साइकिल के लिए है, ठीक है। और एक और चीज इसमें कर सकते हैं, अगर आप नोटिस करो तो मैं के को, यानी कि अब मैंने कहा एवरेज पावर कितनी आ गई, तो एवरेज पावर हमारी पास जो आ गई है P average is equals to one by two, और क्या है यहाँ पर T A square omega square K, T यानी कि tension A square omega into K, omega square नहीं था ना, था, ठीक है। अच्छा के को मैं लिख सकता हूं, के क्या होता है हमारा, के होता है आपका omega by V, V equals to omega by K होता है, हाँ ये होता है ओमेगा बाई वी। तो इसको मैं लिख सकता हूं टी, तो one by two T A square omega square by V, ठीक है। नोटिस कीजिएगा this is the average power, ठीक है। तो power is proportional to amplitude का square and power is proportional to omega square, यानी कि पावर एम्पलीट्यूड और फ्रीक्वेंसी दोनों के ही प्रोपोर्शनल है, ठीक है। जो चीज याद रखने वाली है वो क्या है, power is proportional to amplitude का स्क्वायर। अच्छा अगर कोई बोल दे एनर्जी कितनी ट्रांसफर करेगा, तो मैंने कहा एनर्जी क्या होगी, पावर इनटू टाइम, तो बस टी का मल्टीप्लाई और कर देना है, ठीक है, तो इतनी Energy Transfer करेगा। अब इसी चीज को समझने के लिए एक और आसान तरीका, इसी चीज को समझने का एक और आसान तरीका याद कीजिएगा यार, मुझे पता है अगर एक Wave एसएचएम कर रही है, Wave में क्या है, Wave का मतलब है बेसिकली इनफाइनाइट पार्टिकल्स अपनी अपनी जगह क्या कर रहे हैं, एसएचएम कर रहे हैं। ये वाला पार्टिकल भी एसएचएम कर रहा है, ये भी एसएचएम कर रहा है, ये भी एसएचएम कर रहा है, ये भी, हर पार्टिकल एसएचएम कर रहा है। अगर मैंने कहा कि यार ये कोई एक पॉइंट है, इस जगह से मैं बात करता हूं, ठीक है, इस जगह से ये पूरी की पूरी Wave ट्रेवल करके हुए निकल रही होगी। अच्छा, हर पार्टिकल के पास एनर्जी है और हर पार्टिकल अपनी एनर्जी क्या कर रहा है, हर पार्टिकल अपनी एनर्जी दूसरे वाले पार्टिकल को ट्रांसफर कर रहा है। कितनी Energy Transfer कर रहा है? मैंने कहा सर इसकी टोटल एनर्जी कितनी है, तो जरा ध्यान दीजिएगा, अगर मैंने यहां पे एक छोटा सा मास ले लिया डीएम, ठीक है, अगर मैंने यहां पे एक छोटा सा मास ले लिया डीएम मास, इस डीएम के पास टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी, टोटल एनर्जी of डीएम, यानी कि मैं लिख दिया डीई, किसके बराबर हो जाएगी, मैंने कहा सर ये होती है हाफ के ए स्क्वायर। याद करो एसएचएम कर रहा है ये पार्टिकल, एसएचएम में टोटल एनर्जी क्या होती है, या तो हाफ के ए स्क्वायर या half M into V max square, ठीक है, तो हाफ के इंटू ए स्क्वायर। चलो सर, हाफ के ए स्क्वायर ये थी इसकी एनर्जी। के क्या होता है, M omega square, half के लिख देता हूं एम ओमेगा स्क्वायर, तो एम की जगह D M omega square A square, ठीक है, ये इसकी टोटल एनर्जी आ जाएगी। अब अगर पार्टिकल की total energy half D M omega square A square है, मैंने कहा ऐसे यहां पर कितने पार्टिकल्स हैं, तो मैंने कहा टी सेकंड में कितने पार्टिकल्स पास कर जाएंगे, तो we into T, तो टोटल एनर्जी क्या हो जाएगी, तो total energy will be equals to, ठीक है, half omega square A square common आ गया, डीएम का इंटीग्रेशन, ठीक है, तो डीएम का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, half omega square A square, ठीक है, और डीएम हो जाएगा आपका V lambda into V into T, ठीक है, जो भी mass density into velocity into time, ठीक है, energy per unit time half K A square omega square. अभी भी क्या है गया आपका ओमेगा और ए के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आया। क्लियर है? चल यार, तो यहां पर भी सेम ही रिजल्ट आया है। चल भाई, ठीक है, तो उम्मीद करता हूं यहां तक भी कोई दिक्कत नहीं होगी। दिस इज एनर्जी, और अगर एनर्जी अपॉन टाइम आप लिख लोगे तो ई बाई टी, यही तो पावर है, क्या आ जाएगी, half Omega square A square lambda into V. अच्छा लैम्डा की जगह मैं लीनियर मास डेंसिटी को हर जगह म्यू से लिख रहा था ना, ठीक है, तो मास क्या हो जाएगा, म्यू इंटू लेंथ। तो इसको लैम्डा की जगह मैं म्यू लिख देता हूँ क्योंकि लैम्डा से वेवलेंथ में कंफ्यूजन ना हो जाए कहीं, ठीक है। तो यहाँ पर mu into V into T, तो half omega square A square mu into V, ठीक है। ध्यान दीजिएगा ये सेम वही एक्सप्रेशन आया है जो यहाँ पर आया है। सर यहाँ पर क्या आया है, यहाँ पर एनर्जी का एक्सप्रेशन आया है हाफ टी। अच्छा देखो यहाँ पर आप चाहो, ठीक है, तो यहाँ पर आप चाहो तो इस तरीके से लिख सकते हो। ये जो टी है, टी को आप क्या लिख सकते हो, टेंशन टी। मुझे पता है स्पीड of Wave क्या होती है, v is equals to under root of T by mu. तो टी को आप लिख सकते हो mu times of V square, ठीक है। टी को आप म्यू वी स्क्वायर लिख दो और अब इस टी की वैल्यू छापोगे तो सेम वही एक्सप्रेशन आएगा जो अभी थोड़ी देर पहले आया, ठीक है। तो दोनों ही जगह से सेम एक्सप्रेशन आया है, लेकिन ये निकालने का एक आसान तरीका है। पिछली बार हमने फोर्स से किया था, इस बार हमने एनर्जी से किया। मैंने कहा सर टी सेकंड में कितने पार्टिकल पास हो जाएंगे, यहां से जितनी एनर्जी पास हो जाएगी, तो टी सेकंड में हर पार्टिकल की जो टोटल एनर्जी है वो इस पॉइंट से पास हो चुकी होगी, ठीक है। तो ये आपका एनर्जी आ गया। रेशियो जो आपके याद करने वाली चीज है कि फ्रीक्वेंसी के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर के और एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के भी प्रोपोर्शनल होती है पावर या फिर एनर्जी, ठीक है। तो जितना ज्यादा एम्पलीट्यूड एनर्जी उतनी ज्यादा, बल्कि उसके स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होती है। क्लियर है? चल यार अब सवाल देखिएगा क्या बोल रहा है। तो बोला हुआ है कि a point source of sound emit sound equally in all directions in a non absorbing medium, ठीक है। नॉन एब्जॉर्बिंग मीडियम में एमिट कर रहा है। Two points P and Q are distance 2 and 3 from the source, the ratio of intensity of at P and Q. तो अब आपको एक बहुत जरूरी बात बतानी है। इस तरीके के सवाल कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो जरा देखिएगा, हमें एनर्जी के बारे में पता चल चुका है कि जो एनर्जी है, energy emitted is proportional to A square, energy emitted is proportional to omega square या फ्रीक्वेंसी का स्क्वायर। फ्रीक्वेंसी मैं बार बार क्यों बोल रहा हूं, ओमेगा होता है टू पाई इंटू एफ, तो it is directly proportional to frequency का स्क्वायर, ठीक है। तो मुझे ये बात समझ में आ गई। अच्छा अब एक टर्म है इंटेंसिटी, ठीक है, साउंड के लिए, लाइट के लिए ये बड़ा यूज किया जाता है। तो इंटेंसिटी क्या होता है? तो intensity is basically energy per unit area per unit time, ठीक है, basically power per unit area. Per unit area कितनी एनर्जी गिर रही है ये आपको अब देखना है, ठीक है। अच्छा अब जरा देखिएगा, let us से ये आपका कोई सोर्स है, तो ये जितनी भी एनर्जी एमिट करेगा या जितनी भी एनर्जी भेजेगा ये सभी डायरेक्शन में भेज रहा है, यहां पर भी भेज रहा होगा, यहां पर भी भेज रहा होगा, यहां पर भी भेज रहा होगा, तो थ्री डी स्पेस में हर डायरेक्शन में ये एनर्जी भेज रहा है, ठीक है। टोटल एनर्जी कांस्टेंट है, लेकिन ये एनर्जी धीमे धीमे क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। मतलब क्या, अगर मैं इसके पास में हूं तो इतना सा स्फीयर में ये एनर्जी मिलेगी, और अगर इससे दूर चला जाऊंगा तो ये एनर्जी इतने बड़े स्फीयर में मिलना शुरू हो जाएगी। तो अब जरा नोटिस कीजिएगा, जैसे जैसे आप सोर्स से दूर जाते जाएंगे, ठीक है, जैसे जैसे आप सोर्स से दूर जाते जाएंगे, पर यूनिट एरिया एनर्जी मिलना, मतलब क्या, अगर मैं यहां पे एक यूनिट एरिया में एनर्जी लूं तो कुछ इतनी मिलेगी, यहां पर एक यूनिट एरिया में एनर्जी लूंगा तो कुछ कम मिलेगी। तो यहां पर इंटेंसिटी जो होगी, यहां पर इंटेंसिटी लेट अस से I one है, यहां की इंटेंसिटी आई टू है। इंटेंसिटी I one ज्यादा मिलेगी इंटेंसिटी आई टू से, क्यों? पास में है तो एक यूनिट एरिया में एनर्जी ज्यादा मिलेगी, ठीक है, और यहां पर दूर है तो एक यूनिट एरिया, ध्यान से सुनना, एक मीटर स्क्वायर में एनर्जी की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, टोटल एनर्जी उतनी है जो यहां से रेडिएट हुई, लेकिन सिंस एरिया बढ़ गया तो आपकी एनर्जी कम हो जाएगी। मैंने कहा सोचो टोटल एनर्जी कितनी होती है सर, इंटेंसिटी I one, ठीक है, into pi r square, four pi r square is equals to I two into four pi r two, ठीक है, और ये किसके बराबर है, टोटल एनर्जी ई के बराबर है। जरा देखिएगा, मुझे पता चल चुका है intensity is equals to energy divided by four pi r square, total area से डिवाइड कर दिया टोटल एनर्जी का, तो इंटेंसिटी किसके प्रोपोर्शनल आ गई, intensity is inversely proportional to r square. आप जैसे जैसे सोर्स से दूर जाते जाएंगे वन अपॉन आर स्क्वायर के फैक्टर में इंटेंसिटी कम होती जाएगी, ठीक है। तो मैंने कहा सर यहां पर क्या दे रखा है, point source emit sound equally in all direction, non absorbing medium है, पी और क्यू दो और तीन मीटर पर है, तो सोर्स से आपके दो पॉइंट्स हैं पी एंड क्यू, ये आपका सोर्स हो गया है, ठीक है, यहां से आपके दो पॉइंट्स हैं, एक पॉइंट पी है दो मीटर पर, दूसरा पॉइंट क्यू है तीन मीटर पर, ठीक है। क्या बोल रहा है, ratio of intensity at P and Q. तो मैंने कहा इंटेंसिटी क्या होती है, intensity is inversely proportional to r square. तो भैया यहां पर क्या हो जाएगा, intensity I one upon I two is equals to three upon two, I one क्या है, पास में है ना, हाँ, तो one upon two, one upon three का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा नाइन रेशियो फोर, ठीक है। आंसर आ गया सीधा सीधा नाइन रेशियो फोर। जो पास में होगा, जो पास में होगा वहां इंटेंसिटी ज्यादा होगी, जो दूर होगा वहां इंटेंसिटी कम होगी। तो यहां पर इंटेंसिटी I one लिख रहा हूं, यहां की इंटेंसिटी आई टू लिख रहा हूं, ठीक है।
चलिए अब बात करते हैं वेव के रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन के बारे में। अगर एक वेव आपकी रिफ्लेक्ट कर रही है या रिफ्रैक्ट कर रही है तो किस तरीके से वो बिहेव कर रही होगी। सबसे पहले हम बात करते हैं reflection and refraction from rigid end, from fixed end. ठीक है, तो अभी मैं किसके बारे में बात कर रहा हूं, रिफ्लेक्शन फ्रॉम फिक्स्ड एंड। अगर एक फिक्स्ड एंड है तो वहां से रिफ्लेक्शन कैसा हो रहा होगा, मतलब क्या, आपकी एक रस्सी है और इस तरीके से आपने यहां पर बांध दिया है, ठीक है, और अब आप यहां से एक आपने एक वेव दे करके इसको एक, एक पल्स दे करके छोड़ दिया है, तो ये वेव क्या करेगी, ये वेव कुछ आगे की तरफ जाएगी। अच्छा, आप जरा देखिएगा, इसका लॉजिक समझिएगा, पहले इसका लॉजिक समझिएगा, फिर आपको बड़ी आसानी से समझ में आ जाएगा कि मैंने कहा सर अगर ये वेव आगे जा रही है, ये वेव जनरेट कैसे करी होगी मैंने, ये वेव किस तरीके से जनरेट करी होगी? सर इस वेव को जनरेट करने का एक ही तरीका है। आपने सर रस्सी को जब ऐसे झटका दिया होगा, पहले आपने ऊपर फोर्स लगाया होगा, फिर आपने नीचे फोर्स लगाया होगा, तभी तो ये वेव इस तरीके से जनरेट होगी। मतलब क्या, पहले सर मैंने इस पर ऊपर की तरफ फोर्स लगाया, फिर मैंने नीचे की तरफ फोर्स लगाया, तो जब ऐसा करता गया तो इस तरीके की वेव जनरेट हुई। तो इसने भी यहाँ पे इसका यही काम किया होगा, मतलब पहले ऊपर की तरफ इस वाले, अब देखो जैसे इस वाले पार्टिकल ने इस वाले पार्टिकल पर क्या किया होगा, पहले ऊपर फोर्स लगा रहा होगा, फिर थोड़ी देर में और ऊपर फोर्स लगाएगा, जब ये यहां पहुंच जाएगा फिर क्या करेगा, नीचे फोर्स लगाएगा, हाँ या ना, ठीक है, इस तरीके से फोर्स ये जनरेट कर रहा होगा। अच्छा, ऐसे वेव आगे जाती जाएगी जाती जाएगी, जब ये यहां पर पहुंचने वाली होगी तो जरा देखिएगा ये वाला पॉइंट अब नोटिस कीजिएगा, ये वाला पॉइंट क्या है, रिजिड है, ये वाला पॉइंट क्या है, ये वाला पॉइंट हमेशा फिक्स रहेगा, ये वाला पॉइंट कभी मूव नहीं कर पाएगा। तो ये वाला पार्टिकल इसके जस्ट बगल वाला पार्टिकल क्या करना चाहेगा सर, इसके बगल वाला पार्टिकल इस पर ऊपर की तरफ फोर्स लगाएगा। मैंने कहा ये ऊपर ले जाना चाह रहा है, तो क्या ये दीवार इसको ले जाना चाहेगी? नहीं ले जाने देगी। तो दीवार क्या करेगी सर, दीवार जो है इसी पार्टिकल, इसी पार्टिकल पर exactly equal and opposite force लगा देगी। फिर सर और ऊपर लगाएगा तो दीवार भी और नीचे लगा देगी, सर फिर और ऊपर लगाएगा तो दीवार और लगा सकती, दीवार पे तो कोई लिमिट ही नहीं है। फिर सर ये नीचे लगाएगा तो ये फिर ऊपर लगाने लगेगी। कहने का मतलब है wall will always apply and equal and opposite force. तो जब वॉल हमेशा, जब आपने ऊपर और इस तरीके से फोर्स लगाया था, जब आपने फोर्स लगाया था ऐसा कि सर मैंने पहले फोर्स ऐसा लगाया, फिर ऐसा लगाया, फिर ऐसा लगाया, फिर ऐसा लगाया, तो इस तरीके की वेव जनरेट हुई। जब दीवार ने उल्टा फोर्स लगाया तो कैसी वेव जनरेट होगी, उल्टी वेव जनरेट होगी। इसका मतलब है कि दीवार से जब ये वेव रिफ्लेक्ट होकर के आएगी, ये वेव कैसी हो चुकी होगी, इन्वर्ट हो चुकी होगी।
ठीक है, तो after reflection from fixed end the wave will get inverted. ठीक है, Wave आपकी क्या हो चुकी होगी, इन्वर्ट हो चुकी होगी। तो जरा देखिएगा, मैं अगर आपको इसी Wave को यहां पर दिखाऊं तो नोटिस कीजिएगा, अगर मेरे पास यहां पर एक फिक्स्ड एंड है, मैंने यहां पे इसको बिल्कुल रस्सी से बांध रखा है, ठीक है, और मैं यहां पर एक पल्स दे रहा हूं, देखो, ठीक है, अब क्या हो रहा है, ये ऊपर जा रहा है। अब नोटिस करना, अभी ये ऊपर जा रहा है, देख यहाँ पे इसने ऊपर फोर्स लगाया, फिर नीचे लगाया, फिर ऊपर लगाया, फिर नीचे लगाया, सभी चीजें ऐसे कॉपी कर रहा है, ठीक है। अब जैसे ही ये रिफ्लेक्ट होगा, अच्छा थोड़ी देर के लिए तो ऐसा लगता है सर पता नहीं क्या हो रहा है बीच में, ठीक है, क्यों? क्योंकि अब जो ये Wave जा रही है, अब सब बड़ा अजीब सा लग रहा है, सर ये तो कुछ हो ही नहीं रहा। एक्चुअली में हो रहा है, क्या हो रहा है एक्चुअली में, ये इस कंडीशन में यहां पर Wave ऐसी थी, ठीक है, और ये वाला पोर्शन जो है वो रिफ्लेक्ट होकर के ऐसा जा चुका है, ठीक है, ये वाला पोर्शन रिफ्लेक्ट होकर के ऐसा जा चुका है, तो ये वाला पोर्शन इस तरीके से दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो इसका रीजन ये है, बेसिकली वो दोनों वेव्स ओवरलैप कर रही हैं। थोड़ी देर में ये ओवरलैपिंग आपको और बेटर समझ में आए, देखो बिल्कुल ही गायब हो गई। सर ये बिल्कुल गायब कैसे हो सकती है? मैंने कहा इसीलिए गायब हो रही है क्योंकि जितनी Wave यहां पर ऊपर है, जो Wave यहां पर ऊपर है वही Wave रिफ्लेक्ट होकर के आधा पोर्शन रिफ्लेक्ट होकर के वापस आ गया, ये वाला पोर्शन राइट में जा रहा है, ये वाला पोर्शन लेफ्ट में जा रहा है, और ये दोनों Wave जब ओवरलैप करेंगी तो भैया एक पार्टिकल के पास ऊपर जितनी एनर्जी है उतनी ही नीचे है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, नेट कुछ आएगा, कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। अब जरा देखिएगा, अब थोड़ी देर में अब आपको पूरा दिखने लगेगा Wave कैसे रिफ्लेक्ट होकर के आ रही है। देखो सर ये Wave तो उल्टी रिफ्लेक्ट होकर के आ रही है, ठीक है, फिर यहां पर रिजिड एंड से रिफ्लेक्ट हुई, फिर इधर गई, सिंस कहीं कोई एनर्जी लॉस नहीं है, डैम्पिंग जीरो है, इसीलिए इस तरीके से Wave लगातार चलती रहेगी। इसी को हम बोलते हैं रिजिड एंड से रिफ्लेक्शन। तो जब भी बॉडी रिजिड एंड से रिफ्लेक्ट करती है, क्या कर रही है, ये कंप्लीटली इन्वर्ट हो जा रही है। क्यों इन्वर्ट हो रही है? क्योंकि जो रिजिड एंड है वो exactly equal and opposite force लगा रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं इसमें? अच्छा, कुछ बच्चों को ये समझ में दिक्कत आ रही है, सर आधा जब ये इंटरफियर कर रहा है इस केस में कैसा दिख रहा है? मैंने कहा देख अभी यहां पर ऐसा Wave है, अभी ये ऐसी Wave है, थोड़ी देर बाद ये Wave कैसी हो जाएगी, तो थोड़ी देर बाद ये Wave ऐसी हो जानी चाहिए थी। तो मैंने कहा ये वाला जो पोर्शन है ये रिफ्लेक्ट हो चुका है, तो ये वाला पोर्शन जो है अगर ये रिफ्लेक्ट हो चुका है तो ऐसा कुछ रिफ्लेक्ट हो चुका होगा, और ये अब राइट में जा रहा था तो कैसा जाएगा, तो ये वाला रिफ्लेक्शन वाला पोर्शन ऐसा जाने लगेगा, और अब इसका ओवरलैप दिखाई देगा, मतलब ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन। सर वेव ओवरलैप क्यों कर रही है? क्योंकि वेव जब आपस में इंटरफियर करती है तो ऐसा नहीं कि पार्टिकल की तरह के टकरा जाती हैं, ठीक है। वेव का इंटरफियरेंस देखना जरा, अगर मैं यहां पर दो वेव्स को आपस में इंटरफियर कराऊं, लेट अस से एक वेव, इसको रिफ्रेश करता हूं, चल भाई, तो यहां देखना जब दो वेव आपस में इंटरफियर करती हैं कैसी दिखाई देती हैं, नोटिस कर, देख यार, तो दो वेव आपस में इंटरफेयर कर रही हैं तो ऐसा लग रहा है कि दोनों का दोनों एक दूसरे के ओवरलैप कर गया और फिर देखो दोनों की दोनों वेव निकल गई। इसी को हम कहते हैं वेव का इंटरफियरेंस। तो जब वेव एक दूसरे से टकराती है ना, कॉलिजन जैसी कंडीशन नहीं होती, दोनों एक दूसरे को इंटरफेयर कर लेती हैं। अब देख जब उल्टी वेव आएगी तो क्या होगा, देख इसने इसको कैंसल आउट करेगी तो नेट क्या दिखा, देखो ऐसा दिखा और फिर चली गई, ठीक है, फिर वेव वापस से निकल गई। क्लियर है, ये बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से वेव आपस में क्या करती हैं, इंटरफियर करती हैं, ठीक है। आप चाहो देख सकते हो, देख यहां पर जब ये आ रहा है अभी कोई दिक्कत नहीं है, जैसे ही अब ये आना शुरू हुआ, देख आया आया आया, जब ये दोनों एक दूसरे के ओवरलैप कर गई, अच्छा टू और माइनस वन है, माइनस टू कर देता हूं ना, ठीक है, टू और माइनस टू, देख, और ये वापस निकल गई, ठीक है, दो और दोनों का रिटर्न का एम्पलीट्यूड सेम रहता तब। चल, तो शायद आपको ये दिख रहा हो, वन टू माइनस टू, जब ये यहाँ पर आई, देख ये बिल्कुल फ्लैट हो चुकी है हॉरिजॉन्टल, क्योंकि इसकी ऊपर वाली वेव नीचे वाली वेव ओवरलैप कर गई और फिर इसके बाद जैसे निकल गई, ठीक है, मतलब बिल्कुल ऐसा है कि दोनों एक दूसरे से क्रॉस करते हुए निकल जाती हैं। तो जब एक वेव एक जगह दो वेव्स होती हैं तो पार्टिकल जो है दोनों की एनर्जी को ऑबे करता है, ऐसा मान लेता है अच्छा तुम क्या चाह रहे हो, मैं चाह रहा हूं प्लस वाई, तुम क्या चाह रहे हो, तुम चाह रहे हो माइनस वाई, तो मैं नेट तुम्हारा जो बचेगा मैं वो फॉलो कर लूंगा, ठीक है, अगर सेम डायरेक्शन में तो ऐड कर लूंगा, ऑपोजिट डायरेक्शन में तो माइनस कर लूंगा। तो this is reflection from fixed end. अब अगर यही रिफ्लेक्शन आपका फ्री एंड से होता, ठीक है, सेकंड क्या है, रिफ्लेक्शन फ्रॉम फ्री एंड, ठीक है, अगर यही रिफ्लेक्शन फ्री एंड से होता, फ्री एंड का मतलब क्या है, आपके पास यहां पर एक धागा है और आपने इस तरीके से इस धागे को बांध रखा है कि पाइप में, तो ये वाला एंड कैसा है मूव करने के लिए, फ्री है। अब बताना यार, जब ये वेव अब राइट साइड में जाएगी, क्या ये वाला एंड फिक्स्ड है? सर बिल्कुल फिक्स नहीं है। तो ये क्या करेगा, ये तो सर फ्रीली मूव करेगा। तो जब ये फ्रीली मूव करेगा तो क्या होगा, क्या कोई इन्वर्जन आएगा, क्या कोई रिफ्लेक्शन होने के बाद इन्वर्जन आएगा? अरे सर कोई इन्वर्जन नहीं आएगा। तो इस बार जब ये रिफ्लेक्ट होकर के आएगी तो कोई इन्वर्जन नहीं होगा। तो वेव कैसी चली जाएगी, इस तरीके से चली जाएगी, ठीक है। तो upon reflection from free end, free end से no inversion of waves takes place, ठीक है। फ्री एंड से रिफ्लेक्शन होने के बाद, फ्री एंड से रिफ्लेक्शन होने के बाद वेव का कोई भी इन्वर्जन नहीं होता है। वेव जैसी जा रही थी बिल्कुल वैसी ही जाती जाएगी। जरा देखिएगा, मैं इसको भी दिखा देता हूं आपको। अगर यहां पर फिक्स्ड एंड की जगह फ्री एंड होता, ठीक है, और अब जरा देखिएगा, अब जो वेव जाएगी कैसी जा रही है, यहां पर ऐसी जा रही है, और जब टकरा करके वापस आएगी तो सेम वही वापस आ जाएगी। देखो सेम वही चीज रिफ्लेक्ट होकर के वापस आ गई है, ठीक है। चले यार, तो उम्मीद करता हूं ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो अब मुझे फ्री एंड और फ्री फिक्स्ड एंड से रिफ्लेक्शन समझ में आ गया कैसा हो रहा है, ठीक है। अब मैं दोनों का क्लब करता हूं, मतलब क्या, अब रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन दोनों के बारे में बात करता हूं। मतलब क्या, अगर आपका बेसिकली इस तरीके का वेव है, ठीक है, यहां पर आपका एक रस्सी है, एक रस्सी ये है और दूसरी रस्सी आपकी ये। मैं सबसे पहले, ठीक है, आपकी जो वेव थी वो इस वाले मीडियम में थी और ये वेव इस तरीके से आ रही है, ठीक है। तो ये क्या बोलूंगा, रेयरर मीडियम से आपकी वेव जा रही है into a denser medium. Rarer medium से कहां जा रही है, रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम में जा रही है। तो अब ये वाला जो एंड है, ठीक है, ये वाला एंड कैसा बिहेव करेगा, तो सर ये वाला जो एंड है it will behave like a fixed end, ठीक है, it will behave like a fixed end. Sir क्यों? क्योंकि इसके लेफ्ट वाले पार्टिकल्स कैसे हैं, हल्के हैं, इसके राइट वाले पार्टिकल्स कैसे हैं, भारी हैं। तो इसका मतलब it will behave like a, this will behave like a fixed end. और अगर ये फिक्स्ड एंड की तरह, अब देखो कंप्लीटली फिक्स्ड एंड तो नहीं है, कंप्लीटली फिक्स्ड एंड होता तो सब कुछ रिफ्लेक्ट कर देता, ठीक है, लेकिन पार्शियली फिक्स तो है। तो अब जब ये रिफ्लेक्ट करेगा तो क्या करेगा, आने वाली वेव इन्वर्ट कर देगा और कुछ वेव का पोर्शन यहां पर अंदर भी चला जा चुका होगा, ठीक है, बल्कि मुझे दिखाना चाहिए कुछ ऐसा, कुछ वेव का पोर्शन अंदर जा चुका है। तो जरा देखिएगा ये वाला पोर्शन अंदर जा चुका है, तो ये तो ये रिफ्रैक्टेड वेव है, this refracted wave and this is reflected wave या पल्स, ठीक है। अब नोटिस कीजिएगा रिफ्रैक्टेड वेव सेम स्पीड से जा रही है, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ा। सर क्यों नहीं पड़ा? मैंने कहा यार स्पीड का, वेव का स्पीड किस पर डिपेंड करता है? मीडियम पर डिपेंड करता है। अगर मीडियम चेंज नहीं हुआ तो स्पीड भी चेंज नहीं होने वाली है यार। तो मतलब देखो v1 से आया तो v1 से गया और यहां पर v2 से जा रहा है। सिंस इसकी डेंसिटी ज्यादा है, इसकी डेंसिटी कम है, तो मैंने कहा अगर यहां पर म्यू वन और म्यू टू को कंपेयर करूं तो यहां पर म्यू वन है, इसकी mass per unit length mu two है, तो मैं यहां पर लिख रहा हूं mu one is less than mu two, यानी कि v1 is greater than v2, speed इसमें ज्यादा होगी। अब जिस मीडियम में स्पीड ज्यादा होती है उस मीडियम का वेवलेंथ भी ज्यादा होगा। क्यों सर? वेवलेंथ क्या होता है? वेवलेंथ होता है स्पीड इनटू टाइम पीरियड। अच्छा, टाइम पीरियड तो सोर्स पर डिपेंड करता है, ठीक है, कितने एक सेकंड में कितने ऑसिलेशन दिए, स्पीड अपॉन फ्रीक्वेंसी, ये तो सोर्स पर डिपेंड करता है, लेकिन ये मीडियम पर, तो जितना ज्यादा we lambda उतना ज्यादा, तो wavelength lambda one is greater than lambda two, ठीक है। हाँ, ये जरूर बोल सकता हूं कि फ्रीक्वेंसी दोनों में F one is equals to F two. अगर इस वाले वेव की फ्रीक्वेंसी एफ वन है या एफ है तो यहां पर इसकी फ्रीक्वेंसी भी एफ होगी, इसकी फ्रीक्वेंसी भी एफ होगी। अगर इसका वेवलेंथ लैम्डा वन है तो इसका वेवलेंथ भी लैम्डा वन ही होगा, इसका वेवलेंथ कुछ लैम्डा टू होगा, क्योंकि इसका फ्रीक्वेंसी भी नहीं बदला, स्पीड भी नहीं बदला, तो वेवलेंथ भी नहीं बदली। इसकी फ्रीक्वेंसी कम हो गई तो वेवलेंथ भी कम हो गई, सॉरी इसकी स्पीड कम हो गई तो वेवलेंथ भी कम हो गई। और ऐसा सोचो वेवलेंथ क्या है बेसिकली, इस तरीके से सांप वाला सीन है, ठीक है। अब जितनी तेज ये सांप लौटेगा उतना लंबा खिंच जाएगा, जितना धीमे चलेगा सांप उतना छोटा हो जाएगा, ठीक है। तो बस वो चीज है। तो अब जरा देखो ये लैम्डा वन कितना हो गया, छोटा हो गया। अगर ये टोटल एम्पलीट्यूड में बोल दूं कैपिटल ए है तो ये क्या हो जाएगा आपका ए वन हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा आपका ए टू हो जाएगा। A one will be less than A and A two will be less than A. मैं बस इतना बोल पाऊंगा, कौन सा ज्यादा होगा कौन सा, ए वन ए टू का आपस में कंपेयर नहीं कर पाऊंगा, लेकिन ये जरूर बोल सकता हूं, ठीक है। तो ये पता चल गया यहां पर क्या कैसे बिहेव कर रहा है, ये फ्री एंड फिक्स्ड एंड की तरह बिहेव कर रहा है। अब अगर यही चीज रेयरर से डेंसर की जगह डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाने लगती, मतलब आपकी जो वेव है वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाने लगे, तो अब क्या होगा, अगर हमारी वेव यहां पर डेंसर मीडियम में है और डेंसर मीडियम से यहां पर जा रही है इनटू अ रेयरर मीडियम, ठीक है, तो ये कैसा बिहेव करेगा, ये वाला पॉइंट जो है will behave like a free end, ये फ्री एंड की तरह बिहेव करता है। और अगर ये फ्री एंड की तरह बिहेव करता है मतलब क्या, आपकी जो वेव है टकरा करके वापस सेम फेज में सेम इसी तरीके से ऊपर आ जाएगी, हालांकि कुछ एम्पलीट्यूड कम हो जाएगा। सर एम्पलीट्यूड कम क्यों होगा? एम्पलीट्यूड कम होने के पीछे का रीजन ये है कि भैया कुछ एनर्जी उधर भी तो चली गई है। तो अगर मैंने कहा कि यहां का एम्पलीट्यूड आपका ए है, यहां का एम्पलीट्यूड भी, यहां का एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा ए वन, यहां का एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा ए टू। वेव की स्पीड क्या है, लेट अस से वी वन है, तो वेव जब वापस आएगी तो भी वी वन से ही आएगी। यहां की स्पीड काफी ज्यादा बढ़ चुकी होगी वी टू. अगर यहां पर वेवलेंथ लैम्डा वन है तो जो वेवलेंथ यहां पर है वही वेवलेंथ यहां पर भी होगी, यहां की वेवलेंथ ज्यादा हो चुकी होगी, ठीक है। फ्रिक्वेंसी अगर यहां पर एफ है तो मैं अब फ्रिक्वेंसी को कोई फर्क पड़ता नहीं, एफ नॉट और एफ नॉट, ठीक है। तो मुझे पता चल चुका है कि सिंस म्यू वन ज्यादा है म्यू टू कम है, इसका मतलब वी वन कम होगा वी टू ज्यादा होगा, लैम्डा वन कम होगा लैम्डा टू ज्यादा होगा, एफ दोनों का सेम ही रहने वाला है, ठीक है। और क्या बोल रहे हैं, एम्पलीट्यूड बॉक्स सब निकाल ही चुका हूं, ठीक है। तो ये फ्री एंड की तरह बिहेव करता है। उम्मीद करता हूं ये बात आप सभी को बड़ी आसानी से फील भी हो रही होगी, क्योंकि सर ये हैवी मीडियम है लाइट मीडियम है, तो भैया भारी मीडियम का जोर चलेगा। पिछली बार भारी मीडियम दूसरी साइड था, तो भारी मीडियम को मूव कराने में थोड़ी मुश्किल होगी, तो वो है फिक्स एंड की तरह बिहेव कर रहा है, ठीक है। क्लियर है यहां तक की बातें? चल भाई, अब हमें वेव का रिफ्लेक्शन समझ में आ चुका है, वेव का रिफ्रैक्शन समझ में आ चुका है। अब हमने देखा था यार जब ये वेव जो है ऑपोजिट डायरेक्शन में जाती हैं तो क्या करती हैं, एक दूसरे से इंटरफियर करती हैं, एक दूसरे के मोशन के साथ इंटरफियर करती हैं। इसी को हम बोलते हैं Interference of Waves, ठीक है। ये क्या है, sound wave travel through warm air and इतना थ्रू ब्रास, ठीक है, वेवलेंथ of इतना it enters brass from warm air, ठीक है। बताओ यार, ये तो बड़ा आसान सा सवाल है। चलो ये सवाल कितनी आसानी सॉल्व हो जाएगा। साउंड वेव की स्पीड कितनी है, साढ़े तीन सौ मीटर पर सेकंड है हवा में, और ब्रास में कितनी है, तीन हजार पांच सौ, तो वी की जगह टेन वी हो गया है यहाँ पर।
तो 10 गुना हो गया है, ठीक है। वेवलेंथ अगर, uh, the wavelength of 700 hertz acoustic wave, ये फ्रिक्वेंसी दे रखी है, ठीक है, as it enters from brass, enters brass from warm air, तो भैया स्पीड अगर 10 गुना हो गई तो वेवलेंथ भी 10 गुना हो जाएगी, तो wavelength increases by a factor of 10। तो मुझे कुछ सॉल्व भी नहीं करना, वर्बली सॉल्व हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है कि वेवलेंथ होती है speed v by frequency, v by f, velocity into time या वेलोसिटी अपॉन फ्रिक्वेंसी। अगर वेवलेंथ आपकी स्पीड 10 गुना हो गई तो वेवलेंथ भी 10 गुना। फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं होती है, फ्रिक्वेंसी सोर्स का फंक्शन है। एक सेकंड में कितनी बार आपने टैप किया, आपको कान में तो उतना ही सुनाई देगा ना, ठीक है, जल्दी सुनाई दे या देर से सुनाई दे वो एक अलग केस है, लेकिन अगर एक सेकंड में मैंने 10 टैप किए तो आपको थोड़ी देर बाद 10 टैप ही सुनाई देंगे, ठीक है। तो frequency is a function of source, frequency change नहीं होती है। चलिए अब बात करते हैं इंटरफियरेंस of वेव्स के बारे में। अगर वेव आपस में इंटरफियर करे, इंटरफियर मतलब क्या, हो सकता है दो वेव सेम डायरेक्शन में जा रही हो, हो सकता है दो वेव्स अलग-अलग डायरेक्शन में जा रही हो। तो दो वेव्स का इंटरफियरेंस मतलब क्या, दो वेव का बेसिकली एडिशन, ठीक है। अगर मैं बात करूं तो ये इंटरफेरेंस फैंसी नाम है, बोला जाए तो एडिशन ऑफ टू वेव्स, हमें ये करना है। तो मैंने कहा y किसके बराबर हो जाएगा, y1 प्लस y2। अगर पहली वेव आपकी y1 है, दूसरी वेव आपकी y2 है, तो बेसिकली दोनों वेव को ऐड करने पर आपको जो मिलेगा that is interference of two waves. Clear है, बड़ी आसान सी चीज है, ठीक है। चले यार, अब सबसे पहला केस, और ये अब मैं बात कर रहा हूं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, इंटरफेरेंस ऑफ वेव्स बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मतलब क्या, अगर 10 क्वेश्चन आते हैं तो 10 में से 7 से 8 क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो इंटरफेरेंस से होते हैं, ठीक है। मात्र एक या दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो कि अगर आप बात करूं तो आपको हो सकता है वेव की इक्वेशन से आ जाए, वेव की वेलोसिटी से आ जाए, डॉपलर्स इफेक्ट वगैरह से आ जाए, जिसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। लेकिन 7 से 8 क्वेश्चन इससे बनते हैं, ठीक है। चाहे वो कंस्ट्रक्टिव डेस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो, चाहे वो Standing Wave का हो, चाहे वो बीट्स का हो, और अगर इससे डायरेक्ट नहीं बनता तो इससे कॉम्बिनेशन में बना करके बना देते हैं, ठीक है। तो कई बार ऐसा भी होता है कि इसके कॉन्सेप्ट को हम अप्लाई करवा देते हैं। तो अगेन बहुत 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। चल यार, तो बात करते हैं इंटरफेरेंस ऑफ वेव की। सबसे पहला क्या है, आपकी दो वेव सेम फ्रीक्वेंसी की हैं and they are moving in same direction. मैं आपको हर एक चीज को सबसे पहले प्रैक्टिक मैथमेटिकली एनालाइज करवा के दिखाऊंगा, ठीक है। फिर उसको प्रैक्टिकली हम थोड़ा सा देखेंगे, समझेंगे और काफी हद तक चीजों को आप ज्यादा बेटर फील कर पाएंगे, ठीक है। और कई सारी इसके साथ साथ में मैं आपको जुगाड़ें भी बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहला केस क्या है, Both waves of same frequency and moving in same direction. दो Wave हैं, सेम फ्रीक्वेंसी की हैं, सेम डायरेक्शन में मूव कर रही हैं, ठीक है। अच्छा, सेम ही मीडियम में मूव कर रही होंगी, ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि सर एक Wave मान के चलो जमीन पे चल रही है, दूसरी Wave चांद पर चल रही है, ऐसा तो नहीं हो सकता ना। सेम मीडियम की ही वेव्स हैं, तो मीडियम की सेम है तो मतलब स्पीड तो दोनों की सेम होनी होनी है। अगर मैंने कहा पहली Wave है मेरी y1, it is given by a1 sin kx minus omega t, तो दूसरी Wave क्या हो जाएगी y2 a2 sin kx minus omega t plus phi. Sir ऐसे कैसे? मैंने कहा अब बता फ्रीक्वेंसी क्या बोली है, सेम बोली है, तो अगर दो Wave की फ्रीक्वेंसी बराबर है f1 is equals to f2, तो दोनों Wave का ओमेगा भी सेम होगा। क्यों? क्योंकि ओमेगा क्या होता है, frequency by two pi, two pi by sorry two pi by T omega होता है, two pi into F, omega two pi into F होता है। तो भैया जब फ्रीक्वेंसी सेम तो ओमेगा भी सेम हो जाएगा, ठीक है। अच्छा सर Wave के का के कैसे सेम हो सकता है? मैंने कहा यार के क्या है आपका, के होता है आपका टू पाई बाई लैम्डा, और इसको लिख देता हूं two pi upon speed upon frequency, two pi F by K, speed into time. मैंने कहा स्पीड दोनों का सेम, फ्रीक्वेंसी भी सेम, तो के भी सेम, ठीक है। चलो तो मैंने कहा के भी सेम हो गया। अब मुझे क्या निकालना है, इन दोनों का इंटरफेरेंस निकालना है। तो y is equals to y one plus y two. दो Wave है, दोनों Wave सेम डायरेक्शन में जा रही हैं, लेकिन दोनों के बीच में कुछ फेज डिफरेंस है। कितने का फेज डिफरेंस है? फाई का फेज डिफरेंस है। तो मैंने कहा इसको लिख देता हूं A one sine k x minus omega t plus A two sine k x minus omega t plus phi. मैंने कहा ठीक है सर, तो A one sine theta plus A two cos sine C plus sine D वाला फॉर्मूला लगा लूं कुछ, ठीक है। मैं एक काम करता हूं, इसको पहले ओपन कर देता हूं, थोड़ा सा ये थोड़ा सा लंबा जाने वाला है, ठीक है। पहले मैं मैथमेटिकली बताता हूं, फिर इसका जुगाड़ बताता हूं। तो A one sine k x minus omega t plus A two sine k x minus omega t plus phi. मैंने कहा साइन सी प्लस डी, तो इसको लिख देता हूं A one sine k x minus omega t plus A two sine k x minus omega t into cos phi plus cos k x minus omega t into sine phi.
ठीक है, तो basically sine theta one plus theta two, sine theta cos, sine A plus, ऐसा कुछ लिखते हैं ना, फॉर्मूला क्या होता है इसका, साथ साथ मैं फॉर्मूले भी लिखता जाता हूँ। साइन of चलो ए प्लस बी क्या होता है, sine A cos B plus cos A sine B. तो मैंने बेसिकली यही फॉर्मूला लगाया है। साइन ये क्या हो गया, this is your A and this is your B, sine A cos B plus cos A sine B. ठीक है, चल भाई अब अगला क्या आ जाएगा, मैंने कहा इसको पहले कॉमन ले लेता हूँ, साइन के एक्स माइनस, तो ये बन जाएगा A one plus A two cos phi sine A x minus omega t plus A two sine phi cos A x minus omega t. ठीक है, ये कुछ बन जाएगा। हाँ सर कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा, A one sine theta plus A two cos theta एक फॉर्मूला होता है, तो ये बन जाएगा लेटेस्ट, अभी मैं केवल फाइनल रिजल्ट लिख रहा हूँ, ठीक है, गंदा बनेगा भाई, तो ये बन जाएगा under root of A one square यानी कि A one plus A two cos phi का whole square plus A two sine phi का whole square into sine A x minus omega t plus tan inverse A two sine phi divided by A one plus A two cos phi. देखने में ऐसा लगता है पता नहीं सर क्या बड़ी कलाकारी कर रहे हैं हम, बहुत ज्यादा सर, ये तो मतलब गंदे से भी गंदा चला गया सर, मतलब देख रहे हो तुम कितना गंदा गया है। ठीक है, मैं पहले इसका लॉजिक बता देता हूं भाई, नहीं तो फिर तुम लोग ट्रिग्नोमेट्री भूल जाते हो। A one sine theta plus A two cos theta is equals to under root of A one square plus A two square sine theta plus tan inverse B by A. ठीक है, ये इसका लॉजिक है, कोई दिक्कत तो नहीं। मैंने कहा इसको थोड़ा सा सॉल्व और कर लेते हैं, थोड़ा सा अच्छा दिखता है अब, लेकिन आप देख सकते हो इसको मैं कुछ नया नाम, नए नाम भी दे दूंगा। ठीक है, चल मैंने कहा सबसे पहले इसको सॉल्व कर लेता हूं, तो ये क्या बन जाएगा, A one square plus A two square cos square phi plus two A one A two cos phi plus A two square sine square phi. Again देख करके घबराना नहीं है, क्योंकि थोड़ी देर में इसका मैं जुगाड़ बताने वाला हूं, जब जहां बड़ी आसानी से सॉल्व हो जाएगा, तुमको इतना गणित नहीं लगाना पड़ेगा। लेकिन मैं पहले एक बार बस ये बताना चाहता हूं कि अगर गणित नहीं लगाते हैं, गणित लगाते हैं तो कैसे बनता है, ठीक है। सिर्फ बस मैं वो चीज साबित करना चाह रहा हूं सो दैट तुमको कम से कम ये समझ में आए। इसको मैं डेल बोल देता हूं, where del is equals to tan inverse A two sine phi A one plus A two cos phi, ठीक है। अच्छा, इस वाले टर्म में A two cos square phi plus A two sine square phi, ये वाला टर्म प्लस ये वाला टर्म, ये वन बन, ये ए टू स्क्वायर बन जाएगा, तो ये आ जाएगा A one square plus A two square plus two A one A two cos phi sine k x minus omega t plus del, ठीक है। आप इसको लिख सकते हो A sine k x minus omega t plus del, ठीक है, where A is equals to under root of A one square plus A two square plus two A one A two cos phi, ठीक है। तो बेसिकली क्या किया मैंने, दो वेव्स को ऐड कर लिया, दोनों वेव्स में पूरा मैथ्स मैथ्स लगा करके मैंने सॉल्व किया, फाइनल रिजल्ट इस तरीके का कुछ बना, ठीक है। A sine k x minus omega t plus phi, ठीक है, प्लस डेल। ए की वैल्यू क्या है, ये आपकी ए की वैल्यू है और ये आपकी डेल की वैल्यू है, ठीक है। तो ये तो रहा आपका एक्सप्रेशन। मैंने कहा ये कोई भी ना तो तुमको डेरिवेशन याद करना है, ना ही कोई भी एक्सप्रेशन याद करना है, तू वर्बली इस सवाल को सॉल्व कर पाएगा, ठीक है। अब जरा देखना, मैंने कहा यार ऐसे सवालों को सॉल्व करने के लिए हम एक बहुत सिंपल सा हथियार यूज करते हैं। क्या हथियार यूज करते हैं? आपके पास दो वेव्स है, क्या है, A one sine omega t. मैंने कहा देख इसको अब सॉल्व करने का ब्रह्मास्त्र देख ले, बड़ी ही आसानी से, इतना गणित नहीं लगाना पड़ेगा, बड़ी ही आसानी से सवाल को सॉल्व कर लेगा। सर क्या ब्रह्मास्त्र है? मैंने कहा पहली वेव क्या है, y one is equals to A one sine k x minus omega t, A one sine k x minus, ठीक है। मैंने कहा इसको एक डायग्राम से बना, ठीक है, इसको एक डायग्राम से रिप्रेजेंट कर। मैंने कहा सर क्या डायग्राम से रिप्रेजेंट करूं? मैंने कहा सुन तो ले पहले, A one sine k x minus omega t है, इसको खाली ए वन वेक्टर से रिप्रेजेंट कर दे, ठीक है, ये हो गया तेरा ए वन, इसको हम फेजर भी बोलते हैं, ठीक है, इसको नाम देते हैं फेजर। दूसरा क्या था सर? दूसरा था मेरा y2 is equals to A two sine k x minus omega t plus phi. मैंने कहा इसको भी एक डायग्राम से बना दे, इस एक एरो से। मैंने कहा सर कितने एरो से बनाऊं? मैंने कहा अगर तूने ये बनाया है यहां पर ए वन, तो y2 को जो बना कुछ ऐसा बना। सर कितने एंगल आगे रखूं? मैंने कहा ये कितने एंगल आगे, ये इसका फेज डिफरेंस कितना है सर फाई का, तो उसको फाई एंगल ज्यादा रख दे, तो ये बीच का जो एंगल है ये कहां रख दे, तो ये जो एंगल है दिस एंगल इज फाई, ठीक है। अब देख क्या करना था, interference y1 plus y2, इनको दो वेक्टर मान के सॉल्व कर दे। सर पर ये तो वेक्टर है ही नहीं। मैंने कहा मुझे पता है, तुझे पता है, लेकिन साइन थीटा जब ऐड होता है तो वेक्टर की तरह ही ऐड होता है, ठीक है। तो जरा देखिएगा, जब मैं इन दोनों को जोड़ूंगा तो उम्मीद करता हूं वो पैरेललोग्राम लॉ, ट्रायंगल लॉ, वो सारी बातें तुझे याद होंगी, ठीक है। तो जब इनका रिजल्टेंट जाएगा वो कुछ ये वाला जाएगा, ठीक है, इस तरीके से जाएगा। अब सर ये रिजल्टेंट क्या रह जाएगा? तो मैंने कहा ये रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड हो जाएगा, लेट अस से नेट रिजल्टेंट है तो उसका मैग्नीट्यूड बोल देता हूं ए है, ठीक है। इस रिजल्टेंट का A1 से एंगल क्या हो जाएगा, लेट अस से एंगल बोल देता हूं डेल है, ठीक है। चल भाई, ए का मैग्नीट्यूड, दो वेक्टर का मैग्नीट्यूड क्या होता है? ए होता है under root of A one square A two square two A one A two cos phi, ठीक है। डेल याद कर यार, टेन थीटा या टेन डेल क्या हो जाता है, ए टू का sine phi divided by A one plus A two का कॉस फाई। ए टू का सामने वाला, ठीक है, ये वाली चीज, अरे परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ये क्या है, A two sine phi A two cos phi, A one plus A two cos phi, याद आ रहा है ये, ठीक है। और जरा देखना अब जो तुम्हारी इक्वेशन होगी y is equals to y one plus y two, क्या लिख दोगे, a sine k x minus omega t plus del, ठीक है, यही। और देख a की वैल्यू क्या है, ये रही, a की वैल्यू यही आई थी, दिस इज ए, ठीक है। टेन डेल क्या है, A two sine phi A one plus A two cos phi, same वही रिजल्ट आया यार, A sine k x minus omega t plus del. मतलब क्या, दोनों को वेक्टोरियली ऐड कर दो और जो रिजल्टेंट आएगा वो बड़ी ही सुंदर तरीके से आ जाएगा। क्लियर है? तो बड़े आसानी से निकाल पाओगे, ठीक है। चल यार, तो इसलिए मैं बोल रहा था बड़ी इजीली सॉल्व हो जाता है यूजिंग फेजर। इसको हम बोलते हैं फेजर डायग्राम, ठीक है। सर लेकिन आखिर ऐसा कर कैसे सकते हैं, ये फेजर ऐसा क्यों बन रहा है, ठीक है। मैंने कहा यार साइन थीटा और कॉस थीटा बेसिकली क्या होते हैं, कोई भी बॉडी अगर एक सर्कल में मूव करती है तो उसका एक कोई कंपोनेंट होता है, ठीक है। अगर एक बॉडी सर्कल में मूव करती है तो उसका कंपोनेंट होता है। अगर सर्कल का रेडियस क्या है ए वन, सर्कल का रेडियस क्या है ए टू, इन दोनों का रिजल्टेंट क्या आ गया, ये ए आ गया, इन दोनों का कंपोनेंट। तो जब ये घूमेगा ए साइन के एक्स माइनस ओमेगा टी से, ये भी घूमेगा और ये भी घूमेगा, सबका रिजल्टेंट सेम रहेगा हमेशा, ठीक है। तो सेम रिजल्टेंट आता है। चल भाई, दिस इज दी रिजल्टेंट। अब इसमें कुछ स्पेशल केस की बात करते हैं। तो यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम बात, सेम डायरेक्शन में वेव ऐड हो रही है, ठीक है। तो मतलब अगर आपको मैं एडिशन दिखाऊंगा इस तरीके का एडिशन दिखेगा। ये दो वेव हैं, ठीक है, लेकिन अलग-अलग स्पीड पे हैं शायद, है ना। सबसे पहले तो मैं, हम्म, दोनों वेव की स्पीड सेम कर देता हूँ। ये पॉइंट थ्री है तो ये पॉइंट टू कर, पॉइंट टू, ठीक है। दोनों वेव सेम तरीके से जा रही हैं साइन थीटा, और दोनों वेव की फ्रिक-, अ, क्या है, फ्रिक्वेंसी सेम होनी चाहिए। लेटेस्ट से मैंने कहा फ्रिक्वेंसी वन हर्ट्ज कर देता हूँ मैं, यहाँ की फ्रिक्वेंसी भी वन हर्ट्ज कर देता हूँ, ठीक है। अब जरा देखो, इन दोनों वेव को जब हम, इन दोनों वेव को जब हम मर्ज कर रहे हैं तो ये वेव इस तरीके से बन रही है, ठीक है। मर्ज करने पर ये जो बन रही है this is the resultant wave. इस तरीके की आपकी कुछ रिजल्टेंट वेव बन रही है, ठीक है। अगर आप डॉट्स में देखना चाहो, डॉट्स में ऐसे तो बड़ा गंदा दिखेगा, इस तरीके से, ठीक है। तो इन दोनों को जब मर्ज किया तो ज़रा देखिएगा, अब यहाँ पर कुछ रिजल्टेंट वेव बन रही है, क्लियर है। और देखिएगा दोनों सेम स्पीड पर हैं, दोनों का एम्पलीट्यूड अलग-अलग है, ठीक है। हाँ, एम्पलीट्यूड अगर मैं बदल दूं, ये पॉइंट टू है, ये भी पॉइंट, इसका भी पॉइंट टू एम्पलीट्यूड कर देता हूँ, ठीक है। अब जरा देखो दोनों का एम्पलीट्यूड सेम है और इसकी कुछ रिजल्टेंट वेव ऐसी बन रही है, ठीक है। This is the resultant wave. अच्छा, अब इसी केस में कुछ स्पेशल केसेस आते हैं, इसी कंडीशन में, मतलब कंस्ट्रक्ट यहाँ पर कुछ स्पेशल केसेस आते हैं। पहला केस स्पेशल पहला केस, अगर दोनों के बीच का फाई जो है वो जीरो हो जाए, ठीक है, तो y1 क्या दिखने लगेगा, a1 sin k x minus omega t। y2 क्या दिखने लगेगा, a2 sin k x minus omega t। तो नेट y1 प्लस y2 क्या हो जाएगा, a1 plus a2 sin k x minus omega t, ठीक है। दिस इज दी, इस कंडीशन को हम कहते हैं कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। इस केस में एम्पलीट्यूड आपका क्या आ रहा है, एम्पलीट्यूड आपका सबसे ज्यादा आ रहा है। मतलब क्या देखिएगा, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है। दो Wave इस तरीके से मूव कर रही हैं, थोड़ा स्लो मोशन में देखिएगा, ठीक है। अगर मैं दो Wave, एक दोनों के मैक्सिमा मैक्सिमा के ऊपर है, ठीक है, दोनों के मैक्सिमा एक दूसरे के ऊपर है, मिनिमा एक दूसरे के ऊपर है, तो मैक्सिमा मैक्सिमा ऐड हो गए, मिनिमा मिनिमा ऐड हो गए, तो जब ये मर्ज होगा तो जरा देखिएगा मर्ज होने पर क्या आ रहा है, दोनों Wave एक दूसरे के जस्ट ऊपर नीचे ओवरलैप कर रही हैं, ठीक है, दोनों Wave एक दूसरे के जस्ट ऊपर नीचे ओवरलैप कर रही है, तो जो रिजल्टेंट आएगा वो टू ए एम्पलीट्यूड का आ रहा है, ठीक है। आप देख सकते होगे रिजल्टेंट जो है वो टू ए एम्पलीट्यूड का आ रहा, ठीक है। देखो यार ए और ए ये क्या आ गया, टू ए के बराबर आ गया, क्लियर है, तो डबल एम्पलीट्यूड हो गया। This is known as constructive interference, ठीक है। अब अगर आपको कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस दिख गया, कई बार ऐसा होता है कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में इंटेंसिटी के बारे में बात करता है, ठीक है। इंटेंसिटी मतलब क्या होती है, power, power per unit area. तो अगर मैंने कहा intensity is proportional to amplitude का स्क्वायर, क्योंकि पावर एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होती है तो इंटेंसिटी भी एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल हो जाएगी। तो अगर मैंने कहा कि यहां की इंटेंसिटी I one है which is proportional to A one का स्क्वायर, यहां की इंटेंसिटी अगर आई टू है which is proportional to A two का स्क्वायर, तो यहां की जो नेट इंटेंसिटी आएगी it will be proportional to A one plus A two का होल स्क्वायर। ये क्या लिख सकता हूं, A one square plus A two square plus two A one, A two के प्रोपोर्शनल आएगी। अच्छा, ए वन स्क्वायर इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूं, ठीक है, आई वन टाइप का, तो इसको मैं लिख देता हूं I one और प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट गायब कर देता हूं, यहां पर क्या हो जाएगा आई टू, यहां पर क्या हो जाएगा two under root I one I two, ठीक है। सिंस हर जगह प्रोपोर्शनलिटी थी तो यहां पर अगर मैं प्रोपोर्शनलिटी की जगह I one रख दूंगा तो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट गायब कर दूंगा। आप ऐसा सोच सकते हो I one is equals to K times A one square, ठीक है। तो ए वन को क्या हो जाएगा I one by K, I two by K, और यहाँ पे के का कांस्टेंट, के से के कट जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए मैं कहीं पर भी जब लेफ्ट साइड भी इंटेंसिटी, राइट साइड भी इंटेंसिटी, कोई प्रोपोर्शनलिटी नहीं। जब left side intensity right side amplitude तो प्रोपोर्शनल है, ठीक है। तो ये this is your resultant intensity, ठीक है। ये आपकी आ जाएगी resultant intensity. This is the first special case, जब फाई क्या होगा आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब इसी का आप सब पार्ट बना सकते हो, ए वन ए टू भी बराबर कर दो, तो ए और ए, अगर यहाँ पे ये भी ए है ये भी है, तो रिजल्टेंट क्या आ जाएगा टू ए के बराबर आ जाएगा। एम्पलीट्यूड डबल तो इंटेंसिटी चार गुना हो गई, तो फोर आई लिख देना, ठीक है। चल नोट कर ली सबसे पहले इसको। अब देखिएगा यार अगला केस, ठीक है। पहला केस में क्या था हमारा, फेज डिफरेंस जीरो था। अगले केस में हम फेज डिफरेंस बोल देते हैं, इन दोनों के बीच में फेज डिफरेंस है पाई के बराबर, ठीक है। मतलब क्या, अगर एक वेव आपकी मैंने लिख दी y one is equals to A one sine K x minus omega T, तो दूसरी वेव आपकी हो जाएगी A one A two sine K x minus omega T plus pi, और पाई प्लस थीटा क्या होता है माइनस साइन थीटा, तो minus A two sine K x minus omega T. तो जो आपका नेट आएगा y one plus y two interference के बाद, ये आ जाएगा A one minus A two sine K x minus omega T. पिछले वाले केस में जहां पर एम्पलीट्यूड डायरेक्टली ऐड हो रहा था, इस बार क्या हो रहा है एम्पलीट्यूड माइनस हो रहा है, तो एम्पलीट्यूड कम होता जा रहा है, ठीक है। अगर मैं इसकी इंटेंसिटी बोलता हूं कि इसकी इंटेंसिटी है I one which is proportional to A one का स्क्वायर, इसकी इंटेंसिटी है I two which is proportional to A two का स्क्वायर, तो यहां पर जो इंटेंसिटी हो जाएगी I will be proportional to A one minus A two का होल स्क्वायर, यानी कि it is I is proportional to A one square plus A two square minus two A one A two, ठीक है। तो I one plus I two minus two root I one I two, ठीक है। और अगर मैं यहाँ पे इंटेंसिटी ही लिख रहा हूं तो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट गायब कर देता हूं। तो this is the resultant intensity in this case. इस केस को हम बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस।
Destructive interference. तो एक तरफ पिछले वाले केस में यानी कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में जहां पर दोनों वेव्स एक दूसरे के ऊपर ऐड हो रही थी, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में देखिएगा दोनों ही वेव्स क्या हो रही हैं, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रही हैं, और ये आपका रिजल्टेंट वेव है। नोटिस कीजिएगा दोनों का एम्पलीट्यूड क्या कर रहा है, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहा है। अगर ये ए है ये ए है तो एक दूसरे को खत्म कर दिया। पहले ए और ए मिलकर के टू ए बना रहे थे, अब क्या बना रहे हैं, जीरो बना रहे हैं। हाँ हमेशा जीरो नहीं होगा, अगर दोनों का एम्पलीट्यूड अलग अलग है, लेट अस से इसका एम्पलीट्यूड मान के चलो मैंने बढ़ा दिया, देखो ठीक है, लेट अस से ये एम्पलीट्यूड है 0.31 मीटर, ये एम्पलीट्यूड है 0.24 मीटर, तो दोनों का डिफरेंस क्या हो जाएगा, 0.31 माइनस 0.24 यानी कि 0.07 मीटर के लगभग का एम्पलीट्यूड बचेगा। तो भाई जो रिजल्टेंट आएगा वो कुछ इस तरीके से आएगा, A one minus A two, ठीक है। हम्म, तो आप देख सकते हो कि सेम हाइट नहीं है दोनों की, एम्पलीट्यूड मैंने अलग अलग कर दिया है, और जैसे जैसे दोनों का एम्पलीट्यूड का डिफरेंस कम होता जाएगा, बढ़ता जाएगा, तो ये रिजल्टेंट भी बढ़ता जाएगा। देखो एक छोटी वेव है, एक बड़ी वेव है, ठीक है। मैं एम्पलीट्यूड गायब कर देता हूं, साइन की जगह यूनिट सर्कल अगर दिखाना चाहूं तो देख सकते हो दो अलग अलग सर्कल हैं, ठीक है। चलिए भाई, तो उम्मीद करता हूं आपको ये चीज सामने दिखाई दे रही होगी, A one minus A two. तो basically constructive interference, destructive interference दो स्पेशल केसेस हैं किसके, when wave is moving in same direction, मतलब दोनों वेव एक ही डायरेक्शन में मूव कर रही हैं, पहली वाली वेव भी इधर मूव कर रही है, दूसरी वाली वेव भी उधर मूव कर रही है, लेकिन दोनों के बीच में कुछ फेज डिफरेंस है। वो फेज डिफरेंस क्या है, ये फाई का फेज डिफरेंस है। तो पहले अगर फाई जीरो है तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, अगर फाई 180 डिग्री है तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। सर इसके अलावा, मैंने कहा इसके अलावा तो हम फेजर से ऐड कर ही लेते हैं। सर फेजर से मतलब ये वाली चीज कि आप बना दो बेसिकली, जैसे अगर एक वेव है दूसरी वेव है, दोनों के बीच में कुछ पाई बाई टू का एंगल है, तो आप रिजल्टेंट वेव निकाल सकते हैं, ठीक है। चलिए यार कुछ न्यूमेरिकल देखते हैं, जरा देखिएगा क्या बोल रहा है यहां पर। अगर बोला है A1 और A2 की वैल्यू है three is to two, find the ratio of maximum intensity and minimum intensity upon interference, ठीक है। आपसे सीधा सीधा इंटेंसिटी का रेशियो पूछा है। ऐसे सवाल जब भी आएंगे वर्बली आप सवालों को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। सर एम्पलीट्यूड का रेशियो क्या है, आपको दिया हुआ है A one upon A two, क्या दिया है सर, थ्री रेशियो टू। मैंने कहा तो सर मैं अगर एक एम्पलीट्यूड को मैं ये टू ए मान लूं, अगर मैं ए टू को क्या मान लूं, मैं यहां लिख देता हूं सर ए टू को अगर हम टू ए मान लें तो ए वन क्या हो जाएगा, थ्री ए हो जाएगा। मैंने कहा बिल्कुल सही बात है। अब मैक्सिमम इंटेंसिटी, मैक्सिमम इंटेंसिटी कब मिलती है, जब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है। तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में क्या मिलेगा हमको, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है। तो मैंने कहा कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में दोनों की दोनों ऐड हो जाते हैं, तो नेट एम्पलीट्यूड क्या आ जाएगा सर, फाइव ए के बराबर आ जाएगा। तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में एम्पलीट्यूड हो जाएगा three A plus two A, यानी कि फाइव ए। अब एक बात बताना, अगर एम्पलीट्यूड पांच गुना हो गया, ठीक है, और मुझे पता है इंटेंसिटी क्या होती है, इंटेंसिटी एम्पलीट्यूड का स्क्वायर होती है, तो सर अगर मैं ए स्क्वायर का एम्पलीट्यूड आई बोल रहा हूं इंटेंसिटी, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, it will be intensity maximum कितनी आ जाएगी, it is directly proportional to five A का होल स्क्वायर, कोई दिक्कत तो नहीं, तो पच्चीस हो जाएगी। अब मिनिमम एम्पलीट्यूड कब मिलेगा, मैंने कहा डेस्ट्रक्टिव में मिलेगा, डेस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है, क्या हो जाएगा, मैंने कहा डेस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में क्या हो जाएगा, थ्री ए माइनस ए हो जाएगा, माइनस टू ए हो जाएगा, three A minus two A, तो भैया क्या हो जाएगा, ए बनेगा। अब बताना है डेस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में मिनिमम इंटेंसिटी मिलेगी, which will be proportional to A का स्क्वायर। आपको क्या निकालना है, दोनों का रेशियो लेना है, ठीक है। तो जब मैं मैक्सिमम या इंटेंसिटी और मिनिमम इंटेंसिटी का रेशियो लूंगा तो आप देख सकते हैं बाकी सारी चीजें खत्म हो जाएंगी। प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट को सीधा सीधा इससे रिप्लेस कर दूं इक्वालिटी से, क्यों, क्योंकि k times A square k times I, k से k खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो भैया इक्वालिटी से रिप्लेस कर दिया। यहां पर क्या है, मिनिमम इंटेंसिटी, ये क्या है, ए स्क्वायर। अब जरा देखिएगा क्या आ गया आंसर आपका, पच्चीस रेशियो वन, ठीक है, this is your final answer. twenty five ratio one आपका क्या आ चुका है, फाइनल आंसर। कोई दिक्कत तो नहीं? चलिए अगला सवाल देखिएगा भाई क्या बोल रहा है यहां पर। तो बोला हुआ है थ्री हार्मोनिक वेव्स हैविंग, ये थ्री है, ठीक है, T H R double E, three harmonic waves having equal frequency, frequency सबकी सेम है, सेम इंटेंसिटी है, सेम इंटेंसिटी कितनी है, आई नॉट है, have phase difference zero pi by four and minus pi by four respectively. तो तीन वेव है, हार्मोनिक का मतलब तीन वेव मान लो, ठीक है। तो तीन वेव है जिनकी बेसिकली क्या है, एक का फेज जीरो है, ठीक है, और दूसरे का पाई बाई फोर, ठीक है, तीसरे का minus pi by four. When they are superimposed resultant wave intensity, ठीक है, आपको रिजल्टेंट वेव की इंटेंसिटी निकालनी है। तो ऐसे डायरेक्टली तो सॉल्व कर नहीं सकते, क्या करेंगे, फेजर बना करके सॉल्व करेंगे। तो मैंने कहा पहली वेव है इस तरीके की, ठीक है, दूसरी वेव क्या है, पाई बाई फोर आगे की, इधर बना दिया, तीसरी वेव क्या है, पाई बाई फोर पीछे की। तो मैंने कहा यार अगर आपके पास ये तीन वेव हैं, ठीक है, ये आपकी तीनों वेव मैंने यहां पर दिखा दी। तो पहली वेव आपकी जीरो पर थी, दूसरी वेव आपकी 45 डिग्री आगे, और तीसरी Wave आपकी माइनस फोर्टी फाइव डिग्री यानी कि 45 डिग्री पीछे हो गई है, ठीक है। Having equal frequency intensity I naught. अच्छा, सबकी इंटेंसिटी सेम है, अगर सबकी इंटेंसिटी सेम है तो सबका एम्पलीट्यूड भी सेम होगा, तो ये भी एम्पलीट्यूड ए नॉट बोल दूं, ये भी ए नॉट बोल दूं, ये भी ए नॉट बोल दूं। अब आप देख सकते हो इनका रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड कहां जाने वाला है। सर इसका वर्टिकल कंपोनेंट खत्म हो जाएगा, तो नेट रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड जो मिलने वाला है वो कुछ इस डायरेक्शन में मिलेगा, ठीक है। तो रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड कितना मिलने वाला है, A net is equals to A naught plus two times of A naught cos 45, ठीक है, यानी कितना हो गया A naught plus root two A naught, ठीक है। अब बताओ आपको क्या निकालना है, इंटेंसिटी। इंटेंसिटी क्या होती है sir, intensity is proportional to amplitude का स्क्वायर, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, A naught one plus root two का होल स्क्वायर, ठीक है। अगर आपने इसका होल स्क्वायर कर दिया, आप जरा बताना, I is proportional to A naught square one plus root two का स्क्वायर। अच्छा ए नॉट स्क्वायर क्या है सर, ए नॉट स्क्वायर तो आई नॉट के बराबर है, तो मैंने कहा इसको लिख सकता हूं I is equals to I naught, proportionality constant खत्म कर दिया, वन प्लस रूट टू का स्क्वायर तो वन प्लस टू का स्क्वायर टू हो जाएगा, plus two root two, three plus two root two कुछ आ जाएगा, three plus one point four into two यानी कि two point eight, two point eight plus three, five point eight I naught कुछ आ जाएगा, ठीक है। This is the net intensity. Clear है? चल भाई अब जरा ध्यान दीजिएगा, बात करते हैं। तो हमने अभी क्या देखा, हमने अभी देखा कि जब दो Wave सेम डायरेक्शन में जा रही हैं, जब दो Wave सेम डायरेक्शन में जा रही हैं तो किस तरीके से इंटरफियर करती हैं। अब आपको कोई भी एग्जांपल दे सकता है, मान के चलो हो सकता है दो अलग-अलग Wave दे दी और रिजल्टेंट Wave पूछ लिया, ठीक है। मतलब क्या ऐसा भी कर सकता है, जैसे, जैसे सवाल ये बोल दिया find the resultant wave, find the resultant wave upon interference of following two waves। जब ये दो Wave इंटरफियर करेंगी, जैसे मैंने कहा y1 is equals to, let us say ये है फोर, फोर की जगह एक काम करता हूं कुछ और वैल्यू देता हूं, ठीक है, सिक्स साइन pi x minus pi by two t, ठीक है, कुछ ये थी, और y two is equals to six sine pi x minus pi by two t plus pi by three plus two pi by three, ठीक है। अब हमें ये दो Wave दे रखी है तो इसकी इंटेंसिटी निकालनी थी। मैंने कहा यार पहली Wave क्या है, पहली Wave आपको दिख रही है छह एम्पलीट्यूड की है, लेट अस से यहां पे बना दिया मैंने छह, ठीक है। दूसरी Wave देखिएगा, ये मैंने बनाया है वाई वन, दूसरी Wave भी छह ही इसका एम्पलीट्यूड है, लेकिन लेकिन ये two pi by three angle का फेज डिफरेंस है, तो phase difference two pi by three मतलब क्या, pi by three sixty degree होता है, ये एक सौ बीस डिग्री का फेज डिफरेंस है, एक सौ बीस डिग्री मतलब सेकंड Wave कुछ इधर जाएगी, ठीक है। This is Y two, Y one और वाई टू के बीच में एंगल क्या है, एक सौ बीस डिग्री का एंगल है, ठीक है। अब बताना यार रिजल्टेंट कहां जाएगा? अरे जब दो बराबर बराबर वेक्टर होते हैं तो रिजल्टेंट बीचों बीच से निकलता है, और 120 डिग्री बड़ा ही स्पेशल केस होता है, याद है 120 डिग्री में बराबर वेक्टर्स का एडिशन सेम मैग्नीट्यूड देता है, तो जो y नेट होगा इसका मैग्नीट्यूड भी छह ही होगा। अगर यकीन नहीं आता तो सॉल्व कर लेना। मैंने कहा a कितना होता है, under root of A one square यानी कि छह का square plus A two square यानी कि छह का square plus two A one A two cos theta, तो कॉस वन ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। तो thirty six plus thirty six plus seventy two, cos one twenty होता है माइनस वन बाई टू, तो देखो ये खत्म हो गया, आंसर फिर से वापस छह आया। तो रिजल्टेंट क्या बन जाएगा, तो मैंने कहा resultant Y net is equals to six sine k x minus omega t, pi x minus pi by two t, ठीक है, प्लस पाई बाई थ्री, बीचों बीच से निकल रहा है तो ये एंगल कितना हो जाएगा, this angle will be sixty degree यानी कि पाई बाई थ्री, ठीक है। ये रिजल्टेंट आ गया and this is your final answer, ठीक है, ये आपका फाइनल आंसर आ गया है। क्लियर है? तो आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे। चलिए भाई अब अगला देखिएगा क्या बोल रहा है, जब दो वेव्स ऑपोजिट डायरेक्शन में आपस में इंटरफियर कर रही हैं तब कैसी Wave बनेगी। तो मैंने कहा यार सबसे पहले मैंने कहा पहली Wave क्या है, y1 is equals to A sine k x minus omega t, ठीक है, A sine k x minus, wave की फ्रीक्वेंसी क्या है, सेम है, एम्पलीट्यूड सेम है, मूविंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन। दूसरी Wave क्या है, y2 is equals to A sine k x plus omega t plus del, ठीक है भाई। पहली Wave का फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड सेम है तो ए भी सेम हो गया, के एक्स माइनस ओमेगा टी दोनों की सेम फ्रीक्वेंसी सेम तो ओमेगा सेम हो गया, के तो सेम होना ही होना है क्योंकि वेवलेंथ सेम होनी, सेम मीडियम में है, ठीक है। ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही है तो एक अगर के एक्स माइनस ओमेगा टी है तो दूसरी क्या हो जाएगी, के एक्स प्लस ओमेगा टी। हमें क्या निकालना है, y is equals to Y one plus Y two, तो ए कॉमन ले लेता हूं, अंदर क्या बचेगा, sine k x minus omega t plus sine k x plus omega t plus del, ये आपका कुछ बच जाएगा, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, ठीक है, मुझे इसको ऐड करना है, सबसे पहले मैथमेटिकली ऐड करते हैं, फिर से देखना थोड़ी देर में अभी आपको जुगाड़ दिख जाएगी, ठीक है। तो मैंने कहा सबसे पहले इसको मैथमेटिकली ऐड करके देखते हैं, तो y is equal to y one plus y two, यानी कि a कॉमन ले लिया है, sin k x minus omega t plus sin k x plus omega t plus del. सबसे पहले तो इसको मुझे क्या बाहर निकाल लेना चाहिए, तो साइन ए, ठीक है, और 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 sine C plus sine D, ठीक है, क्या होता है, two sine C plus D by two cos C minus D by two, sine C plus D by two sine k x minus omega t plus k x plus omega t plus del by two. पहला टर्म तो ये बन जाएगा, ठीक है, तो sine C plus sine D, तो two sine C plus D by two into sine C minus D हो नहीं सकता, cos C minus D by two होगा, और सी माइनस डी लिखूं या डी माइनस सी कोई फर्क नहीं पड़ता, k x minus omega t minus k x plus omega t plus del by two, ठीक है, ये पूरा आपका टर्म बना है। मैं लॉजिक भी लिख देता हूं भाई, एंड मुझे उम्मीद है मैंने सही मैथमेटिकल आइडेंटिटी यूज करी। Sine C plus sine D two sine C plus D by two into cos C minus D by two, ठीक है, ये मैंने आइडेंटिटी यूज करी है, कोई दिक्कत तो नहीं है इसमें, सही लिखी है ना, ठीक है। मैं इस तरीके से सोच सकता हूं कि साइन सी और डी आप आपस में एक्सचेंज करें तो यहाँ पे कॉस आना ही चाहिए था, और यहाँ पे बस टू, हाँ साइन ही आएगा, ठीक है, ठीक है। चलो यार, तो ये स्टेटमेंट बन गया। अब इसको जरा देखते हैं क्या और थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो टू ए K x minus omega t, k x plus omega t, इन दोनों में से जब मैं जोड़ूंगा तो क्या होगा, ओमेगा टी से ओमेगा टी खत्म हो गया, तो टू के एक्स प्लस डेल, तो ये हो जाएगा टू ए साइन, ये बन जाएगा आपका sine two k x plus del by two, पहला टर्म, इनटू कॉस, ठीक है, यहां पर भी कुछ कुछ कट रहा है शायद, के एक्स से के एक्स खत्म हो गया, minus omega t minus omega t double हो जाएगा, तो minus two omega t minus del by two, तो ये बन जाएगा, ठीक है। अच्छा मुझे पता है, इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेता हूं, टू ए, इसको मैं लिख देता हूं sine k x plus del by two, ठीक है, इन टू, मैंने कहा कॉस माइनस थीटा क्या होता है, कॉस माइनस थीटा तो वापस से कॉस थीटा ही होता है, तो cos two omega t plus del by two, और इसको भी मैं सिंपल से omega t plus del by two लिख दूं, थोड़ा एक जैसा लगने लगे, ठीक है, तो cos of minus theta is again equals to cos theta, ठीक है, इसके बराबर होता है। तो अब जरा देखिएगा, इस बार जो वेव की इक्वेशन आई ये बड़ी ही अजीब सी आई, ये वैसी तो नहीं है जैसी हम पहले देख रहे थे, लेकिन इसमें एक खास बात देखिएगा, कुछ ऐसे पर्टिकुलर पॉइंट्स हैं, कुछ ऐसे पर्टिकुलर पॉइंट्स हैं जहां पर ये वैल्यू हमेशा जीरो रहेगी। जैसे अगर मान के चलो साइन के एक्स प्लस डेल की, अगर जब ये वैल्यू जीरो आ गई, ठीक है, कोई एक ऐसा है जहां पर ये वैल्यू जीरो आ गई, या कोई ऐसी वैल्यू जहां ये वैल्यू पाई आ गई, जहां ये वैल्यू टू पाई आ गई, तो जब जब ये वैल्यू आपकी zero pi two pi three pi इस तरीके का होगा तो ये पूरा टर्म क्या हो जाएगा, जीरो। तो उस जगह चाहे कुछ भी टाइम बना रहे, जीरो से किसी का भी मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या होगा, वो पॉइंट कभी मूव करेगा, कभी भी मूव नहीं करेगा। यानी कि इस बार ये एक ऐसी वेव आई है जहां पर कुछ पर्टिकुलर पॉइंट्स ऐसे हैं जो कि कभी भी मूव कर ही नहीं रहे हैं, जबकि कुछ पॉइंट्स ऐसे होंगे जहां पे इसकी वैल्यू प्लस वन यानी कि प्लस टू ए हो जाएगी, ठीक है। तो कुछ ऐसे पॉइंट्स होंगे जहां पर ये ये वैल्यू सबसे ज्यादा आएगी। मतलब क्या, इस बार जब आप देखेंगे तो ये ऐसा नहीं लग रहा ये एक नया टर्म है एक एम्पलीट्यूड की तरह, लेकिन ये एम्पलीट्यूड अलग अलग एक्स पर अलग अलग आता है, ये एम्पलीट्यूड अलग अलग एक्स पर अलग अलग आता है, ठीक है। तो points where k x plus del by two ये एन पाई के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो y will always be equals to zero for all time, ठीक है, ऐसे पॉइंट्स को हम कहते हैं नोड्स। अभी बस मैं ये मैथमेटिकल एनालिसिस बता रहा हूं, अभी थोड़ी देर में इसको प्रैक्टिकली किस तरीके से इमेजिन करते हैं उसके बारे में जुगाड़ समझाऊंगा। तो अभी केवल मैथमेटिकल एनालिसिस देख ले यार, गणित के हिसाब से देख ले कि यार ये चीज क्या मतलब क्या बोलना चाह रही है, क्या क्या बोलना चाह रही है। अलग अलग जगह एम्पलीट्यूड अलग अलग आ रहा है, ठीक है। अब एक जगह क्या होगा जहां पर points where k x plus del by two, ये ऑड मल्टीपल हो जाएगा पाई बाई टू का, मतलब ये हो जाएगा pi by two, three pi by two, five pi by two, कुछ भी। तो ऐसा क्या हो जाएगा इस केस में, y will be equals to plus minus two a, ठीक है, cos omega t plus del, कुछ ऐसा हो जाएगा। अब जरा देखना ये क्या आ जाएगा, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड लेगा टू ए, ठीक है। तो एम्पलीट्यूड क्या होगा, दिस एम्पलीट्यूड इज मैक्सिमम, ठीक है। इसको हम कहते हैं एंटीनोड, ऐसे पॉइंट्स को बोलते हैं एंटीनोड, ठीक है। और इस वेव का, इस वेव का जो नाम है, इस वेव का जो नाम है ये है Standing Wave. इसको हम कहते हैं Standing Wave. ये वेव कहीं पर भी ट्रैवल करती हुई नहीं लग रही है, ये वेव ऐसी लग रही है कि मान के चलो एक ही जगह पर स्टेशनरी है। सबसे पहली चीज, अब Standing Wave में क्या दो दो तीन चीज आपको बात समझ में आ रही है, ये किस वजह से आई है, due to interference of waves travelling in opposite direction, ठीक है। तो Standing Wave के बारे में कुछ जरूरी बातें। Standing Wave किस वजह से जनरेट हो रही है, सबसे पहली चीज तो ये आती है, तो it is generated due to, ठीक है, तो it is generated due to interference of waves travelling in opposite direction, ठीक है। जो वेव एक दूसरे के उल्टी डायरेक्शन में ट्रेवल कर रही हैं उनकी इंटरफेरेंस से Standing Wave जनरेट हो रही है, ठीक है। Standing Wave जनरेट करने के लिए अब जरा कंडीशन देखिएगा। मैंने कहा सर अगर हमारे पास एक्चुअली में होता क्या है, ठीक है, तो आपके पास सबसे पहले देखिएगा दो वेव जो उल्टी वेव डायरेक्शन में जनरेट हो रही हैं, ठीक है। अब जरा देखिएगा, मैं इसको हटा देता हूं, ठीक है। नोटिस कीजिएगा दो वेव एक दूसरे के उल्टी डायरेक्शन में मूव कर रही हैं, ठीक है।
और अब जरा देखिएगा, जब दो Wave उल्टी डायरेक्शन में मूव कर रही हैं तो इस केस में क्या हो रहा है, दोनों Wave का जो मैं यहाँ पे किसी भी जगह दिखा दूं तो जब ये देखिएगा कोई ऐसे जैसे ये पर्टिकुलर पॉइंट है ये वाला, ठीक है, इस पर्टिकुलर पॉइंट पर आप नोटिस करेंगे जितना ये पॉजिटिव उतना ये नेगेटिव, तो ये वाला पॉइंट हमेशा कैसा रह रहा है, जीरो पर रह रहा है ये वाला पॉइंट, ठीक है, ये वाला पॉइंट हमेशा कैसा है, जीरो पर है। क्या दिख रहा है? अब कुछ पॉइंट ऐसे हैं, तो इस वाले पॉइंट को हम क्या कहते हैं, इस वाले पॉइंट को हम कहते हैं नोड। ये वाले पॉइंट कभी भी मूव नहीं कर रहे, ये वाले पॉइंट है जहां पर एम्पलीट्यूड ही जीरो है, हर जगह जीरो एम्पलीट्यूड है। जबकि ये पॉइंट क्या है आपका, this is your anti node. यहां पर क्या है, यहां पर आपके सबसे ज्यादा एम्पलीट्यूड आ रहा है, ठीक है। तो nodes and anti nodes, this is known as standing wave. तो दो Wave उल्टी डायरेक्शन में जा रही है, एक Wave राइट में जा रही है, दूसरी Wave लेफ्ट में जा रही है, और जब ये इंटरफियर कर रही हैं तो जरा देखिएगा इस तरीके से इंटरफियर कर रही है। अगर मैं एंटी नोड वाले पॉइंट की बात करूं, देखिएगा ये एंटी नोड, तो देखो एक साथ यहां पर मैक्सिमा ले रही है, ठीक है, फिर यहां पर आया ये जीरो हो गया, ठीक है, और फिर यहां पर ये जीरो, ठीक है, तो एक साथ मैक्सिमा एक साथ मिनिमा। कुछ जगह कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है एक तरीके का, और कुछ जगह हमेशा ही डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है, ठीक है। तो this is known as constructive या this is known as standing wave. क्यों आ रही है? ऑपोजिट डायरेक्शन में Wave ट्रेवल करने के बाद, ठीक है। अब रियल लाइफ में ये Wave कैसे जनरेट होती है और इसके पीछे का लॉजिक क्या है, ठीक है, तो चलो देखिएगा, मैं आपको Standing Wave सबसे पहले समझाता हूं। चलो सबसे पहले एक काम करते हैं, एक एक्सपेरिमेंट करते हैं, ठीक है। मेरे पास यहां पर एक स्लिंकी है, ठीक है, इस स्लिंकी के साथ मैं एक एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं, जरा देखिएगा। मैं बेसिकली इसको एक हाथ पर मैं बंद फिक्स कर रहा हूं और मैं ये वाला जो हाथ है ना इसको मैं मूव कराऊंगा, इसको मैं बार बार मूव कराऊंगा। तो नोटिस कीजिएगा क्या होगा, अगर मैं इसको हल्का हल्का मूव करा रहा हूं तो कुछ नहीं हो रहा, थोड़ा सा मैं इसको मूव करा रहा हूं, ठीक है, आप देख पा रहे होगे, मैं देखो मेरा हाथ कितना मूव कर रहा है, क्या आपको ये मेरा हाथ बहुत ज्यादा मूव करता हुआ दिख रहा है? बड़ा ज्यादा, बहुत ही कम मूव कर रहा है। लेकिन बीच वाले पॉइंट पे देखना, ये क्या दिख रहा है तुमको, बीच वाला पॉइंट बहुत ही ज्यादा मूव कर रहा है और साइड वाले पॉइंट्स कैसे हैं, ऑलमोस्ट फिक्स्ड हैं, ठीक है। तो बीच वाला पॉइंट क्या हो गया, एंटी नोड। ये आपको ये क्या ये Wave लेफ्ट या राइट में कहीं ट्रेवल करती हुई दिख रही है? अरे सर ये कहां ट्रेवल कर रही है, तो स्टैंडिंग ही है ना, ये तो वहीं की वहीं घूम रही है, इसी को हम बोलते हैं Standing Wave, ठीक है। अब जरा देखिएगा, मैं इसको फिर से थोड़ी सी फ्रिक्वेंसी बढ़ाता हूं, ठीक है। अब जरा देखिएगा अब क्या हो रहा है। अब आप फिर से नोटिस कर रहे होंगे कि बीच वाला पॉइंट कैसा है, रेस्ट पर है, तो बीच वाला point is again a node, लेकिन साइड वाले लेफ्ट और राइट के पॉइंट्स क्या हो गए, देखो ये वाले, ये आपके पॉइंट्स क्या दिख रहे हैं जो सबसे ज्यादा एम्पलीट्यूड है, these are anti nodes. ये अगेन क्या है, एक Standing Wave है। और थोड़ी फ्रिक्वेंसी बढ़ा देते हैं, अभी देखो Standing Wave खत्म हो गई, ठीक है, अरे बन जा।
चलो अब शायद दिख रहा होगा, एक फिर से Standing Wave बन गई। तो ये सारी की सारी क्या है, all of these are standing waves. तो Standing Wave क्यों बन रही सर, इसमें क्यों बन रही है Standing Wave? बेसिकली सर हमने देखा था Standing Wave ऑपोजिट Wave में जाती है, कब बनती है? ऑपोजिट डायरेक्शन में जब दो वेव्स इंटरफेयर कर रही हैं। सर यहां तो आप एक ही डायरेक्शन से Wave दे रहे थे, तो ये इंटरफेयर कैसे कर रही है? मैंने कहा इसका लॉजिक है, सोचिएगा। अब इसका लॉजिक दिखाता हूं, कहां गया, ये रहा, ठीक है। आपके पास अगर ये एंड फिक्स्ड है, ठीक है, मैंने कहा एक साइड से मैं इसको रीसेट करता हूं, ठीक है, मैंने कहा यहां से मैंने एक Wave जनरेट करी, जरा देखो ये Wave जा रही है, ठीक है, अब ये Wave क्या होगी, रिफ्लेक्ट होकर के वापस आएगी। मैंने कहा आ जाने दो, ठीक है। अब नोटिस करना, जब ये Wave रिफ्लेक्ट होकर के आपकी, थोड़ा पास में बुला देता हूं, यहां पर आए, ठीक है, यहां पर आने वाली है, तब क्या ये Wave आपकी यहां पर आने वाली है, ठीक है। अब जब जितनी देर में ये Wave यहां पर आई, एग्जैक्टली उसी टाइम पर मैं एक सेकंड Wave और दे दूं। अब देख रहे हो तुम एम्पलीट्यूड बढ़ चुका है, मैंने कहा फिर से जाने दो, ठीक है, फिर से वापस आई, ठीक है, जितनी देर में ये Wave फिर से वापस आई, मैंने कहा उतनी देर जैसे ये यहां पर दोबारा से आई, ठीक है, मैंने कहा अब यहां पे तीसरी Wave फिर से दे दूं, और अब आपको दिखने लगा होगा एम्पलीट्यूड लगातार, ये बेसिकली क्या हो रहा है, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है। तो बेसिकली जब Wave आ रही है जब वापस जा रही है, तो दूसरी बार जब Wave आ रही है तो लगातार मैं इसको रिफ्लेक्ट कर रहा हूं, ठीक है, तो लगातार एनर्जी देता जा रहा हूं, ठीक है। इसका मतलब क्या हो रहा है, ठीक है, इसका मतलब जो मैं एक्स्ट्रा एनर्जी दे रहा हूं, जो मैं एक्स्ट्रा एनर्जी दे रहा हूं वो कहीं डिसिपेट नहीं हो रही, वो एनर्जी हमेशा एड ऑन हो रही है, ठीक है। सेम वही चीज यहां पर हो रही थी, मैं अपना हाथ कितना घुमा रहा था, बस जरा जरा सा घुमा रहा था, ठीक है, लेकिन Standing Wave में क्या होता है, Standing Wave में मेरे हाथ की एनर्जी देख जरा, बहुत मेरा हाथ का एम्पलीट्यूड क्या है, जरा सा है, ये देख इसका बीच में एम्पलीट्यूड कितना है, बहुत ही ज्यादा है, ठीक है। हाथ के एम्पलीट्यूड के कंपैरिजन में ये एम्पलीट्यूड तो बहुत ही ज्यादा दिख रहा है, तो एक्चुअली क्या हो रहा है, मेरे Wave, मेरे हाथ की जो एनर्जी है वो लगातार ऐड होती जा रही है। अब ये तो रही आइडियल कंडीशन। आइडियल कंडीशन में कभी भी ऐसा नहीं होता कि मतलब यार Wave जो है हमेशा, जैसे फॉर एग्जांपल अब ये यहां पर आई, ठीक है, आइडियल कंडीशन में तो कोई एनर्जी लॉस हो ही नहीं रहा, तो कोई टेंशन नहीं है। लेकिन रियल लाइफ में जैसे जैसे एम्पलीट्यूड बढ़ता जाता है तो एनर्जी लॉसेस भी बढ़ते जाते हैं। तो एक टाइम ऐसा आता है कि जितनी एनर्जी मैं एक्स्ट्रा दे रहा हूं उतनी एनर्जी आपकी लॉस में होती जा रही है, तो क्या हो जाएगा उस केस के बाद एम्पलीट्यूड फिक्स हो जाता है। यहां तो एम्पलीट्यूड बढ़ता ही जाएगा, बढ़ता ही जाएगा, क्योंकि मैंने डैम्पिंग जीरो कर रखी है। हाँ, हल्की सी डैम्पिंग बढ़ा दूं, ठीक है, हल्की सी डैम्पिंग बढ़ा दूंगा तो देखो अब एनर्जी धीमे धीमे कम होती जा रही है, दिख रहा है, ठीक है, एनर्जी धीमे धीमे कम होती जा रही है, हल्की सी जरा सी डैम्पिंग बढ़ाई है। लेकिन अगर मैं लगातार देता रहूं तो, अगर मैं लगातार देता रहूं तो यहां पर एक Standing Wave बन जाएगी, ठीक है। जैसे मैं ऑसिलेशन वाली Wave देखता हूं, ठीक है, एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी ऐसी आएगी जहां पर ये Standing Wave बन जाएगी।
ठीक है, आपको दिख रहा होगा ये शायद Standing Wave बन चुकी है, ऑलमोस्ट Standing Wave बन चुकी है। अब जरा नोटिस कीजिएगा ये वाला पॉइंट, ठीक है, अब जरा नोटिस कीजिएगा इस वाले पॉइंट पर, आप जरा ध्यान डालिएगा यहां वाले पॉइंट पर, ठीक है, ये एग्जैक्ट 100% Standing Wave नहीं बन रही है, लेकिन कोई बात नहीं, और मैं बना भी सकता हूं, ठीक है। अगर मैं इसकी थोड़ी सी फ्रिक्वेंसी आगे पीछे करके चेक कर लूं, मुझे एक्चुअली लेंथ नहीं पता, अदरवाइज इसकी Standing Wave बनाना आसान होगी। लेट अस से 2 पर शायद बन जाए, ठीक है, अभी तो बीच में जा रहा होगा, कुछ ऐसे ही जा रहा होगा, ठीक है, नॉर्मल मोशन करवा देता हूं पहले। चलो अब जरा देखिएगा स्लो मोशन में, मैं कह रहा ये जो पॉइंट है ये ऑलमोस्ट पॉइंट ये वाला रेस्ट पर है, ये वाला पॉइंट ऑलमोस्ट कहाँ गया, भाग गया, ठीक है, तो ये वाला पॉइंट ऑलमोस्ट रेस्ट पर है, ये क्या है, ये दिस इज योर नोड, ठीक है, तो ऐसे पॉइंट को हम कहते हैं नोड्स, ठीक है, यहाँ पे 100% नहीं है। अब बेसिकली हो क्या रहा है इसके बारे में समझिएगा, ठीक है, एक्चुअली में यहां से जाने वाली वेव और यहां से जो रिफ्लेक्ट होकर के वेव आ रही है, ये दोनों क्या कर रही हैं, ये दोनों आपस में इंटरफियर कर रही हैं, ठीक है, और वो जो इंटरफेरेंस हो रहा है वो Standing Wave के पैटर्न को जनरेट कर रहा है, ठीक है, वो जो इंटरफेरेंस है वो Standing Wave के पैटर्न को जनरेट कर रहा है। इसका बहुत अच्छे से आपको समझ में आएगा जब मैं यहां पर आपको इसके बारे में समझाऊं, फॉर्मेशन of Standing Wave, ठीक है। तो यहां देखिएगा आपके पास यहां पर क्या है, एक वेव आ रही है, देखो, ठीक है, अब एक एक चीज आपको यहां पर समझ में आएगी, this is a fixed end, ठीक है, यहां पर आपकी एक वेव जनरेट कर रहा हूं मैं, इस तरीके से वेव आ रही है और फिक्स्ड एंड से रिफ्लेक्शन होगा, ठीक है। आपकी वेव क्या है, वेव बेसिकली पार्टिकल्स का डिस्प्लेसमेंट है, ये पार्टिकल ऊपर जा रहे हैं, ये पार्टिकल नीचे जा रहे हैं। तो हमने क्या किया, यहां पर इस तरीके की एक साइनोसोडल वेव भेज दी है, ठीक है, ये शायद A sine omega T minus K X type की वेव है। चलो भाई अब जरा देखिएगा, जब ये वेव यहां पर आकर के टकराएगी, ठीक है, यहां पर आकर के टकराएगी तो देखिएगा क्या हो रहा है, यहां से वेव रिफ्लेक्ट होना शुरू होगी, ठीक है, यहां से वेव रिफ्लेक्ट होकर के उल्टी वेव बनकर के जाएगी, ठीक है, और देखो ये वेव उल्टी बनकर के जाने लगी, आपको ये दिखाई दे रहा है, ठीक है। अच्छा, अब जैसे ही ये उल्टी वेव और ये आगे वाली वेव इंटरफियर कर रही हैं तो ये क्या जनरेट कर रही हैं, और अब आपको जैसे जैसे इंटरफेरेंस दिख रहा होगा, क्या आपको ये समझ में आ रहा है, these are, this is a standing wave, this is a standing wave. तो ये है आपकी Standing Wave, ठीक है, ये है आपकी Standing Wave. आप देख पा रहे होंगे यहां पर कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं, कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि हमेशा रेस्ट पर हैं, जैसे कि ये वाला पॉइंट, ठीक है, जैसे कि ये वाला पॉइंट। अब मैं अगर कॉन्स्टिट्यूएंट वेव्स हटा दूं, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूएंट वेव मतलब क्या, इंसिडेंट और रिफ्लेक्टिंग Wave हटा दूं तो देखो ये आपकी क्या बन चुकी है, Standing Wave, ठीक है। अगर मैं रिजल्टेंट Wave हटा दूं, केवल कॉन्स्टिट्यूएंट दिखाऊं, तो देखो ये दोनों Wave इंटरफियर कर रही हैं। तो दो ऑपोजिट डायरेक्शन की Wave जब आपस में इंटरफियर करती हैं तब वो Standing Wave बनाती हैं। ऑपोजिट डायरेक्शन की Wave जब आपस में इंटरफेयर करती हैं तब वो क्या बनाती हैं, Standing Wave. Standing Wave की खास बात क्या है? Standing Wave की खास बात यह है, कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि हमेशा रेस्ट पर हैं। तो जैसे ये रेड वाले पॉइंट्स, ये क्या है आपके नोड्स हैं, these are always at rest, ठीक है। और अगर मैं यहीं पर ये ब्लू वाले पॉइंट दिखाऊं, ठीक है, ये वाले जो यहां पर ए बी लिखा हुआ है, तो ये क्या है आपके, these are anti nodes. तो एंटी नोड्स का एम्पलीट्यूड सबसे ज्यादा होता है, this is two A. Nodes का एम्पलीट्यूड जीरो होता है, कहीं Energy Transfer होती हुई नहीं दिख रही है, ठीक है। तो नोड्स एंड एंटी नोड्स आपको समझ में आ रहे हैं, इसको हम कहते हैं Standing Wave, ठीक है, इसी को हम कहते हैं Standing Wave. उम्मीद करता हूं आपको ये बात बिल्कुल क्लियर समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो दो उल्टी Wave के इंटरफेरेंस को हम कहते हैं Standing Wave. अब ये Wave जाएगी फिर यहां पे टकराएगी फिर वापस आएगी, ठीक है। इंटरफेरेंस तो ऑब्वियसली बात है एक जगह जो Wave है वही कर रही है, ठीक है। लेकिन हो क्या रहा था, अब आपको एक एक चीज बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। Generated due to waves travelling in opposite direction, opposite direction में, ठीक है। यहां पर few points in the wave, in the string, या Wave कोई भी बोल दूं, नेवर मूव, ठीक है, इनको हम कहते हैं नोड्स, ठीक है। Few points in the wave have maximum amplitude, इनको हम कहते हैं एंटी नोड्स, ठीक है। All points in a standing wave cross their mean position at same time, same time पर मीन पोजीशन क्रॉस करते हैं, and they also reach their extreme positions at same time, ठीक है। सेम टाइम पर मीन पोजीशन को छोड़ते हैं और सेम टाइम पर एक्सट्रीम पर पहुंचते हैं। देखो सेम टाइम पर मीन पोजीशन लीव की, सेम टाइम पर बीच से आए और सेम टाइम पर जब ये एक्सट्रीम पर पहुंचा तो ये भी एक्सट्रीम पर, ये भी एक्सट्रीम पर, ठीक है। अलग अलग पॉइंट्स का एक्सट्रीम पोजीशन या अलग अलग पॉइंट्स का एम्पलीट्यूड अलग अलग है। मतलब क्या, इसका एम्पलीट्यूड टू ए है, इसका एम्पलीट्यूड कुछ कम है, इसका कुछ और कम है, अलग अलग पॉइंट्स का एम्पलीट्यूड अलग अलग है। तो different points have different amplitude, different points have different amplitudes, अलग अलग पॉइंट्स का एम्पलीट्यूड अलग अलग होता है, ठीक है। Phase difference between different points on wave is either zero और पाई, ठीक है। जो पॉइंट सेम फेज में है वो एक साथ मैक्सिमम पर पहुंच रहे हैं। देखो ये पॉइंट्स क्या है, एक डब्बे के अंदर, इसको मैं एक डब्बा बोलता हूं, एक डब्बे के अंदर जितने भी पॉइंट्स हैं उनका फेज डिफरेंस जीरो है। दो कॉन्जिक्यूटिव डब्बों का फेज डिफरेंस पाई, जब ये मैक्सिमम पर तो ये मिनिमम पर, तो फेज डिफरेंस इन कंसेक्यूटिव डब्बों का पाई होता है, ठीक है। चलो भाई, तो मैं लिख भी देता हूं, सेम डब्बा, सेम डब्बा तो फेज डिफरेंस जीरो, ठीक है। कॉन्जिक्यूटिव डब्बे, कॉन्जिक्यूटिव डब्बा तो फेज डिफरेंस क्या हो जाएगा, पाई के बराबर होगा। तो सेम डब्बे पर फेज डिफरेंस जीरो होता है और दो कॉन्जिक्यूटिव डब्बों पर फेज डिफरेंस पाई के बराबर होता है, ठीक है। उम्मीद करता हूं यहां तक की बात आपको बिल्कुल साफ साफ समझ में आ, आ रही होगी कि Standing Wave का मतलब क्या होता है, ठीक है। और आपके स्कूल में Standing Wave और ट्रैवलिंग Wave के बीच में अंतर लिखने को बोल सकता है, ठीक है। Standing wave and travelling wave के बीच में आपको डिफरेंस लिखने होंगे, क्या क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो मैं कुछ डिफरेंस आपके लिए, सेम वही पॉइंट्स हैं, ठीक है। तो wave appear to be standing, ठीक है, at a point and does not transfer energy, ठीक है, Energy Transfer नहीं करती है। क्यों? जितनी लेफ्ट में एनर्जी जा रही है उतनी राइट में जा रही है, तो कोई Energy Transfer ही नहीं हो रही है, ठीक है। Wave appear to be traveling and carrying some energy with it, ठीक है। Few points on standing wave never move, ठीक है, ब्रैकेट में लिख देना such points are called nodes. There is no point on traveling wave which is always at rest. ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं है ट्रैवलिंग Wave पर जो हमेशा रेस्ट पर है, ठीक है। अगला पॉइंट क्या है? ऑल, ठीक है, different points have different amplitudes, different points have different amplitudes, अलग अलग पॉइंट्स का एम्पलीट्यूड क्या है? अलग अलग है। All points have same amplitude, सभी पॉइंट्स का एम्पलीट्यूड सेम है, ठीक है। फेज डिफरेंस यहां पर जीरो है या पाई है? Phase difference is either zero और पाई, ठीक है। Phase difference varies between zero and two pi, ठीक है। आप पहले पॉइंट को दो पॉइंट में भी तोड़ सकते हो, ट्रैवलिंग है और क्या है, ये सम एनर्जी कैरी कर रही है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपके Standing Wave को और ट्रैवलिंग Wave को एक दूसरे से डिफरेंशिएट करते हैं, दोनों के बीच में ये अंतर बता रहे हैं, ठीक है। तो ये थी आपकी Standing Wave. अब Standing Wave के बारे में हम कुछ बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बात करने वाले हैं जिसके बारे में न्यूमेरिकल बनते हैं, ठीक है। पहले इसको नोट कर लीजिए।
चले यार, तो अब बात करते हैं Standing Wave की। कौन से केस में Standing Wave when string is fixed at both ends, मतलब बेसिकली जो ये वाला केस मैंने आपको बताया था, ये कौन सा वाला केस है जहां पर दोनों ही एंड्स पर स्ट्रिंग कैसी है, बिल्कुल फिक्स है। हमने देखा था अभी, हमने इक्वेशन, सबसे पहले मैं इक्वेशन से समझाता हूं फिर उसको लॉजिकली समझाते हैं, ठीक है। तो जरा देखिएगा इक्वेशन हमने क्या देखी थी Standing Wave की, y is equals to two A sine k x plus del by two cos omega t plus del by two, ऐसा था ना शायद, sin k x plus cos a by two, equation यही थी, हाँ यही थी, ठीक है। चल भाई, तो मैंने कहा अगर मैं एक दोनों ही Wave पर, मतलब दोनों ही, ये वाला एंड भी फिक्स्ड है और ये वाला एंड भी फिक्स्ड है, तो जब आपकी कोई भी Standing Wave बनेगी, जैसे फॉर एग्जांपल मान के चलो ये वाली Standing Wave बनी है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या है, ये मैं आपको दिखा रहा हूं, पहले Wave ऊपर जाएगी फिर नीचे जाएगी, ये फर्स्ट हार्मोनिक जो अभी मैं दिखा रहा था। मैं एक्चुअली बार बार भाई हम यहां पर एनिमेट करके देख सकते हैं, ठीक है, स्क्रीन पर एनिमेट करके देख सकते हैं, बुक्स में और कॉपी पर तो एनिमेट करके नहीं देख सकते, तो हम सिर्फ और सिर्फ आउटर मोस्ट बाउंड्री दिखाते हैं, ठीक है। अब जरा देखिएगा यहां पर आपको पता चल रहा है नोड्स कौन कौन से हैं, सिंस स्टार्टिंग और एंड पॉइंट फिक्स्ड हैं तो दीज आर दी नोड्स, ये दोनों की दोनों कैसे होने वाले हैं आपके नोड्स हैं, ठीक है। यानी कि आपको x इक्वल्स टू जीरो पर आपको एम्पलीट्यूड क्या चाहिए, जीरो चाहिए, ठीक है। x इक्वल्स टू जीरो पर नोड है, तो जब मैं x की वैल्यू जीरो रखूंगा तो ये, ये वाला पूरा टर्म, यही तो आपका एम्पलीट्यूड है, ये वाला पूरा टर्म ही तो आपका एम्पलीट्यूड है, तो ये जीरो चाहिए। टू ए तो कांस्टेंट है, मतलब साइन थीटा जीरो चाहिए, तो मैंने कहा at x equals to zero आपका two A sine k into zero plus del by two, ये क्या चाहिए, जीरो चाहिए, यानी कि साइन डेल बाई टू क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, यानी कि डेल क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। मतलब आपकी जो Wave होंगी वो कैसी होंगी, उनके बीच में कोई फेज डिफरेंस नहीं होगा। अगर डेल जीरो हो गया तो आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंट Wave है, जो मतलब लेफ्ट और राइट में जा रही थी, पहली वाली की Wave क्या थी, y is equals to A sine k x minus omega t, और दूसरी वाली क्या थी, A sine k x minus plus omega t plus del था, तो k x plus omega t हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है जो Standing Wave बन रही है वो किस वजह से बन रही है, A sine k x minus omega t and A sine k x plus omega t. ये दो कॉन्स्टिट्यूएंट वेव्स हैं, इन दोनों Wave जब इंटरफियर कर रही हैं तब क्या होगा, x जीरो पर आपका डेल जीरो हो चुका है, तो x जीरो पर आपका, ठीक है, ये मिल जाएगा। और दूसरा नोड कहां चाहिए, नोड दूसरा चाहिए x इक्वल्स टू एल पर। ये जो धागे की या रस्सी की लेंथ है, एल लेंथ पर आपको नोड चाहिए, ठीक है। तो एल लेंथ पर जब आपको नोड चाहिए, इसका मतलब है टू ए साइन, अब डेल तो जीरो हो चुका है, के इंटू एल रखने पर ये एन पाई टाइप का होना चाहिए। सर एन पाई क्यों? मैंने कहा साइन थीटा एन पाई पर ही जीरो होता है, zero pi two pi three pi, sine theta का ग्राफ ऐसा होता है, pi two pi three pi सब जगह जीरो होता है साइन थीटा, ठीक है। तो एन पाई मतलब ये जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो के, साइन के एल की वैल्यू, के एल की वैल्यू एन पाई के बराबर होनी चाहिए, K into L should be equals to N pi, L कितना आ जाएगा एन पाई बाई के, ठीक है। तो इसी को मैं लिख देता हूं L is equals to N pi, और के को मैं लिख देता हूं टू पाई बाई लैम्डा, तो एल आपका आ जाएगा, ठीक है, N lambda by two. This is the condition for standing wave, ठीक है, कि धागे की लेंथ एन लैम्डा बाई टू के बराबर होनी चाहिए, ठीक है। मैंने कहा इस तरीके से नहीं समझते, ये तो हमने गणित गणित खेल लिया, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा लॉजिकली समझते हैं। मैंने कहा सर लॉजिकली मतलब कैसे? मैंने कहा अच्छा एक सोचना मेरी बात, ठीक है, आपको धागे में Standing Wave बनानी है, ठीक है। Standing Wave कैसी बनती है? <clears throat> ऐसी बनती है। मैंने कहा अगर मैं Standing Wave बना रहा हूं तो इसके बीच का, ये दो कॉन्जिक्यूटिव नोड के बीच का गैप कितना है, ये, ये वाला गैप कितना है, sir this is lambda by two, ठीक है, this is lambda by two. तो मैंने कहा हर डब्बे की लेंथ मुझे लैम्डा बाई टू चाहिए, ठीक है। अच्छा पहला तो इसको लॉजिकली ऐसे समझ सकते हो, जैसे अगर मैं इस तरीके से समझाऊं, ठीक है, अगर ये मेरी Wave है, मुझे इसको फिक्स रखना है, ठीक है, और मैं इस तरीके से रख रहा हूं, ठीक है। आपकी Wave देखो यार, एक तो लॉजिकली ऐसे समझ सकते हो, ठीक है, सर मेरी Wave यहां तक गई, ठीक है, जो मेरी Wave यहां तक गई, और सर जो दूसरी वाली Wave थी, ये वाली Wave, ये वाली Wave पलट करके वापस आएगी, यहां पर आ जाएगी, ठीक है, पलट करके वापस आएगी। अब सर जब ये दोबारा जाएगी तो ऐसे जाएगी, तो मैंने कहा ये पूरी की पूरी लेंथ जरा बताना कैसे होगी, ये लैम्डा बाई टू के बराबर होनी चाहिए, ठीक है। इसके एक डब्बे की लेंथ क्या है, लैम्डा बाई टू। तो मैंने कहा यार अगर मैंने कहा कि सपोज कीजिएगा, अच्छा देखिएगा आप इसको थोड़ा सा लॉजिकल, और देखो अब मैं आपको बहुत सारी चीजें इंपॉर्टेंट बातें बताने जा रहा हूं, ये वो बातें हैं जिनसे न्यूमेरिकल्स बनते हैं, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट बात, ठीक है, harmonics in a standing wave fixed at both ends.
Harmonics of a standing wave, of a standing wave in a string, एक धागे में, which is fixed at both ends, fixed at both ends. अगर हमारा धागा दोनों ही एंड्स पर बंधा हुआ है, ठीक है, तो सबसे पहला, सबसे बेसिक, जरा देखिएगा, जब मैं इसमें फंडामेंटल बेसिक हार्मोनिक कौन सा क्रिएट कर रहा था, मैंने कहा सबसे पहले ये वाली, सर सबसे धीमे चला रहे थे, दिस इज, इसको हम कहते हैं फर्स्ट हार्मोनिक, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं नंबर वन। मैं बात करने जा रहा हूं फर्स्ट हार्मोनिक, फर्स्ट हार्मोनिक, इसी को हम कभी-कभी फंडामेंटल हार्मोनिक भी बोल देते हैं, ठीक है, हार्मोनिक भी बोल देते हैं, इसी को हम नेचुरल फ्रीक्वेंसी भी बोल देते हैं। जब इस फ्रीक्वेंसी की बात करूंगा तो नेचुरल फ्रीक्वेंसी। तो अगर आपका धागा दोनों ही एंड्स पर बंधा हुआ है, मतलब ये आपका दोनों एंड्स हैं और ये आपका धागा इन दोनों एंड्स के बीच में बंधा हुआ है, ठीक है, तो इसके जो हार्मोनिक, फर्स्ट हार्मोनिक बनेगा वो कैसा बनेगा सर, यहां पर कुछ ऐसा बनेगा। तो L की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, अब जरा देखिएगा सर, इसका मतलब है ये जो लेंथ L है, ठीक है, ये एक डब्बा बन गया, L will be equals to lambda by two. तो मैं लिख देता हूं हमारा जो L है ये लैम्डा, लैम्डा बाई टू हो जाएगा। तो लैम्डा वेवलेंथ कितनी हो जाएगी सर, वेवलेंथ आ जाएगी टू एल, ठीक है। L किसका आ गया, L आ गया आपका लैम्डा बाई टू। और अगर लैम्डा बाई टू का मल्टीपल आ गया, लैम्डा टू एल आ गया, तो इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी आ जाएगी? मैंने कहा सर फ्रीक्वेंसी होती है v by lambda, I think सही लिखा है मैंने, मीटर पर सेकंड, हाँ v by lambda frequency होती है, ठीक है। आप ऐसा सोच सकते हो metre per second upon metre, metre से मीटर कट गया, सेकंड इनवर्स, ठीक है, या time period lambda by v, distance upon speed, तो इसका v बाई लैम्डा। चलो सर, तो मैंने कहा ये कितना हो जाएगा, लैम्डा की वैल्यू टू एल है, तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी आ गई है v बाई टू एल, ठीक है, this is the fundamental frequency, ठीक है, ये है आपका फंडामेंटल हार्मोनिक। अच्छा v क्या होगा यहां पर, अगर कभी v की जरूरत पड़े तो मैंने कहा v होता है, इस धागे में स्पीड क्या होती है, under root of t by mu. Since धागे में ले रहा हूं तो यहां पर v की वैल्यू क्या लिख दूंगा, under root t by mu, ठीक है। तो ये है हमारा first harmonic and this is extremely important, ठीक है। अब बात करते हैं सर सेकंड हार्मोनिक की, ठीक है।
सेकंड हार्मोनिक। तो सेकंड हार्मोनिक में, और इसको हम बोलते हैं फर्स्ट ओवरटोन, ठीक है। अब सुन लेना हार्मोनिक का मतलब क्या होता है। हार्मोनिक का मतलब होता है मल्टीपल, ठीक है। अब मुझे इस वायर में कितना क्रिएट करना है, सेकंड हार्मोनिक, मतलब जो अभी थोड़ी देर पहले मैंने इसी सेम वायर में क्रिएट किया था, ठीक है, लेकिन इस बार यहां पर कितने डब्बे बनेंगे, दो डब्बे बनेंगे ऐसे, ठीक है। अच्छा एक मिनट, एक चीज तो रह ही गई, position of nodes and anti node तो अभी मैंने बताया ही नहीं, ठीक है, तो वो और देख लेते हैं भाई। Position of nodes, position of node, node कहां मिल रहे हैं, तो एक तो जीरो पर मिल रहा है और एक एल पर मिल रहा है, ठीक है। पोजीशन of एंटी नोड्स कहां मिल रहा है, बीचों बीच में एल बाई टू पर, ठीक है। Total number of nodes, number of nodes मिले आपको वन टू, और नंबर of एंटी नोड्स मिले वन, ठीक है। तो पोजीशन एंड नंबर। अब जरा देखिएगा इस केस में आपकी एल की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, तो L is equal to two times lambda by two, ठीक है। धागे की लेंथ अभी भी क्या है, एल ही है, लेकिन अब वेवलेंथ आधी हो गई है, ठीक है। ये हो गया आपका लैम्डा बाई टू, तो लैम्डा बाई टू का डबल हो गया है, ठीक है। तो लैम्डा बाई टू का डबल, तो भाई यहां से लैम्डा कितना आ जाएगा, एल के बराबर आ जाएगा। तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी सर, हमें पता है फ्रीक्वेंसी होती है v बाई लैम्डा। अब क्या लिख दूंगा मैं, v बाई एल। मैं इसको फिलहाल के लिए two V by two L लिख रहा हूं, ठीक है, क्योंकि इसको मैंने two V by two L by two लिख दिया, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ा। लेकिन अब देखो देखने का तरीका, सर क्यों ऐसा लिख रहे हो, थोड़ी देर में अभी समझाता हूं। तो मुझे वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी पता चल गई। अब जरा देखिएगा, पहले फ्रीक्वेंसी क्या थी, v बाई टू एल, अब फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, इसकी डबल। तो जब मैंने सोचेगा, जब मैं Standing Wave क्रिएट कर रहा था तो जरा देखिएगा ये था फंडामेंटल, ठीक है, इस तरीके से। अब मैं क्या कर रहा हूं, अपने हाथ को ज्यादा तेजी से घुमा रहा हूं, और जब तेजी से घुमाया तब जाके मेरा सेकंड हार्मोनिक क्रिएट हुआ। जरा देखो, ये तेजी से घुमाने पर सेकंड हार्मोनिक क्रिएट हो रहा है, ठीक है, तो तेजी से घुमाने पर क्रिएट होता है। चल भाई सर ये भी समझ में आ गया two V by two L. अब पोजीशन बता देते हैं भाई, पोजीशन बताना तो आसान है।
ठीक है, तो बताना यार, जीरो पर है, एल बाई टू पर है और एल पर है। इस बार तीन नोड मिलेंगे सेकंड हार्मोनिक में, तीन नोड्स, और एंटी नोड कितने मिले? दो मिले। एल बाई फोर पर मिलेगा और थ्री एल बाई फोर पर मिलेगा। ठीक है, ये आपके नोट्स हैं, मैं नोट्स भी यहां पर हाईलाइट कर देता हूं, ये आपके नोट्स हैं। एंड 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 इस तरह और किस कलर से करूं, इस कलर से कर देता हूं। This is your anti node, this is your anti node. ठीक है, एंटी नोड का एम्पलीट्यूड क्या होता है? टू ए। ठीक है, और नोड का क्या होता है? ए। अगर कहीं बीच में पूछ ले तो ठीक है, सेम वही इक्वेशन से हमने निकाल सकते हैं। एम्पलीट्यूड हमें पता है, इक्वेशन क्या है, हमें एम्पलीट्यूड की इक्वेशन पता है। ठीक है, क्या थी? टू ए साइन के एक्स। ठीक है, two A sine K X, K X की वैल्यू लैम्डा बाई टू रख देना, ठीक है, उससे निकाल सकते हो। चलो भाई, तो अब मुझे पता चल चुका है ये मेरा कहाँ गया, ये मेरा एंटी नोड आ चुका है। This is my anti node and these are my nodes. ठीक है, तो zero, L by two, L, और इसके बीच में यानी कि एल बाई फोर और थ्री एल बाई फोर, हर दो नोड्स के बीच में क्या मिल रहा है? एंटी नोड मिल रहा है। ठीक है, अब बात करते हैं थर्ड हार्मोनिक की। ठीक है, तो बेसिकली अब इस तरीके से आपको दिख रहा होगा, ठीक है, this is your third harmonic, और इसका दूसरा नाम है सेकंड ओवर टोन। ठीक है, अच्छा ध्यान दीजिएगा, ये जो इसको हम फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी भी बोलते हैं, ठीक है, ये जो फ्रीक्वेंसी है इसको हम बोलते हैं फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, या इसी को हम नेचुरल फ्रीक्वेंसी भी बोलते हैं। ये वो फ्रीक्वेंसी है जिससे एक बॉडी नेचुरली ऑसिलेट करना चाहती है। तो मैंने कहा सेकंड क्या है? टू टाइम्स फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी। अब यहां पर देखना थर्ड टाइम्स, ठीक है, सेकंड फर्स्ट ओवरटोन का भी मतलब क्या है? फर्स्ट ओवरटोन का मतलब है फंडामेंटल से एक ऊपर, फंडामेंटल से एक ट्यून ऊपर। ठीक है, थर्ड हार्मोनिक, अब जरा देखिएगा, तो थर्ड हार्मोनिक में आपका वायर का लेंथ तो वही है यार, वायर थोड़ी बदल रहा है, तो वायर आपका उसी लेंथ का है, लेकिन अब आपका क्या हो चुका है, अब आपको यहां पर तीन डब्बे बनाने हैं, तो एक, दो एंड ठीक है। तो इस बार जब मैं बोल रहा हूं, ठीक है, लेंथ क्या हो जाएगी, L is equals to जो भी इस वायर की लेंथ है L, three times lambda by two हो जाएगी। तो L is equals to three lambda by two, यानी कि लैम्डा आ जाएगा टू एल बाई थ्री। तो फ्रीक्वेंसी कितनी आ जाएगी थर्ड हार्मोनिक की, तो v by lambda again, तो v by two L by three, three V by two L आ गया, ठीक है। आप देख रहे होगे सभी के सभी मल्टीपल में आ रहे हैं, मतलब पहला अगर पहला दस हर्ट्ज पर आया तो दूसरा बीस हर्ट्ज पर, तीसरा तीस हर्ट्ज पर, मल्टीपल में मिल रहे हैं, ठीक है, इसीलिए ये सुंदर रिजल्ट है। तो three V by two L पर मिला थर्ड हार्मोनिक, इसलिए ना, नाम पड़ा हार्मोनिक। हार्मोनिक का मतलब होता है थर्ड मल्टीपल, ठीक है, तो थर्ड मल्टीपल ही आ गया। चलो सर ये भी पता चल गया। अब पोजीशन of नोड और एंटी नोड भी लिख लेते हैं, ठीक है। तो total number of nodes, number of nodes कितने मिलेंगे सर, एक दो तीन चार, ठीक है। पोजीशन of नोड्स जीरो, ठीक है। अब थर्ड है तो एल बाई थ्री, तीन टुकड़े कर दूं, टू एल बाई थ्री और क्या हो जाएगा फिर से L, three L by three, ठीक है। पोजीशन of एंटी नोड या नंबर of एंटी नोड्स, तो तीन एंटी नोड, ठीक है। And position of anti nodes आप डायग्राम देख करके बता सकते हैं, ये फॉर्मूले याद करने की जरूरत नहीं है, आप डायग्राम देख करके ही बताओगे, ठीक है। चल यार पोजीशन कितनी हो जाएगी, तो एल बाई सिक्स, ठीक है, फिर थ्री एल बाई सिक्स, फिर फाइव एल बाई सिक्स। सर आप डायरेक्टली कैसे बोल रहे हैं, मैंने कहा ये एंटी नोड, ये anti node and this is also an anti node, ठीक है। ये आपके नोड से जीरो पर, फिर आपका नोड मिला एल बाई सिक्स पर, सॉरी एल बाई थ्री पर, वन थर्ड पर मिला, ठीक है। फिर नोड मिला आपका टू एल बाई थ्री पर, फिर नोड मिला आपका थ्री एल बाई थ्री या फिर एल पर, ठीक है। अब नोटिस करना जीरो और एल बाई थ्री के बीच में क्या होता है, एल बाई सिक्स होता है, तो ये लिख दिया एल बाई सिक्स। अब L by three to L by three के बीच में थ्री एल बाई सिक्स या एल बाई टू, ठीक है। अरे एल बाई सिक्स, फिर एल इसका डबल करूंगा तो वापस यहीं पहुंच जाऊंगा, फिर ट्रिपल करो, फिर कहां मिलेगा फाइव एल बाई सिक्स। तो इस तरीके से मैं हर एक चीज की पोजीशन लिख पा रहा हूं, ठीक है। और अब इस तरीके से चलते चलते मैं अगर मैं बात करूं एनथ केस की, तो अब हम इसको बोलते हैं एनथ हार्मोनिक या फिर एन माइनस वन।
ओवरटोन, ठीक है। तो सेम इसी वायर में, सेम इसी वायर में ऐसे कितने बनेंगे डब्बे, एन डब्बे बना दीजिए, ठीक है, ऐसे एन डब्बे तैयार कर लीजिए। तो मैंने कहा यार एल की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, तो L will be equals to, L will be equals to N times lambda by two. N डब्बे बने तो एन लैम्डा बाई टू, तो वेवलेंथ कितना आ जाएगा, टू एल बाई एन। तो फ्रीक्वेंसी कितनी आ जाएगी एनथ हार्मोनिक की, वी बाई लैम्डा होती है, तो वी अपॉन टू एल, ठीक है, टू एल बाई एन होगा, टू एल बाई एन, तो ये आ जाएगी N V by two L, ठीक है। This is the nth harmonic की frequency, N times V by L, ठीक है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला, क्योंकि डायरेक्ट कई सवाल इसी से बन के आएंगे। एनथ हार्मोनिक या एन माइनस वन ओवरटोन, ठीक है, क्या आ जाएगी, N V by two L के बराबर इसकी फ्रीक्वेंसी होगी। जैसे जैसे आप फ्रीक्वेंसी बढ़ाते जा रहे हैं आपके हार्मोनिक्स मतलब डब्बे बढ़ते जा रहे हैं, ठीक है, आपके इस तरीके से। जैसे मैं यहां पर अपने हाथ की फ्रीक्वेंसी बढ़ाता जाऊं, मैं अपने हाथ की फ्रीक्वेंसी बहुत ज्यादा कर दूं, तो देखो जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी कर रहा हूं, जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी कर रहा हूं उतने ज्यादा डब्बे आ रहे हैं, लेकिन ऑब्वियसली बात है मेरे हाथ की एक लिमिटेशन है, ठीक है, लेंथ कम कर दूंगा तो फ्रीक्वेंसी और बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है। आप देख पा रहे होगे तीन या चार तक तो मैं अपने हाथ से प्रैक्टिकली क्रिएट कर पाता हूं, इससे ज्यादा क्रिएट नहीं कर पाता हूं, ठीक है। क्यों? फ्रीक्वेंसी हाथ की लिमिटेशन है, लेकिन मशीन से ये बहुत इजीली क्रिएट हो पाते हैं, ठीक है। तो N V by two L, चलो यार अब position of total number of, total number of nodes, तो ये एन प्लस वन नोड होंगे। अगर एन डब्बे हैं तो एन प्लस वन नोड्स हो गए, ठीक है। पोजीशन of नोड्स, ठीक है, तो पहला हो गया जीरो, दूसरा हो गया एल बाई एन, तीसरा हो गया टू एल बाई एन, चौथा हो गया थ्री एल बाई एन, इस तरीके से चलता जाएगा एन एल बाई एन। जीरो एक एक्स्ट्रा है, जीरो एल वन, तो टोटल एन प्लस वन डब्बे हो गए, ठीक है। Anti nodes, total number of anti nodes, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, एन एंटी नोड्स हैं, ठीक है। और पोजीशन of एंटी नोड्स, तो ये हो जाएगा L by two N, three L by two N, five L by two N and so on, ठीक है। तो two N minus one, L by two N, these are the position of anti nodes, ठीक है। तो आप सारी पोजीशन इसमें लिख पा रहे हैं, कहाँ कहाँ नोड मिलेगा, कहाँ कहाँ एंटी नोड मिलेगा। इवन अगर कहीं बीच में भी आ जाता है ना, जैसे कहीं बीच वाले इसकी जगह कि सर यहां पर बता देना, ठीक है, तो ए साइन के एक्स मान के सॉल्व कर दूंगा, ठीक है। चलिए भाई, अब इसी केस में, ठीक है, साउंड के लिए भी बात कर लेते हैं, हल्के मैं साउंड के लिए भी बता देता हूं। तो साउंड, ठीक है, standing wave, standing wave for sound in a tube, ठीक है, open at both ends, a tube open at both ends, ठीक है। अब हमारी ट्यूब क्या है, बोथ एंड से ओपन है, तो अगर आपकी जो ट्यूब है दोनों ही एंड से खुली हुई है, ठीक है, तो नोटिस कीजिएगा इस बार यहां पर मैं दो चीजें आपको बताना चाहता हूं। पहली चीज क्या, अच्छा साउंड कैसे ही है, लॉन्गिट्यूडनल Wave है, तो पार्टिकल्स ऊपर नीचे जाने की बजाय left right left right move कर रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर डिस्प्लेसमेंट का जब मैं Wave बनाता हूं, ठीक है, जब मैं डिस्प्लेसमेंट का Wave बनाता हूं तो ये डिस्प्लेसमेंट का Wave एंटी नोड होते हैं। ये वाले पॉइंट्स क्या हो जाते हैं, these are displacement anti nodes, ठीक है। और बीच वाला पोर्शन जो हो जाएगा वो डिस्प्लेसमेंट का नोड हो जाएगा, ठीक है। तो जो Wave बनती है वो कुछ ऐसी बनती है। ये डिस्प्लेसमेंट का मैं ग्राफ बना रहा हूं, ठीक है, दिस इज डिस्प्लेसमेंट Wave, ठीक है। और अगर इसी का मैं Pressure Wave का ग्राफ दिखाता हूं तो भाई ये याद करो, जहां पर डिस्प्लेसमेंट का एंटी होगा, प्रेशर साइन और कॉस वाला होता है, जब डिस्प्लेसमेंट प्लस ए जाएगा तो साइन थीटा जीरो हो जाएगा। तो यानी कि Pressure Wave का अगर मैं नोड बनाऊंगा, Pressure Wave, तो यहां पर इस दोनों जगह प्रेशर का क्या मिलेगा आपको, नोड मिलेगा, और बीच में क्या मिलेगा, प्रेशर का एंटी नोड मिलेगा। तो this is displacement node, sorry displacement anti node.
तो ये आपको डिस्प्लेसमेंट के एंटी नोड हैं, डिस्प्लेसमेंट एंटी नोड। और बड़ा सिंपल सा रीजन है, क्यों? ये वाले एंड्स जो हैं बिल्कुल एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में, तो ये वाले एंड्स कैसे हैं, ये फ्री है मूव करने के लिए, तो फ्री कर सकते हैं, तो ये इधर उधर मैक्सिमम भागेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड मिल रहा है और ये आपका क्या है, डिस्प्लेसमेंट का नोड है। जबकि अगर ये एंड फ्री नहीं, यहाँ पे बाउंड है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ठीक है, यहां पर आपका प्रेशर का नोड मिलेगा, ठीक है, दिस इज प्रेशर नोड। और सोचो क्यों, जब ये एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आ गए तो भैया यहां का प्रेशर तो बहुत ज्यादा चेंज होगा नहीं, तो यहां का प्रेशर ये ऑलमोस्ट नोड कांस्टेंट ही रहेगा, एंड दिस इज प्रेशर का एंटी नोड। कहने का मतलब ये है साउंड वेव का भी ग्राफ बिल्कुल सेम बनता है जैसा कि आपका डिस्प्लेसमेंट का भी हमने स्ट्रिंग का बनाया था, तो इसकी भी Standing Wave बिल्कुल सेम दिखाई देती है, ठीक है। आपको इसका एक सिमुलेशन दिखाने की कोशिश करता हूं, ठीक है, Standing Wave और स्टैंडिंग लॉन्गिट्यूडनल वेव, ठीक है। यहां देखिएगा ये लॉन्गिट्यूडनल वेव है, देखो पार्टिकल्स ऐसे ऐसे मूव कर रहे हैं, देखो ये पार्टिकल सबसे ज्यादा मूव कर रहे हैं, ठीक है, एंड वाले पार्टिकल्स सबसे ज्यादा मूव कर रहे हैं, लेकिन बीच वाले पार्टिकल देखिए, बीच वाला पार्टिकल हिल ही नहीं रहा। नोटिस करना, ये बीच वाला पार्टिकल आपको हिलता हुआ ही नहीं दिख रहा होगा, जबकि ये वाला पार्टिकल सबसे ज्यादा मूव कर रहा है। तो ये डिस्प्लेसमेंट एंटी नोड दिख रहा है, ठीक है, और ये डिस्प्लेसमेंट का नोड है, जबकि प्रेशर कैसा है, देखो ये प्रेशर का नोड हो गया, ये प्रेशर का एंटी नोड हो गया, तो जस्ट उल्टे ये ग्राफ बन गए, ठीक है। चल भाई दूसरा हार्मोनिक देखना, तो कहने का मतलब देखना ग्राफ तुझे सेम ही नहीं दिख रहा है, सेकंड हार्मोनिक और हायर कर देता हूं, थर्ड हार्मोनिक देख क्या हो गया, ठीक है। कहने का मतलब सेम वही ग्राफ बना जो पहले था। तो मैंने कहा यार इक्वेशन भी सेम बनेगी, तो फंडामेंटल हार्मोनिक की क्या होगी, ठीक है। अब सबसे पहला क्या होता है, फंडामेंटल या फिर फर्स्ट हार्मोनिक। मैंने कहा सर ये तो वही चीज है जो अभी थोड़ी देर पहले करके आए थे। फर्स्ट हार्मोनिक में क्या होगा सर, अगर इस पाइप की लेंथ L है, इस ट्यूब की लेंथ अगर L है, तो L will be equals to lambda by two. मैं हमेशा प्रेशर वाला ग्राफ बनाऊंगा, मैं हमेशा ये वाला ग्राफ चूज करूंगा क्योंकि ये विजुलाइज करने में स्ट्रिंग के बिल्कुल बराबर है, ठीक है। तो मैंने कहा L will be equals to, L will be equals to lambda by two. तो लैम्डा क्या हो जाएगा, 2L के बराबर हो जाएगा। लैम्डा किसके बराबर आ जाएगा, 2L के बराबर। और अगर लैम्डा 2L के बराबर आ गया तो फ्रीक्वेंसी क्या होती है, V by लैम्डा, तो V by 2L ये आ जाएगी। बस अब एक अंतर है, यहां पर स्पीड of साउंड मैं लूंगा under root of bulk modulus by rho, अगर लिक्विड है, या फिर गामा पी बाई रो अगर एयर है, ठीक है। तो बस स्पीड ऑफ साउंड का ये फॉर्मूला बदल दिया और कुछ भी चेंज नहीं किया, ठीक है, सेम वही फॉर्मूला आया। तो मैंने कहा अगर यहां पर पहला फॉर्मूला सेम आया तो बाकी सारे फॉर्मूले भी तो सेम ही आएंगे यार, क्या बाकी फॉर्मूले बदल जाएंगे क्या? तो this is the fundamental harmonic या फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, ठीक है। अब सर मैं डायरेक्ट बाकी हार्मोनिक्स नहीं दिखा रहा हूं, मैं सीधा सीधा बस अब एनथ हार्मोनिक दिखा रहा हूं क्योंकि बाकी सारे केसेस सेम है, ठीक है। तो एनथ हार्मोनिक या फिर एन माइनस वन ओवरटोन, ठीक है। तो एल की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी? N times lambda by two, तो लैम्डा हो जाएगा टू एल बाई एन, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी? तो फ्रीक्वेंसी आपकी हो जाएगी v बाई लैम्डा, ठीक है, v by two L, N V by two L, ठीक है। ये आपका आ गया है एनथ हार्मोनिक। सेम वही फॉर्मूले आए हैं जो आपके स्ट्रिंग में आते हैं, सेम फॉर्मूले, सारा बिहेवियर सेम है, कहीं कोई भी बिहेवियर में भी अंतर नहीं है। तो भैया साउंड के बारे में बात करें या फिर स्ट्रिंग के बारे में बात करें, सेम फॉर्मूले, बस क्या है वी बदल जाएगा, वहां पर under root T by mu था, या under root gamma P by rho हो गया, ठीक है, इतना अंतर आएगा और कोई अंतर नहीं आता। तो अब आपको दोनों ही केसेस की Standing Wave बिल्कुल समझ में आ रही होगी। सर ये Standing Wave कहां पर यूज होती है? बांसुरी वगैरह में ना ये Standing Wave यूज होती है। बेसिकली क्या करते हैं, जो बांसुरी में होल्स होते हैं वो ओपन कर क्यों करते हैं? सो that वो एटमो, वो नोड बन जाए, एटमो प्रेशर नोड बन जाए, ठीक है। और आप बार बार लेंथ बदलते हो, लेंथ बदलोगे तो अलग अलग फ्रीक्वेंसी बदलेगी। सर वो कहाँ यूज होता है? वो गिटार में यूज होता है, स्ट्रिंग वाला। देख यार गिटार वाला केस भी दिखा देता हूं, चल कहाँ गया, ये रहा, ठीक है, Standing Wave in a guitar, ठीक है। आप जरा देखिएगा गिटार में हम क्या करते हैं, जरा नोटिस कीजिएगा, गिटार में आप ये वाइब्रेट कर रहे हो, शायद अगर इसमें आवाज लिसन टू द साउंड, ठीक है। अब देखो जैसे जैसे मैं ये फिंगर की पोजीशन बदलता हूं तो ये देखो हार्मोनिक चेंज होता जाता है, ठीक है। अगर आपको आवाज सुनाई दे रही होगी तो डल हो जाएगा, ठीक है। आवाज इसमें मुझे लगता नहीं माइक पिक करेगा क्योंकि नॉइस कैंसिलेशन है, ठीक है, नहीं पिक कर रहा है, ठीक है। तो अब जरा देखिएगा, जैसे ही आप यहाँ पे देखो हार्मोनिक चेंज कर दोगे, ठीक है, ये एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड बढ़ा सकते हो तो एम्पलीट्यूड से साउंड की इंटेंसिटी बढ़ जाएगी। आ रही है? हाँ आ रही है, ठीक है। ये पता नहीं आ रही है कि नहीं, ये आ रही थी, ये ठीक है, अलग अलग फ्रीक्वेंसी है जो कि आपके ये मैच कर रही है, देखो, ठीक है। तो बेसिकली हम इसके बारे में भी थोड़ी डिटेल में बात करेंगे कि सर ऐसा क्यों हो रहा है। बेसिकली गिटार का भी एक अलग वर्किंग प्रिंसिपल है, ठीक है। अगर मैं गिटार के वर्किंग प्रिंसिपल की बात करूं तो गिटार में ये क्या बन रहा है, बेसिकली ये Standing Wave बन रही है, ठीक है। ये क्या बन रही है आपकी, Standing Wave बन रही है। अब जैसे जैसे आप लेंथ चेंज कर रहे हो तो देखो लेंथ बदल रही है तो क्या हो रहा है, मैंने कहा सर फ्रीक्वेंसी होती है V by two L fundamental frequency, आप लेंथ कम कर रहे हो तो फ्रीक्वेंसी बढ़ती जा रही है, लेंथ कम करने पर फ्रीक्वेंसी बढ़ रही है। सर फिर ये ये नोट्स क्या हैं, बेसिकली अलग अलग यहाँ पे गिटार में से छह वायर्स होते हैं, हर वायर की टेंशन अलग होती है, वायर की ट्यूनिंग की जाती है। यहां से आप गिटार के जो वायर है ना, ट्यूनिंग की जाती है। ट्यूनिंग का मतलब क्या होता है, बेसिकली आप इसकी टेंशन सेट कर रहे हो, ठीक है। और छह वायर अगर आपने क्लोजली नोटिस किया होगा वो बराबर इक्वली थिक नहीं होते हैं, ठीक है। हर वायर की थिकनेस अलग अलग होती है, तो थिकनेस अलग अलग होगी मतलब मास डेंसिटी अलग अलग है, ठीक है। तो मुझे पता है वी अलग अलग कर सकता हूं, क्योंकि वी क्या है, फ्रीक्वेंसी होती है one by two L under root of T by mu. तो टी आप चेंज करते हो ट्यूनिंग करके, और म्यू छह वायर का अलग अलग, तो सभी वायर्स की फ्रीक्वेंसी अलग अलग है, और उन फ्रीक्वेंसीज को कंबाइन करके हम प्लेजेंट म्यूजिक बनाते हैं, ठीक है। म्यूजिक में और नॉइस में इतना अंतर है, म्यूजिक आपकी आ, का, कानों को सूट करता है, सूद करता है, ठीक है। नॉइस फ्रीक्वेंसी का कॉम्बिनेशन दोनों में ही उतना ही होता है, ठीक है। नॉइस क्या है बेसिकली, सूट ना करे जो कानों को, ठीक है, इतना अंतर है। तो म्यूजिशियंस बेसिकली इसी चीज की ट्रेनिंग लेते हैं कि अलग अलग फ्रिक्वेंसीज को मैच करके किस तरीके से एक प्लेजेंट लिसनिंग बनाए, एक्सपीरियंस बनाया जाए, ठीक है, सो that जो कानों को सूट करे। तो बेसिकली हम क्या कर रहे हैं, हम लेंथ बढ़ा। अब जब मैं देखो अलग अलग फिंगर की पोजीशन, वो बेसिकली क्या करते हैं, आपने नोटिस किया होगा जब गिटारिस्ट प्ले करते हैं तो यहां वाला भी ये ये यहां पे प्लक करते हैं इसको प्लकर से, ठीक है। वो मैटर नहीं करता आप कहां से प्लक कर रहे हो, मैटर करता है फिंगर की पोजीशन, यहां वाले हाथ की फिंगर की पोजीशन। फिंगर की पोजीशन बेसिकली या क्या है, आप फिंगर की पोजीशन चेंज करते जाते हो। जैसे जैसे आप फिंगर की पोजीशन चेंज करते जाते हो आप लेंथ बदल रहे हो, हार्मोनिक के लिए लेंथ बदल रहे हो, और लेंथ बदलने से फ्रीक्वेंसी बदल रहे हो, V by two L, L बदल रहे हो तो वी फ्रीक्वेंसी बदलते जा रहे हो, ठीक है। और अब आप अलग अलग कॉम्बिनेशन चेंज करते जाते हो। तो ये प्लक करना गिटार वाला बजाना नहीं होता है, ये हैंड पोजीशन, ये गिटार बजाना होता है, ठीक है, कि वो लेंथ सूट करना, लेंथ चेंज करना। उम्मीद करता हूं आपको अब ये चीज समझ में आ रही होगी, ठीक है। चल यार, तो अब उम्मीद करता हूं यहां तक की बात आप सभी को क्लियर होगी। अब दूसरे टाइप का Standing Wave, ठीक है, standing wave fixed at one end only. अब यहां पर क्या है, एक ही एंड फिक्स्ड है, दूसरा एंड कैसा है आपका, फ्री है। मतलब क्या, मतलब ये भाई कि आपने रस्सी ली, ठीक है, एक एंड से बांधी और दूसरे एंड से इस तरीके से फ्री वायर रख दिया। तो अब आपको समझ में आ रहा है कि सर इस वाले केस में चाहे जो भी हो जाए, ये वाला आपका पॉइंट क्या होगा, this will be your node, ठीक है, और ये वाला पॉइंट क्या हो जाएगा, this will be your anti node, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा, एंटी नोड। बोलो यार, क्या मैं पहले इक्वेशन से समझाऊं, वही जो फंडामेंटल हमने Standing Wave की इक्वेशन देखी थी, हमने क्या देखी थी, Standing Wave की इक्वेशन थी y is equals to two A sine k x plus del by two cos omega t plus del by two, ठीक है। मैंने कहा at x equals to zero, ठीक है, क्या है हमारा नोड है, मतलब क्या हो गया two A sine k into zero plus del by two, it should be zero, तो sine del by two should be equals to zero, तो डेल जीरो ही होना चाहिए, ठीक है, डेल क्या होना चाहिए, जीरो। तो अब ये इक्वेशन क्या बन जाएगी, ये इक्वेशन बन जाएगी y is equals to two A sine k x cos omega t। इसकी भी इक्वेशन वही है जो हमारी पहले वाली वेव की इक्वेशन थी, two k sine k x cos omega t, यही पहले वाली भी इक्वेशन थी, two k sine k x cos omega t। और ध्यान दीजिएगा ये ये पूरा टर्म एम्पलीट्यूड है, टू के साइन के एक्स, ये आपका इफेक्टिव एम्पलीट्यूड है, इसीलिए अलग अलग जगह एम्पलीट्यूड अलग अलग है। अब आप लैम्डा बाई टू रखोगे तो यहां पर एम्पलीट्यूड टू ए मिल जाएगा, आप अगर यहाँ पे लैम्डा बाई फोर रखोगे तो एम्पलीट्यूड कुछ और मिलेगा, ठीक है, आप सॉरी लैम्डा बाई टू रखने पर एम्पलीट्यूड जीरो मिलेगा, ठीक है, लैम्डा बाई फोर रखने पर एम्पलीट्यूड टू ए मिलेगा, मतलब आप अलग अलग के एक्स की वैल्यू रखते जाओगे, अलग अलग जगह एम्पलीट्यूड अलग अलग मिलता जाएगा, ठीक है। और at x equals to L पर आपको क्या मिल रहा है, एंटी नोड मिल रहा है, मतलब क्या, two A sine k into L should be equals to plus minus two A, ठीक है, ये कुछ होना चाहिए। तो के एल की वैल्यू क्या होनी चाहिए, साइन के एल की value plus minus one, anti node का यही कंडीशन है, ठीक है, प्लस माइनस वन होनी चाहिए, यानी के एल की value plus minus n two n plus one pi by two type का होना चाहिए, odd multiple of pi by two, two n, चलो फर्स्ट हार्मोनिक अगर बोलता हूं तो टू एन माइनस वन कर देता हूं, टू एन माइनस वन, pi by two, जहां पर n की वैल्यू वन टू थ्री इस तरीके से जा रही है, ठीक है। चल भाई two n minus one pi by two, तो l कितना हो जाएगा, ठीक है, L will be equals to two n minus one pi by two L, sorry pi by two k. और k की वैल्यू क्या होती है, ये होती है sir two pi by lambda, ठीक है। मैं यहीं लिख देता हूं, ऊपर क्यों लिख रहा हूं। तो k आपका आ गया है टू पाई बाई लैम्डा, ठीक है। तो ये आ जाएगा two n minus one pi into two pi by lambda into two, pi से पाई खत्म हो गया, तो ये आ जाएगा two n minus one times lambda by four, ठीक है। जब धागे की length two n minus one lambda by four होगी तब आपको ये वाली कंडीशन मिलेगी, ठीक है, तब इस तरीके का आपका Standing Wave बनेगा। अब मैंने कहा इतने सारे ज्ञान की, इतने सारे गणित की हमें जरूरत नहीं है। फिर से देखिएगा कितनी आसानी से आप, जैसे आपने वहां पर बना दिया v by two L, two v by two L, three v by two L, वहां पर आपने निकाल लिया था, ठीक है। अब यहां देखिएगा सबसे पहले, ठीक है, डिफरेंट हार्मोनिक्स, तो मैंने यहां पर क्या लिखा था देख लेता हूं भाई, जैसा लिखा था बिल्कुल वही चीज, harmonics of a standing wave in a string fixed at both ends, ठीक है। चलो, तो harmonics of standing wave in a string fixed at one end only, ठीक है। सबसे पहली बात करते हैं फंडामेंटल हार्मोनिक, फंडामेंटल या फिर फर्स्ट हार्मोनिक, ठीक है। तो फर्स्ट हार्मोनिक के बारे में बात कर लेते हैं। हमारे पास धागा क्या है, हमारे पास कुछ इस तरीके का धागा है, ठीक है। तो इसका जो फर्स्ट हार्मोनिक आएगा वो कुछ ऐसा दिखाई देगा, ठीक है। यहां पर आपका क्या होगा, यहां पर आपका नोड होगा, और यहां पर आपका क्या होगा, लास्ट में आपका एंटी नोड होगा, ठीक है। नोड एंड एंटी नोड समझ में आ गए, नोड और एंटी नोड क्या होते हैं। अब जरा देखिएगा, अगर मैं बात करूं इसकी इक्वेशन, मैंने कहा यार अगर ये पूरा डब्बा एल लैम्डा बाई टू था तो एल की वैल्यू ये किसके बराबर हो जाएगी sir, L will be equals to lambda by four. अरे ये पूरे डब्बे का भी तो आधा हो गया, ये पूरा डब्बा लैम्डा बाई टू का था तो ये कितना हो गया, लैम्डा बाई फोर हो गया कि नहीं हो गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, पूरे डब्बे का भी आधा हो गया। तो मैं लिख रहा हूं L is equals to lambda by four, lambda कितना आ गया, फोर एल के बराबर आ गया।
ठीक है। लैम्डा अगर फोर एल के बराबर आ गया तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी? मैंने कहा सर ये v बाई लैम्डा होती है, तो v by four L is the fundamental frequency, ठीक है। तो इस बार फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी या नेचुरल फ्रीक्वेंसी क्या आएगी? फंडामेंटल स्लैश नेचुरल फ्रीक्वेंसी, ठीक है। ये है आपकी फंडामेंटल या फिर नेचुरल फ्रीक्वेंसी। आपको अगर पोजीशन पूछ ले कि यार नोड की पोजीशन और एंटी नोड की पोजीशन, ठीक है, तो सबसे पहले टोटल नंबर of नोड्स वन मिल रहा है, ठीक है, पोजीशन of नोड्स खाली जीरो पर, ठीक है, total number of anti nodes वो भी वन है, और पोजीशन of एंटी नोड्स तो इट इज एल, ठीक है। अब सब कुछ सेम रखना है सेकंड केस में। अब जरा देखिएगा कौन सा हार्मोनिक, मैं लिखता हूं फर्स्ट ओवरटोन, यहां मत लिखिएगा कौन सा हार्मोनिक, अभी जरा देख लीजिएगा एक बार, ठीक है। चल तो जल्दबाजी नहीं करते, एक बार पहले देख लेते हैं। लेंथ तो अभी भी एल ही है, ठीक है, लेंथ में कोई चेंज नहीं आया, लेकिन इस बार जो आपका हार्मोनिक मिलेगा वो कुछ ऐसा मिलेगा, क्योंकि यहां पर आपका एंटी नोड चाहिए ही चाहिए, ठीक है। इस तरीके का हार्मोनिक मिलेगा, और अगर इस तरीके का हार्मोनिक मिलता है, ये आपके नोड हो गए हैं, ठीक है, और these are your anti nodes, ठीक है। अब जरा देखिएगा एल की वैल्यू किसके बराबर होगी, तो मैंने कहा सर एल की value will be equals to lambda by two plus lambda by four, ठीक है, मतलब three lambda by four, lambda by four, lambda by four, lambda by four, तो तीन गुना हो गया, तो three times of lambda by four, तो लैम्डा आ गया आपका फोर एल बाई थ्री, ठीक है। और अगर lambda four L by three आ गया तो फ्रीक्वेंसी कितनी आ जाएगी? मैंने कहा सर ये v बाई लैम्डा होता है, तो v divided by four L by three. पहला क्या मिला? V by four L, दूसरा क्या मिला? Three V by four L, मतलब क्या इस बार सारे मल्टीपल नहीं मिल रहे हैं, one V by four L, three V by four L, मतलब सिर्फ ऑड मल्टीपल मिल रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ ऑड मल्टीपल मिल रहे हैं। तो इसीलिए हम यहां पर बोलते हैं इसको थर्ड हार्मोनिक।
नोटिस करने वाली बात क्या है कि ये सेकंड हार्मोनिक नहीं है। जल्दबाजी में कहीं ये मत लिख देना कि सेकंड हार्मोनिक मिल रहा है कि two V by four L या three V by four L. This is known as third harmonic. Third harmonic का मतलब तीन मल्टीपल, थर्ड मल्टीपल। तो only odd harmonics are obtained. उम्मीद करता हूं ये बात, ये कंक्लूजन तुरंत मिल गया होगा, ठीक है। Only odd multiples slash harmonics are obtained in this case, ठीक है। तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ, यहां पर सिर्फ और सिर्फ केवल और केवल ऑड मल्टीपल्स ही मिलते हैं। कभी तुम्हारे दिमाग में खुरापात जाग जाए कि सारे मिल रहे हैं, तो सारे नहीं मिल रहे हैं, ठीक है। टोटल नंबर of नोड्स, एक काम करता हूं, लिख क्यों रहा हूं, ठीक है, इस सभी को बस कॉपी कर लेता हूं। Anti nodes, position of anti nodes. चल भाई, तो अगर यहां पर अब टोटल नंबर of नोड्स बताने हैं तो कितने बताने हैं यहां पर, बोलो कितने नोड मिले? केवल दो नोड मिले और पोजीशन जीरो पर मिला और कॉमा। अगर मैंने कहा कि जीरो था, ठीक है, अच्छा बताना ये क्या था, थ्री लैम्डा बाई फोर, पहला lambda by four lambda by two पर मिला, ठीक है, और मैंने कहा यार ये किस के बराबर है, तो अगर मैंने कहा L is equals to three times lambda by four, तो टू एल बाई, इसको तीन हिस्सों में तोड़ दो, तीन हिस्सों में तोड़ो, ठीक है। सिंस थर्ड हार्मोनिक का मतलब क्या, एक दो तीन, L by three, two L by three, तो टू एल बाई थ्री पर मिला, ठीक है, ये सोचने वाली चीज है, zero comma two L by three, ठीक है। और यहां पर कितना मिलेगा, एंटी नोड भी दो ही मिलेंगे आपको शायद, ठीक है। यार पोजीशन of एंटी नोड इसमें बताया नहीं, एल पर, ठीक है, दो मिले, पहला मिला आपका एल बाई थ्री पर, दूसरा मिला आपका थ्री एल बाई थ्री पर, यानी कि एल पर, ठीक है। तो जीरो एल बाई थ्री, तो बेसिकली आप वर्बली सॉल्व कर सकते हो, आप डायरेक्टली ऐसे मत सोचो ना। मैंने कहा थर्ड हार्मोनिक, तो इस बार देखो ऑड मल्टीपल, क्योंकि ऐसा डब्बा बन रहा है तो आधे आधे ऐसे आधे आधे के तीन हिस्से हैं, ठीक है। तो zero L by three, two L by three, three L by three, ठीक है, इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अगला, अब कौन सा हार्मोनिक मिलेगा, फिफ्थ हार्मोनिक।
और लिखते क्या है, सेकंड ओवरटोन, ठीक है, फिफ्थ हार्मोनिक या फिर सेकंड ओवरटोन, तो फिफ्थ मल्टीपल मिलने वाला है। अब एक एंड फिक्स्ड है, इस तरीके का वायर है, वायर की लेंथ आपकी एल है, और यहां पर इस बार दो पूरे डब्बे और एक आधा डब्बा, या मतलब टोटल पांच आधे डब्बे बनाने हैं। तो एक डब्बा, दो डब्बे, दूसरा डब्बा। ठीक है, उम्मीद करता हूं ये समझ में आ रहा है कि ये डब्बे क्या बता रहे हैं। ये डब्बे बता रहे हैं वायर इस तरीके से ऊपर नीचे ऊपर नीचे फ्लक्चुएट करेगा, ऐसे ऊपर नीचे फ्लक्चुएट करेगा, ठीक है, इसके बीच में। तो ये नोड्स और एंटी नोड्स की पोजीशन भी आपको साफ साफ दिखा रहे हैं, ठीक है। तो ये आपका हो गया है anti node, also anti node, also anti node. तो एल की वैल्यू इस बार किसके बराबर हो गई है sir? L is equals to five times of lambda by four. एक आधे डब्बे की लेंथ है लैम्डा बाई फोर, तो ऐसे lambda by four, lambda by four के कितने डब्बे बन रहे हैं? तीन, चार, पांच। तो five times of lambda by four, जिनको समझने में दिक्कत आ रही है, ठीक है। चल यार, तो अब लैम्डा कितना हो जाएगा? फोर एल बाई फाइव, ठीक है। तो फ्रिक्वेंसी कितनी मिलेगी? मैंने कहा वी बाई लैम्डा, तो V by four L by five, five V by four L, ठीक है। ऑड मल्टीपल ही यहां पर ऑब्टेन हो रहे हैं। This is known as fifth harmonic, ठीक है। Position of node and position of anti node, total number of nodes, कितने नोड्स मिल रहे हैं? तो एक, दो, तीन, फिफ्थ हार्मोनिक तीन नोड्स, ठीक है। Total number of position of anti, position of nodes, तो जीरो, ठीक है, एल बाई थ्री, ठीक है। सोचो टोटल पांच डब्बे किए हैं ना, तो टोटल एल बाई फाइव हो जाएगा, ठीक है, L by five, L by five, L by five, ठीक है। तो आप इसको ये भी लिख सकते हो सर ये डब्बे की lambda by four L by five के बराबर है, ऐसे पांच बन रहे हैं, तो L by five, L by five, L by five, L by five और एल बाई फाइव, आधे आधे डब्बों के पांच वो बन रहे हैं, ठीक है। तो L by five, L by five, L by five, तो जीरो पर मिला, फिर टू एल बाई फाइव पर मिला, है ना, जीरो टू एल बाई फाइव, ठीक है। फिर क्या मिलेगा? फिर फोर एल बाई फाइव पर मिलेगा, थ्री एल बाई फाइव पर नहीं मिलेगा। फिर क्या मिलेगा? बस तीन ही मिल रहे हैं, ठीक है। तो total number of anti nodes.
हैंग हो रहा है बड़ा। Total number of anti nodes, तीन ही एंटी नोड मिलेंगे, तीन नोड तो तीन एंटी नोड, ठीक है। Position of anti nodes, position of anti node कितने हो जाएंगे? मैंने कहा एल बाई फाइव पहला, फिर थ्री एल बाई फाइव, फिर five L by five, odd multiple पर, और ये इवन मल्टीपल पर, ठीक है। फिफ्थ पे ऑड मर, फिफ्थ के इवन पर, ठीक है। ये सारे नोट्स मिल गए। चलो भाई अब बात करते हैं एनथ हार्मोनिक की, ठीक है। जो भी नंबर है एनथ, सॉरी एनथ नहीं, ऑड मल्टीपल मिलता है तो एनथ क्यों बोलूंगा, ऑड मल्टीपल, तो two n minus one type का बोलता हूं, ठीक है। और ओवरटोन क्या होगा, अगर मैं एन की वैल्यू वन रखता हूं तो एन की वैल्यू वन रखने पर फर्स्ट हार्मोनिक मिलेगा, एन की वैल्यू टू रखने पर थर्ड हार्मोनिक मिलेगा, एन की वैल्यू थ्री रखने पर, ठीक है, फिफ्थ हार्मोनिक मिलेगा। तो एनथ ओवरटोन, एन की वैल्यू थ्री रखने पर एन माइनस वन ओवरटोन, ठीक है। चेक कर सकते हो सर आप ये कैसे लिख रहे हो एन माइनस वन ओवरटोन। मैंने कहा देख एन की value one, fundamental harmonic, fundamental harmonic में तो ओवरटोन कुछ होता ही नहीं है, ठीक है। तो एन की वैल्यू वन रखने पर यहां पर तो वन मिलेगा, एन की वैल्यू टू रखने पर टू माइनस वन, ठीक है। या फिर अगर मैं एन की value two n plus one कर दूं तो एन की वैल्यू जीरो रख दूंगा फर्स्ट ओवर फंडामेंटल पे, ठीक है, और एन की वैल्यू अगर मैंने वन रख दी तो फर्स्ट ओवरटोन, तो फर्स्ट ओवरटोन पे थर्ड हार्मोनिक हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद सेकंड ओवरटोन तो थर्ड, ठीक है। टू एन प्लस वन कर दूंगा और एन की वैल्यू जीरो से रखता जाता हूँ, ठीक है। हाँ चल टू एन प्लस वन कर देता हूँ, ज़्यादा बेटर लगेगा, फॉर्मूला सुंदर बनेगा, ठीक है। अपने हिसाब से आप ये चीज़ें चेंज कर सकते हो, ऐसा कुछ रूल नहीं है, ठीक है। तो एनथ ओवरटोन, ठीक है, बस एन की वैल्यू याद रखिएगा, एन की वैल्यू जीरो से लेकर के वन टू थ्री इस तरीके से आगे बढ़ रही है, ठीक है। तो जीरो पर फंडामेंटल तो जीरोथ ओवरटोन, वन पर फर्स्ट ओवरटोन थर्ड हार्मोनिक, टू पर सेकंड ओवरटोन फिफ्थ हार्मोनिक, ठीक है, एंड सो ऑन। चलो सर तो अब इसमें बना लेते हैं। मैंने कहा कितने डब्बे बनेंगे, देख भाई लॉजिक तो सेम है, मैंने कहा फालतू के ज्यादा रायते में मत फंसना और ज्यादा इस चीज में मत जाना कि कितने हार्मोनिक कितने, जो तुझे याद रखना है वो ये कि सिर्फ odd multiple, first harmonic V by four L, third harmonic three V by four L, fifth harmonic five V by four L, seventh harmonic seven V by four L, बस सात का मल्टीप्लाई किसमें, वी बाई फोर एल में। पिछली बार क्या कर रहे थे, V by two L, two V by two L, three V by two L, four V by, वहां पर सारे हार्मोनिक मिल रहे थे, ठीक है। तो अब जरा देखना यहां कितने डब्बे मिलेंगे, मैंने कहा इस तरीके के, और लास्ट में आपको ऐसा ही मिलना है, ये बात गारंटी के साथ याद रखना, ठीक है। तो ऐसे कितने, मैंने कहा सर फिफ्थ में पांच लैम्डा बाई फोर बने थे, तो यहां पर n times lambda by four, और कितने हैं टू एन प्लस वन ना, two n plus one times lambda by four is equals to L, तो वेवलेंथ आ जाएगी four L divided by two n plus one, ठीक है। तो फ्रिक्वेंसी हो जाएगी V F is equals to V by lambda, तो V divided by four L, ठीक है, तो V two n plus one V divided by four L, ठीक है, ये मिल रहे हैं आपको। This is your odd multiple of harmonic. तो fundamental V by four L, फिर three V by four L, फिर आपका five V by four L, seven V by four L, तो टू एन प्लस वन, ठीक है, two n plus one harmonic आपको निकालना है, तो two n plus one V by four L, ठीक है। Position of node and position of anti node आप लिख सकते हो। टोटल नंबर of नोड्स, ठीक है, टोटल नंबर of नोड्स कितने लिखूंगा मैं, अगर फर्स्ट में मिले थे मुझे एक, थर्ड में मिला था दो, ठीक है, फर्स्ट में मिले थे एक, थर्ड में मिला था दो, फिफ्थ में मिले थे तीन, फिफ्थ में मिले थे तीन, ठीक है। नंबर of नोड्स तो सेम सेम चलते जा रहे हैं मेरे ख्याल से, ठीक है। और अगर मैं फिफ्थ को मैं टू एन प्लस वन लिखता हूं, ठीक है, और ये लीनियरली ओवरटोन सेम उसमें चलते हैं, ठीक है, तो एन प्लस वन लिख देता हूं, एन प्लस वन नोड्स, ठीक है, एन की वैल्यू जीरो रखने पर वन, एन की वैल्यू वन रखने पर टू, टू रखने पर थ्री, एन प्लस वन, ठीक है। पोजीशन of नोड्स अब आप ले सकते हो, ठीक है। तो मैंने कहा कितने टुकड़े करने हैं, अगर मैंने कहा कि sir n two n plus one टुकड़े करने हैं, ठीक है, तो two n plus one lambda by four, तो एल के ठीक है, जो भी आपके जैसे पांच टुकड़े करने थे फिफ्थ हार्मोनिक में, ठीक है, सेवंथ हार्मोनिक में सात टुकड़े करने हैं, तो एल के कितने टुकड़े करने होंगे, पहला तो जीरो पर ही मिलेगा, ठीक है, L by two N plus one, और कौन सा, ठीक है, जैसे पहला पर मिला L by two L by two N plus one मिलेगा, comma four L by two N plus one and so on, ठीक है, up to two N by two N plus one, ठीक है। ये सभी की सभी पोजीशन है। मैं कुछ भी कोई फॉर्मूला मैं नहीं लिखवा रहा हूं, मैं सीधा सीधा लॉजिकली कर रहा हूं, तुम्हें भी तुम्हारे सामने सॉल्व कर रहा हूं, मुझे भी कोई फॉर्मूले नहीं पता है। मैं सीधा सीधा क्या सोच रहा हूं कि यार अगर ये ऐसा है, ठीक है, एन वो है, तो मैंने कहा सर ऐसे कितने बनेंगे, तो मैंने कहा लैम्डा बाई फोर के कितने, तो लैम्डा बाई फोर के, lambda by four, lambda by four, lambda by four, ऐसे टू एन प्लस वन बनेंगे। तो two N plus one lambda by four की वैल्यू एल के बराबर होगी, ठीक है, तो two N plus one lambda by four, तो मैंने कहा हर एक का साइज क्या होगा, L upon two N plus one, ठीक है। तो ये वाला डिस्टेंस क्या हो जाएगा, अगर मैं ये वाला डिस्टेंस देखूं तो ये हो जाएगा L divided by two N plus one, फिर ये भी L divided by two N plus one, तो जीरो, फिर टू, ये हो गया, फिर फिर से वही चीज L divided by two N plus one. आप देख पा रहे होगे सेम साइज के टुकड़े हैं। तो मैंने कहा जहां जहां मेरे नोड्स हैं, एक तो जीरो पर मिलेगा two L by two N plus one, four L by two N plus one, six L, ऐसे आपके आगे चढ़ते जाएंगे, ठीक है। एंटी नोड कहां मिलेंगे, इनके बीच में मिलेंगे एंटी नोड, ठीक है। तो total number of anti nodes same ही होते हैं, बराबर बराबर है यहाँ पर, this is also N plus one, ठीक है। और पोजीशन of एंटी नोड्स, तो L by two N plus one, L by two N plus one, three L by two N plus one, up to two N plus one, L by two N plus one, ठीक है। ये आपके पोजीशन मिल गई, सभी चीजों की हमने पोजीशन एक उसमें लिख डाली। तो बेसिकली ये है आपका सुपर चीज, मतलब आप इससे अब जब भी कभी वेरीफाई करना हो तो आपको, आप मतलब अपना कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो यहां पर आकर के वैलिडेट कर सकते हो कि आपका आंसर आने वाला है। लेकिन फिर से रिकमेंड करूंगा, जिस चीज को स्टार मार्क कर रहा हूं ये जरूर याद रखना। तो दो ही चीजें हैं जो तुमको याद रखनी है, फ्रीक्वेंसी कौन सी, पहले में v by two L, three V, two V by two L, three V by two L, यहां पर क्या है टू एल की जगह फोर एल हो गया, आधा हो गया उसका, तो v by four L, three V by four L, five V by four L, इस तरीके से। तो फ्रीक्वेंसीज याद रखना है हार्मोनिक्स की, ठीक है। चल भाई अब बात करते हैं Standing Wave इन साउंड, ठीक है। अरे भाई खुल जा, बहुत ज्यादा हैंग हो रहा है यार।
तो Standing Wave in sound और sound in tube fixed and closed at one end, ठीक है। अब बात करते हैं Standing Wave for sound in a tube closed at one end, ठीक है। अगर एक एंड पर आपकी ट्यूब बंद है, दूसरे एंड पर खुली हुई है, तो बेसिकली आपका क्या है, एक एंड आपका ओपन हो जाएगा और ये वाला जो एंड है ये बंद कर दिया, ठीक है। इस केस में आपके प्रेशर और डिस्प्लेसमेंट की वेव बता देता हूं कैसी दिखाई देंगी, हालांकि आपने खुद से प्रेडिक्ट कर लिया होगा अब तक, ठीक है। सबसे पहले मैं बता रहा हूं डिस्प्लेसमेंट वेव। तो जहां पर ये मूव करती है वहां पर आपका ओपन नोड दिखेगा और ये आपका एंटी नोड हो गया, ये आपका नोड हो गया, ठीक है। This is your displacement anti node, ठीक है, and this is your displacement node, ठीक है। तो ये आपका डिस्प्लेसमेंट का नोड आ गया। तो बेसिकली एल लेंथ के बराबर क्या हो गया, लैम्डा बाई फोर। तो फंडामेंटल हार्मोनिक तो आपको सीधा सीधा दिख रहा है, फंडामेंटल स्लैश फर्स्ट हार्मोनिक, ठीक है। तो L is equals to lambda by four, तो लैम्डा आपका आ गया फोर एल के बराबर, तो फ्रिक्वेंसी आपकी फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी आ जाएगी v बाई लैम्डा, यानी कि v बाई फोर एल के बराबर, ठीक है। ये है आपकी फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी, ठीक है, जिसके बारे में हमने बात करी थी। दूसरा बात कर लेते हैं Pressure Wave के बारे में। तो Pressure Wave कैसी रहेगी भाई, जहां पर ये, अच्छा देखो डिस्प्लेसमेंट का नोड होगा वहां डिस्प्लेसमेंट का एंटी नोड, ये ओपन टू एटमॉस्फेयर है तो यहां पर इसका नोड बन जाएगा। तो नोटिस कीजिएगा Pressure Wave और हमारी स्ट्रिंग वाली वेव बिल्कुल आइडेंटिकल है, ठीक है। तो this is the pressure node and this is pressure anti node.
ठीक है, ये आपका प्रेशर का एंटी नोड। उम्मीद करता हूं आपको ये डायग्राम से बिल्कुल सारी बातें समझ में आ रही होंगी। ये वाला डायग्राम और फंडामेंटल हार्मोनिक का ये पहला डायग्राम देखिएगा, प्रेशर वाला बिल्कुल सेम बन रहा है, सेम बन रहा है कि नहीं बन रहा, ठीक है। तो सारी चीजें बिल्कुल सेम है, ठीक है। तो साउंड वाले केस में अब उम्मीद करता हूं आपको यहां तक की बात समझ में आ गई होगी। फंडामेंटल हार्मोनिक हमने लिख दिया, ठीक है। अब बात करते हैं एनथ हार्मोनिक की। देखो ये तो फंडामेंटल था, एनथ हार्मोनिक में ऐसे एन डब्बे बन जाते थे, तो यहां पर क्या मिलेगा, कुछ नया थोड़ी करेंगे यार, बहुत हो रहा है, ठीक है। चल भाई, तो अब बात करते हैं ऑड मल्टीपल of हार्मोनिक की, यानी कि टू एन प्लस वन, नंबर मुझे भी नहीं पता इसका, शायद एनथ नंबर होगा, जो भी है, two n plus one harmonic, ठीक है, या फिर एनथ ओवरटोन। बस ये याद रखिएगा, एन की वैल्यू जीरो से शुरू करना, ठीक है। तो फंडामेंटल हार्मोनिक के लिए जीरो तो ओवरटोन हो जाएगा, मतलब कोई ओवरटोन नहीं है, ठीक है। चले यार, तो मैंने कहा फ्रीक्वेंसी अब क्या करेंगे sir, L is equals to length किसके बराबर हो जाएगी, two n plus one lambda by four के बराबर, ठीक है। पहला था lambda by four, two n, three lambda by four, five lambda by four, इसके बराबर। तो लैम्डा क्या हो जाएगा सर, लैम्डा हो जाएगा four L divided by two n plus one. तो फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगा, मैंने कहा फ्रिक्वेंसी होता है v बाई लैम्डा, तो two n plus one V by four L, ठीक है। सेम वही फॉर्मूला आया जो आपका पहले आता था, यहां पर कोई भी अंतर नहीं आया है, ठीक है। बस एक डिफरेंस है, यहां पे v क्या लोगे, स्पीड of साउंड लोगे, स्पीड of Wave की जगह, मतलब स्ट्रिंग की जगह। तो v की वैल्यू रख देना, तो v is equals to under root B by rho या फिर under root gamma P by rho, ठीक है। बस इतना सा अंतर कर देना और कुछ भी अंतर नहीं आया, कैसा भी एक रत्ती भर का भी अंतर नहीं आया यार। तो कहने का मतलब यह है, अगर आपने स्ट्रिंग में आपने Standing Wave पढ़ ली तो साउंड में भी Standing Wave आपकी हो गई, पूरा का पूरा एक साथ आपका निपट गया। तो अलग अलग करके नहीं पढ़ते हैं, ठीक है, दोनों एक साथ पढ़ते हैं। क्लियर है यहां तक की बात, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को? चल यार, तो मुझे लगता है कि यहां तक की बात आप सभी को समझ में आ रही होगी क्या हम करना चाह रहे हैं, ठीक है। एक और बस छोटी सी चीज बताना चाहूंगा, एक एंड करेक्शन, ठीक है। साउंड के केस में होता है ये, क्या होता है, आपकी जो ट्यूब है, लेट अस से मैंने कहा ये ओपन एंड ट्यूब है, यहां पर आपका एंड बंद है और यहां पर आपका ओपन है, ठीक है, ये एंड क्लोज्ड है। तो मैंने कहा सर यहां पर जो प्रेशर का हम Wave बनाते थे ऐसा बनाते थे। रियल लाइफ में जब आप प्रेशर का नोड बनाते हैं तो जो थोड़ा सा बाहर आता है, सेंटर से थोड़ा सा बाहर आता है, ठीक है, इसी को हम बोलते हैं एंड करेक्शन। मतलब क्या, लेंथ थोड़ी सी बढ़ जाती है। इसकी वैल्यू कितनी है, ई की वैल्यू होती है 0.6 R, where R is the radius of this pipe. अगर सवाल में कुछ नहीं बोलता है, अगर सवाल में कुछ नहीं बोलता है तो बस कुछ नहीं करना, आपको सेम वही चीज, सारी की सारी चीजें सेम रखनी है, ठीक है, एंड करेक्शन नहीं करना। अगर बोल देता है जैसे इस वाले केस में तो एल की वैल्यू, ठीक है, अब आप क्या लोगे तो भैया एल प्लस ई ले लेना, ठीक है, जैसे lambda by four is equals to L plus E, इतना सा काम कर देना। तो जहां जहां एल था वहां वहां एल प्लस ई से रिप्लेस कर देना, ठीक है, जहां जहां एल था वहां वहां एल प्लस ई से, और पुराने उस वाले केस में जब दोनों एंड से ओपन था तो एल प्लस टू ए से रिप्लेस कर देना, ठीक है। चलिए अब न्यूमेरिकल्स की बारी है, अब न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं और एक एक सवाल को सॉल्व करके देखते हैं कि Standing Wave से सवाल कैसे बनते हैं और उनको अप्रोच कैसे करते हैं, उनको सॉल्व कैसे करते हैं, ठीक है। यहां तक की थ्योरी समाप्त हो गई, अब आपकी Standing Wave की थ्योरी बिल्कुल खत्म है, अब आपको सारे के सारे सवाल आप पर बनेंगे, ठीक है। चले यार पहला सवाल देखिएगा क्या बोल रहा है, the two nearest harmonics of a tube closed at one end and open end other end are. अच्छा सर ट्यूब दोनों एंड पर बंद होती तो, मैंने कहा तो फिर फूकेगा कहां से, ठीक है, तो दोनों एंड क्लोज्ड और धागा दोनों एंड ओपन वाला सीन नहीं है, कहीं कभी दिमाग में आ जाए सर दोनों एंड पे धागा ओपन होता, अबे धागे को टिकाएगा किस पे, ठीक है, ऐसे सवाल मत करना। चले यार, तो दो नियरेस्ट हार्मोनिक दिए हुए हैं, close at one open end are, ठीक है, what is the fundamental frequency of the system. अच्छा इसने ये नहीं बोला कि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी दे रहा हूं मैं, इसने बोला है two nearest harmonic, the two nearest harmonics of a open, एक एंड पर ओपन है दूसरे एंड पर क्लोज्ड है। तो यार ये तो हमने ऑड हार्मोनिक वाला सीन में पता है ना, तो यहां कौन सा वाला सीन मिलता है सर, यहां तो जो सीन मिलता है वो ऑड हार्मोनिक्स मिलते हैं। मतलब क्या, अगर मुझे यहां पर थर्ड हार्मोनिक दिया होगा तो फिफ्थ हार्मोनिक देगा, ठीक है, ऐसे वाले हार्मोनिक वाला सीन होता है सर ये तो, ठीक है। अब लेकिन ये नहीं बोला कि मैंने फंडामेंटल और थर्ड दिए हैं, उसने बोला हो सकता है थर्ड और फिफ्थ दिए हो, हो सकता है फिफ्थ और सेवंथ दिए हो, ठीक है। मतलब क्या, मुझे पता है इसके अंदर जो फ्रिक्वेंसी होती है एन ऑड मल्टीपल की फ्रीक्वेंसी होती है two N plus one V by four L. मुझे क्या चाहिए, फंडामेंटल हार्मोनिक चाहिए। मैंने कहा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होती है सर, वी बाई फोर एल, ठीक है। अब एक बात बताना, तुमको सब कॉन्जिक्यूटिव दिए हैं, मतलब क्या सर, अगर three V by four L दिया है तो सर पहला मैंने दे दिया three V by four L, दूसरा दे दिया sir five V by four L. मैंने कहा हाँ यार, तो यार यहां से थ्री वी और या five V by four L, seven V by four L, कुछ भी हो सकता है। मैंने कहा अगर मुझे यहां से वी बाई फोर एल निकालना है, क्या मैं एक काम करूं, दोनों को आपस में माइनस कर दूं, तो जब मैं फाइव में से थ्री माइनस करूंगा तो क्या मिल जाएगा सर, वी बाई ट्वेल्व मिल जाएगा, वी बाई ट्वेल्व मिल जाएगा, two V by four L, ठीक है। तो मैंने कहा उसका आधा और कर देंगे। तो जरा देखिएगा, मैंने कहा जो भी हो, fundamental of, fundamental of two N plus one minus fundamental of two N minus one, इससे एक ज्यादा और एक कम, ठीक है, क्या मिल जाएगा? मैंने कहा sir two N plus one V by four L minus, मैं तो देखो गणित में अब लिख के दिखा रहा हूं, नहीं तो तुम्हारा सॉल्व तो कब का हो चुका है, ठीक है। ये क्या मिल जाएगा sir, two times of V by four L, और फंडामेंटल क्या हो जाएगा, ये चाहिए वी बाई फोर एल, तो ये क्या है दो सौ साठ माइनस दो सौ बीस, तो वी बाई फोर एल की वैल्यू आ जाएगी चालीस बाई दो यानी कि बीस हर्ट्ज, ठीक है। ये आ गई फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी, ठीक है, ये आपका आ गया फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी। हो गया सॉल्व, कोई मुश्किल तो नहीं हुई यार, चल भाई, ठीक है, ठीक है। If we study vibration of an uh, pipe open end both ends, which of the following statements is not true? कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? दोनों एंड पर ओपन है पाइप, ठीक है। Open end will be anti node, ठीक है, अगर कुछ नहीं बात कर रहा मतलब प्रेशर के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। Odd harmonics of the fundamental frequency will be generated, नहीं भाई यही वाला नॉट ट्रू आ गया, ठीक है, तो ये हमारा आंसर आ गया। ऑड हार्मोनिक नहीं, अगर दोनों एंड से ओपन है ना तो ये तो सारे हार्मोनिक मिलने चाहिए थे, ठीक है। Open end will be antinode, ये बात सही है, चलो डिस्प्लेसमेंट के लिए बात कर रहा है। All harmonic fundamental frequency will be generated, ये भी सही है। Pressure change will be maximum at both ends, ठीक है, pressure change will be maximum at both ends, नहीं प्रेशर एंड तो मिनिमम होगा, तो ये भी आंसर है, ठीक है। इज नॉट ट्रू नहीं है, ये आर वाला हो जाएगा, ठीक है, ये भी आंसर हो जाएगा प्रेशर एंड, ठीक है, क्योंकि यहां पर प्रेशर एंड मैक्सिमम नहीं होगा, प्रेशर चेंज क्या हो जाएगा, मिनिमम होगा, ठीक है। चलो तो ओपन एंड ये आ जाएगा। चल अब अगला सवाल देखना यार क्या बोल रहा है, the fundamental frequency of an open organ pipe is equals to third harmonic of a closed organ pipe. अब कई बार ऐसे सवाल आते हैं, fundamental frequency open organ pipe की सेम है, एक ओपन ऑर्गन पाइप ले लेता हूं यहां पर, ओपन ऑर्गन पाइप मतलब ऐसा पाइप है, ठीक है, दोनों साइड से ओपन है, इसकी फ्रीक्वेंसी थर्ड हार्मोनिक के of a closed organ pipe, ठीक है, क्लोज्ड ऑर्गन पाइप यानी कि एक ऐसा पाइप है जिसको एक एंड से मैंने बंद कर रखा है, ठीक है। अच्छा, इसकी फंडामेंट, इसकी दोनों की लेंथ तो अलग अलग है, लेट अस से इसकी लेंथ L1 है, इसकी लेंथ L2 है, ठीक है। इसकी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, वी बाई टू एल हो गई, टू एल वन लिख देता हूं। और ये जो फ्रीक्वेंसी है it is same as third harmonic. Third harmonic क्या हो जाता है, three V by four L two. बस ये याद रख लेना यार, थर्ड हार्मोनिक मतलब three V by V by four L इसका फंडामेंटल होता है, तो three V by four L, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर जो वेव बनती है वो ऐसी बनती है थर्ड हार्मोनिक में, ठीक है, और यहां की फंडामेंटल हार्मोनिक की वेव ऐसी बनेगी, ठीक है। तो बस ये याद रख लेना। चलो यार, F1 और F3 बराबर हैं, तो क्या हो जाएगा, V by two L one is equals to three V by four L two, ठीक है। If the length of closed pipe is 20 centimetre, ये 20 सेंटीमीटर दिया हुआ है, और length of open organ pipe L two दे रखा है, ठीक है। वी से वी तो उड़ाई दो, तो टू एल वन, एक टू उड़ा दो, तो L one is equals to two L two by three, two into twenty by three, forty by three centimetre आ जाएगा, ठीक है। ये लेंथ आ जाएगी फोर्टी बाई थ्री मतलब थर्टीन पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है। ये आंसर आ गया। चल भाई अगला सवाल देखना यार, क्या बोल रहा है यहां पर। तो बोला हुआ है कि second overtone of a pipe, open organ pipe has the same frequency as the first overtone. Second overtone मतलब of an open organ pipe. Open organ pipe का मतलब होता है दोनों एंड पर ओपन है, इसी को हम ऑर्गन पाइप भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये वही चीज है यार, ऐसा नहीं कुछ अलग हो गया है। सेकंड ओवरटोन मतलब थर्ड थर्ड हार्मोनिक, ठीक है, और has the same frequency as the first overtone of a closed pipe. Closed pipe मतलब एक एंड से, तो सेकंड ओवरटोन मतलब ये भी थर्ड हार्मोनिक ही हो गया, ठीक है। बस ये चीज याद रख लेना। यहां पर सर कैसे, मैंने कहा अरे यार सिंपल सी बात है, अगर आपका पाइप दोनों एंड पर ओपन है, इसका सेकंड ओवरटोन, तो फर्स्ट ओवरटोन मतलब सेकंड हार्मोनिक, सेकंड ओवरटोन मतलब थर्ड हार्मोनिक, तो ऐसे तीन डब्बे बनेंगे, ठीक है। और एक एंड से अगर आपने पाइप को बंद कर दिया तो यहां पर फर्स्ट हार्मोनिक बनेगा एक, ठीक है, और फिर कैसा बनेगा फर्स्ट हार्मोनिक, उसके फर्स्ट ओवरटोन मतलब थर्ड हार्मोनिक, क्योंकि यहाँ पे ऑड मल्टीपल ही मिलते हैं सिर्फ, तो ये मिलेगा, ठीक है। Of an closed organ pipe L metre long, तो length of open pipe will be, आपको इस वाले पाइप की लेंथ निकालनी है, तो मैंने कहा इसकी लेंथ स्मॉल एल बोल दूं, ठीक है। अब जरा बताना स्मॉल एल किसके बराबर होगा, मैंने कहा यार थर्ड हार्मोनिक है तो frequency will be equals to three times V by two L, और यहां पर क्या हो जाएगा, ये थर्ड ओवरटोन है, थर्ड हार्मोनिक इसका भी है, तो three times V by four capital L, दोनों को बराबर कर दो, तो three V by two L is equals to three V by four capital L. Three से थ्री, वी से वी उड़ गया, ये टू बन गया, small L is equals to two times capital L. ठीक है, आंसर आ गया आपका ऑप्शन बी। क्लियर है? चल यार, सवाल बड़े ही आसान होते हैं, बस सोचने की देर है ऐसे सवालों में। तो क्या करें अब, अगला सवाल देखिएगा। Standing waves are produced in a 10 metre long stretched string, ठीक है, 10 मीटर लंबी स्ट्रेच्ड स्ट्रिंग है। इफ स्ट्रिंग 5 सेगमेंट्स, ठीक है, Wave Velocity दे रखी है, फ्रीक्वेंसी पूछी है, जरा देखना। अब आपको सवाल में सारी इंफॉर्मेशन तो दे दी, ठीक है, कुछ नहीं बोलेगा तो ऐसे ही मानना, ठीक है, दोनों एंड पर फिक्स्ड है। If the string vibrates in 5 segments, 5 segment में वाइब्रेट कर रही है, मतलब फिफ्थ हार्मोनिक दे दिया, 1 2 3 4 और ये 5, ठीक है, तो हार्मोनिक दे दिया 5। तो मैंने कहा फ्रीक्वेंसी क्या होती है सर? फ्रीक्वेंसी होती है N V by two L, तो five V by two L हो जाएगा फ्रीक्वेंसी की वैल्यू। आपको वेलोसिटी भी दे रखी है शायद, 10 मीटर लॉन्ग स्ट्रिंग है, ठीक है, एल दे दिया है, वेलोसिटी इज 20, 20 into five by two into ten metre, तो 5 हर्ट्ज आ जाएगी frequency, 5 hertz is the frequency. Clear है? चल भाई अगला सवाल देख, ठीक है, देख रहा है कितनी झटझट सवाल सॉल्व होते हैं। तो क्या बोल रहा है अगला सवाल? बोल रहा है कि wave of frequency 100 hertz is sent along a string towards a fixed end. When this wave is travels back after reflection, a node is formed at distance 10 centimeter from fixed end. देख अब तुझे घुमाने की कोशिश करी कि यार मैंने एक वायर है यहाँ पे फिक्स्ड एंड है, ठीक है, एक वेव को यहां से फेंका है, फ्रीक्वेंसी दे दी 100 हर्ट्ज और बोल रहा है यहां कहीं 10 सेंटीमीटर दूर जाकर के नोड पर, यहां पर नोड बन रहा है, ठीक है, मतलब ये वेव कैसी रही होगी, ऐसी वेव बनी होगी, Standing Wave ऐसी बन रही होगी, ठीक है। तो लैम्डा बाई टू की वैल्यू दे दी आपको 10 सेंटीमीटर, लैम्डा बाई टू आपको दे दिया है 10 इंटू टेन की पावर माइनस टू, ठीक है। From the fixed end the speed of incident and reflected wave, speed पूछी है, मैंने कहा लैम्डा कितना निकल आएगा, टू इंटू टेन की पावर माइनस वन मीटर, ठीक है। और मैंने कहा फ्रीक्वेंसी क्या होती है, we by lambda के बराबर, ठीक है, तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, ठीक है। आपको अब ये नहीं सोचना कि सर ये कौन सा हार्मोनिक है, आप तो सीधा सीधा बस वेवलेंथ अगर आपकी पता चल गई तो फिर तो आप सीधा सीधा इसी से निकाल सकते हो। तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी, लैम्डा इंटू फ्रीक्वेंसी, लैम्डा आपका है टू इंटू टेन की पावर माइनस वन इंटू हंड्रेड, तो आ जाएगा ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड।
ऑप्शन सी आंसर आ गया। ठीक है, तो सवाल में ऐसे भी घुमा फिरा करके देने की कोशिश करता है कि बोल देगा थर्ड हार्मोनिक इधर बन रहा है, थर्ड नोड इधर है, फोर्थ नोड इधर है, या नोड की पोजीशन दे दे या पूछ ले। ठीक है, तो कई बार ऐसा भी कर लेता है। क्या बोल रहा है, closed organ pipe is excited to support third overtone. ठीक है, अच्छा क्लोज्ड ऑर्गन पाइप है तो जरा ध्यान दीजिएगा, क्लोज्ड एट वन एंड, तो मैंने कहा थर्ड ओवरटोन, देख थर्ड ओवरटोन मतलब फर्स्ट ओवरटोन मतलब थर्ड हार्मोनिक, सेकंड ओवरटोन या तो टू एन प्लस वन से कर ले। ठीक है, तो टू एन प्लस वन, तो two into three plus one यानी कि आपका हो गया सेवंथ हार्मोनिक। या एक एक करके गिन लेना कि फर्स्ट फर्स्ट ओवरटोन मतलब थर्ड हार्मोनिक, सेकंड ओवरटोन मतलब फिफ्थ हार्मोनिक और थर्ड ओवरटोन मतलब सेवंथ हार्मोनिक। ठीक है, it is found that the pipe has, अब बताना सेवंथ हार्मोनिक में कितने मिलते हैं, सेवन नोड, सात नोड सात एंटी नोड, नहीं सात नहीं, ठीक है, एन प्लस वन थर्ड क्या है, थर्ड ओवरटोन है ना, तो चार नोड और चार anti node, four node and four anti nodes. ठीक है, एन प्लस वन नोड और N plus one anti node मिलते थे ना। सर कैसे आपने पता किया, मैंने कहा मुझे ऐसे याद है, देख फर्स्ट हार्मोनिक में एक नोड और एक एंटी नोड, ठीक है, सेकंड थर्ड हार्मोनिक में ऐसा कुछ था। ठीक है, अब जरा देखना एक चीज, ये कौन सा है, फर्स्ट ओवरटोन। फर्स्ट ओवरटोन में क्या बोलूंगा, फर्स्ट ओवरटोन में दो नोड और दो एंटी नोड। ठीक है, सेकंड ओवरटोन में एक डब्बा और बढ़ जाएगा तो तीन नोड तीन ओवर नोड, तो एक एन प्लस वन मिलता था, तो मतलब क्या है, चार नोड और चार एंटी नोड थर्ड ओवरटोन में। ठीक है, डायग्राम बना के देख लेना ना यार। चल अब क्या है, tube has both ends open while B has one end, otherwise they are identical, ratio of fundamental frequency. नहीं अब तुम लोग करोगे ये, ठीक है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का रेशियो पूछ रहा है सीधा सीधा, वी बाई टू एल और वी बाई फोर एल का रेशियो। ठीक है, क्या आ गया, pipe open at both ends, fundamental frequency F है एयर में, pipe is vertically water so that half of it is in water, fundamental frequency is now. ठीक है, एक पाइप है, एक पाइप है जो कि दोनों एंड से ओपन है, इसकी फ्रीक्वेंसी एफ है। लेट अस से पाइप की लेंथ है आपकी एल, एल लेंथ का पाइप, फ्रीक्वेंसी क्या दे रखी है, फ्रीक्वेंसी दे रखी है एफ, एफ की वैल्यू क्या हो जाएगी, वी बाई टू एल के बराबर हो जाएगी। मैंने कहा ठीक है। अब इसने बोला है कि इसी पाइप को पानी में डिप कर दिया है सो that ये आधा पाइप जो है वो पानी के अंदर है। सेम यही पाइप आपने पानी के अंदर डिप कर दिया है सो that आधा पाइप जो है वो पानी के अंदर आ चुका है। तो ये अंदर आ चुका है, ये तो फिक्स एंड हो गया। अब बेसिकली क्या है, अब ये पाइप आपकी लेंथ क्या बच गई, आपका पाइप जो है वो सिर्फ आधी लेंथ में फिक्स है, तो आधी लेंथ में बताना क्या बनेगा, ठीक है। मैंने कहा यार क्या बन सकता है, fundamental frequency of the air column बतानी है, ठीक है। तो मैंने कहा फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी अब जो होगी this F dash is equals to V by four L, L की जगह क्या रख दूंगा, L by two, two V by four L, ये तो वी बाई टू एल ही आ गया वापस, सेम ही आ गया, सेम फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी एफ, ठीक है। तो यहां पर भी एफ थी, यहां पर भी एफ थी, लेंथ आधी हो गई लेकिन फ्रीक्वेंसी अभी, अब देखो ये क्लोज ऑर्गन पाइप बन गया ना, यहां पर क्या था आपका ओपन ऑर्गन पाइप, यहां पर आपका ऐसा बन रहा था, देख ऐसा बन रहा था, ठीक है। और अब यहां कैसा बन रहा है, ऐसा बन रहा है, ठीक है, क्लियर है। चल रेजोनेंस की बात करते हैं। तो रेजोनेंस कुछ और नहीं है, रेजोनेंस तब बोलते हैं जब एक्सटर्नल सोर्स की फ्रीक्वेंसी आपकी Standing Wave की फ्रीक्वेंसी से मैच कर जाए, ठीक है। तो frequency of external source, frequency of external source is equals to frequency of standing wave. जैसे अगर एक बच्चा झूला झूल रहा है, ठीक है, और झूला झूलते में आप पीछे से सुबह पुश कर रहे हो, ठीक है, लेकिन आप लगातार पुश नहीं कर रहे, आप कुछ टाइम इंटरवल के बाद पुश कर रहे हो, ठीक है। तो आइडियली आपको पुश कब करना चाहिए, जब बच्चा झूल के वापस आ रहा होगा तब आप उसको धक्का देते हो क्या? नहीं। क्या होता है, जब ये बच्चा झूल करके आगे जा करके वापस यहां आता है इस वाली कंडीशन में, ठीक है, तब आप इसको धक्का देते हो ना यहां पर। मतलब क्या, जितनी फ्रीक्वेंसी इस झूले की है, अगर आपके फोर्स की भी फ्रीक्वेंसी उतनी ही मैच कर जाए तो क्या होगा, झूला और तेज आगे जाएगा, ठीक है, वो क्या हो जाएगा, रेजोनेंस हो जाएगा। ठीक इसी तरीके से कोई भी वेव रेजोनेंस में तब आती है जब उस वेव की नेचुरल फ्रीक्वेंसी और मेरी फ्रीक्वेंसी मैच कर जाए। मेरे हाथ की फ्रीक्वेंसी जब इससे मैच कर गई, देखो रेजोनेंस में आ गया ये, ठीक है। और अगर मैं कहूं कि नहीं अभी मैंने फ्रीक्वेंसी कुछ भी रैंडम कर दी, क्या ये रेजोनेंस में देख बड़ा नहीं है, लेकिन फिर से अब देखना, फिर से मैं फ्रीक्वेंसी बढ़ाता जा रहा हूं। एक कंडीशन ऐसी आई जब ये दोबारा से क्या आ चुका है, दोबारा से रेजोनेंस में। क्यों? मेरे हाथ की फ्रीक्वेंसी, इस वाले हाथ की फ्रीक्वेंसी इसकी फ्रीक्वेंसी से मैच कर रही है, इसको हम कहते हैं रेजोनेंस। तो रेजोनेंस कुछ और नहीं है भाई, रेजोनेंस बस ये है कि आपके सोर्स की, जैसे कहता है ना कोई, अरे मेरी ट्यूनिंग उसके साथ बैठ रही है, रेजोनेट कर रहे हैं हम दोनों, ठीक है। क्या है ट्यूनिंग बैठने का मतलब क्या है, वो हम दोनों की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, हम दोनों की फ्रीक्वेंसी बिल्कुल मैच कर रही है, ठीक है, इसको हम कहते हैं रेजोनेंस। बस नाम फैंसी कर देने से कोई कहानी थोड़ी फैंसी हो जाती है, ठीक है। अब सवाल देख ले यार, क्या बोल रहा है यहां पर, एक स्ट्रिंग है, इसको स्ट्रेच किया है पॉइंट सेपरेटेड बाय 75 सेंटीमीटर, ठीक है, 75 सेंटीमीटर सेपरेटेड है। It is observe to have resonant frequencies of 420 hertz and 315 hertz. There are no other resonant frequencies in between. Lowest frequency निकालनी है, ठीक है। मतलब क्या, string stretch between two fix point, धागा आपका दो फिक्स पॉइंट के बीच में है, तो आपका अगर धागा ऐसा है तो याद है इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होती है सर, इसकी फ्रीक्वेंसी तो N V by two L होती है, ठीक है। तो उसने पहली फ्रीक्वेंसी दी कितनी सर, एफ वन दिया है यानी कि N V by two L, sir ये 420 हर्ट्ज, मैंने कहा ठीक है। और दूसरी फ्रीक्वेंसी कितनी दी है इसने, 315 हर्ट्ज दी है, ठीक है। तो एफ टू इसने दे दिया है लेटेस्ट से, और कॉन्जिक्यूटिव हार्मोनिक दिए, मतलब क्या, अगर ये थर्ड है तो ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है तो ये सिक्स्थ है, ऐसा हार्मोनिक दिए, तो ये क्या हो जाएगा N plus one V by two L. इसकी वैल्यू कितनी है सर, 315 हर्ट्ज है। मैंने कहा अब पूछ क्या रहा है, फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी पूछ रहा है। अब एक बात बताना, हर harmonic V by two L V by two L बढ़ रहा है। अगर मैं एफ टू में से एफ वन घटा दूं या एफ वन में से एफ टू घटा दूं, उससे फर्क नहीं पड़ता। दो कॉन्जिक्यूटिव हार्मोनिक को जब मैं माइनस करूंगा क्या बचेगा, खाली v by two L ही तो बचेगा। जैसे पहला 10 हर्ट्ज, दूसरा हार्मोनिक 20 हर्ट्ज, तीसरा हार्मोनिक 30 हर्ट्ज, चौथा हार्मोनिक 40 हर्ट्ज। मैंने कहा अब ऐसे, मैंने तुम्हें ये नहीं दिया पहला हार्मोनिक कितना है, मैंने कहा एक हार्मोनिक है 60 हर्ट्ज, दूसरा हार्मोनिक है 70 हर्ट्ज, तो बता देना फंडामेंटल कितना होगा। मैंने कहा इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होगा वही तो फंडामेंटल हो गया। तो सीधा सीधा 420 माइनस 315 यानी कितना हो गया 20 और 20 प्लस सेवन एट्टी फाइव है ना, 105 hertz. This is the fundamental, ठीक है। ऑप्शन डी आंसर आ गया। आप अब ये भी बोल सकते हो कौन कौन से हार्मोनिक होंगे, 105 का 3 गुना, तो थर्ड हार्मोनिक और ये फोर्थ हार्मोनिक दिया है मुझे, ठीक है। तो अब ये भी पता चल गया। चल यार अगला सवाल देखना भाई, क्या बोल रहा है, An air column closed at open uh, resonates uh, with a tuning fork with and the smallest length of the column is 50 centimeter, ठीक है। ट्यूनिंग फॉर्क कुछ नहीं होता भाई, एक एयर कॉलम है ऐसा, ट्यूनिंग फॉर्क ये है आपका, ठीक है। अब ये बोल रहा है कि इसके साथ रेजोनेट कर रहा है, मतलब इस ट्यूनिंग फॉर्क की फ्रीक्वेंसी इसकी फ्रीक्वेंसी के साथ मैच कर रही है, ठीक है। Resonates with a tuning fork when the smallest length of column, जब लेंथ सबसे छोटी होती है तो क्या होता है, ठीक है, लेंथ सबसे छोटी मतलब क्या, 50 सेंटीमीटर पर कर रहा है ये, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी दे रहा है ये आपको।
ठीक है, तो 50 सेंटीमीटर पर कर रहा है, चलो यार। फिर the next larger length resonating same focus, ठीक है। अब मैंने कहा यार अब बता, लेंथ बढ़ाऊंगा तो क्या होगा, फ्रीक्वेंसी कम होती जाएगी, नहीं फ्रीक्वेंसी कम नहीं होगी, बेसिकली लेंथ बढ़ाऊंगा तो ये आपकी ये चीज बढ़ती जाएगी, ठीक है। अब जरा देखते हैं, और अब हायर फ्रीक्वेंसी पे मैच करेगा, तो मैंने कहा फर्स्ट फ्रीक्वेंसी कितनी होगी, V by four L one, और वी तो उतना ही रहने वाला है। अब three V by four L two के साथ मैच कर जाए। सर ये आप कैसे सोच रहे हो? मैंने कहा सोचने मेरी बात, ठीक है। फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी पहले यहां पर थी, पहले इसकी फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी पे मैच कर रहा है, मतलब क्या आपका कुछ ऐसा इसके अंदर Standing Wave बन रही है, ठीक है। अच्छा, अब जैसे ही आपने क्या किया, अब इसकी लेंथ बढ़ा दी, तो भैया Standing Wave बिगड़ गई होगी फिर से, ठीक है। अब रेजोनेट नहीं करेगा थोड़ी देर में। अब बताना ये दोबारा रेजोनेट कब करेगा, ठीक है। मैंने कहा सर जब मैं इसको नीचे लेता जा रहा हूं तो एक कंडीशन ऐसी आएगी, एक कंडीशन ऐसी आएगी जब इस फ्रिक्वेंसी का थर्ड हार्मोनिक के लेंथ के बराबर हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे ऑड हार्मोनिक ही अलाउड है। तो सर अब ये जो लेंथ है एल मान लेता हूं, तो एल लेंथ पर अब कैसा बनेगा, अब ऐसा बन जाएगा कि सर यहां पर आकर के ऐसा, यहां पर आकर के ऐसा। तो बताओ ये कौन सा हो गया, थर्ड हार्मोनिक मैच कर गया, ठीक है। तो मैंने कहा 50 three V by four L, L one की जगह एल लिख देता हूं, और ये 50 सेंटीमीटर दिया है मुझे, ठीक है। वी से वी तो उड़ाई दो, one by four into fifty, three by four into L, L की वैल्यू आ गई डेढ़ सौ सेंटीमीटर, ठीक है, डेढ़ सौ सेंटीमीटर। या आप ऐसा सोच सकते थे फ्रिक्वेंसी तो चेंज करी नहीं आपने ऑसिलेटर की, तो मतलब फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं करी तो वेवलेंथ भी चेंज नहीं हुई, स्पीड भी चेंज नहीं हुई। अब वेवलेंथ चेंज नहीं हुई तो पहला लैम्डा बाई टू, दूसरा थ्री लैम्डा बाई टू, ठीक है। अरे यार अब इसको वर्बली भी तो सॉल्व कर सकते थे कि सर ये वाली लेंथ आधा डब्बा बनता है तो कितना होता है ये लेंथ, लैम्डा बाई टू, तो ये कितना लेंथ बनेगा, थ्री लैम्डा बाई टू, तो सर डेढ़ गुना पे काम बन जाएगा। तो पचास के बाद डेढ़ सौ पे मिलेगा, फिर ढाई सौ पर मिलेगा, फिर साढ़े तीन सौ पर मिलेगा, एंड सो ऑन, ठीक है। चल भाई अब कुछ सवाल आपको होमवर्क में दे रहा हूं, आप इजीली मुझे लगता है कर सकते हैं, ठीक है। चलो अगला है सोनोमीटर। सोनोमीटर कुछ नहीं होता है, बड़ा ही सिंपल सा डिवाइस, नाम फैंसी कर रहा है बस और कुछ भी नहीं कर रहा है। सोनोमीटर क्या है, एक इस तरीके का डिवाइस है, ठीक है। ये आपका प्लेटफॉर्म टाइप का एक टेबल मान लो, ठीक है। इस टेबल पर आपने यहां पर एक कोई ब्रिज रख, इसको हम ब्रिज बोलते हैं, ठीक है। एक ब्रिज मैंने यहां रख दिया, और इन दोनों ब्रिजेस के बीच में हमने एक वायर कनेक्ट कर दिया, ठीक है, और यहां से मैंने एक पुली की हेल्प से यहां पर ये रख दिया, ठीक है, ये पुली फिक्स है। इसी को हम कहते हैं सोनोमीटर वायर। ये अरेंजमेंट जो है ना, ये दीवार है, दीवार से बंधा होता है, ठीक है, इसको अरेंजमेंट को हम कहते हैं सोनोमीटर। ये जो ब्रिजेस हैं इनको हम बोलते हैं ब्रिज। इनको हम आगे पीछे सरका सकते हैं, इनको हम आगे पीछे सरका सकते हैं। तो सोनोमीटर वायर में बेसिकली ये चेक किया जाता है कि फंडा ये फ्रिक्वेंसी कितनी है, ठीक है। अब यहां पर अलग अलग मासेस रखे जाते हैं। मासेस रख के क्या करोगे आप सर, अलग अलग मास रख करके आप टेंशन चेंज करते हो, तो टी की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, एम जी के। और यहां पर आप एक ऑसिलेटर से, एक ऑसिलेटर से इसके अंदर वाइब्रेशन क्रिएट करने की कोशिश करते हो, ठीक है। तो जिस फ्रिक्वेंसी, ये फ्रिक्वेंसी है एफ नॉट, ठीक है, ये वायर है, तो एफ नॉट की वैल्यू क्या हो जाएगी फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी में, वी बाई टू एल, और वी क्या हो जाएगा one by two L under root T by mu, ठीक है, under root T by mu. बस इतना सा कहानी है सोनोमीटर की। तो एक आध चीज दे देगा तुमसे, दो तीन चीज पूछ लेगा, मतलब बाकी चीज देगा, एक चीज पूरी पूछ लेगा, ठीक है। हो सकता है टेंशन पूछ ले, हो सकता है म्यू पूछ ले, हो सकता है लेंथ पूछ ले, हो सकता है फ्रिक्वेंसी पूछ ले, कुछ भी पूछ सकता है, वो सवाल पर डिपेंड करता है। बट ये है सोनोमीटर। तो सोनोमीटर कुछ और थोड़ी है यार, ये तो बड़ा आसान हो गया, फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी है, क्योंकि भैया फंडामेंटल हार्मोनिक है, ठीक है। तो ये गिटार की स्ट्रिंग ही है, बस सोनोमीटर और क्या है, कुछ नहीं यार, ठीक है। बस अब नाम फैंसी कर देगा, ये ब्रिज बोल देगा। अब ब्रिज के बीच की लेंथ ये रही यार, this is the length between the bridges, तो वही आपकी वायर की लेंथ हो जाएगी, ठीक है। कोई दिक्कत तो नहीं यार। अब पता है क्या करता है, कई बार वर्ड यूज करता है वैक्सिंग एंड वेनिंग, ठीक है। वैक्सिंग का मतलब क्या होता है, वैक्सिंग का मतलब है इसके ऊपर हमने कोई वैक्स लिया और चिपका दिया, तो वैक्स चिपकाने से क्या होता है, वैक्स मतलब जो आपकी मोमबत्ती है, मोमबत्ती घिस दी, ठीक है। तो वैक्सिंग करने का मतलब है कि वो म्यू बढ़ाना चाह रहा है, मास पर यूनिट लेंथ बढ़ाना चाह रहा है, ठीक है। और वेनिंग का मतलब क्या होता है, वेनिंग का मतलब होता है म्यू कम कर देना। वेनिंग का मतलब है ब्लेड लिया और ब्लेड से ऐसे खुरच दिया इसको, तो खुरचने का मतलब क्या हो गया, वो वेनिंग हो गया, ठीक है। तो वैक्सिंग से म्यू बढ़ता है, वेनिंग से म्यू कम होता है, बस इतनी सी कहानी है। कई बार ऐसा फैंसी नाम यूज करता है कि वैक्सिंग करने पर यह हुआ, ठीक है, तो घबराना नहीं है भाई। चल सवाल देख ले यार क्या बोल रहा है। तो सवाल बोल रहा है wire of length L mass per unit length, देख म्यू दिया है आपको, ठीक है, is put under the tension, tension दिया है। Now two consecutive frequencies that resonates are 420 और 490, एल इज इन मीटर्स, आपको लेंथ पूछ ली, देख मैं वही बोल रहा था। जैसे ही मैंने तुझे 420 और 490 हर्ट्ज दिया, क्या तुझे फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी दिखने लगी?
ठीक है। मैंने कहा सर 420 और 490, सर मुझे पता है कि सिंस ट्यूनिंग फॉर्क में तो ये, अ, क्या कहते हैं, ये तो सोनोमीटर वायर तो सेम कांस्टेंट उस पर रहता है, ठीक है, मतलब क्या ये तो दोनों एंड से फिक्स रहता है, तो यहां पर सर फ्रीक्वेंसी होती है n times V by two L, ठीक है। तो सर पहला मिलेगा एन पे, फिर दूसरा मिलेगा एन प्लस वन, तीसरा मतलब V by two L, two V by two L, three V by two L. तो मैंने कहा फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, V by two L which is equals to nth frequency minus n minus one की फ्रीक्वेंसी। तो जरा बताना 490 में से आपने अगर 420 माइनस कर दिया तो आपको फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी मिल गई है 70 हर्ट्ज है, ठीक है। अगर आपको फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी पता चल गई है, क्या निकालना है, एल निकालना है, V by two L is equals to seventy, V की value under root T by mu से पता चल जाएगी, तो L is equals to V upon one forty, चलो one upon one forty under root T by mu, tension दिया है 540, ठीक है, डिवाइडेड बाई म्यू क्या है six point six into ten की पावर माइनस थ्री, ठीक है, नौ छिक चौवन, टेन की पावर थ्री जाएगा तो टेन की पावर फोर हो जाएगा, तो थ्री इंटू टेन की power two divided by one forty, एक जीरो से एक जीरो खत्म हो गया, thirty by fourteen, fifteen by seven, two point something कुछ आएगा, ठीक है, टू पॉइंट वन कुछ मार्क कर दो, एक ही ऑप्शन है, ठीक है। चले यार, लेंथ ऑफ वायर इज इतना, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी इतना है, what should be press so fundamental frequency becomes 180 hertz, ठीक है। खुद से सॉल्व कर सकते हो, ये सवाल नाम बदल देगा लेकिन कुछ भी बदल नहीं रहा है, तो आपको अब जब भी Standing Wave के सवाल पूछेगा बस नाम नए नए रख रख के आपसे सवाल पूछने की कोशिश करेगा और सवाल आप बड़ी आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए यार, क्या बोल रहा है, N1, N2, N3 fundamental frequency of तीन सेगमेंट्स, ठीक है, in which a string is divided, original fundamental frequency is given by, ठीक है। मैंने कहा यार अगर मैंने तीन सेगमेंट में एक वायर को तोड़ा है, ठीक है, मैंने एक वायर को तीन सेगमेंट में तोड़ दिया, लेट अस से L1, दूसरा है L2 और तीसरा है L3। इसकी फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी है N1, इसकी है N2, है N3, ठीक है। तो N1 क्या हो जाएगा, V by two L one, ये क्या हो जाएगा N2, N2 is equals to V by two N two.
two L two और एन थ्री हो जाएगा V by two L three, ठीक है। ये तीनों की फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी है। अब मैंने कहा टोटल क्या हो जाएगा fundamental frequency, V by two times of L one plus L two plus L three, ठीक है। एल वन को यहां से क्या लिख सकता हूं, V by two N one. चल जा यार, शायद अंदर से बंद करनी पड़ेगी, शायद और थोड़ा स्लो हो रहा है। चल भाई, तो V by two N one ये कितना हो जाएगा, L two V by two N two, L three V by two N three, ये कुछ हो गए, ठीक है। तो यहाँ पे छाप देता हूँ V by two V by two N one V by two N two V by two N three, ठीक है। ये खत्म हो गया टू से टू सब जगह, इसको इधर भेज दो, इसको इधर भेज दो, तो V by N, V by N one, V by N two plus V by N three, तो one by N is equals to one by N one plus one by N two plus one by N three. Answer आ गया आपका ऑप्शन ए, सॉल्व हो गया सवाल, ठीक है। चल यार अगला, a stretched string resonates with a tuning fork of frequency इतना when length is 0.5, the length of required to vibrate, ठीक है, with a tuning fork इतना नहीं करवाऊंगा ये। अब तुम सवाल समझदार हो, खुद से कर सकते हो एक एक सवाल, ठीक है। सारे के सारे सवाल सेम ही प्रिंसिपल पर बेस्ड हैं। अब बात कर लेते हैं हम लोग रेजोनेंस ट्यूब की। अगेन रेजोनेंस ट्यूब कुछ और नहीं है, बड़ा ही इजी कॉन्सेप्ट है, नाम फैंसी फिर से कर दिया है। एक इस तरीके की ट्यूब है, ये साउंड के लिए यूज होती है। एक इस तरीके की ट्यूब है जिसके अंदर का वाटर लेवल मैं यहाँ पे एक दूसरी ट्यूब से मैनेज करता हूं, ठीक है। सर कैसे मैनेज करते हैं? बेसिकली जो वाटर लेवल यहां पर होगा वही वाटर लेवल यहां पर होगा। अब इसमें से पानी ऐड करके या माइनस करके या ट्यूब को ऊपर नीचे करके हम यहां पर वाटर को लेवल को एडजस्ट करते हैं, ठीक है। और जैसे ही वाटर लेवल को एडजस्ट करते हैं तो भाई यहां पर क्या होता है, आपका एक कोई ट्यूनिंग फॉर्क होगा, उस ट्यूनिंग फॉर्क की फ्रीक्वेंसी के साथ यहां पर हम यहां पे Standing Wave जनरेट करने की कोशिश करते हैं। जैसे ही Standing Wave जनरेट होती है, देखो यार पहले आपको लो आवाज सुनाई देगी, ठीक है।
Standing wave basically वो कंडीशन है जो कि कोई भी पाइप, कोई भी इवन हर चीज की एक रेजोनेटिंग फ्रिक्वेंसी होती है, हर चीज की एक Standing Wave होती है। ये वो Wave है, वेवलेंथ है या वो फ्रिक्वेंसी है जो कि कोई भी ऑब्जेक्ट या Wave प्रिफर करता है, ठीक है, जिसमें ये क्या करता है, अपने आप वाइब्रेट करने लगता है। इसीलिए बोला जाता है अर्थक्वेक रेसिस्टेंट बिल्डिंग्स। वो क्या है, वो वो बिल्डिंग्स है जिनकी नेचुरल फ्रिक्वेंसी अर्थक्वेक की फ्रिक्वेंसी से मैच ना करे तो वो रेजोनेट नहीं करेंगी। अगर किसी बिल्डिंग की फ्रिक्वेंसी अर्थक्वेक की फ्रिक्वेंसी से मैच कर जाए तो वो ज्यादा रेजोनेट करेगी, वो ज्यादा डैमेज होगी, ठीक है। चले यार, तो अब जरा यहां पर ध्यान देना, मैंने कहा सीधा सीधा वही फॉर्मूला लगाओ ना यार, F is equals to V by four L, fundamental harmonic. बस अब आप यहां पर L चेंज करते जाएंगे और आपका फ्रिक्वेंसी बदलता जाएगा, बाकी सारी चीजें बदलती जाएंगी। तो ये है आपका रेजोनेटिंग ट्यूब, ठीक है। नाम फैंसी कर दिया, ये तो हम अभी भी सॉल्व कर रहे थे थोड़ी देर पहले, ठीक है, नाम फैंसी कर दिया है और कुछ भी चेंज नहीं किया है। चल यहां देखना यार, सवाल में क्या बोल रहा है, तो बोला हुआ है in resonance tube experiment when tube is filled with water up to height of 17 centimetre from bottom, ठीक है, रेजोनेटिंग ट्यूब है, ट्यूब को हमने 17 सेंटीमीटर तक फिल किया है फ्रॉम बॉटम, ये दिया है 17 सेंटीमीटर, ठीक है। It resonates with a given tuning fork, ठीक है, when the water level is raised to the next, the next resonance, ठीक है, occurs at 24.5। देखो यार यहां पर एफ नॉट पे फ्रीक्वेंसी कर रहा है, रेजोनेट कर रहा है, मैंने कहा ठीक है मान लेता हूं। अब इसने क्या किया, वाटर लेवल को बढ़ा दिया, ठीक है, यहां से बढ़ा करके यहां तक ले आया। तो थोड़ी देर के बाद जब यहां से यहां पर लेकर के आया तो दोबारा रेजोनेंस शुरू हो गया। अच्छा ये रेजोनेंस कब शुरू हुआ होगा? मैंने कहा पहले Wave कैसी बन रही होगी इसके अंदर, सर पहले Wave ऐसी बन रही होगी। मैंने कहा कुछ भी Wave हो सकती है, लेकिन इतना पता है मुझे ऐसा वाले कंडीशन होगी, ठीक है। सोचो इसके बाद पहले ही ऐसे कुछ था, मैंने कहा मुझे ऊपर वाले के बारे में नहीं पता, कुछ भी हो सकता है, लेकिन मैंने कहा यार जब मैं इसको लेवल को बढ़ाऊंगा, देख पहले बीच में यहां पर रेजोनेंस था तो यहां पर Standing Wave बन रही थी, अब मैंने कहा ऊपर जब गया तो एक कुछ कम हो गया होगा, तो दोबारा रेजोनेंस कब मिलेगी, जब मैं जब मैं लैम्डा बाई टू डिस्टेंस जाऊंगा तो फिर दोबारा वाला मिलने लगेगा। क्या ये बात समझ में आई? ठीक है, मतलब क्या है, आप सोचना मेरी बात, ठीक है, इस तरीके से इमेजिन करो आपकी रेजोनेंस हो रही थी, मैंने कहा ऐसी हमारी ये क्वेश्चन बन रही, ऐसी कुछ वेवलेंथ थी, शेप ऐसा था, ठीक है। मैंने कहा पहला रेजोनेंस कब मिल रहा था, जब मेरा वायर यहां तक था, ठीक है। अब मैं इस वायर को जब यहां पर लेके जाऊंगा तभी तो रेजोनेंस मिलेगा। मैं इस बार लेंथ चेंज कर रहा हूं, फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं कर रहा हूं। फ्रिक्वेंसी चेंज नहीं करी तो उसकी फंडामेंटल फ्रिक्वेंसी चेंज हो नहीं रही, वेलोसिटी चेंज हो नहीं रही, तो Standing Wave तो वैसी की वैसी ही है, ठीक है, बस वायर की लेंथ बदल रहा हूं। तो अब इतनी लेंथ पर रेजोनेट करने लगेगा, तो ये डिस्टेंस क्या हो जाएगा सर, ये डिस्टेंस लैम्डा बाई टू ही तो होगा।
ठीक है, तो मैंने कहा लैम्डा बाई टू दे दिया तुझे 24.5, पागल बना रहा है। ठीक है, पहला कित-, अच्छा हाइट दी है सर, ये हाइट कितनी दी है 24.5, तो lambda by two is equals to 24.5 minus 17, ये इस पर आपको फ्रीक्वेंसी मिलने लगेगी। ठीक है, तो चार, four point five, six point five, eight, ठीक है, लैम्डा बाई टू कितना आ गया चार पाँच छः सात, सेवन पॉइंट फाइव, आपका वेवलेंथ आ गया 15 सेंटीमीटर। ठीक है, वेवलेंथ अगर 15 आ गया, क्या पूछ रहा है ट्यूनिंग फॉर्क फ्रीक्वेंसी, आपको एफ नॉट की वैल्यू पूछ रहा है। मैंने कहा यार अगर तुम्हें लैम्डा पता चल गया तो एफ नॉट होता है बाई लैम्डा, बी दे रखा है 330, 15 इंटू टेन की पावर माइनस टू, पंद्रह दूनी तीस, ठीक है तीन बचा, पंद्रह दूनी तीस, ट्वेंटी टू हंड्रेड हर्ट्ज, बाईस सौ हर्ट्ज पे काम चल रहा है। ठीक है, ये सॉल्व हो गया। तो कहानी में घुमा फिरा करके तुमसे बोल रहा है कि अरे यार पहले यहाँ पे मिल रहा है फिर यहाँ पे मिल रहा है, तो लैम्डा बाई टू निकालने की कोशिश करवा रहा है ना तुमसे यार। ठीक है, चल यार अगला सवाल। ठीक है, एक सिलेंड्रिकल रेजोनेंस, अ, ट्यूब है ओपन एट बोथ एंड्स, ठीक है, has fundamental frequency F in air, tube is half dipped, fundamental frequency will be, ये तो मैंने अभी सॉल्व करवाया था, रिपीट हो गया ये सवाल तो। ठीक है, अभी थोड़ी देर पहले हमने सॉल्व किया था यार, ये एफ होती है, मुझे याद आ रहा है। Number of possible natural oscillations in air column pipe closed at one end is of 85 whose frequency lies below 1250 hertz। ठीक है, एक एंड पे, अ, क्लोज्ड है, ठीक है, कितने तुमसे ही पूछ रहा है कितने हार्मोनिक मिलेंगे, V by four L, three V by four L, तो basically N V by four L की वैल्यू 1250 के बराबर कर दो, ठीक है, जो एन का क्लोजेस्ट इंटीजर हो उससे पहले वाले मिल जाएंगे। ठीक है, तो सॉल्व करूं? नहीं कर रहा, अब तुम लोग सॉल्व करना कर पाओगे। ठीक है, 1250 के नीचे वाली फ्रिक्वेंसी वी बाई फोर एल से, तो मुझे पता है two N plus one V by four L, ठीक है, should be less than 1250। ठीक है, number of possible natural oscillations of air column in pipe closed at one end of length 85 whose frequency lies below 1250। ठीक है, तो बस आपको ये चेक करना है। Tuning fork with frequency 800 hertz produces resonance in air column tube, ठीक है, with upper end and lower end closed by water surface, ठीक है। Successive resonances are observed at this speed of sound, देखो कितना आसान है, ठीक है, सक्सेसिव रेजोनेंस दे दिए तो बेसिकली मुझे इसका डेल्टा एल किसके बराबर हो जाएगा, लैम्डा बाई टू के। बेसिकली पानी का लेवल बदलता जा रहा है, पहले यहां पर किया, इसको लॉजिकली सोच यार, इतना दिमाग मत लगा, तो लॉजिकली सोच, तेरा पानी यहां तक भरा हुआ था, ठीक है, इसके अंदर इस तरीके की तेरी Standing Wave बनी हुई थी, ऐसी Standing Wave बन रही थी तेरी, ठीक है। अब तूने यहां पर पानी भरा तो फर्स्ट हार्मोनिक कहां मिलेगा, जब यहां पर पानी था, ठीक है, इसके बाद किन तो पॉसिबल ही नहीं होंगे। फिर पानी को नीचे लेकर आया, सेकंड हार्मोनिक कहां मिला, थर्ड हार्मोनिक सॉरी, ठीक है, तो थर्ड हार्मोनिक कहां मिलेगा, जब यहां पर लेकर जाएगा। अब इसने बोला है, ठीक है, successive resonances are observed at length 9.5 centimetre, तो ये लेंथ दे दी है 9.5, 9.75। फिर ये वाली लेंथ आपको दे दी है 31.25 सेंटीमीटर। फिर ये वाली लेंथ आपको दोबारा से दे दी है 52.75 सेंटीमीटर। तो जब ऑल्टरनेट इनको माइनस करोगे तो लैम्डा बाई टू का ही तो डिफरेंस है, तो लैम्डा बाई टू 31.25 माइनस 9.75, ठीक है, तो 10 में से 20, 30, 21, ठीक है, 21.25 प्लस 21.5 शायद आ रहा है लैम्डा बाई टू, तो लैम्डा कितना आ जाएगा 43 सेंटीमीटर, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं मैंने कैलकुलेशन सही करी है, 21, हाँ सही करी है, ठीक है, 43 सेंटीमीटर लैम्डा आ गया। अब क्या पूछा है, स्पीड of साउंड, तो स्पीड of साउंड क्या होता है, लैम्डा इंटू फ्रिक्वेंसी, ठीक है, लैम्डा दिया है 43 इंटू टेन की पावर माइनस टू, फ्रिक्वेंसी कितनी दे रखी है, 800 हर्ट्ज दे रखी है, तो ये तो खत्म ही हो गया, आठ तिया चौबीस, आठ चौक बत्तीस, तैतीस चौंतीस, तीन सौ चवालीस मीटर पर सेकंड फ्रिक्वेंसी कुछ आ जाएगी, ठीक है, ऑप्शन सी आंसर आ गया, कर गया मैच, ठीक है। तो बस ये लॉजिक था यार, मैं दूसरी बार बता रहा हूं, सेम वही कॉन्सेप्ट लग रहा है। चल अब बात करते हैं तीसरे टाइप की इंटरफेरेंस की। दो टाइप देख लिए, जब Wave सेम डायरेक्शन में जा रही थी तो फेजर से ऐड करते थे, जब Wave ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रही थी तो Standing Wave बनाती थी। अब तीसरे टाइप का इंटरफेरेंस विच इज बीट्स, ठीक है, तो it is interference, this is the third case, ठीक है, it is interference of waves of different frequency, और ध्यान देना slightly different frequencies, slightly different frequencies, ठीक है। ये जो बनता है ये क्या है, थोड़ी सी अलग अलग फ्रीक्वेंसीज का जो डिफरेंस है उनके हेल्प से बनता है, ठीक है। तो लेट अस से आपकी जो Wave है, अच्छा ये साउंड के लिए हम जनरली बात करते हैं, जनरली फॉर साउंड, ऐसा नहीं है कि Standing Wave आपकी जो नॉर्मल Wave है वो नहीं देती हैं, लेकिन जनरली हम साउंड के लिए बात करते हैं, ठीक है। अब जैसे मान के चलिए आपके पास यहां पर दो स्पीकर्स हैं, एक स्पीकर आपने यहां पर लगा दिया है और ऐसा ही एक दूसरा स्पीकर आपने थोड़ा सा दूर रख दिया है, ठीक है। अब जरा देखिएगा, जब ये स्पीकर से जो भी साउंड निकल करके आ रही होगी, एक जगह कुछ यहां पर आएगी, यहां से भी साउंड आएगी, तो ये साउंड क्या करेगी, इंटरफियर करेगी। इस साउंड की फ्रीक्वेंसी अगर F1 है, इस साउंड की फ्रीक्वेंसी अगर F2 है, ठीक है, तो मैंने कहा यहां पर जो Wave मिल रही होगी एक पर्टिकुलर x पर, तो मैं क्या लिख दूंगा, जो y1 मिल रहा है it is equals to A1, ठीक है। मैं एम्पलीट्यूड शायद सेम ही रखता हूं, साइन ओमेगा वन टी, ठीक है, और y2 मैं लिख देता हूं A sine omega two T. Let us से मैं एम्पलीट्यूड मैंने सेम रख दिया, ठीक है। तो जब मैंने एम्पलीट्यूड सेम रखा तो मेरा नेट जो y इस जगह पर मिलेगा it will be y1 plus y two, तो A sine omega one T plus sine omega two. अब sine C plus sine D क्या होता है, A two sine C plus D by two omega one T plus omega two T by two into cos C minus D, तो omega one minus omega two T by two, ठीक है। Formula sine C plus sine D two sine C plus D by two cos C minus D by two, ठीक है, इसके बराबर होता है। तो मैंने कहा रख दिया सर यहां पर, अब ये क्या मिल गया मुझे, it is equals to two A sine, ठीक है, या कॉस, मैं इसको पहले यहां पर लिख देता हूं, cos omega one minus omega two by two into T into sine omega one plus omega two by two into T. इस तरीके की Wave मिल रही है। अब जरा देखिएगा, सेम एक ही जगह पर, इसी जगह पर आपको एक टाइम वेरिंग एम्पलीट्यूड मिल रहा है, एक टाइम वेरिंग एम्पलीट्यूड मिल रहा है। मतलब क्या, कभी तो इसकी आवाज ज्यादा हो जाएगी जब ये ये कॉस थीटा वन के बराबर हो जाएगा किसी टाइम पर, और कभी इसकी आवाज बिल्कुल कम हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, तो एम्पलीट्यूड कैसा है, this is a time varying amplitude, और यहां पर जो फ्रीक्वेंसी है बहुत ओमेगा वन ओमेगा टू काफी कम है, इन दोनों के बीच में अंतर क्या है, काफी कम है। तो अब जरा देखिएगा, अगर मैं एम्पलीट्यूड की फ्रीक्वेंसी देखूं, ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी of एम्पलीट्यूड क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी of एम्पलीट्यूड, तो एम्पलीट्यूड की फ्रीक्वेंसी हो जाती है ओमेगा बाई टू पाई। तो ओमेगा कितना है, omega one minus omega two by two divided by two pi, ठीक है, ये हो जाती है फ्रीक्वेंसी। लेकिन अब एक बात बताना, ठीक है, एम्पलीट्यूड चाहे प्लस में हो या एम्पलीट्यूड चाहे माइनस ए हो, ठीक है, आपको साउंड इक्वली लाउड सुनाई देगी, ठीक है। तो फ्रीक्वेंसी of साउंड या फ्रीक्वेंसी of बीट, ठीक है, बीट की फ्रीक्वेंसी क्या होती है, बीट बेसिकली क्या है, बेसिकली लाउडनेस की फ्रीक्वेंसी, तो it is two times of frequency of amplitude, ठीक है, यानी कि two times of omega one minus omega two by two times of two pi. Two से टू खत्म हो गया, omega one by two pi minus omega two by two pi, this is the frequency of beat. Omega one by two pi क्या हो जाएगा, एफ वन हो गया, omega two by two pi ये तो एफ टू की फ्रीक्वेंसी हो गई। तो बीट की फ्रीक्वेंसी जो आई है, it is the difference between the frequency of individual waves, ठीक है। और आपको बस ये वाला फॉर्मूला याद रखना है, बड़ा ही आसान सा, ठीक है। इंडिविजुअल वेव्स की फ्रीक्वेंसी का जो डिफरेंस है, मतलब क्या, अब जरा देखिएगा, हमारे पास अगर दो अलग अलग वेव्स हैं, ठीक है, पहली वेव कुछ ऐसी थी और इसकी जो Wave मिलेगी, बीट जो मिलेगी वो कैसी मिलेगी, ये कुछ ऐसी मिलती है। मैं आपको बता देता हूं Wave मिलती कैसी है, ठीक है। तो इस तरीके की आपको Wave मिलती है, तो यहां पर आपको लाउडनेस सुनाई देगी, फिर आपको साउंड कम हो जाएगी, फिर लाउड साउंड सुनाई देगी, फिर साउंड कम हो जाएगी, फिर लाउड साउंड सुनाई देगी, फिर साउंड कम हो जाएगी। इस तरीके की फ्रीक्वेंसी को हम बोलते हैं बीट, ठीक है। तो लाउडनेस, अब देखो यहाँ पे डबल हो गया फ्रीक्वेंसी, देखो वैसे तो ए और ए माइनस ए फ्रीक्वेंसी यहां पर है, लेकिन डबल क्यों हुआ, क्योंकि साउंड की इंटेंसिटी फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। देखिएगा यहां पर बीट के बारे में, ठीक है, अगर मैं आपको यहां पर बीट्स दिखाऊं तो नोटिस कीजिएगा बीट, ठीक है, क्या है, दो Wave जा रही हैं, ठीक है, लेकिन अब आपको और देखो, और शायद सेम अगर स्पीड की Wave, ठीक है, ये आपको बीट्स दिख रही होंगी। देखो जब हम इन दोनों को, जब हम इन दोनों को मर्ज कर दें तो आप देख रहा होगा कहीं एक जगह खत्म हो गई, फिर थोड़ी देर, तो टाइम वेरिंग बीट्स है। आपने सुना होगा जब आ, कहीं हॉस्पिटल्स वगैरह आपने बीट्स सुनी होंगी, एकदम से आवाज आती है बीप, ठीक है, फिर खत्म हो जाती है, फिर बीप, फिर खत्म हो जाती है बीप, तो वो बीट्स है। बीट्स क्या है, कुछ टाइम पर एम्पलीट्यूड मैक्सिमम है और कुछ टाइम, मतलब सेम Wave के बीच में कभी कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है, कभी डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है, ठीक है। और ये जो फ्रीक्वेंसी सुनाई दे रही है देखो, ठीक है, अगर मैं आपको Wave को दिखाऊं, सर ये कैसे बनाया, मैंने कहा देख Wave तो ये है ना, Wave की फ्रीक्वेंसी तो ओमेगा वन, ये तो ऑलमोस्ट दोनों की, अच्छा, ओमेगा वन ओमेगा टू बहुत पास पास में है, तो Wave की फ्रीक्वेंसी तो आपको ऑलमोस्ट वही सुनाई दे रही है जो कॉन्स्टिट्यूएंट Wave है, ठीक है। लेकिन एम्पलीट्यूड अगर खत्म हो गया तो आवाज सुनना बंद हो रही है, फिर आवाज एकदम से लाउड आई, फिर आवाज सुनना बंद हुई, फिर आवाज लाउड आई, ठीक है। अगर मैं यहां पे आपको दिखाऊं बीट्स के बारे में, ठीक है, बीट फॉर्मेशन इन साउंड, किस तरीके से बीट्स बनती हैं साउंड के केस में, तो अब जरा देखिएगा, बड़े ही आसानी से हम बीट्स को बना सकते हैं। कहां गया, ठीक है, ये देखिएगा बीट्स, ये आपकी बीट है, मैं अगर इसको प्ले कर रहा हूं, ठीक है, यहां पर आपको अभी सुनाई नहीं दे रहा होगा, देख 400 और 401 हर्ट्ज है, ठीक है। जैसे ही मैं इसको थोड़ा सा जूम कर दूं तो आपको दिख रहा होगा ये इंडिविजुअल कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, ठीक है। जब आप Wave देखोगे तो Wave का आपको इस तरीके से दिख रहा है, देख रहे हो, ठीक है। जब आप Wave देख रहे हो तो यहां पर खत्म हो गया, फिर यहां पर आ गया, फिर यहां पर खत्म हो गया, ठीक है, एंड सो ऑन। तो कहीं तो Wave कैसा है, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कर रही थी। धीमे धीमे जैसे जैसे मैं आगे जाता जा रहा हूं तो देख ये यहाँ पे दो वेव्स हैं, ठीक है, यहाँ पर आपकी दो अलग अलग वेव्स हैं, देखो, ठीक है, ये आपकी दो अलग अलग वेव्स हैं और इस तरीके से इंटरफेयर कर रही हैं। तो जब मैं इसको जूम आउट कर रहा हूं तो ऐसा दिख रहा है। तो ये आपकी जो ग्रीन कलर वाली है वो बीट है, और ऊपर अगर आप देखोगे तो ये दोनों कॉन्स्टिट्यूएंट Wave हैं। देख ओरिजिन पर कोई अंतर ही नहीं समझ में आ रहा, अंतर आपको धीमे धीमे समझ में आएगा क्योंकि दोनों के बीच में 400 और 401 हर्ट्ज है ना। हाँ, फ्रिक्वेंसी बढ़ा दूंगा तो अंतर समझ में ज्यादा बेटर आएगा। देखो जैसी फ्रिक्वेंसी बढ़ा दी 474 हर्ट्ज, अब देखो अब तो आपको बीट बड़ी अजीब, अब तो कितनी ज्यादा बीट फ्रिक्वेंसी हो गई, ठीक है, इतनी ज्यादा भी नहीं करनी थी। तो 400 है तो मैं 400 के आसपास ही रखना चाहूंगा, लेट अस से 405, 410 हर्ट्ज, ठीक है। जैसे आपने 410 हर्ट्ज करी, अब देखो आपको बीट्स अलग अलग समझ में आ रही होंगी। ये ये है आपकी बीट्स, ठीक है। बीट की फ्रिक्वेंसी कितनी हो जाएगी, 10 हर्ट्ज के बराबर बीट की फ्रिक्वेंसी हो जाएगी। Beat frequency will be 10 hertz, ठीक है। तो ये है आपकी बीट फ्रिक्वेंसी। उम्मीद करता हूं अभी आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो इस पूरे बीट से जो आपको इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है वो है बीट की फ्रिक्वेंसी। दो बीट्स जब आपकी मिलती हैं तो दोनों की जो फ्रिक्वेंसी का डिफरेंस है that is your beat frequency, ठीक है। जनरली ये चीज साउंड के केस में हम ज्यादा बात करते हैं। क्लियर है यहां तक की बात? चल यार, टू साउंड वेव्स, ठीक है, जिनकी वेवलेंथ दे रखी है 5 और 5.5, each propagate in 300, we expect following number of beats per second. कितनी बीट्स देख सकते हैं? तो मैंने कहा यार ये है 5 मीटर, ये है 5.5 मीटर, ठीक है। तो इसकी फ्रिक्वेंसी कितनी हो जाएगी, एफ होता है आपका वी बाई लैम्डा, F two कितना होता है, बी बाई लैम्डा टू। तो basically frequency of beat F one minus F two का मॉड लगा देना, तो वी तो कॉमन ही आ जाएगा, one upon lambda one minus one upon lambda two, ठीक है। बीट कितनी हो जाएंगी भाई, 330 ये रहा, one upon lambda one, one upon five minus one upon five point five, ठीक है, इसके बराबर की आपकी बीट आ जाएगी। चलो यार, तो अब माइनस कर लेना, 330 into five point five minus five divided by five point five into five, ठीक है, सॉल्व कर लेना, पाँच छिक तीस छियासठ, ठीक है, ग्यारह छिक्का ग्यारह पंजे पचास, ठीक है, साठ बाई पचास, ये बारह हो जाएगा, तो बारह इंटू जीरो पॉइंट फाइव यानी कि छः बीट्स पर सेकंड आ जाएगा, ठीक है। कैलकुलेशन तो तुम लोगों को करनी पड़ेगी ना यार, तो बस एक ही फॉर्मूला है बीट फ्रीक्वेंसी का, दोनों की जो इंडिविजुअल कॉन्स्टिट्यूएंट है उनकी बीट्स को माइनस कर देना, ये आपका बीट फ्रीक्वेंसी आ जाएगी। क्लियर है? चल भाई अगला सवाल क्या बोल रहा है, two vibrating progressive wave number of beat produce per second. देख यहां पे तुझे ओमेगा दिख गया, यहां पे तुझे नया ओमेगा दिख गया, तो मैंने कहा यहां की एफ वन कितना होता है, omega one by two pi, यानी कि पांच सौ by five hundred pi by two pi, यानी कि ढाई सौ हर्ट्ज पहली फ्रिक्वेंसी, ठीक है। दूसरी फ्रिक्वेंसी कितनी आ गई, five hundred six pi divided by two pi, यानी कि दो सौ, ढाई सौ और टू फिफ्टी थ्री हर्ट्ज। तो बीट फ्रिक्वेंसी आ जाएगी F two minus F one, यानी कि तीन हर्ट्ज के बराबर। हो गया सॉल्व, बस इतना सा कहानी थी, है आसान बीट्स, ठीक है, हलवा है बिल्कुल हलवा, ठीक है, आराम से तू सॉल्व कर लेगा। क्लियर है, समझ में आ रही है मेरी बात? चल यार, two sources of sound emitting wave इतना इतना सोर्सेज साउंड विल हियर, ठीक है, सॉल्व करना। इंटेंसिटी निकालना और भी आसान है, ठीक है। इंटेंसिटी कैसे निकालते हैं, अरे दोनों की इंटेंसिटी मैक्सिमम पांच, और जब मैक्सिमम देगा तो कितना देगा, ठीक है, पांच और चार, ठीक है, तो पांच और चार मैक्सिमम मिलके कितना मिलेगा, नौ, पांच माइनस एक के चार कितना हो जाएगा, एक, तो आपका एम्पलीट्यूड मैक्सिमम कितना होगा सर, नाइन होगा। एम्पलीट्यूड मिनिमम कितना होगा सर, एक हो जाएगा। तो इंटेंसिटी मैक्सिमम कितनी आएगी, नाइन का स्क्वायर एट्टी वन, ठीक है, इंटेंसिटी मिनिमम कितना आएगी, वन का स्क्वायर वन, तो एट्टी वन रेशियो वन एक ही में, दो में दिख रहे हैं, ठीक है। अब बीट फ्रिक्वेंसी दोनों का डिफरेंस निकाल देना, ठीक है, जहां तक अंदाजा शायद चार बीट पर सेकंड कुछ होना, चार या आठ जो भी है, ठीक है, पहले दो तो नहीं होने वाले, इतना तो तय हो चुका है, ठीक है। क्या बोल रहा है ये, two waves of wavelength इतना एंड इतना प्रोड्यूस बारह बीट स्पीड of साउंड, नहीं बताऊंगा।
अगला सवाल, tuning fork vibrate frequency gives 1 beat per second in the third normal mode. अब देखो यार, इस बार क्या किया, Standing Wave को बीट से मिक्स कर दिया। तो एक ट्यूनिंग फॉर्क है जो कि पांच, दो सौ छप्पन हर्ट्ज है, ठीक है, गिव्स 1 बीट पर सेकंड, मतलब फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस क्या है, 1 बीट का है, ठीक है, with the third mode of vibration of an open pipe, ठीक है, मतलब क्या एक ओपन पाइप है, तो ओपन पाइप की फ्रीक्वेंसी क्या होती है थर्ड हार्मोनिक में, तो three V by two L, ठीक है, और ये three V by two L है, what is the length of pipe, ठीक है, 256 हर्ट्ज ये है, तो मैंने कहा यार या तो ये 257 हर्ट्ज होगा या फिर 255 हर्ट्ज होगा, मुझे नहीं पता क्या, कुछ भी हो सकता है। क्यों? अगर एक बीट दे रहा है एक सेकंड से, मतलब फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस एक हर्ट्ज का होगा, तो एक हर्ट्ज ज्यादा भी हो सकता है, एक हर्ट्ज कम भी हो सकता है। तो 256 अगर ये है तो या तो 257 हो सकता है या फिर ये हो सकता है, ठीक है। What is the length of pipe, L की वैल्यू पूछ रहा है, 3 टाइम्स of 340 बाई 2 इंटू एल। मैं 255 से सॉल्व करके देखता हूं क्योंकि कट जाएगा, सुंदर रिजल्ट बनेगा। L is equals to 3 into 340 divided by 2 into two two fifty five, तो ये हो गया 17, 170, 51, पाँच तिया पंद्रह, तीन बचा तो दो बचा, पाँच चौक बीस, ठीक है। 3 into thirty four by fifty one, तो ये हो गया सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह तिया इक्यावन, आंसर आ गया दो सेंट, दो मीटर, यानी कि 200 सेंटीमीटर, ठीक है। इसका भी ऑलमोस्ट लेंथ इतना ही आएगा, थोड़ा सा चेंज करने पर कितना ही फर्क पड़ेगा, यहाँ तो आंसर्स बहुत डिफरेंट है ना, ठीक है। चल यार, तो दोनों से ही चेक करता, ऑलमोस्ट टू यही आता। चल अगला सवाल देखना क्या बोल रहा है। Five beats are heard when a, uh, 5 beat per second are heard when tuning fork is sounded with a sonometer wire, ठीक है। एक सोनोमीटर वायर है जिसको हमने under tension and length of sonometer wire is either 0.95 और 1 मीटर, ठीक है। Frequency of the fork will be, ठीक है, मैंने कहा sonometer wire under tension and length of sonometer wire is either 0.95 और 1, 5 बीट्स पर सेकंड हियर कर रहा हूं, ठीक है। अच्छा, लेंथ चेंज करने पर एक ट्यूनिंग फॉर्क है जिसकी फ्रीक्वेंसी है एफ नॉट, ठीक है। जब 0.95 था तब भी 5 बीट मिल रही है, अब 1 है तो भी 5 मीटर। मैंने कहा एक सोनोमीटर वायर की फ्रीक्वेंसी क्या होती है, तो फ्रीक्वेंसी होती है वी बाई टू एल। जब आप लेंथ बढ़ा रहे होगे तो फ्रीक्वेंसी क्या हो चुकी होगी, कम हो चुकी होगी। मतलब क्या, जब 0.95 था तो फ्रीक्वेंसी ज्यादा होगी, तो मतलब एफ नॉट प्लस फाइव, ठीक है। और जब मैंने लेंथ 1 मीटर कर दी होगी तो एफ नॉट माइनस फाइव, क्योंकि मुझे इतना पता है पांच बीट, पांच बीट पर सेकंड का मतलब क्या है, फ्रीक्वेंसी का डिफरेंस 5 हर्ट्ज का होगा, ठीक है। अगर ये एफ नॉट है तो इसकी या तो एफ नॉट प्लस फाइव होगी या एफ नॉट माइनस फाइव होगी। तो एफ नॉट प्लस फाइव की वैल्यू हो जाएगी v by two into point nine five और एफ नॉट माइनस फाइव की वैल्यू हो जाएगी v by two into one. ठीक है, आपसे क्या पूछ रहा है, the frequency of the fork, F naught की वैल्यू पूछ रहा है। तो मैं अगर इन दोनों को ऐड कर दूंगा, ठीक है, साउंडेड विद सोनोमीटर वायर, दो इक्वेशन दो वेरिएबल हैं, सॉल्व करना पड़ेगा। माइनस कर दूंगा तो v निकल आएगा। ठीक है, अगर मैं एफ नॉट प्लस फाइव में से माइनस कर देता हूं एफ नॉट माइनस फाइव, तो ये माइनस हो गया, ये प्लस हो जाएगा। ये क्या है, v by two into point nine five, ये क्या है, v by two into one. तो ये खत्म हो जाएगा, पाँच और पाँच दस हो जाएगा, v by नौ, पाँच दूनी दस, नौ दूनी अठारह, एक उन्नीस, one point nine minus v by two. ठीक है, तो अब सॉल्व कर लेता हूं भाई, v by one point nine minus v by two is equals to ten. तो यहां से आपका v निकल आएगा, v निकल आया तो एफ नॉट भी निकल आएगा। ठीक है, सॉल्व कर लेना भाई, कैलकुलेशन गंदी लग रही है, बाकी सवाल तो आसान है। ठीक है, तो कर लोगे। चल अब बात करते हैं डॉपलर्स इफेक्ट के बारे में। ठीक है, तो डॉपलर्स इफेक्ट क्या है? बेसिकली जब भी आपकी साउंड, ठीक है, जब कोई आपने देखा होगा कोई ट्रेन आपकी तरफ आती है, ट्रेन आपसे दूर जाती है, आवाज की फ्रीक्वेंसी से आपको ये पता चल जाता है कि कब चीजें आपकी तरफ आ रही। इंटेंसिटी तो बढ़ती ही बढ़ती है, लेकिन आवाज की फ्रीक्वेंसी भी चेंज होती है, आवाज की फ्रीक्वेंसी भी चेंज होती है। ठीक है, अब वो कैसे चेंज होगी पता कैसे चलेगा? मैंने कहा यार एक बात सुनना, सबसे पहले अगर हमारे पास एक सोर्स है, ठीक है, सबसे पहला केस आपका सोर्स क्या है, रेस्ट पर है, तो ये आपका सोर्स है, ठीक है, और यहां पर आपका कोई ऑब्जर्वर है, कान सुनने वाला है, ठीक है, ये आपका कान है, दिस इज योर ऑब्जर्वर। अगर इस सोर्स ने कुछ एफ नॉट फ्रीक्वेंसी की साउंड जनरेट करी, ठीक है, और साउंड क्या होगा भाई, यहां से सी स्पीड से आगे जाएगी, ठीक है, C is the speed of sound. मैं इस बार साउंड की स्पीड को सी से रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ठीक है, C is the speed of sound. तो क्या होगा, इस, इस तक पर्सन तक क्या दिखाई देगा, एफ नॉट ही साउंड सुनाई देगी, कोई दिक्कत नहीं है सर। सोर्स भी रेस्ट पर है, ऑब्जर्वर भी हमारा रेस्ट पर है, ठीक है। चल यार, यहां तक कोई समस्या? चल यार, अब यहां पर ध्यान दे लेना, अब क्या कर रहा हूं मैं, मेरा ऑब्जर्वर जो है, पहला केस, Observer is moving towards source, ठीक है। अगर हमारा ऑब्जर्वर कुछ सोर्स की तरफ आने लगे, तो मैंने कहा यार ये जो ऑब्जर्वर है ये हमारा सोर्स की तरफ आने लगा, कितनी स्पीड से आने लगा है ये सर जो है वी नॉट स्पीड से, वेलोसिटी ऑफ ऑब्जर्वर से आने लगा। ध्यान दीजिएगा प्लस या माइनस कब करना है वो हम लॉजिक पर छोड़ देंगे, और निकालना स्पीड सोर्स की निकालना वो हम यहां से सीख लेंगे। तो ये आपका स्पीकर है, स्पीकर आपका रेस्ट पर है, ठीक है। अच्छा, इसने जो साउंड एमिट करी होगी सर ये ऐसी ही करी होगी। मैंने कहा अगर साउंड की वेवलेंथ आपकी क्या है, लैम्डा है, ठीक है, लैम्डा नॉट बोल देता हूं। अब एक बात बताना, जब और ये लैम्डा नॉट सी से ही जा रहा है, इसने जब साउंड रिसीव करी होगी तो साउंड इसने सुनना कहां से शुरू किया, यहां से। लेकिन जब तक ये वाली साउंड इसके कान तक पहुंचने वाली होगी, थोड़ी देर बाद ये ऑब्जर्वर क्या हो जाएगा हमारा, ठीक है, तब तक ऑब्जर्वर भी खुद आगे आ चुका होगा। मतलब क्या, ये ऑब्जर्वर यहां पर आया और साउंड यहां पर आ गई, तो इस इंसान ने, ठीक है, बताना क्या पूरा वेवलेंथ मतलब पूरा टी टाइम लिया था, मान के चलो इसका टाइम पीरियड अगर टी है, ठीक है, तो क्या इसने टी टाइम में पूरी वेव सुनी? नहीं यार, ये खुद भी तो आ रहा है पास में, तो क्या होगा, कुछ जल्दी सुन लेगा, ठीक है। मैंने कहा सर कितनी जल्दी सुन लेगा? भाई सिंपल सी बात है, लैम्डा नॉट कवर करने के लिए ये ये कितने से जा रही है साउंड, सर ये सी से जा रही है, तो सी और लैम्डा नॉट वी नॉट दोनों मिलकर के लैम्डा को कवर कर रहे हैं। तो मैंने कहा जो नया टाइम पीरियड होगा C plus velocity of observer into time, speed into time, ये क्या हो जाएगा लैम्डा नॉट के बराबर। तो टी कितना आ जाएगा, lambda naught upon C plus V naught. तो जो नई फ्रीक्वेंसी इसको लग रही है, पहले फ्रीक्वेंसी क्या थी, एफ नॉट, ठीक है, टाइम पीरियड मान के चलो टी नॉट बोल देता हूं। अब जो नया टाइम पीरियड लग रहा है वो कितना लग रहा है सर, जो लग रहा है this is equals to one upon T, C plus V naught divided by lambda naught, ठीक है। अच्छा, फ्रीक्वेंसी एफ नॉट की वैल्यू क्या होती है, मैंने कहा sir F naught is equals to frequency होती है वी बाई लैम्डा, यानी कि सी बाई लैम्डा बोल सकते हैं, बाई लैम्डा नॉट। मैंने कहा एक काम करता हूं, यहां से मैं सी कॉमन ले लेता हूं, तो C by lambda naught one plus V naught by C, ठीक है, और ये आपका हो गया फ्रीक्वेंसी एफ नॉट, ठीक है, इस तरीके से लिख देता हूं मैं, सी कॉमन ले लिया ना, C one plus V naught by C, इसको ऐसा लिख दूं C plus V naught by C, क्यों फालतू में मैं रायता फैला रहा हूं, ठीक है, this is the frequency. Sir अगर ये पास में आ रहे थे तो ये ऐड हो जाएगा, ठीक है, और अगर ये दूर जा रहे होते तो ये माइनस हो जाता, ठीक है। सर क्या ये पास में आ रहा है, मतलब फ्रीक्वेंसी बढ़ाना चाह रहा है, ठीक है। अच्छा वेवलेंथ चेंज नहीं हुई है इस बार, वेवलेंथ उतनी ही है, अंतर क्या आया है, बस अंतर सिर्फ इतना आया है कि इस बार ये पर्सन इधर आ गया, तो पर्सन ने पूरी साउंड जल्दी सुन ली, क्या ऐसा सोच सकते हो, ठीक है। ये पर्सन देखो, जब तक ये वेव यहां तक गई तब तक पर्सन निकल करके यहां पर आ गया, तो पर्सन ने साउंड जल्दी सुन ली, ठीक है, पूरी साउंड, तो पूरी वेव, अब इसके बाद तो रिपीटेशन उसका जल्दी चालू हो जाएगा ना, तो फ्रिक्वेंसी ये हो जाएगी, ठीक है। अब अगर सेकंड केस में, सेकंड केस में ओनली सोर्स इज मूविंग, ठीक है, मैं अभी फाइनल केस जो बताऊंगा आपको सिर्फ वही केस देखना है, अभी मैं एक एक केस डिराइव कर रहा हूं और उसके बाद फाइनल केस में हम सारा रिजल्ट एक साथ कंबाइन कर देंगे, ठीक है। और वहां पर याद करने की ट्रिक भी बताऊंगा जिससे न्यूमेरिकल झट से सॉल्व हो जाएंगे, ठीक है यार। चल, तो मैंने कहा सर हमारे पास वेव क्या है, इस तरीके की हमारे पास एक स्पीकर है, ठीक है, और यहां पर हमारे पास ऑब्जर्वर है। तो इस बार खाली क्या कर रहा है हमारा ऑब्जर्वर रेस्ट पर है और यहां पे सिर्फ स्पीकर मूव कर रहा है, सोर्स मूव कर रहा है, ठीक है। कितनी स्पीड से मूव कर रहा है, मैंने कहा सर सोर्स की स्पीड लेटेस्ट से मैंने दे दी है वेलोसिटी of source V S, ठीक है। अच्छा अब जरा सोचना, ये लैम्डा नॉट की वेव एमिट करता ऐसा, ठीक है, इसको थोड़ा सा प्रैक्टिकली इमेजिन करना, ये वेव एमिट करता लैम्डा नॉट की, अगर ये रेस्ट पर होता तो। लेकिन एक बार मैंने, जैसे फॉर एग्जांपल मान के चलना, ठीक है, एक बार मैंने कोई चीज बोल दी, क्या इसके बाद मेरी बोली हुई बात पे, जैसे यहां पे ये बात बोल दी, क्या सोर्स की वेलोसिटी का कोई फर्क पड़ेगा? मतलब क्या मैं आगे चला जाऊं पीछे चला जाऊं, एक बार तीर कमान से निकल गया फिर उसके बाद धनुष लेकर के तुम कहीं पर भी डोलते रहना, कोई फर्क नहीं पड़ता है ना। तो मैंने कहा सर जो मैंने बात बोल दी वो तो आगे सी से ही जा रही है, ये पूरी की पूरी बात आगे सी से जा रही है, लेकिन अब जब अब मैं क्या किया, मैंने खुद से आगे आना शुरू कर दिया, तो जब तक मैं बात खत्म करूंगा मैं कुछ आगे आ चुका हूंगा। जब तक मैं वेव खत्म करने वाला था, लेट से मैं कुछ यहां पर आ चुका हूं, और जब मैं यहां पर आ चुका हूं, कितना आ चुका हूं, मैं कितने टाइम में वेव खत्म कर रहा हूं, सर टी टाइम में, तो velocity of source into capital T, इतना आगे आ चुका हूं। तो ये सारी की सारी जो वेव है, सिंस कंटिन्यूअस फिनोमेना है, तो ये पूरी की पूरी वेव इतने रीजन में कंप्रेस हो चुकी होगी। मतलब क्या, इस सारी की सारी वेव को अगर मैं यहां पर लेकर आऊं, जब तक मैं वापस आया तब तक तो मैंने यार, जब तक मैंने पूरी वेव बोल पाता तब तक तो मैं यहां पर आ चुका हूं, ठीक है। तो जो आपका जो नया वेवलेंथ, इस बार मैंने वेवलेंथ ही चेंज कर दी, तो जो नया वेवलेंथ है वो कितना आ जाएगा, लैम्डा नॉट में से velocity of source into T कम कर दिया, और जो वेवलेंथ मैंने यहां पर बोली, इस बार मैं वेवलेंथ ही कम कर रहा हूं, क्या ये बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो जो वेवलेंथ यहां बोली वही वेवलेंथ इस तक पहुंची होगी, ठीक है, यही वेवलेंथ इस इंसान तक पहुंची। इस बार इस इंसान पे लैम्डा नॉट नहीं पहुंची है, इस बार इस इंसान तक कुछ कम वेवलेंथ पहुंची है, ठीक है। तो इसको क्या फ्रीक्वेंसी सुनाई दी होगी इस इंसान को?
मैंने कहा इसको जो फ्रीक्वेंसी सुनाई दी होगी it will be C by lambda, ठीक है। इसको जो फ्रीक्वेंसी सुनाई दी होगी सी बाई लैम्डा कितना हो जाएगा, C divided by lambda naught minus velocity of source into time, ठीक है, ये हो जाएगा। अब मैं टाइम को क्या लिख सकता हूं, वन अपॉन फ्रीक्वेंसी, तो सी, ठीक है, और लैम्डा नॉट को मैं लिख सकता हूं C into T, speed of C into T minus velocity of source into T, ठीक है। लैम्डा नॉट तो वही है ना, speed of sound into T, C divided by T, C minus velocity of source, C by T क्या हो जाएगा, ठीक है, मैंने कहा ये ये वन अपॉन टी क्या हो जाएगा, वन अपॉन टी तो एफ नॉट हो जाएगा, F naught into C upon C minus velocity of source. पिछली बार कहां पर आ रहा था, न्यूमरेटर में आ रहा था, वेलोसिटी प्लस इतना, ठीक है, न्यूमरेटर बढ़ाने से फ्रीक्वेंसी बढ़ी। इस बार जब सोर्स आपकी तरफ आ रहा है तो यहां पर क्या आ रहा है, डिनोमिनेटर में आ रहा है, और डिनोमिनेटर घटाने से फ्रीक्वेंसी बढ़ी। अगर मैं केस वन और टू को कंबाइन कर दूं तो मेरा केस थ्री बनता है जहां पर दोनों के दोनों मूव करते हैं, ठीक है। तो अब इस वाले केस में आप कुछ नया नहीं पढ़ेंगे, पहले और दूसरे केस को हम कंबाइन कर देते हैं। तो भाई ऐसा ही ये मेरा स्पीकर है, ये मेरा सुनने वाला है इंसान, ठीक है, और ये भी जा रहा है इस बार, ठीक है, लेट अस से ये जा रहा है वेलोसिटी of सोर्स से और ये इस तरफ आ रहा है वेलोसिटी of ऑब्जर्वर से, ठीक है। तो क्या होगा, यहां पर जो फ्रीक्वेंसी इसने सुनी होगी, अब इस बार वेवलेंथ कम हो चुकी होगी, ठीक है, तो वेवलेंथ अगर ये लैम्डा वेवलेंथ जनरेट करता था तो ये वेवलेंथ कुछ कम हो चुकी होगी। कितना कम हो चुकी होगी, कुछ ऐसी वेवलेंथ हो गई होगी। ये जितना आगे आ चुका है, हमारा स्पीकर जितना आगे आ चुका है वो वेवलेंथ कम हो गई। कितना आगे आया है, velocity of source into time period. तो ये वेवलेंथ अब जो नई आएगी lambda naught minus velocity of source into time period, lambda naught आपकी ये वाली वेवलेंथ थी। क्लियर है? अब जरा देखिएगा, ये अगर आ गया तो इसको अब ये क्या होगा, ये भी कुछ कम करवा देगा। तो मैंने कहा पहला रिजल्ट, ठीक है, कंबाइन कर लो। तो अब मैंने कहा इसकी जो फ्रीक्वेंसी है, मैं फाइनल रिजल्ट ही लिख रहा हूं, क्यों फालतू में टाइम खराब करूं। एफ नॉट वेलोसिटी या C plus velocity of observer divided by C minus velocity of source. कुछ नहीं करना, अगर आपको डिराइव करना हो तो भाई सिंपल सा लॉजिक बता रहा हूं, ये लॉजिक देख लेना। ये इधर जा रहा है वेलोसिटी ऑफ वी नॉट से, ठीक है, तो जो लैम्डा है ना, बस इस वहां पर लैम्डा नॉट की जगह ये लैम्डा रख देना, ठीक है। तो अब मैंने कहा इसका जो नया टाइम पीरियड हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, नया टाइम पीरियड हो जाएगा, ठीक है, it will be equals to displacement यानी कि lambda naught minus velocity of source into T divided by C plus V naught, ये कुछ हो जाएगा। तो फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, C plus V naught divided by lambda naught minus velocity of source into T, ठीक है। अब यहाँ पर जो ये टी है बेसिकली ओरिजिनल टाइम पीरियड है, ठीक है, लैम्डा ओरिजिनल वेनो, ठीक है। चलो यार, तो यहाँ पे अगर मैं टी नॉट लैम्डा नॉट को क्या लिख सकता हूँ, C plus V naught C into T naught minus velocity of source into T naught. तो ये आ गया F naught C plus V naught divided by C minus velocity of source, यही फॉर्मूला आया, ठीक है। ये वो फाइनल रिजल्ट है जो कि आपको याद रखना है, ठीक है। इसकी हेल्प से सारे के सारे सवाल आपके बन जाएंगे, जितने भी सवाल डॉपलर्स इफेक्ट से आएंगे वो इस सवाल इस है, इससे बनेंगे, ठीक है। याद करने का तरीका, नाम क्या है, डॉपलर्स इफेक्ट। पहला क्या आता है, ओ, ऑब्जर्वर पहले, ऑपरेटिंग सिस्टम ओएस, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑब्जर्वर ऊपर सोर्स नीचे, जो पहले आया वो ऊपर, जो बाद में आया वो नीचे। सर प्लस और माइनस का क्या, मैंने कहा अगर कोई चीज फ्रीक्वेंसी बढ़ा रही है तो प्लस कर देना, अगर कोई चीज फ्रीक्वेंसी कम नहीं, मतलब अगर न्यूमरेटर में फ्रीक्वेंसी बढ़ाना है तो प्लस कर देना, डिनोमिनेटर का चीज फ्रीक्वेंसी बढ़ा रही है तो माइनस कर देना। सर अगर कोई चीज फ्रीक्वेंसी कम कर रही है और वो न्यूमरेटर में है तो माइनस कर दो, फ्रीक्वेंसी कम कर रही है और डिनोमिनेटर में है तो प्लस कर दो। मतलब प्लस और माइनस तुम जुगाड़ से, मतलब अपने दिमाग से लगाओगे। और ऊपर क्या, बच्चे जो कंफ्यूज होते हैं बस इसमें सी प्लस और सी माइनस, ठीक है। मैंने कहा सर ऊपर क्या आएगा या नीचे क्या आएगा, बस वो तुम्हें पता रहना है, ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम से तुम्हारा सारा का सारा सवाल सॉल्व हो जाएगा, इसमें इजीली क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। बस ये है आपका फॉर्मूला। चल देख लेना क्या बोल रहा है, ठीक है। तो बोल रहा है कि two sources of sound S one and S two produce waves of same frequency 660 hertz, ठीक है। A listener is moving from S1 towards S2 with constant speed u, ठीक है। वेलोसिटी इसमें 10 बीट सुन रहा है, ठीक है। 330 is equal to, तो देखिए दो सोर्सेज हैं S1 and S2, यहाँ पर एक सोर्स है साउंड का S1, एक दूसरा सोर्स है यहाँ पर S2। एक हमारा जो ऑब्जर्वर है ये S1 से दूर जा रहा है S2 की तरफ, ठीक है, कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है U से। तो भाई इसको क्या हो रहा है, ये इससे दूर जा रहा है, ठीक है। इसकी फ्रिक्वेंसी भी F नॉट थी, इसकी भी फ्रिक्वेंसी F नॉट थी, तो एक की फ्रिक्वेंसी कम सुनेगा, एक की ज्यादा, जिसकी तरफ जा रहा है उसकी तो फ्रिक्वेंसी ज्यादा सुनेगा। तो F2 कितना सुनेगा, मैंने कहा F नॉट, ठीक है, C प्लस, बोलो ऑब्जर्वर मूव कर रहा है तो velocity of source operating system, नीचे तो कुछ है ही नहीं तो माइनस जीरो करने का कोई मतलब ही नहीं है। F1 कितना सुनेगा, एफ नॉट, अब सिंस ये कम कर रहा है तो C minus U by C, और उसने बोला इन दोनों का डिफरेंस जो है वो 10 बीट के बराबर है, तो F two minus F one is equals to ten, यानी कि F naught by C, C plus U minus C minus U equals to ten. तो ये हो जाएगा two U into F naught by C equals to ten. क्या निकालना है तुमको? यू की वैल्यू निकालनी है। एफ नॉट दे रखा है 660 हर्ट्ज, ठीक है, सी की वैल्यू भी दे रखी है, तो यू कितना है? U is equals to ten into C यानी कि 330 divide by two into F naught यानी कि 660, ये हो गया दो पाँच, फाइव बाई टू आंसर आ गया। सॉल्व कर दो, one point five, two point five हो गया सॉल्व, ठीक है। इतना आसान सवाल हो जाता है, क्लियर है? तो बस एक सुपर फॉर्मूला, ये बस वो याद रख लेना, ये वाला है तुम्हारा सुपर फॉर्मूला, ठीक है। बस इसके बेसिस पर इसका मैं एक सिमुलेशन दिखाता हूं, जरा देखिएगा। ये है आपका डॉपलर्स इफेक्ट, ठीक है। आपका सोर्स मूव कर रहा है, ठीक है, और अब नोटिस कीजिएगा किस तरीके से ये आवाज आपको सुनाई देगी। तो जिस डायरेक्शन में सोर्स जाता है उस डायरेक्शन, सायरन है देखो, उस डायरेक्शन की वेवलेंथ क्या हो गई, कम होती गई है, ठीक है, क्योंकि इसकी तरफ आ चुका है ना। और देखो ये बीट्स इसको ज्यादा सुनाई दे रही हैं, ठीक है, और जब ये दूर जाएगा तो कम सुनाई देगा, ठीक है। तो जब ये दूर जाएगा यहां से, अब देखो अब ये कम सुनाई देने लगी क्योंकि अब फ्रिक्वेंसी बढ़ने लगी, ठीक है। तो देखो अब कम फ्रिक्वेंसी कम होने लगी, ठीक है, क्योंकि वेवलेंथ बढ़ गई। क्लियर है? चले यार, ये बिल्कुल यही चीज आपको स्टीमर में भी दिखाई देती है। जब स्टीमर जिस डायरेक्शन में जाता है तो पानी की वेवलेंथ उस डायरेक्शन में कम हो जाती है और पीछे की वेवलेंथ बढ़ती जाती है, ठीक है। चल यार अगला सवाल देखना भाई, क्या बोल रहा है कि दो कार हैं ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रही हैं, each with speed 22 metre per second and 16। तो मैंने कहा कार वन लेटेस्ट से ऐसी है, ये जा रही है 22 मीटर पर सेकंड से, कार टू आपकी यहां पर रखी हुई है और ये जा रही है 16.5 मीटर पर सेकंड से, ठीक है। The driver of first car blows horn having frequency 400 hertz, इसकी फ्रीक्वेंसी है 400। The frequency heard by the second driver, ठीक है। मैंने कहा अबे सिंपल सी बात है, फ्रीक्वेंसी क्या होती है, F naught operating system C plus V observer C minus velocity of source, plus minus अपने हिसाब से देख लूंगा, दोनों एक दूसरे की तरफ ही जा रहे हैं तो बढ़ा ही रहे हैं, ठीक है। तो मैंने कहा एफ नॉट कितना है 400, सी कितना दिया है तीन सौ तीन सौ चालीस, ठीक है, plus velocity of observer, observer ये है आपका, तो क्या है 16.5 डिवाइडेड बाई 340 माइनस बी।
तो 400 into three fifty six point five divided by three twenty, जो भी आपका आंसर आएगा सॉल्व कर लेना। 400 से तो ज़्यादा ही आ रहा है, तो 400 से ज़्यादा आ रहा है, इसका मतलब देखना ऑप्शन ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता, ठीक है। 411, ये 11 भी नहीं लग रहा है यार मुझे, 448 कुछ लग रहा है, ठीक है। ये आंसर मुझे लग रहा है, फील हो रहा है, ठीक है। कैलकुलेट कर लेना, बाकी सब तुम्हारे हवाले है, ठीक है। चल यार मुझे ऐसा फील आ रहा है, कैलकुलेशन अगर गड़बड़ होगी तो देख लेना, ठीक है। कहाँ गया? एक सोर siren emitting sound of frequency move from observer towards इतने, frequency of sound observe here से इतना, ठीक है। Echo reflected from the cliff is, ठीक है। क्लिफ से जब रिफ्लेक्ट होगा तो सेम ही आएगा, देखना यार क्या है, siren emitting sound of frequency इतना 800 मूव हर्ट्ज, ठीक है, moves away from an observer towards a cliff, ठीक है। एक हमारा ऑब्जर्वर यहां पर है, ठीक है, एक एम्बुलेंस मान लो, कुछ भी आपकी ऐसी जीप है, ठीक है, ये इस तरफ जा रही है, ये आपका सायरन बजा रही है, तो यहाँ पे अभी ये क्या हो जाएगा आपका सोर्स हो जाएगा। यहां पर आपकी क्या है सर, यहां पर हमारी क्लिफ है, दीवार है कोई, ठीक है। तो अब जरा बताना, सबसे पहले डायरेक्ट नहीं क्या है नंबर of क्या है, the frequency of the sound that observers hear in the echo reflected from cliff, ठीक है। अच्छा इको से रिफ्लेक्ट फ्रीक्वेंसी बतानी है, ठीक है। तो मैंने कहा सर यहां से जा रहा है तो ये क्या हो गया, ये सोर्स हो गया। अब ये क्या बनेगा, ये एक तरीके का ऑब्जर्वर बन जाएगा, ठीक है। ऑब्जर्वर ने क्या किया सर, यहां से वेव रिसीव करी और फिर ये रिफ्लेक्ट करेगा तो ये सोर्स बन जाएगा, ये ऑब्जर्वर बन जाएगा, ठीक है, ये सोर्स बन जाएगा। चल यार, तो मैंने कहा कितनी फ्रीक्वेंसी इसने भेजी है, तब देखना जरा, तो एफ नॉट अगर इसने भेजी तो इसको क्या रिसीव होगी, F will be equals to F one बोल देता हूं, क्या रिसीव होगी एफ नॉट, और हमारा ऑब्जर्वर तो सी प्लस ऑब्जर्वर तो रेस्ट पर ही है, ठीक है, सोर्स मूव कर रहा है और पास में आ रहा है तो C minus velocity of source ये कर दूंगा। अब इसने रिसीव करी और ये रेस्ट पर है तो सेम इसको तो एफ टू सेम ही हो जाएगा एफ वन के बराबर, ठीक है। तो सॉल्व कर लो, एफ वन कितना आ गया, एफ नॉट कितना है 800 हर्ट्ज, सी कितना है 330 डिवाइडेड बाई 330 माइनस कितना है 15, 315 हो जाएगा। तो 800 330 डिवाइडेड बाई 315, ठीक है, सॉल्व कर लेना, पाँच तीस एक बचेगा तिरसठ, पाँच छः तीस, पाँच छः तीस, सिक्सटी थ्री, ये बनेगा छः तीन दूनी छः, इक्कीस बाई बाईस, आठ सौ इंटू बाईस बाई आठ सौ से तो ज़्यादा ही आएगा, ठीक है। तो ये आंसर तो नहीं होने वाले, अब 838 टाइप, 885 टाइप का भी नहीं दिख रहा है मुझे, इतना बड़ा भी नहीं होगा, तो मुझे लगता है 838 के आसपास होना चाहिए, ठीक है। कैलकुलेशन में अप्रोक्सीमेशन लेना पड़ेगा, ये 1 पॉइंट समथिंग कुछ होगा ना, ठीक है, सात इक्कीस सेवन वन पॉइंट समथिंग कुछ होगा, तो वन पॉइंट समथिंग में 800 से बढ़ेगा, इतना ज्यादा थोड़ी बढ़ जाएगा यार, ठीक है। चल भाई, यहां पर क्या करोगे, बी एस का कॉस थीटा, बस सॉल्व करना, ठीक है। अब मैं बोर हो गया हूं सवाल करवाते करवाते, तो कुछ सवाल अब आपके लिए होमवर्क में दे रहा हूं, इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर कहीं हवा हवा चलती है तो बस स्पीड of साउंड में हवा की वेलोसिटी ऐड कर देना बस, अगर सेम डायरेक्शन में है तो, ऑपोजिट में है तो माइनस कर देना, ठीक है। चलो, साउंड की प्रॉपर्टी, साउंड की कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो कि आपको सबसे पहले जनरली बताते हैं। पहली है पिच, थ्योरेटिकल चीजें हैं। पिच का मतलब है फ्रिक्वेंसी of साउंड, ठीक है, आवाज में कितना पैनापन या पतलापन है, पतलापन इन साउंड। जितनी पतली आवाज होगी फ्रीक्वेंसी उतनी ज्यादा होगी, ठीक है। और ह्यूमन ईयर की normal audible range, audible frequency range बोला जाता है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज होती है, लेकिन ये एज के साथ चेंज होती जाती है। बच्चे हो सकता है ज्यादा हर्ट्ज सुन पाए, ठीक है, काफी हद तक पास में सुन पाए, लेकिन जैसे जैसे हमारी एज बढ़ती जाती है ये रेंज कम होती जाती है। लोअर फ्रिक्वेंसीज और हायर फ्रिक्वेंसीज हम सुनना बंद कर देते हैं। तो ये है पिच, ठीक है। दूसरी चीज वेव फॉर्म वगैरह सब आपको क्वालिटी वगैरह सब सब्जेक्टिव चीजें हैं, वेव का शेप वगैरह, ठीक है, कभी जरूरत नहीं पड़ने वाली। दूसरी चीज जो आपको जरूरत पड़ती है वो है लाउडनेस। तो कोई साउंड कितनी लाउड है, बेसिकली एम्पलीट्यूड यानी इंटेंसिटी, उसको हम डिफाइन करते हैं। लाउडनेस इज डिफाइंड एज 10 लॉग, ठीक है, बेस 10 है, I divided by I naught, where I naught is equals to intensity 10 की पावर माइनस ट्वेल्व वॉट पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, एक स्टैंडर्ड वैल्यू है। ये यूनिट क्या है, डेसिबल्स, ठीक है। किसी दूरी पर साउंड की लाउडनेस कितनी आ रही है, ये है आपकी लाउडनेस का फॉर्मूला, ठीक है। तो अगर आपको लाउडनेस पता चल जाएगी, इंटेंसिटी पता है तो लाउडनेस पता है, ठीक है। मैक्सिमम जो लाउडनेस बेसिकली 120 हर्ट्ज, 120 डेसिबल हम काउंट कर सकते हैं, ठीक है, और वो बहुत ज्यादा लाउड होती है, ठीक है। चल यार, तो this is the formula for loudness. एक स्मॉल स्पीकर है, 2 वॉट का आउटपुट दे रहा है, what is the at what distance from, ठीक है, one detect 120 decibel intensity sound, ठीक है, कितनी दूरी पर आपको 120 इंटेंसिटी 120 डेसिबल सुनाई देगा। तो मैंने कहा 120 120 is equals to 10 log I upon I naught, ठीक है। तो मुझे पता चल गया ये कितना आ गया, I is equals to 10 की पावर 12 आई नॉट के बराबर। मैंने एंटी लॉग ले लिया, यहाँ पर इधर इसको भेज दिया, ठीक है। 10 की पावर 12 आई नॉट, तो कितना आ गया 10 की पावर 12 इंटू 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, ये आ गया 1। इंटेंसिटी कितनी आ गई आपकी, 1 वॉट पर मीटर स्क्वायर। अब जरा देखना, ये आपका सोर्स है, जैसे जैसे आप दूर जाते जाओगे आपकी इंटेंसिटी क्या होती जाएगी, कम होती जाएगी। तो यहाँ पर इंटेंसिटी कितनी आएगी, तो इंटेंसिटी होता है टोटल एनर्जी अपॉन एरिया, ठीक है, energy per second upon area. Energy कितनी दे रखी है, 2 वॉट दे रखी है, divided by pi R square, ठीक है, 4 पाई आर स्क्वायर सॉरी, ठीक है। रेफरेंस इंटेंसिटी दे रखी है और ये आपको क्या चाहिए, 1 चाहिए इंटेंसिटी, तो 1 is equals to 2 divided by 4 pi R square, distance ही निकालनी है, ठीक है। तो आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आ गई, 1 बाई टू पाई, तो r is equals to 1 upon root two pi metre, ठीक है। जो भी वैल्यू आएगी कन्वर्ट कर लेना, ठीक है। 1 upon root two pi, hundred upon root two pi solve कर लेना, मुझे नहीं पता, ठीक है। चल भाई, होमवर्क आपको क्लास के क्वेश्चंस करने हैं, मॉड्यूल करना है, ठीक है। मॉड्यूल प्लस क्लास क्वेश्चंस, बस इतना ही आपके लिए काफ़ी है, ठीक है। चलो यार, तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज़ें सारी समझ में आई होंगी, आपको पसंद आया होगा आज का लेक्चर, ठीक है। हमने हर चीज़ को बहुत ही बेसिक से डेप्थ में कवर किया है, ठीक है। तो प्रैक्टिस करना नहीं भूलिएगा। द इंपॉर्टेंट थिंग इज, जितनी ज़्यादा आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे आप उतना ज़्यादा सब्जेक्ट के साथ कंफर्टेबल होते जाएंगे, ठीक है। All the best, thank you.